Hello hello hello, good evening everyone. नमस्कार नमस्कार नमस्कार। आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है जी to this amazing platform of Arjuna batch. नमस्कार नमस्कार नमस्कार। एक बार सभी लोग जीवीएन लिखकर भेजेंगे ताकि मुझे पता चल जाए कि सभी बच्चे क्लास 11th वाले आ चुके हैं। तो आज के इस धमाकेदार लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं Bridge Course. आप आगे चलकर इंजीनियर ही बनोगे तो क्यों ना तुमसे अभी ब्रिज बनवा लिया जाए। तो आपको ब्रिज बनाना है क्लास 11th और क्लास 12th के बीच में, ठीक है। ब्रिज थोड़ा सॉलिड बनाना, कहीं टूट वूट ना जाए, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं मैथमेटिक्स की, और मेरा नाम है सचिन जाखड़। जो भी, जैसे बहुत सारे बच्चों का कंसर्न है कि सर हमारी क्लास 11th बर्बाद है, ठीक है। पहले तो यार ये टर्मिनोलॉजी ठीक करो, क्लास 11th बर्बाद है ऐसे मत बोला करो। अगर बर्बाद हो तब भी मत बोला करो सर हमारी क्लास 11th थोड़ी कमजोर है, ऐसे बोला करो। बर्बाद मतलब वो तो बहुत ही खतरनाक हो जाता है, ठीक है। तो जो भी आपकी क्लास 11th में जो आपने कर्म किए हैं, जो आपने कुछ ना कुछ गड़बड़ की है, तो वो वाली चीज आपको क्लास 12th में परेशान ना करे, उसी के लिए आपके लिए ये सब लेक्चर्स प्लान किए गए हैं कि मिनिमम क्लास 11th का आपको कौन-कौन से टॉपिक्स आने चाहिए कि ताकि आपकी क्लास 12th वाली जो गणित है या क्लास 12th का जो करिकुलम है वो स्मूथली चले, ठीक है। अगेन मैं आपको ये जरूर बोलूंगा कि ऐसे तमाम एग्जाम्पल्स हैं, उंगलियों पे गिनवाने वाले एग्जाम्पल्स हैं जो इन्हीं इसी सालों में आईआईटी में पहुंचे हैं, जो कि जिनसे अगर बात की जाए जब उनसे इंटरव्यू लेते हैं सिलेक्शन के बाद में, तो वो यही बोलते हैं कि सर हमारी क्लास 11th बर्बाद थी। फिर उनसे पूछा जाता है कि तुमने क्या किया, बोले सर हमने क्लास 12th के साथ साथ क्लास 11th को मैनेज किया, क्योंकि 12th में ऐसे बहुत सारी छुट्टियां आएंगी, बहुत सारे आपके पास में ब्रीदिंग एरियाज आएंगे, बहुत सारी जगह आएगी जहां पर आप अपनी क्लास 11th के टॉपिक्स को भी कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे ही आप लक्ष्य बैच परचेज करोगे तो आपको अर्जुना बैच भी फ्री मिलेगा, तो आप अर्जुना बैच से पैरेलल में अपने टॉपिक स्ट्रॉन्ग कीजिएगा, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। बट क्या इनिशियल रिक्वायरमेंट है उसको हम फुलफिल करेंगे। और दूसरी एक मजे की बात है कि क्लास 12th की जो मैथमेटिक्स है that is completely independent of class 11th। एक चैप्टर है that is perfectly common, relations and functions, तो उस चैप्टर को हम लोग जो भी पढ़ाएगा आपको वो सारा बेसिक से वापस से स्टार्ट करेगा, एज्यूम करते हुए कि आपने क्लास 11th में चाहे पढ़ा हो चाहे ना पढ़ा हो, पूरी डिटेल थ्योरी आपको मिलेगी, ठीक है जी। क्या मेरी बात समझ में आती है? बहुत बढ़िया। क्या मेरी बात समझ में आती है? शाबाश, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर में आपको क्या करना है, पहले तो मैं बता देता हूं कौन-कौन से टॉपिक्स हम देखने वाले हैं भाई। आज के इस लेक्चर में हम लोग जो टॉपिक्स देखने वाले हैं उनका नाम है सर, एक तो बेसिक मैथमेटिक्स। बेसिक मैथमेटिक्स में basically this is nothing but solving inequality, सॉल्विंग इनइक्वालिटी, हम इनइक्वालिटी को सॉल्व करना सीखेंगे, है ना। उसके बाद में लॉग फंक्शन, मॉडुलस फंक्शन, फिर क्वाड्रेटिक इक्वेशन की एक बेसिक नॉलेज, और फिर ट्रिग्नोमेट्री जो कि बहुत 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 ज्यादा यूज होती है, उसको पूरा डिटेल में देखेंगे, और सीक्वेंस एंड सीरीज। आप देखोगे कि मैंने इसमें एक तो पीएनसी नहीं लिखा है, because PNC is used in probability. Probability नाम के चैप्टर में पीएनसी बहुत इस्तेमाल होती है, ठीक है। तो जब आपको प्रोबेबिलिटी पढ़ाया जाएगा, that will be the second last chapter, है ना, सेकंड लास्ट चैप्टर होगा Class 12th का। उससे पहले दो या तीन दिन आपको पीएनसी जो है वो रिवाइज करवाई जाएगी अच्छे से डिटेल्ड में। समझ में आएगी नहीं समझ में आया? तो आप उसको एक सेपरेट पोर्शन की तरह ट्रीट कर सकते हो। और छोटा मोटा यूज जो है वो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का यूज होता है। जो भी हम यूज करेंगे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का Class 12th की मैथमेटिक्स में, उसको हम देन एंड देयर, मतलब तब के तब पढ़ा देंगे। आज मैं वो बातें करने वाला हूं जो कि आपको पहले से पता होनी चाहिए। क्या आप लोग तैयार हैं? क्या आप लोग तैयार हैं? ईमानदारी से बताइएगा प्लीज। बोलो कि हाँ सर हम तैयार हैं। और तैयार अगर हो तो टी वाई आर एच लिखकर भेजना है आपको यार, सिंपल सी कहानी है, ठीक है। चलिए ये सारी बातें हम कवर करने वाले हैं। नोट्स बनाना जरूर, क्योंकि नोट्स बनाने से एक कॉन्फिडेंस आता है कि यस सर, नोट्स बनाने से एक कॉन्फिडेंस आता है कि यस सर <clears throat> हमने ये, ये हमारी ये कॉपी एक अलग होनी चाहिए जिसमें क्लास 11th का हम पोर्शन कवर करने वाले हैं, उस कॉपी में आप इसको लिखिएगा, ठीक है, है ना, बहुत बढ़िया, ठीक है। और जितने भी टॉपिक्स मैं आपको बताने वाला हूं, हो सकता है आपको बहुत सारे आते हो, बहुत सारे नहीं भी आते हो, ध्यान समझना है, सीखना है, और जो जो मैं बोलता जाऊं वो वो करना है, ठीक है। क्योंकि आपने पहले बोली हुई बात को इग्नोर किया है, तब आप इस हालत में पहुंचे हो। अब बोली हुई बात को इग्नोर मत करना। जो भी गलती आपने क्लास 11th में की, जो हुआ सो हुआ, बायगॉन इज बायगॉन। नाउ अब आप जाने, मतलब आने आगे आने वाली अपनी Preparation लाइफ में प्लीज वो पुरानी गलतियां मत दोहराना, बिकॉज अगर पुरानी गलतियां दोहराओगे तो रिजल्ट भी पुराने वाला ही दोहराया जाएगा। समझ में आया? डरा नहीं रहा हूं, समझा रहा हूं। क्लियर है? शाबाश। एक बार जोरदार तरीके से दिल बना दो। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। थोड़ा एसी का देख रहा था मैं, ठीक है, स्टार्ट करें। बहुत सारे लोग लिख रहे हैं Lakshya JEE की फैकल्टी बता दीजिए, Lakshya JEE की फैकल्टी बता दीजिए। पूरी क्लास में आप चाहे लिखते रहना, ये इंफॉर्मेशन मेरे पास नहीं है, ये इंफॉर्मेशन अलग सर के पास है और वो बहुत जल्द ही रिवील कर देंगे, ठीक है। आप लोगों के लिए ही है तो आप लोग उसको देख सकते हैं, बट अभी हम जिस चीज के लिए इकट्ठा हुए हैं प्लीज उस पर फोकस करते हैं, ठीक है बेटा, शाबाश। चलिए जी, फर्स्ट इज बेसिक मैथमेटिक्स की बात करते हैं, दैट इज सॉल्विंग इनइक्वालिटी, ठीक है। चलिए जी आ जाओ, धमाकेदार शुरुआत ये रहा। रूल्स ऑफ इनइक्वालिटी। आप अगर आपके सामने कोई भी इनइक्वालिटी आती है, उस इनइक्वालिटी को सॉल्व करने के बहुत ही बेसिक से रूल है। दो रूल है, इनको ध्यान रखिएगा हमेशा के लिए, ठीक है। हम ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते किसी भी नंबर को दोनों साइड इनइक्वालिटी में। मतलब ये रूल क्या बोलता है कि अगर आपको पहले से पता है हेलो हेलो कि अल्फा जो है वो बीटा से बड़ा है, तो आप दोनों तरफ सेम नंबर जोड़ सकते हो और सेम नंबर ही आप दोनों तरफ घटा सकते हो। अभी मैंने जोड़ा है, माइनस करूंगा तो दोनों तरफ घटा दिया। ऐसा करने से साइन ऑफ इनइक्वालिटी नहीं बदलता, मतलब एडिशन सब्ट्रैक्शन से साइन ऑफ इनइक्वालिटी नहीं बदलता। रूल नंबर वन डन, ठीक है, हाँ है ना, डी ओ एन ई लिखकर भेजिएगा प्लीज। नेक्स्ट इज, या basically we are talking about inequality के रूल्स पढ़ रहे हैं, फिर वेवी कर्व मेथड पे मूव करेंगे। एक सिंपल सा और सबसे जोरदार जो रूल है वो ये वाला है sir, rule number two. Rule number two क्या बोलता है, समझने वाली बात है। रूल नंबर टू ये बोलता है कि आपके पास में कोई इनइक्वालिटी है, ध्यान सुनना, ठीक है, यहां पे लिख रहा हूं, आपके पास में कोई इनइक्वालिटी है, आपको पता है, गिवन या फिर नोन, गिवन या फिर नोन, या तो आपको पता है या आपको ऐसा दिया गया है कि अल्फा जो है वो बीटा से बड़ा है, ठीक है। आपने क्या किया, अब की बार जोड़ या घटा नहीं रहे हो, आप दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर रहे हो। आपने मल्टीप्लाई कर दिया दोनों तरफ के से, है ना, या फिर आप ये बोल सकते हो आपने दोनों तरफ डिवाइड किया के से। पहली चीज, पहली चीज तो ये जो नंबर के है ये नॉन जीरो होना चाहिए। तो सर ऐसी सिचुएशन बन जाएगी अल्फा के या के अल्फा, और इस तरफ भी आ जाएगा के बीटा। और एक और सिचुएशन मैं लिख देता हूं, दैट इज अल्फा के और के बीटा। अगर के हुआ पॉजिटिव, ठीक है, अगर के हुआ पॉजिटिव मतलब आपने दोनों तरफ सेम पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई किया है या पॉजिटिव एक्सप्रेशन से मल्टीप्लाई किया है, तो sign of inequality remain same, जैसा था वैसा ही रहेगा। रिमेन सेम का मतलब जो दे रखा है या जो आपको पता है वही साइन रहेगा। बट अगर के हुआ नेगेटिव तो sign of inequality will gets reverse. Sign of inequality जैसा दे रखा है उसका क्या हो जाएगा, रिवर्स। तो यहां मैं लिख सकता हूं सेम जब आपने पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई किया, और यहां मैं लिख सकता हूं सो दैट इज रिवर्स जब आपने एक नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई किया। Same is valid for division also. अगर आप दोनों तरफ एक के से डिवाइड करते हो, दोनों नंबर सेम है और वो पॉजिटिव है, sign of inequality remain same. और अगर आप दोनों तरफ के से डिवाइड करते हो, अब की बार के नेगेटिव है तो sign of inequality will get reversed. इतने बात में किसी को कुछ डाउट है क्या? तो आंसर इज नो सर। यही बात यहां पर लिखी हुई है कि अगर हम दोनों तरफ मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हैं एक पॉजिटिव नंबर से, साइन ऑफ इनइक्वालिटी सेम रहता है। डिवाइड करो या मल्टीप्लाई करो पॉजिटिव नंबर से, sign of inequality same. Divide या मल्टीप्लाई करो एक नेगेटिव नंबर से, साइन ऑफ इनइक्वालिटी रिवर्स हो जाता है, उल्टा हो जाता है, पलट जाता है। यस और नो? बहुत बढ़िया, ठीक है, है ना। अगर किसी एक्सप्रेशन का साइन नहीं पता हो तो क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करना, ठीक है। एक स्टेटमेंट हम लोग यूज करते हैं, avoid cross multiply. Cross multiply को अवॉइड करना चाहिए। क्यों? कब तक अवॉइड करना चाहिए? जब तक आपको उसका साइन नहीं पता हो। समझ में आएगी नहीं समझ में? मान लो ऐसी कोई सिचुएशन आती है, एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताता हूं। मैंने बोला भैया इसको सॉल्व करो, three upon x plus two is greater than two. एक बच्चे ने क्या किया, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया। क्या ये स्टेटमेंट या फिर ये स्टेप सही है क्या? इस x प्लस टू को इधर ले आया तो this state this step is obviously wrong. Sir ये गलत क्यों है? क्योंकि आपको x प्लस टू का साइन नहीं पता, आपको x प्लस टू का साइन जो है वो नहीं पता, तो आप इसको उधर नहीं भेज सकते। क्या मेरी बात समझ में आती है? है ना? आपको x प्लस टू का साइन नहीं पता, इसलिए आप उसको नहीं भेज सकते। तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई करना मतलब बेसिकली दोनों साइड मल्टीप्लाई करना। क्रॉस मल्टीप्लाई का मतलब क्या है? आपने इसको इधर भेजा, अब आपको इसका साइन ही नहीं पता कि ये पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। कुछ लोग इसको पॉजिटिव बोलते हैं कि सर x प्लस टू के आगे प्लस साइन है। नहीं भाई, ऐसे नहीं देखना है। X की वैल्यू अगर मान लो माइनस थ्री हो जाए तो, तो ये नेगेटिव लिखा हुआ है। X की वैल्यू सेवन हो जाए तो, तो ये पॉजिटिव है, मतलब सर ये अपना साइन बदल रहा है। तो आप ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। हाँ, आपको अगर साइन पता हो कि ये हमेशा पॉजिटिव होगा तब मल्टीप्लाई करो बिंदास, कोई दिक्कत नहीं है। यस और नो? एसएमजे, एसएमजे लिखकर भेजना, ठीक है। आ जाइए, अब हम आते हैं सर, ये हो गया रूल्स ऑफ इनइक्वालिटी, इनका ध्यान रखेंगे। अब इसको आगे ले चलते हैं। Wavy curve method, inequality. Wavy curve method क्या है सर? किसी भी एक्सप्रेशन का साइन पता करने का काम आता है सर वेवी कर्व मेथड। समझ में आएगी नहीं समझ में आया? स्ट्रक्चर आप क्या कर लो, हाँ वेवी कर्व मेथड में हो सकता है सर ऐसा कुछ आपको दिखाई दे, कुछ न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर टाइप की चीज होगी। ये वाला साइन हो सकता है, ये वाला साइन हो सकता है, ये वाला साइन हो सकता है और ये वाला साइन हो सकता है। इनइक्वालिटी के यही चार साइन है। राइट साइड में एक तरफ आप क्या बना लीजिए, जीरो बना लीजिए। अगर जीरो नहीं हुआ तो जीरो कैसे बनाना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर टाइप की चीज दे रखी होगी और इन चारों में से कोई साइन होगा। हम क्या करेंगे, स्ट्रक्चर क्या है सर, एक तरफ जीरो बना लेंगे, ठीक है। एक तरफ हमने क्या कर लिया, जीरो बना लिया। इसके बाद में आपको क्या करना है, find critical points. Critical points क्या होते हैं सर, पहले सुन लो, क्योंकि वैसे भी मैथमेटिक्स से सुनने से समझ में नहीं आती, आप एग्जाम्पल करके दिखाओगे तब समझ में आएगी, हाँ है ना, ठीक है। एग्जाम्पल करके दिखाओगे तब समझ में आएगी, हाँ है ना। आ जाइए, बहुत बढ़िया, ठीक है sir. Roots of numerator and roots of denominator by factorization. आप क्या करो, रूट्स ऑफ न्यूमरेटर निकाल लो। रूट्स ऑफ न्यूमरेटर का मतलब है कि जहां पर न्यूमरेटर जीरो हो रहा होगा वो वाले वैल्यू निकाल लो, और जहां पर डिनोमिनेटर जीरो हो रहा होगा वो वाली वैल्यूज निकाल लो। इन सारी वैल्यूज को कहां प्लॉट कर लीजिए, नंबर लाइन पर। इन सारी वैल्यूज को कहां प्लॉट करना है आपको, नंबर लाइन पर प्लॉट करना है। यहां वाला काम हो गया स्टेप टू। एक तरफ जीरो बनाया, रूट्स निकाल लिए। अगला स्टेप जो है, plot all the critical points on number line. ये मैंने यहां पर करके दिखा दिया है। क्रिटिकल पॉइंट्स कौन से हैं सर, जहां पर न्यूमरेटर जीरो हो रहा हो वो वाले पॉइंट्स, और जहां पर डिनोमिनेटर जीरो हो रहा हो वो वाले पॉइंट्स।
Check the sign of the given expression by putting values of x. X की वैल्यूज पुट कर करके आप गिवन एक्सप्रेशन का साइन चेक करो from the different parts of the number line. Obviously sir आप कुछ लोगों को नंबर लाइंस पे प्लॉट करने वाले हो, जैसे मान लो आपने तीन लोग प्लॉट किए, मान लेते हैं सर वो हो गया हमारा एम, एन और पी, ये तीन हमने वैल्यूज प्लॉट की। तो पी के राइट में, एन और पी के बीच में, एम और एन के बीच में और एम के लेफ्ट में। तो इन तीन लोगों ने नंबर लाइन को चार हिस्सों में बांट दिया। अब आप क्या करो, इनके लिए अलग-अलग वैल्यूज ऑफ एक्स उठाइए और एक्सप्रेशन में पुट कीजिए, उसका साइन चेक करो और वो साइन यहां मार्क करना स्टार्ट कर दो। अब लास्ट स्टेप इज, जो पूछा गया है उसे देखकर जवाब दो। आपसे क्या पूछा गया है कि ये एक्सप्रेशन जीरो से बड़ा चाहिए, जीरो या जीरो के बराबर चाहिए, या जीरो से बड़ा चाहिए, या जीरो से छोटा चाहिए। तो जो आपसे पूछा है इस साइन को देखकर आप यहां पर आंसर कीजिए। तो मैंने पूछा क्या आपको वेवी कर्व मेथड या इनइक्वालिटी समझ में आई, तो बच्चे ने बोला सर नहीं, नकू <laughs> नहीं समझ में आई। तो मैंने कहा ये तो स्टेप्स थे। अब आते हैं हम सवालों पे। क्या आप लोग तैयार हैं? रफ कॉपी आई बिलीव आपने निकाल ली होगी, है ना। जैसे ये कुछ सवाल है। अब सर ये वाली चीजें जो इनइक्वालिटी सॉल्व करने वाला पार्ट है ये आपका बनता है बहुत सारे सवालों में Class 12th में, तो ये आपको आना चाहिए। तैयार है? स्टार्ट करें, हाँ है ना, ठीक है, हाँ है ना। हाँ, ये ट्रिक ओपी वाला कौन है भाई? ट्रिक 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 बहुत चाहिए तुम्हें। <laughs> हाँ आ जाइए, ठीक है। हम्म, बाकी लोग सामने देखें, ये जो ट्रिक ट्रिक कर रहे हैं इनको करने दो। फिर यही लोग बाद में बोलते हैं सर ओह सिली मिस्टेक की वजह से पेपर में मेरे नंबर आ रहे थे सौ में से, Maths में मान लो सौ नंबर पेपर है, पेपर में सर अस्सी नंबर आ रहे थे, घर पहुंचा सर अस्सी के चालीस पता नहीं कैसे हो गए, वो ट्रिक की वजह से हुए, तो पता नहीं चला, है ना, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें। पहला सवाल ये रहा आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर। सवालों के थ्रू लर्निंग होगी बेटा मैथमेटिक्स की, जो आपने बताया सर वो तो हमारे दिमाग में है, यहां और देखते हैं। सर इसको पहले फैक्टराइज कर लो, इसमें सिर्फ न्यूमरेटर न्यूमरेटर है। एक्स स्क्वायर माइनस फोर का फैक्टराइजेशन, फोर को लिखोगे टू का square, a square minus b square is a minus b into a plus b, और साथ में एक है एक्स प्लस फाइव। स्ट्रक्चर से मैच कर रहा है क्या? तो answer is sir yes. Structure से कैसे मैच कर रहा है भाई? स्ट्रक्चर से मैच कर रहा है सर, ये जीरो से बड़ा चाहिए हमें। मैंने कहा बहुत बढ़िया। अब ये पता करो सिर्फ न्यूमरेटर न्यूमरेटर है, डिनोमिनेटर इसमें वन है, ठीक है, डिनोमिनेटर जीरो नहीं है, डिनोमिनेटर वन है। तो न्यूमरेटर कहां कहां जीरो होगा? तो ये वाला फैक्टर कहां जीरो होगा बेटा? ये एक्स बराबर टू पर। ये वाला फैक्टर कहां जीरो होगा? एक्स बराबर माइनस टू पर। ये वाला फैक्टर कहां जीरो होगा? माइनस फाइव पर। साथ साथ में आप स्टेप्स भी मैच कर सकते हो कि हमने स्ट्रक्चर देख ली, अब हम क्रिटिकल पॉइंट्स निकाल रहे हैं। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर जहां जीरो हो, तो न्यूमरेटर में वेरिएबल बैठा है तो वही जीरो होगा। समझ में आएगा नहीं समझ में? तो सर ये हमने तीनों पॉइंट्स निकाल लिए।
माइनस फाइव सबसे छोटा होता है नंबर लाइन पे, सबसे छोटा नंबर लेफ्ट में, उससे बड़ा नंबर राइट में और सबसे बड़ा नंबर राइट में। ये तीनों रूट्स हमने लिख लिए। अब आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है वो ये वाला है, check the sign of the given expression. Expression का साइन आपको चेक करना है। एक्सप्रेशन कौन सा? जब मैं बात कर रहा हूं एक्सप्रेशन की तो मैं इस चीज की बात कर रहा हूं। इस एक्सप्रेशन का साइन चेक करो बाय पुटिंग वैल्यूज। जैसे ये वाला पार्ट क्या है सर, ये वाला पार्ट है टू से बड़ा, कोई भी वैल्यू ले लो, थ्री ले लो, फोर ले लो, फाइव ले लो, सेवन ले लो, जो आपकी इच्छा हो यहां रखकर देखो इस पूरे में, सिर्फ इतने में क्या साइन आ रहा है भाई। अगर मान लो मैं इसमें रखता हूं सेवन, तो सर ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, मुझे न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं चाहिए, मुझे साइन चाहिए। तो सर टू से बड़े के लिए साइन आ रहा है इस एक्सप्रेशन का पॉजिटिव, सही लिखा है, है ना। अब आ जाइए सर माइनस टू और टू के बीच में कोई सा भी number, minus one, zero, one, कुछ भी ले लो, हाफ ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अंदर रख के देखिए, फॉर एग्जांपल मैंने जैसे इसमें जीरो रखा तो वो आ जाएगा माइनस टू, ये कितना आ जाएगा सर टू, और ये आ जाएगा पांच। ये पूरा प्रोडक्ट क्या आ रहा है सर, ये आ रहा है नेगेटिव, तो यहां पर साइन लगा दो नेगेटिव। समझे कि नहीं समझे? आगे चलिए, माइनस फाइव और माइनस टू के बीच में कोई एक नंबर बोलो, that is sir let's say minus three, इसमें माइनस थ्री रख के देखो तो minus three minus two minus five, minus three plus two minus one, और सर ये कितना आ जाएगा minus three plus five that is two. इन सबका प्रोडक्ट कितना आ रहा है, बिकॉज ये सारे मल्टीप्लीकेशन में है, तो ये आएगा सर पॉजिटिव। और लास्ट में माइनस फाइव से छोटा माइनस सिक्स माइनस सेवन कुछ भी रख के देखो सर, ये फिर से नेगेटिव आ जाएगा। रख के देखो, रख के देखो, ये वैल्यू पुट करने वाला काम आपको करना है। तो हमारे कौन से स्टेप हो गए सर, पहला हो गया, दूसरा हो गया, नंबर लाइन में प्लॉट कर लिया, साइन भी हमने चेक कर लिया। अब आते हैं लास्ट स्टेप पे। अब आपको देखना है कि क्या पूछा है उसने। उसने पूछा है सर ग्रेटर देन जीरो, मतलब ये एक्सप्रेशन पॉजिटिव कब कब होगा, जीरो से बड़ा कब कब होगा, ठीक है। तो जीरो से बड़ा मतलब प्लस कब कब है, तो सर पॉजिटिव इस एरिया में है और पॉजिटिव इस एरिया में है, इन दोनों के बीच में ये एक्सप्रेशन नेगेटिव है और इसके इधर लेफ्ट में ये नेगेटिव है, तो इस पार्ट और इस पार्ट के लिए पॉजिटिव है। समझ में आएगी नहीं समझ में आया? बहुत बढ़िया, क्या ये बात क्लियर है? है ना। अब सर जो लोग बोल रहे हैं सर लिखने का टाइम दो, बेटा उतना टाइम नहीं है कि तू पहले आराम से जमा जमा के उतारे, सॉल्व करो साथ साथ में, लिखना बाद में, पीडीएफ मिल जाएगी आपको, ठीक है, और वीडियो पूरी है ही, रोक के लिख लेना। गजब सवाल, फिर अगर तुम लिखने का टाइम दोगे तो सवाल दो ही करवाऊंगा, आगे बढ़ो फिर लिख लो, और क्या है, प्रैक्टिस से सीखना ना भाई। रफ कॉपी निकाल लीजिए, ये वाला पार्ट पॉजिटिव, ये वाला पार्ट पॉजिटिव। अब बात आती है सर जीरो से हमें बड़ा चाहिए, जीरो के बराबर भी नहीं चाहिए, तो मैंने कहा टू को हमें आंसर में इंक्लूड करना है कि एक्सक्लूड करना है। सर टू एक्सक्लूड होगा, टू जो है वो एक्सक्लूड होगा। रीजन बीइंग क्योंकि अगर मैं इसमें एक्स की वैल्यू टू रख दूं तो ये पूरा बन जाएगा जीरो और सिचुएशन ऐसी बन जाएगी जीरो ग्रेटर देन जीरो, जो कि गलत है। तो जिसको एक्सक्लूड करना है उस पर हॉलो सर्कल, ठीक है, माइनस टू भी हॉलो सर्कल, माइनस फाइव भी हॉलो सर्कल, मतलब टू को भी जवाब में नहीं लेना, माइनस टू को भी नहीं और माइनस फाइव को भी नहीं, इन तीनों वैल्यूज को रखने पर यह जीरो हो जाएगा। अब बारी आती है सर इसका सॉल्यूशन लिखने की, that is x belonging to, ध्यान सुनना, x बिलोंगिंग टू क्या लिखा जाएगा, माइनस फाइव से माइनस टू, ओपन ब्रैकेट, जिन पे हॉलो सर्कल होता है उन पे ओपन ब्रैकेट आता है, फिर इतना गैप आ गया, जब भी गैप आए यूनियन, फिर टू से लेकर इंफिनिटी, ठीक है। तो this is the solution of this. आप हमसे पूछ रहे थे कि ये एक्सप्रेशन कौन कौन सी एक्स की वैल्यू के लिए पॉजिटिव होगा, ये सारी एक्स की वैल्यूज के लिए ये पॉजिटिव होगा। एसएमजे लिखकर भेजिएगा प्लीज, हाँ है ना, क्लियर है, हाँ है ना, क्लियर है। अब आ जाइए इसे दूसरे वाले पार्ट पर। यहां पर वापस न्यूमरेटर है, डिनोमिनेटर है, स्ट्रक्चर सेट बैठ रही है, एक तरफ जीरो है। मैंने कहा न्यूमरेटर के रूट्स निकालो, तो न्यूमरेटर है क्या पहले ये बता दो सर। न्यूमरेटर है आपके पास में x minus one, x square minus nine को आप x minus three into x plus three लिख सकते हो। मैंने कहा ये कहां कहां जीरो हो रहा है सर, ये वन पर, ये थ्री पर और ये माइनस थ्री पर। फिर मैंने देखा डिनोमिनेटर, देखते जाओ सामने एकदम, डिनोमिनेटर क्या है sir, this is x square plus two x. एक वर्ड मैंने यहां पर यूज किया था, that is factorisation. Factorise करके आपको रूट्स निकाल रहे हैं, है ना। इसमें से एक्स कॉमन ले लो और क्या है, जैसे ही मैं एक्स कॉमन लूंगा ये क्या लिखा हुआ है एक्स प्लस टू। मैंने पूछा ये कहां कहां जीरो होगा, डिनोमिनेटर कहां कहां जीरो होगा, वो वाली चीजें आपको निकालनी है। एक्स की वैल्यू जीरो पर और माइनस टू पर, तो तीन लोग ये रहे और दो लोग ये रहे। इन सभी क्रिटिकल पॉइंट्स को नंबर लाइन पे प्लॉट कर दीजिए। नंबर लाइन पे प्लॉट करते वक्त सबसे छोटा नंबर लेफ्ट में, उससे बड़ा राइट में आता है, ठीक है। इनमें से सबसे छोटा है सर माइनस थ्री, फिर है माइनस टू, फिर है आपके पास में जीरो, फिर है वन और फिर है थ्री। क्लियर है भाई, है ना, ठीक है। फिर क्या है, थ्री है। समझ गए कि नहीं समझे? फटाफट एक्सप्रेशन का साइन चेक करना स्टार्ट करो। अब की बार नंबर लाइन को कितने पार्ट्स में आपने बांट दिया, एक दो तीन चार पांच छह पार्ट्स में बांट दिया। इन छह पार्ट से वैल्यू उठाओ, उसके अंदर रखो, इस एक्सप्रेशन के अंदर मुझे इसका साइन बताओ। जैसे फॉर एग्जांपल तीन से बड़ा कोई भी नंबर 3.1 ले लो, चाहे 3.5 ले लो, चाहे 4 ले लो। जब मैं इसमें x की जगह 4 रखूंगा तो ये पूरा का पूरा पॉजिटिव आएगा। चेक करके देखो, 4 माइनस वन, सिक्सटीन माइनस नाइन और 16 प्लस एट, सारा का सारा पॉजिटिव है। मुझे न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं चाहिए, मुझे साइन चाहिए। ये आएगा पॉजिटिव। वन और थ्री के बीच में टू रख के देखो इसके अंदर, हाँ रख कर देखो, तो जैसे ही आप टू रखोगे तो टू माइनस वन ये कितना हो जाएगा one, four minus five, sorry four minus nine minus five, और टू रखा है आपने तो चार प्लस चार आठ, ये पूरा क्या है माइनस फाइव अपॉन एट, तो साइन आ रहा है नेगेटिव। यहीं पर एक छोटी सी ट्रिक मैं आपको बता दूं कि जब भी आप ऐसी कोई वेवी कर्व मेथड सॉल्व कर रहे हो, वेवी कर्व मेथड सॉल्व कर रहे हो, सारे लीनियर फैक्टर्स में x का कोफिशिएंट पॉजिटिव बना लो पहले तो, ठीक है। सारे लीनियर फैक्टर्स में, मतलब इसी चीज को मैं ऐसे लिख सकता हूं, this is x minus one, x minus three, hello x plus three whole divided by x into x plus two. जहां जहां पर x है सबके साथ मल्टीप्लीकेशन में पॉजिटिव नंबर है, हो गया।
प्लॉट कर लिया। सबसे राइट साइड में पॉजिटिव साइन से स्टार्ट करो, ऑल्टरनेट प्लस माइनस चलता जाएगा। प्लस माइनस यहां आएगा प्लस, यहां आएगा माइनस, यहां आएगा प्लस, यहां आएगा माइनस। ये काम कब होता है? जब सारे एक्स के कोफिशिएंट्स क्या हो, पॉजिटिव हो। क्या मेरी बात समझ गए? हाँ है ना? चलिए जी, अब मुझे एक बात बताओ सर, हमारा कौन कौन सा काम हो गया सर? पहला हो गया, दूसरा हो गया, नंबर लाइन पे प्लॉट कर दिया, साइन भी चेक कर लिया। अब की बार साइन हमने चेक किया ट्रिक की मदद से, और ट्रिक क्या है कि सारे एक्स के कोफिशिएंट पॉजिटिव हो तो सबसे राइट साइड से स्टार्ट करो, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव लगाते जाओ। क्लियर है ना? ठीक है। अब एक बार बताओ उसने कौन सी वैल्यू पूछी है, कौन सी वैल्यू पूछी है सर? हमसे पूछा है greater than equal to zero, है ना? तो greater than equal to zero का मतलब क्या होता है? ये साइन क्या होता है sir? Greater than equal to का जीरो का मतलब पॉजिटिव और जीरो कब कब हो रहा है वो सारे। ठीक है, इसमें भी मैं आपको नोट करके लिखवा दूं कि जब ये वाले साइन आते हैं ऐसा ऐसा, इन दोनों के लिए सभी पर हॉलो सर्कल, सभी पर क्या आएगा सर? हॉलो सर्कल आएगा। सभी का मतलब है all the roots of numerator and denominator, all roots of, all the roots of numerator और डिनोमिनेटर। जब ये वाले दोनों साइन हो तो सभी पर हॉलो सर्कल आता है। अब ये वाले दोनों साइन हो तो इस केस में रूट्स ऑफ न्यूमरेटर पर, रूट्स ऑफ न्यूमरेटर पर कैसा सर्कल आता है sir? Dark circle. Dark circle का मतलब है सर दैट इज इंक्लूडेड, वो जवाब का पार्ट होता है। और बात आती है सर रूट्स ऑफ डिनोमिनेटर पर, तो रूट्स ऑफ डिनोमिनेटर में चाहे ये वाला केस हो चाहे ये वाला केस हो, ऑलवेज हॉलो सर्कल आएगा। कोई बच्चा बोले सर ये हॉलो सर्कल कब यूज होता है? हॉलो सर्कल यूज होता है जिसको हमें जवाब का पार्ट नहीं बनाना हो, क्योंकि डिनोमिनेटर के रूट पे हमेशा हॉलो सर्कल क्यों आएगा? क्योंकि डिनोमिनेटर का रूट अगर आपने आंसर में ले लिया, वो वाली एक्स की वैल्यू आपने अपने आंसर में ले ली जिसको रखने पर डिनोमिनेटर जीरो हो गया, चीजें होगी नॉट डिफाइंड, इन्फिनिटी नहीं होती है, ध्यान रखना। तो समझ में आई कहानी? चार टाइप के इनइक्वालिटी के साइन हो सकते हैं। अगर ये दोनों आए तो सब पे हॉलो सर्कल, अगर ये दोनों आए तो न्यूमरेटर के रूट्स पे डार्क सर्कल आएगा, डिनोमिनेटर के रूट्स पे तो चाहे ये केस हो चाहे ये केस हो, हमेशा क्या आएगा? हॉलो सर्कल। ऐसे में जे आ जाइए, अब वापस यहां चलते हैं। मैंने पूछा अब की बार क्या है जी, पहले तो एक बार बताओ greater than equal to zero, positive वाला पार्ट हमसे पूछ रहा है सर, आ जाइए। तो पॉजिटिव वाला पार्ट ये है, फिर ये है, फिर ये है, ठीक है जी, ये हो गया पॉजिटिव। अब मुझे एक बात बताओ, इक्वालिटी लगी हुई है और मैंने आपको समझाया कि जब इक्वालिटी लगी होगी तो रूट्स ऑफ न्यूमरेटर पे डार्क सर्कल, एक तीन और माइनस तीन, एक तीन और माइनस तीन, इन पे क्या आएगा सर? डार्क सर्कल। और इन दोनों पर जीरो और माइनस टू पर तो हमेशा हॉलो सर्कल आएगा सर। ये हमारा आंसर लिखा हुआ है, खत्म। फटाफट बता दीजिए कैसे लिखोगे। X belonging to close bracket minus three से लेकर माइनस टू, जो जिस पे डार्क आता है उस पे क्लोज, जिस पे हॉलो आता है उस पे ओपन, फिर गैप आ गया मतलब यूनियन का साइन, फिर जीरो से लेकर वन, जीरो पर ओपन, वन पे क्लोज, यूनियन का साइन, तीन से लेकर इन्फिनिटी, इस पे क्लोज, इस पे ओपन। क्लियर है? इन्फिनिटी और माइनस इन्फिनिटी पे हमेशा open. Is this clear to everyone? तो अब सर ये सवाल का जवाब क्या है? वो पूछ रहा था ये एक्सप्रेशन जीरो या जीरो से बड़ा कब कब होगा, ये सारी वैल्यूज लिखी हुई। Clear? No physics is harmed in this lecture. Yes. <laughs> आ जाइए अगले सवाल की बात करते हैं। जैसे ये वाला सवाल है, एक्स स्क्वायर, जल्दी से जल्दी से जल्दी से, आसान आसान सवाल है, फटाफट आंसर कीजिए प्लीज। ये वाला सवाल है सर, क्या ये फैक्टराइज हो सकती है? तो आंसर इज यस, बिल्कुल हो सकती है। ऊपर वाले के फैक्टर्स क्या है sir? That is x minus two into x minus three whole divided by, जो डिनोमिनेटर है ना उसको सही से लिख लेता हूं पहले। डिनोमिनेटर में मैंने क्या किया, एक माइनस साइन कॉमन लिया, x square minus x minus twelve हो जाएगा। तो यहां पर एक माइनस साइन, इसके फैक्टर्स बताइए प्लीज, इसको कैसे फैक्टराइज करोगे सर? चार और तीन, तो x minus four into x plus three, इस क्वाड्रेटिक के फैक्टर्स, ठीक है। हाँ, दोनों को जोड़ने पर माइनस वन आ रहा है और दोनों के मल्टीप्लीकेशन पे माइनस ट्वेल्व आ रहा है। ये वाला पार्ट हमें सॉल्व करना है। अब जरा देखना, एक छोटा सा कलाकारी मैं यहां कर रहा हूं, ये एक माइनस वन है, समझ में आया? माइनस साइन मतलब माइनस वन। इस माइनस वन को मैं यहां से हटा रहा हूं, मतलब मैंने क्या किया, इस माइनस वन को जो था ना, इसको मैंने इधर भेज दिया। तो बेसिकली आपसे पूछ रहा हूं कि मैंने क्या किया है सर, आपने एक नेगेटिव साइन से मल्टीप्लाई किया, zero into minus one zero ही हो जाएगा। नेगेटिव साइन से मल्टीप्लाई करने पर क्या होता है, नेगेटिव क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करने पर क्या होता है सर, जो भी साइन ऑफ इनइक्वालिटी है वो रिवर्स हो जाता है, साइन ऑफ इनइक्वालिटी ये आ जाएगा, ठीक है। आपने वहां से एक नेगेटिव साइन हटाया है, अब ठीक लग रहा है सर। सर आपने वो नेगेटिव साइन क्यों हटाया? बिकॉज सब जगह एक्स के कोफिशिएंट पॉजिटिव हो गए। अब अगर मैं बात करूं तो ये वाली चीज जीरो होगी टू पर, ये वाली चीज थ्री पर, ये वाली चीज माइनस थ्री पर, ये वाली चीज फोर पर। सबको प्लॉट कर लीजिए फटाफट। सबसे छोटा जो है वो माइनस थ्री है, उससे बड़ा टू है, उससे बड़ा थ्री है और सबसे बड़ा फोर है। क्लियर है sir? Any tips for class twelve? बेटा ये टिप्स ही तो चल रही है। And there is only tip, only one tip for class twelfth हो चाहे क्लास इलेवेंथ हो, इतनी पढ़ाई कीजिए कि आपको टिप्स की जरूरत ना पड़े। समझ में आया? यही एक टिप है। आ जाइए सर, इसमें सारे एक्स के कोफिशिएंट पॉजिटिव है। जो आपने हमें ट्रिक समझाई थी कि सबसे राइट में पॉजिटिव साइन लगाओ, फिर minus plus minus plus alternate चलने दो। लो भैया, और अब की बार साइन ऑफ इनइक्वालिटी कैसा चाहिए हमें? जीरो से बड़ा है तो सब पे हॉलो सर्कल आएगा, जीरो से बड़ा चाहिए हमें। अब एक बच्चा बोलेगा सर इसमें तो जीरो से छोटा दे रखा है, तो तूने भैया नेगेटिव साइन लेकर इस एक्सप्रेशन को चेंज भी तो कर दिया। ये जब जब नेगेटिव होगा तब ये, ये पॉजिटिव होगा। समझ में आया? अब हम इसको देख रहे हैं, जल्दी से बताइए क्या होगा। सर हमें चाहिए पॉजिटिव, तो पॉजिटिव वाला पार्ट एक तो ये रहा और एक ये रहा और एक ये रहा, ठीक है। सर अब की बार इक्वालिटी लगी नहीं तो सब पे हॉलो सर्कल आएगा, सब पे क्या आएगा जी? हॉलो सर्कल। फटाफट आंसर लिखो। इस तरफ होता है माइनस इंफिनिटी, इस तरफ होता है सर प्लस इंफिनिटी। तो माइनस इंफिनिटी से लेकर माइनस थ्री, बीच में गैप आ गया यूनियन टू से लेकर थ्री, फिर गैप आ गया यूनियन, फिर फोर से लेकर इंफिनिटी। माइनस इंफिनिटी और इंफिनिटी पे हमेशा हॉलो सर्कल या ओपन ब्रैकेट आता है, और बाकी सब पे हॉलो है तो ओपन ब्रैकेट आएगा। This is our x. क्या आंसर is sir? Yes, third भी होगी। I believe fourth आप खुद कर सकते हैं। सर फोर्थ मजेदार है, फोर्थ खुद क्यों कर सकते हैं? मैंने कहा क्या है फोर्थ में? बोले सर अब की बार स्ट्रक्चर हमारी सेट नहीं बैठ रही। आपने बोला था एक तरफ जीरो होना चाहिए। अगर कोई बच्चा ये सोच रहा है कि सर इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, नो, आपको पता नहीं ना ये साइन इसका कैसा होगा, ये थोड़ी ना हमेशा पॉजिटिव है, तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई मत करना। सर एक तरफ जीरो बनाने का तरीका क्या है? वन को लेफ्ट में ले आओ, वन को लेफ्ट में, वन को लेफ्ट में ले आओगे, x square plus x minus one upon x square plus x minus six minus one greater than equal to zero. Left में तो ला ही सकता हूं, बिल्कुल सही है ना। अब आ जाइए सर एलसीएम लो, हाँ अब एलसीएम ले लो। जैसे ही एलसीएम लोगे सर ये लिखा हुआ है x square plus x minus one, ये सारी टर्म्स इससे मल्टीप्लाई होंगी तो minus x square minus x plus six whole divided by x square plus x minus six greater than equal to zero. ये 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 और ये कैंसिल हो गया। सर ऊपर लिखा हुआ है फाइव और डिनोमिनेटर के फैक्टर्स हमें दिखाई दे रहे हैं, डिनोमिनेटर के फैक्टर्स हो जाएंगे sir x plus three into x minus two. क्या ये बात क्लियर है? हाँ सर। अब वापस सर न्यूमरेटर तो कभी जीरो होगा नहीं, कांस्टेंट है, डिनोमिनेटर जीरो हो रहा है सर ये टू पर और ये माइनस थ्री पर, तो माइनस थ्री लेफ्ट में टू राइट में, एक्स का कोफिशिएंट सब जगह पॉजिटिव है, तो सर अब पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। मैंने पूछा कौन सा हिस्सा आपसे पूछा जा रहा है, बोले सर हमसे पूछा जा रहा है जीरो या जीरो से बड़ा, जीरो से बड़ा मतलब पॉजिटिव वाला पार्ट, ठीक है। फिर मैंने पूछा यार टू और माइनस थ्री पर हॉलो सर्कल या डार्क सर्कल, तो बच्चे ने बच्चे ने इतनी जोरदार तरीके से जवाब दिया कि सर अब की बार इक्वालिटी लगी हुई है तो डार्क सर्कल। मैंने कहा नहीं भाई, इस बात को आप ध्यान से पढ़िए, ये वाली जो बात लिखवाई है कि रूट्स ऑफ न्यूमरेटर पे डार्क सर्कल आता है बट रूट्स ऑफ डिनोमिनेटर पे ऑलवेज हॉलो सर्कल, मतलब हमेशा उनको एक्सक्लूड करना है। और माइनस थ्री और टू अब की बार डिनोमिनेटर के रूट्स हैं। आंसर लिखना चाहोगे क्या? हाँ sir, x belonging to minus infinity से माइनस थ्री, बीच में गैप आ गया टू से लेकर इंफिनिटी।
तो अगर एक तरफ वन या मतलब जीरो ना हो तो जीरो बनाने का तरीका क्या है, उसको इस तरफ ले आइए प्लीज, ट्रांसपोज कर दीजिए। क्लियर है? बहुत बढ़िया, शाबाश सर। ये चारों सवाल आपने हमें सॉल्व करवा दिए इनइक्वालिटी के, बहुत बढ़िया। ठीक है, ट्रिक जो कि मैंने आपको सिखाई है वापस से बता देता हूं। Make coefficient of x positive in each linear factor. हर एक लीनियर फैक्टर में एक्स का कोफिशिएंट पॉजिटिव बना लो। ठीक है, now start marking plus minus plus minus plus minus from right to left. Right to left मतलब ये होता है सर राइट, राइट से लेफ्ट की तरफ plus minus plus minus plus minus mark करने स्टार्ट करो। पो नी पो नी पो नी पो, ठीक है, समझ में आएँगे नहीं? पॉजिटिव पो, नेगेटिव नी, पोनी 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 चलने दो। ठीक है, हाँ है ना। एक चीज ध्यान रखने वाली है कि जिन फैक्टर्स की नेट पावर ऑड है उनके अबाउट साइन चेंज हो जाता है, और जिन फैक्टर्स की नेट पावर इवन है उनके अबाउट साइन चेंज नहीं होता। एक बार लिख लो फिर मतलब समझाऊँगा। जिन फैक्टर्स की नेट पावर ऑड है उनके अबाउट साइन चेंज नहीं होगा, उनके about sign change, sign change नहीं होगा। नेट पावर ऑड है ना, उनके अबाउट साइन चेंज होगा। और जिन फैक्टर्स की नेट पावर इवन है उनके अबाउट साइन चेंज नहीं होगा, साइन चेंज नहीं होगा, है ना, उनके अबाउट साइन चेंज नहीं होगा। क्या मेरी बात समझ गए? है ना, ठीक है। अब इस बात का क्या मतलब है सर, एग्जाम्पल के थ्रू समझाओगे तब जाके हमें अच्छे समझ में आएगा ये क्या है नेट पावर। मैंने कहा रुक तो जाए एक बार, इतना का है घबरा रहा है। अब यहां आइए, ट्रिक तभी लगाना जब सभी लीनियर फैक्टर्स हो, मतलब जब सारे लीनियर फैक्टर्स हो तभी ट्रिक लगाइएगा please, otherwise go by the basic step. मैंने ट्रिक ट्रिक बोलना स्टार्ट तो कर दिया, बेसिक स्टेप्स क्या थे वो भी पता है ना, कि हम सर रूट्स प्लॉट करते हैं, फिर हम हर एक पार्ट के लिए वैल्यू उठा उठाकर इसमें पटकते हैं और फिर हम इसका साइन चेक करते हैं। ये बेसिक स्टेप है। इस काम को पास करने के लिए सर आपने हमें एक ट्रिक सिखा दी, बट ट्रिक कई कई बार गड़बड़ कर सकती है, तो इसलिए बेसिक स्टेप हमेशा वैलिड है। ट्रिक हमारी कैलकुलेशन को फास्ट कर देती है। चलिए अब बात आते हैं सर ये नेट पावर का क्या मतलब है, मैंने कहा अभी देखते हैं, है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये वाला है, इसमें भी थोड़ा चेंज कर रहा हूं। जैसे यहां पर मैंने लिखा टू, है ना, यहां पर लिखा फाइव, यहां पर लिखा सिक्स और यहां पे लिखा वन। ठीक है, ये हमारे पास में सर एक सवाल है, इसमें सिर्फ न्यूमरेटर न्यूमरेटर है, स्ट्रक्चर एकदम सेट बैठ रहा है सर, राइट साइड में जीरो है। मैंने कहा ये वाला फैक्टर जीरो कब होगा, जब एक्स की वैल्यू माइनस वन, ये तीन पर जीरो होगा, ये माइनस चार पर और ये पांच पर। चलिए पहले नंबर लाइन तक पहुंच जाओ। सबसे बड़ा है सर पांच, उससे छोटा है तीन, उससे छोटा है माइनस एक और सबसे छोटा है माइनस चार।
अब आप इनकी नेट पावर लिखो, पावर कितनी है। जैसे सर इसकी जो नेट पावर है ना x माइनस फाइव वाले फैक्टर की, जहां से ये फाइव निकल के आया उसकी पावर देखो सर वो है ऑड, और थ्री जहां से आया सर उसकी पावर भी ऑड है, और माइनस वन जहां से निकल के आया सर उसकी पावर इवन है, और माइनस फोर जहां से आया उसकी पावर भी इवन है, और सभी लीनियर फैक्टर्स में x का कोफिशिएंट पॉजिटिव है। तो अब की बार आप ये नहीं कर सकते plus minus plus minus plus minus, this is wrong, ठीक है। अब आपको एक छोटी सी एडिशनल इंफॉर्मेशन का भी ध्यान रखना है। बिल्कुल राइट साइड में जरूर पॉजिटिव साइन आएगा, सबसे राइट में हमेशा पॉजिटिव आएगा। जिनकी नेट पावर ऑड है उनके अबाउट साइन चेंज कर दो। साइन चेंज का मतलब क्या है सर कि पॉजिटिव से नेगेटिव पे चले जाओ और नेगेटिव से पॉजिटिव पे चले जाओ। और साइन चेंज नहीं होने का मतलब क्या है, उनके अबाउट जब उनको आप जंप करोगे उनके बीच में, मतलब राइट से लेफ्ट जाओगे तो पॉजिटिव पॉजिटिव रहेगा और या फिर नेगेटिव जो है वो नेगेटिव ही रहेगा। अब इस बात को यहां पर इंप्लीमेंट कीजिए। इसकी नेट पावर ऑड है तो फाइव से जब आप इसको क्रॉस कर रहे हो तो साइन चेंज कर दो, पॉजिटिव से नेगेटिव हो गया। जब आप इसको क्रॉस कर रहे हो इसकी भी नेट पावर ऑड है तो नेगेटिव से ये पॉजिटिव हो जाएगा। इसकी नेट पावर इवन है तो इसके अबाउट साइन चेंज नहीं होगा, पॉजिटिव से पॉजिटिव ही रहेगा। यहां पॉजिटिव क्यों आया? क्योंकि यहां से चलते आ रहे हैं। अब सर जब आप इसको भी क्रॉस करोगे तो ये भी पॉजिटिव रहेगा, है ना। क्या मेरी बात समझ में आई? ईमानदारी से बताना कि नेट पावर का मतलब आपको समझ में आया कि नहीं आया। बोलो भाई, नेट पावर का मतलब समझ में आया कि नहीं? तो आंसर इज सर यस। अब आपसे क्या पूछा जा रहा है सर? अब आपसे पूछा जा रहा है लेस देन जीरो वाला। तो लेस देन जीरो कौन सा है भाई? सर लेस देन जीरो वाला पार्ट एक तो ये है, बस इतना ही है, है ना, ठीक है। और इक्वालिटी लगी नहीं हुई तो सब पर हॉलो सर्कल आएगा। ये लो, इस पूरे का आंसर आप क्या बोलोगे? इस पूरे का आंसर बोलेंगे sir x belonging to three से लेकर फाइव। आप इनइक्वालिटी सॉल्व तो कर रहे हैं, but what is the meaning of this inequality? किस चीज के सॉल्यूशन बोल रहा है? वो पूछ रहा है कि ऐसी कौन सी एक्स की वैल्यूज है जिसको इसके अंदर रखे तो आपका जो नेट आंसर है वो नेगेटिव आए। तो वो बोल रहा है तीन से लेकर पांच के बीच में। लाखों करोड़ों रियल नंबर्स हैं, वो आप इसमें डाल के देखिए, आंसर सही आ जाएगा। अब अगर किसी को डाउट है, बेसिक स्टेप से जाना चाहता है, तो आप रख के देखो माइनस फोर से छोटा नंबर माइनस फाइव इस पूरे एक्सप्रेशन के अंदर रख के देखिए, आप पाएंगे कि इस पूरे एक्सप्रेशन का साइन पॉजिटिव आ रहा है। रख के देखो, रख के देखो वाला काम आपको खुद करना है भाई, ठीक है। कि माइनस फाइव यहां रखा तो ये कितना बन जाएगा, माइनस फोर का स्क्वायर। माइनस फाइव यहां रखा तो सर ये बन जाएगा माइनस एट की पावर फाइव, पावर ऑड है तो नेगेटिव साइन बाहर। माइनस फाइव यहां रखा तो सर ये बन जाएगा माइनस वन की पावर सिक्स, ये पॉजिटिव हो जाएगा। माइनस फाइव यहां रखा तो ये बनेगा माइनस टेन और इसकी भी पावर ऑड है, यहां से एक नेगेटिव, यहां से एक नेगेटिव, नेगेटिव इंटू नेगेटिव पूरा पॉजिटिव। ऐसे रख के देखिए प्लीज।
सीएलआर लिखकर भेजेंगे अगर आपको बात समझ में आई। हाँ ना? अब यहां आ जाइए, ठीक है, हाँ है ना। इसमें भी थोड़ा चेंज कर रहा हूं, ध्यान सुनना। इसमें मैं यहां लगा रहा हूं पावर फोर, यहां लगा रहा हूं इलेवन, यहां लगा रहा हूं टू और यहां लगा रहा हूं सेवन। अब मैंने आपसे ये वाला सवाल सॉल्व करने के लिए बोला, मैंने कहा ये वाला सवाल सॉल्व करो। वापस अब सर हम एकदम प्रो हो चुके हैं। ये वाली चीज जीरो होगी माइनस टू पर, ये वाला फैक्टर, ये वाला जीरो होगा फाइव पर, ये वाला जीरो होगा वन पर, ये होगा जीरो माइनस थ्री पर। सबको नंबर लाइन पे प्लॉट कर लीजिए। सर सबसे बड़ा पांच है, सबसे राइट में आएगा, उससे छोटा कौन है सर? वन है, उससे छोटा सर माइनस टू है और सबसे छोटा माइनस थ्री है। पूरे एक्सप्रेशन में ध्यान से देखिए, सब जगह एक्स का कोफिशिएंट पॉजिटिव है, ठीक है। तो सर अब हम क्या करें, तो प्लस माइनस प्लस माइनस लिख दें तो आंसर इज नो। फाइव और वन की पावर ऑड ऑड है, ठीक है। फाइव और वन की पावर क्या है सर? ऑड ऑड है। माइनस टू जिससे निकल के आया उसकी नेट पावर सर इवन है, और माइनस थ्री जिससे निकल के आया सर उसकी भी नेट पावर इवन है, है ना, ठीक है जी। अब साइन लगाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे राइट में एक्स के सारे कोफिशिएंट्स पॉजिटिव देखने के बाद में सबसे राइट में तो पॉजिटिव आ गया, पावर ऑड है तो यहां से यहां जाते वक्त साइन चेंज हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा। इसकी भी नेट पावर ऑड है तो यहां से यहां साइन चेंज हो जाएगा। इसकी नेट पावर इवन है तो अब साइन चेंज नहीं होगा। इसकी भी नेट पावर इवन है तो प्लस का प्लस ही रहेगा, है ना। क्या मेरी बात समझ में आई? क्लियर, बहुत बढ़िया। अब देखो उसने क्या पूछा है। अब वापस इसके बाद में मतलब दो तीन मल्टीपल चीजें चल रही है। अब greater than equal to zero वाली चीज सोचने के लिए आप इस पे चले जाओ, ठीक है। रूट्स ऑफ द न्यूमरेटर पर डार्क सर्कल आने वाला है जी। रूट्स ऑफ द न्यूमरेटर पर क्या आएगा सर? डार्क सर्कल आएगा। न्यूमरेटर के रूट्स पहले तो ये देखो greater than equal to zero, positive वाला पार्ट है कौन कौन सा सर? पॉजिटिव वाला पार्ट है ये वाला, फिर ये वाला, फिर ये वाला और फिर ये वाला, ठीक है, सारा पॉजिटिव है, डन है भाई। अब न्यूमरेटर के रूट कौन कौन से हैं? पांच और माइनस दो, तो पांच पर भी डार्क सर्कल और माइनस दो पर भी डार्क सर्कल। माइनस थ्री और वन डिनोमिनेटर के रूट्स है जिन पे हमेशा हॉलो सर्कल आता है सर। अब इस पूरे आंसर को लिख के दिखाओ। तो अब मैं अपना आंसर लिख रहा हूं, ध्यान सुनना। यहां से स्टार्ट करेंगे, हमेशा आंसर लेफ्ट टू राइट लिखा जाता है। माइनस इंफिनिटी से माइनस थ्री है ना, और इस पे हॉलो सर्कल है, फिर यूनियन क्योंकि यहां पे गैप आ गया ना, फिर माइनस थ्री से लेकर माइनस थ्री से लेकर वन तक, माइनस थ्री पर ओपन, वन पर भी ओपन, यूनियन फाइव से लेकर इंफिनिटी है ना, फाइव से लेकर इंफिनिटी। कितने लोगों को बात समझ में आई? एक बच्चा बोलेगा सर मैं तो माइनस थ्री से लेकर टू क्लोज, फिर टू माइनस टू क्लोज और माइनस टू क्लोज से लेकर वन ओपन, तो उसको लिखने का मतलब यही है माइनस टू इसके अंदर आ गया है क्योंकि माइनस थ्री से वन की ओर जाते हो तो माइनस टू उसमें आ जाता है। एमडीएच है ना, एमडीएच लिखकर भेजिएगा प्लीज।
क्लियर है? हाँ जी, I hope you got this trick समझ में आई? नेट पावर इवन और ऑड का क्या मतलब है? बहुत बढ़िया। एक सवाल मैं आपको दे रहा हूं जिसका नाम है सर डिब्बी नंबर ए। डिब्बी का मतलब क्या होता है बेटा? Do it by yourself. और इसका आंसर आपको इस वीडियो की चैट में डिस्कस करना है। एक तरफ वन नहीं है, वन को लेफ्ट में लेके आना है, एलसीएम वेलसीएम लेना है, सॉल्व करना है, complete set of the inequality आपको टिक करना है। ठीक है, चैट में आप आंसर डिस्कस करोगे, ये आपका, आप बोल सकते हो दिस इज Your होमवर्क। जहां जहां पे मैं डिब्बी लिखूं मतलब वो आपका खुद का करने वाला काम है। आ जाइए नेक्स्ट इज डबल इनइक्वालिटी, ये भी देख लो। डबल इनइक्वालिटी का मतलब क्या होता है सर? एक एक्सप्रेशन के इस तरफ भी एक एक्सप्रेशन है, इस तरफ भी एक एक्सप्रेशन है, इस टाइप की इनइक्वालिटी को हम बोलते हैं सर डबल इनइक्वालिटी। जब भी आपके सामने डबल इनइक्वालिटी आए तो आपको कुछ नहीं करना, उसके दो अलग-अलग हिस्से कर दो, ठीक है, और उसके बाद में दोनों को सॉल्व करके इंटरसेक्शन ले लो। जैसे फॉर एग्जांपल आप क्या करोगे, इस पूरे पार्ट को ऐसे लिख लो, सामने देखना, two x minus seven upon five less than equal to eight, और इसका दूसरा हिस्सा जो है वो बीच वाले से, बीच वाले के साथ राइट वाला, बीच वाले के साथ लेफ्ट वाला, two x minus seven upon five greater than minus three. ये आपने इसके दो हिस्से कर दिए। अब इन दोनों को सॉल्व कीजिए। फाइनली दोनों को आपको क्या लेना है सर, ये जो साइन आपने लगाया this is the sign of intersection, दोनों के आंसर का आपको इंटरसेक्शन लेना है। डबल इनइक्वालिटी सॉल्व करनी आई कि नहीं आई? डबल इनइक्वालिटी को दो अलग-अलग पार्ट में ब्रेक करो, सॉल्व करो, इंटरसेक्शन लीजिए। सर यहां पर क्या मैं इस फाइव को इधर भेज सकता हूं? हाँ, क्योंकि आप जिसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हो वो एक पॉजिटिव नंबर है, उसका साइन आपको पता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो टू एक्स माइनस सेवन, ये फाइव यहां जाएगा सर, ये हो जाएगा फोर्टी, और आपने पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई किया तो sign of inequality remain same. Sir ये कितना आ जाएगा, two x is less than equal to, ये इधर गया, this is forty seven, x is less than equal to forty seven upon two, ये इसका आंसर आ गया। इसको इधर भेजो तो टू एक्स माइनस सेवन, जिसको मैं भेज रहा हूं वो पॉजिटिव नंबर है, ठीक है, मैं तो फाइव को भेज रहा हूं ना, इधर भेज रहा हूं फाइव को, तो फाइव इज ए पॉजिटिव नंबर, बहुत बढ़िया। अब इधर लेके जाओ सर, ये कितना हो जाएगा, टू एक्स इज आठ और सात पंद्रह होता है ना, तो माइनस पंद्रह में सात जोड़ोगे तो माइनस आठ आ जाएगा। सर यहां पे टू से डिवाइड कर दो, तो जिन जिन नंबर से मैं डिवाइड कर रहा हूं, मल्टीप्लाई कर रहा हूं, वो सारे पॉजिटिव हैं, इसलिए sign of the inequality remain same. क्या ये बात क्लियर है? अब शुरू हो जाइए। अब दोनों का इंटरसेक्शन लेने का मतलब है कि दोनों को एक ही नंबर लाइन पे प्लॉट कर लो। जैसे 47 अपॉन टू यहां कहीं होगा और माइनस फोर यहां कहीं होगा। क्लियर है? ये वाला जो पार्ट है ये क्या बोल रहा है, x की वैल्यू माइनस फोर से बड़ी होनी चाहिए, बराबर नहीं, तो बड़ी मतलब इसके राइट वाला एरिया। और ये क्या बोल रहा है सर, 47 अपॉन टू और उसके बराबर, इक्वालिटी लगी हुई तो डार्क सर्कल, और इसके लेफ्ट में इंटरसेक्शन का मतलब है कि ये दोनों लाइंस आपस में ओवरलैप कब कब कर रही हैं।
इतने पार्ट के लिए, है ना, इतने पार्ट के लिए ओवरलैप कर रही है। तो x belonging to minus four से लेकर फोर्टी सेवन अपॉन टू इतना पार्ट हमारा आ गया। माइनस फोर पे हॉलो सर्कल है और फोर्टी सेवन अपॉन टू पे डार्क सर्कल है, ठीक है। तो ये हमारे इस पे ओपन, इस पे क्लोज, क्लियर है, है ना, क्लियर है। ये डबल इनइक्वालिटी, अब इसको सॉल्व करके दिखाओ फटाफट। हाँ, ये छोटी छोटी टाइप की जो इनइक्वालिटीज हैं ये बनेगी। आप आगे चलकर सवाल जब हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे, वो चैप्टर क्या होगा, <clears throat> जैसे मान लो आप फंक्शंस ही पढ़ेंगे हम, पहला चैप्टर या तीसरा चैप्टर हो जाएगा। पहला तो डिटर्मिनेंट हो गया, फिर मैट्रिसेस है, फिर फंक्शंस है। तो फंक्शंस में ये वाली चीजें बहुत बनने वाली है, इनइक्वालिटी, डोमेन वोमेन निकालोगे तो आपको ये सॉल्व करनी आनी चाहिए, है ना। बहुत बढ़िया, अब इधर आ जाइए सर, इसमें कैसे सॉल्व करना है? वापस डबल इनइक्वालिटी, मैंने क्या बोला, दो पार्ट में, बीच वाले के साथ लेफ्ट वाला that is x square plus two is less than equal to three x, और बीच वाले के साथ राइट वाला that is three x is less than two x square minus five. Solve कर लीजिए प्लीज दोनों को। और दोनों का हमें क्या लेना है सर, हमें दोनों का इंटरसेक्शन लेना है। क्या आप इसको सॉल्व कर सकते हो? हाँ सर, थ्री एक्स को लेफ्ट में लेकर आ रहे हैं, मल्टीप्लाई नहीं किया है, इक्वालिटी के साइन के इधर उधर भेज रहा हूं वो चलेगा, या फिर इनइक्वालिटी के साइन के इस तरफ उधर उस तरफ भेज रहा हूं, जैसा आप इक्वेशन में करते हो वो चलना अलाउड है। मल्टीप्लाई डिवाइड नहीं करना है आपको बस। अब ठीक है सर, ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है x minus two into x minus one, है ना, ठीक है। और सर यहां पर इसको इधर ले आओ तो two x square minus three x minus five, और ये आ जाएगा ग्रेटर देन जीरो। फैक्टर्स दिखाई दे रहे हैं क्या? हाँ यही हो जाएंगे, minus five x plus two x, इन दोनों का एडिशन माइनस थ्री एक्स हो जाएगा। ये लो, इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है सर, एक्स कॉमन आ रहा है, तो टू एक्स माइनस फाइव, यहां से एक्स और एक एक्स प्लस वन, और ये आ जाएगा ग्रेटर देन जीरो, है ना। I did not study wavy curve method in class eleven, तो ये बेटा तेरे लिए पढ़ाया जा रहा है और किसके लिए है फिर? <laughs> गजब। अब सर दोनों को सॉल्व करो, जैसे इसको सॉल्व करोगे तो इसका एक रूट आ रहा है सर माइनस वन, ये जहां पर जीरो होगा, ये आएगा sir five by two. Plot कर लिया, एक्स के कोफिशिएंट दोनों में पॉजिटिव है, माइनस प्लस माइनस प्लस लगा दो। ये एक्सप्रेशन हमें क्या चाहिए सर, ये एक्सप्रेशन हमें जीरो से बड़ा चाहिए, जीरो से बड़ा, जीरो लेफ्ट में है, ये एक्सप्रेशन जीरो से बड़ा होना चाहिए। जीरो से बड़े वाला पार्ट मतलब सर ये हो गया जिसमें ये पॉजिटिव है। इक्वालिटी लगी नहीं हुई तो सर इन पे आएगा हॉलो सर्कल। यहां आ जाइए, सर इसका जो रूट है वो है वन, इसका जो रूट है दैट इज टू। एक्स का कोफिशिएंट दोनों में पॉजिटिव है तो प्लस माइनस प्लस, और हमें अब की बार चाहिए less than equal to zero. Less than zero मतलब नेगेटिव वाला पार्ट, इक्वालिटी लगी हुई तो इन पे डार्क सर्कल आएगा। चलिए जी, अब हम इन दोनों को इंटरसेक्ट कर रहे हैं एक ही जगह। इंटरसेक्ट करने का या इंटरसेक्शन लेने का तरीका क्या होता है, दोनों को एक ही नंबर लाइन पे प्लॉट कर लो, है ना, दोनों को एक ही नंबर लाइन पे प्लॉट कर लो। सबसे छोटा माइनस वन, उससे बड़ा वन, उससे बड़ा टू और उससे बड़ा two point five, that is five by two. ये वाला जो आंसर है उसको थोड़ा एक हाइट पे प्लॉट करना। जैसे ये बोल रहा है सर यहां से लेकर ये वाला, और ये बोल रहा है सर वन और टू के बीच में, है ना। क्या ये दोनों लाइंस कभी ओवरलैप कर रही हैं? ईमानदारी से बताना, क्या ये दोनों लाइंस कभी ओवरलैप कर रही है? तो आप बोलोगे sir no overlapping, no overlapping. <laughs> जिन लोगों ने आंसर लिखा है वो गलत है भाई, <laughs> इंटरसेक्शन लेना था। एक बच्चा है मांगा मसाला करके, मांगा मसाला, हाँ जी ठीक है। तो इन पे ओवरलैपिंग ही नहीं है, तो जब ओवरलैपिंग ही नहीं है तो भाई साहब तुमने कैसे बोल दिया कि आंसर आएगा? तो इसका मतलब सर कोई भी आंसर नहीं आ रहा, x belongs to phi, phi का मतलब है sir we have no solution, इसका कोई भी जवाब नहीं है। दोनों का इंटरसेक्शन लेना है भाई, तुमने यूनियन ले लिया, ऐसा नहीं करना है। समझ में आएगी नहीं समझ में आया? क्लियर है? Phi is the correct answer. तो भाई साहब डबल इनइक्वालिटी भी आपने देख ली है ना। अब तक जैसे आपके सामने जो क्वाड्रेटिक इसमें आ रही थी, समझने वाली बात है, इसमें जो क्वाड्रेटिक आपके सामने आ रही थी वो क्वाड्रेटिक कैसे आ रही है? फैक्टराइजेबल। अगर मान लो कभी कभी फैक्टराइजेबल नॉन क्वाड्रेटिक जो है वो नॉन फैक्टराइजेबल आ जाए, ठीक है, क्वाड्रेटिक कैसी आ जाए आपके सामने? नॉन फैक्टराइजेबल क्वाड्रेटिक आ जाए। जैसे मान लो ये वाला सवाल है, इसमें ये वाली फैक्टराइ ये वाली जो क्वाड्रेटिक है ये नॉन फैक्टराइजेबल है, समझने वाली बात है। तो रोल ऑफ क्वाड्रेटिक हम यहां पे समझ रहे हैं। अगर आपके पास में एक ऐसी क्वाड्रेटिक है जो कि नॉन फैक्टराइजेबल है, कैसे पता चलता है कोई भी क्वाड्रेटिक फैक्टराइजेबल है या नॉन फैक्टराइजेबल है? उसका डी जो है वो लेस देन जीरो होगा। हाँ, दोनों ही केसेस में डी जो है वो क्या होगा? लेस देन जीरो होगा। डी निकालना आता है ना, what is D here? D का मतलब है sir discriminant, that is B square minus four A C. ये वैल्यू पूरी की पूरी आपके पास में नेगेटिव आ जाएगी। अगर ये वैल्यू नेगेटिव आ जाए समझ लेना क्वाड्रेटिक जो है वो नॉन फैक्टराइजेबल है। तो नॉन फैक्टराइजेबल क्वाड्रेटिक दिखी, पता कैसे चला? डी की मदद से। डी आपने निकाल लिया, नेगेटिव आ रहा है। उसके बाद में देखो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, अगर वो पॉजिटिव है तो ये पूरी क्वाड्रेटिक की वैल्यू क्या आती है? हमेशा पॉजिटिव।
ठीक है। और आपने डी निकाला सर, वो आ रहा है नेगेटिव, उसके बाद में आपने एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट देखा, वो भी है नेगेटिव। तो ऐसी क्वाड्रेटिक की वैल्यू हमेशा कैसी होती है सर? हमेशा नेगेटिव। समझे कि नहीं समझे? हमेशा क्या होती है सर? नेगेटिव होती है। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर मैं बात करूं, जैसे ये वाली क्वाड्रेटिक है minus x square plus x minus one, मैं आपसे पूछना चाहूंगा ये क्वाड्रेटिक इन दोनों में से कौन से एरिया में लाई करती है। सबसे पहले क्वाड्रेटिक देखते ही आपको डी कैलकुलेट करना है। ए दिख रहा है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट माइनस वन, बी क्या है सर एक्स का कोफिशिएंट दैट इज वन, और सी क्या है sir that is constant part minus one. फटाफट डी कैलकुलेट करो सर, डी होता है b square minus four a into c, तो वन माइनस फोर ये लिखा हुआ है प्लस वन, सर ये पूरी वैल्यू आ गई माइनस थ्री। मैं देखते ही बता सकता हूं कि सर ये जो वैल्यू आ रही है ये नेगेटिव है, तो मतलब इस क्वाड्रेटिक के लिए डी तो नेगेटिव आ रहा है एंड जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है ए वो भी नेगेटिव है। इसका मतलब है अब मैं इसका साइन बता सकता हूं, ये क्वाड्रेटिक फैक्टराइजेबल नहीं है, ये कैसी कैटेगरी में आएगी, फर्स्ट या सेकंड, तो आप इसको बोलोगे sir this is always negative. अब कुछ बच्चों को डाउट जरूर हो रहा होगा sir what do you mean by always negative, आप ऑलवेज नेगेटिव से क्या समझाना चाह रहे हो? तो ध्यान सुनना जो बोल रहा हूं, आप इसमें कोई सी भी एक्स की वैल्यू रखो, चाहे पांच रखो, पच्चीस रखो, हजार रखो, दस करोड़ रखो, पांच करोड़ रखो, पचास रखो, हाफ वन बाई टू रखो, वन बाई एट रखो, ये पूरा सॉल्व होने के बाद में एक नेगेटिव नंबर बनेगा। पूरा सॉल्व होने के बाद में एक नेगेटिव नंबर बनेगा, ये बोलना चाह रहा हूं मैं, समझ गए कि ऑलवेज नेगेटिव का मतलब क्या है। ऐसी क्वाड्रेटिक जिसका d नेगेटिव ए भी नेगेटिव, इसमें आप चाहे कोई सा भी एक्स रखो, रख के देखिए आपके पास रफ कॉपी है। जैसे आपने बोला कि सर हमने सिक्स रख दिया, तो माइनस छत्तीस प्लस छह, माइनस तीस, माइनस तीस, माइनस एक, माइनस इकतीस, पूरी वैल्यू सॉल्व होने पर क्या बनी, नेगेटिव। और मैंने ऑलवेज लगा दिया, मतलब ये हमेशा अब एक नेगेटिव वैल्यू ही बनेगी। आप चेक कर लीजिए, दो चार रैंडम पुट करके देखो, आपको विश्वास हो जाएगा। तो मतलब मैं इस क्वाड्रेटिक को ऑलवेज नेगेटिव बोल सकता हूं। एक बार क्वाड्रेटिक का साइन डिसाइड हो गया, खेल खत्म। समझ में आएगी नहीं समझ में आया ना? अब इसको, ये वाली चीज हमारे सामने आई, इसको दो तरीके से अप्रोच करते हैं। एक है स्टूडेंट ए, स्टूडेंट ए ने ज्यादा दिमाग नहीं लगाया, उसको ये सब बातें नहीं पता थी। उसने जो उसको बता रखा है, है ना, ठीक है, उसको ये बता रखा है कि उसको वेवी कर्व मेथड के बेसिक स्टेप्स पता है। तो उसने पता किया कि ये वाला फैक्टर जीरो कब होगा, पांच पर, ये वाला फैक्टर जीरो कब होगा, माइनस टू पर, और ये वाला फैक्टर कब होगा, दिस इज नॉन फैक्टराइजेबल, ये कभी जीरो होगा ही नहीं।
ठीक है, तो स्टूडेंट ए का मेंटेलिटी देखना जरा, इसका भी जवाब सही आएगा। उसने तो उसको स्टेप्स याद है कि न्यूमरेटर के रूट्स डिनोमिनेटर के रूट्स निकाल लो, निकाल लिए भाई, आ जाइए। फिर उनको प्लॉट कर दो नंबर लाइन पे, तो फाइव और माइनस टू, तो फाइव राइट में आएगा, माइनस टू इधर आएगा। सर इसके रूट्स, अब भैया इसके रूट्स है ही नहीं तो निकालूं कहां से, हमने तो कोशिश की थी इसको जीरो करने की, पर ये जीरो कभी हो ही नहीं रही। ठीक है, निकाल लिए। अब साइन चेक करते हैं, उसने वापस से ट्रिक यूज की, सब जगह एक्स का कोफिशिएंट पॉजिटिव है लीनियर फैक्टर में, यहां पर भी पॉजिटिव। जब आप क्वाड्रेटिक को देखो ना, क्वाड्रेटिक को देखो तो क्वाड्रेटिक में सबसे बड़ी पावर का कोफिशिएंट देखना है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट भी पॉजिटिव है। उसने फटाफट पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव खींच दिया, और वैसे भी तीन पार्ट है, आप फटाफट वैल्यू रख के भी देख सकते हो। पांच से बड़ी वैल्यू रख के देखो छह इसमें, माइनस टू और फाइव के बीच में जीरो रख के देखो, और माइनस टू से छोटी माइनस थ्री माइनस फोर रख के देखो, यही साइन आपको मिलेंगे, बस खत्म। अब जरा देखना उसने क्या पूछा है सर, जीरो या जीरो से बड़ा, तो जीरो से बड़ा मतलब पॉजिटिव वाला पार्ट, इक्वालिटी लगी हुई है तो रूट्स ऑफ द न्यूमरेटर पे डार्क सर्कल आएगा, रूट्स ऑफ डिनोमिनेटर पे हमेशा हॉलो सर्कल। उसने अपना आंसर ही बता दिया, माइनस इंफिनिटी से minus two open union close bracket five से लेकर इंफिनिटी। क्लियर है? हाँ है ना? क्या ये बात क्लियर है? हाँ सर। ये स्टूडेंट ए है जिसको ये सब नहीं पता था। अब स्टूडेंट बी जिसको ये पता है, स्टूडेंट बी ने देखा कि सर ये एक नॉन फैक्टराइजेबल क्वाड्रेटिक है, मतलब उसने देखा कि इसका जो ए है वो पॉजिटिव है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, और इसका डी जो आ रहा है वो लेस देन जीरो आ रहा है। कैलकुलेट करके देखो डी आ रहा है सर इसका माइनस ट्वेंटी थ्री। उसको ये वाली बात पता थी कि ऐसी क्वाड्रेटिक जिनका ए पॉजिटिव हो डी नेगेटिव हो, ये क्वाड्रेटिक हमेशा पॉजिटिव होती है, दिस इज ऑलवेज पॉजिटिव। तो उसने क्या किया, सवाल स्टार्ट करने से पहले ही डिवाइड कर दिया, यहां से यहां जाते वक्त इस एक्सप्रेशन से डिवाइड कर दिया। सर ये एक क्रिटिकल सिचुएशन हो गई, आप इससे डिवाइड कैसे कर सकते हो, इसका तो साइन ही नहीं पता। मैंने कहा भाई साइन पता है, वो देख क्या लिखा ऊपर, कोई से भी एक्स रख लो ये हमेशा पॉजिटिव होगा। तो मैं एक पॉजिटिव एक्सप्रेशन से डिवाइड कर रहा हूं, तो मैंने पूरे एक्सप्रेशन से डिवाइड कर दिया इससे। फिर एक बच्चा बोला सर ऐसे तो हम x माइनस फाइव से भी डिवाइड कर सकते हैं। नहीं कर सकते, x माइनस फाइव से डिवाइड नहीं कर सकते, क्योंकि x माइनस फाइव हमेशा पॉजिटिव नहीं है। हाँ, जो भी नंबर या जो भी एक्सप्रेशन जो ऑलवेज पॉजिटिव हो ऑलवेज नेगेटिव हो उससे डिवाइड करो, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने इससे डिवाइड किया, सर यहां बचेगा x minus five upon x plus two, इसको तो इधर भेज दिया ना, तो जीरो अपॉन समथिंग वो गया, और इधर लिखा हुआ है zero. Sign of inequality will remain same, sign of inequality will remain same. क्यों? क्योंकि आप एक पॉजिटिव नंबर से डिवाइड कर रहे हो, इससे डिवाइड कर रहे हो एक्सप्रेशन से, और ये हमेशा पॉजिटिव है। अब इसका जो सॉल्यूशन है वो यही है। अगर मैं आपको ये वाला सवाल देता तो आप इसको ऐसे ही सॉल्व करते, हाँ है ना, एस एम जी।
अगर मैं आपको ये वाला सवाल दूं तो ऐसे ही सॉल्व करोगे, न्यूमरेटर का रूट फाइव, डिनोमिनेटर का रूट माइनस टू, फाइव और माइनस टू रख दिया, दोनों में एक्स का coefficient positive, positive negative positive, यही आंसर आएगा। तो आपको ये दोनों जानकारियां हैं, आप किसी भी जानकारी से जाओ कोई फर्क नहीं पड़ता, हाँ है ना? क्लियर है? हाँ, वो डिवाइड करना मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई होगा ना, इसको इधर भेज दिया, ये ऐसे नीचे गया, zero upon something is zero, ठीक है। और जब मैं बोल रहा हूं zero upon something, that something is non zero, तो zero upon that positive expression is always zero, है ना। तो चाहे आप स्टूडेंट ए से जाओ चाहे स्टूडेंट बी से जाओ, one one and the same thing, ठीक है। तो ये हमारे पास में रोल ऑफ क्वाड्रेटिक भी हो गया। आपकी घर पे प्रैक्टिस के लिए कुछ सवाल मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं, देख लीजिएगा भाई। यहां पर एक्स का कोफिशिएंट नेगेटिव है, है ना, समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? और इसका जो आंसर है वो यहां पे लिखा हुआ है, आंसर्स की तरफ मत देखना। क्या बोलते हो, सॉल्व करवा दूं या खुद सॉल्व कर लोगे? क्या आप इसको सॉल्व करने के लिए क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे या फिर, मतलब एक स्टूडेंट तो है जिसने क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, एक स्टूडेंट है जिसने बोला कि नहीं सर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मना किया गया है, इसको लेफ्ट में लेके आओ, फिर हम इसको सॉल्व करेंगे। अब सर हम इसका एलसीएम ले लेंगे, ये इधर जाएगा तो this is x square plus three x, ये इधर जाएगा तो minus x plus two upon x minus one into sorry x minus two into x plus three. अब ठीक लग रहा है सर ये, ठीक है, हाँ है ना। तो इसका तो ये हो गया, क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करना। इसमें इसमें सर नेगेटिव साइन है, ध्यान रखना एक्स का कोफिशिएंट, इस माइनस साइन को बाहर ले आओ, कोई दिक्कत नहीं, आप इसको ऐसा लिख सकते हो, क्योंकि नेट पावर क्या है सर, ऑड है, तो नेट पावर अगर ऑड है तो माइनस साइन बाहर आ जाएगा, ठीक है, है ना। मैं समझा रहा हूं आपको। इसमें एक्स का कोफिशिएंट पॉजिटिव, यहां भी पॉजिटिव, यहां भी पॉजिटिव, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, वो जो माइनस साइन बाहर आएगा उसको चाहो तो आप पिक्चर में रखो, वरना उस माइनस साइन को भी गायब कर दो, उस माइनस वन से डिवाइड करो, sign of the inequality reverse कर लीजिए। फिर सर इसमें क्या करना है, ये तो फैक्टराइजेबल है, है ना, ये कितना आ जाएगा, this is x minus two into x minus one, और सर ये क्या लिखा हुआ है, इसमें से एक्स स्क्वायर कॉमन ले लो, तो ये लिखा हुआ है एक्स माइनस थ्री, इसमें से एक माइनस साइन कॉमन लो और ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस फोर, तो x minus two into x plus two, ये वाला माइनस साइन यहां है। अब जरा ध्यान से देखना, कलाकारी की गई है, चलाकारी। सर ये x minus two x minus two दो जगह बन रहा है, तो यहां बनेगा एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर, ठीक है। यहां पे लिखा हुआ है सर एक्स माइनस वन, सर यहां लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर, ये है सर एक्स प्लस टू, और सर ये है एक्स माइनस थ्री, और यहां से यहां जाते वक्त मैंने इस माइनस साइन से इधर डिवाइड कर दिया, तो मैं जब माइनस साइन से डिवाइड कर रहा हूं तो zero upon minus one zero ही होता है, sign of inequality will get reversed, क्योंकि अब की बार मैंने एक नेगेटिव साइन से मल्टीप्लाई डिवाइड किया है। अब आप इसको सॉल्व कीजिए, कहां पर हॉलो कहां पर डार्क, ध्यान से देखना, क्योंकि आंसर में ऐसे कर कर भी एक आंसर लिखा हुआ है। कर लेंगे, हाँ है ना, यस और नो? कर लोगे नहीं कर लोगे? ये तीन सवाल आपका क्या है, होमवर्क है। वापस डिब्बी लिखा हुआ है, that is do it by yourself. कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? या करके दिखाऊं ये वाला करके दिखाऊं? कर लेंगे सर, कर लेंगे, बहुत बढ़िया। तो ये हमारे पास में था sir log sorry wavy curve method के सवाल, सारी बेसिक बातें और जितनी भी हो सकती है सारी पॉसिबिलिटीज आपके सामने लाकर रख दी गई हैं, है ना, ठीक है। अब आते हैं सर नेक्स्ट पोर्शन पे, दैट इज लॉग, ठीक है, है ना। This is also very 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 important, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ में आया? जैसे मैंने आपको क्या बोला कि Class 12th में जब आप जाओगे तो ये जो आप अभी पढ़ के आए हो इनइक्वालिटी, ये तो डोमेन वाले सवालों में या कहीं पर भी इनइक्वालिटी वाले सवालों में बन जाएगा। लॉग जो है वो आपको फंक्शन ही होता है खुद एक, तो ये आपको जानना है। Class 11th में पढ़ाया जाता है, फिर भी मैं आपको एक बार रिपीट कर देता हूं, ठीक है। आ जाइए सर, लॉग या लॉगरिथम जिसको हम बोलते हैं क्या होता है, इसके बारे में क्या क्या चीजें आपको पता होनी चाहिए। पहली चीज, लॉग फंक्शन बोलते किसको है, ठीक है। लिखा जाता है ऐसे log a with base b, ठीक है। ये वाला जो है ये कहलाता है सर नंबर और ये कहलाता है सर बेस, ठीक है, है ना। नंबर और बेस आपको दिखाई दे रहा है, और पढ़ते कैसे हैं, log a with base b, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी मीनिंग की, इसकी मीनिंग की बात करते हैं या फिर इसकी वैल्यू की बात करते हैं, मीनिंग या फिर वैल्यू, मीनिंग या फिर वैल्यू की बात करते हैं। क्या मतलब होता है सर इसका? मतलब ये एक वैल्यू लिखी हुई है, जो वैल्यू कैसे निकलेगी, बी की क्या पावर रखें, क्या पावर रखें कि वो ए बन जाए, वो जो पावर होगी वो power is value of log. B की क्या पावर रखें कि वो ए में कन्वर्ट हो जाए। लिखा ऐसे जाता है, बोला कैसे जाता है, log a with base b। B की पावर क्या रखें कि वो ए में कन्वर्ट हो जाए, वो जो पावर आपके दिमाग में आ रही है वो इसका आंसर है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर आपसे पूछूं, बहुत ही बेसिक सा एग्जांपल ले रहा हूं, 27 विद बेस 3, लॉग 27 विद बेस 3, तो इसमें सर आप क्या बोलोगे, तो 3 की क्या पावर रखें कि वो 27 बन जाए। 3 की कौन सी पावर 27 होती है सर? ऑब्वियसली 3 की पावर 3, तो ये वाली सर हमारा आंसर हो गया। समझे कि नहीं समझे? हाँ है ना।
है ना? सर ये वाला हमारा आंसर हो गया। वो जो पावर आपके दिमाग में आ रही है, बी की क्या पावर रखे कि वो ए में कन्वर्ट हो जाए, वो जो पावर दिमाग में आई that is the value of this. तो वैल्यू इसकी कितनी आ गई, तीन आ गई। समझे कि नहीं समझे? और देखो मान लो मैं आपसे बोलूं कि 64 और इसका बेस है हाफ, हाफ की पावर क्या रखेगी वो 64 बन जाए। अब इसको सोचने का तरीका बेसिकली लॉग और एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट मतलब ये पावर वाला जो खेल होता है, ये दोनों सेम ही है, बस दोनों भाई हैं। अब दोनों को आपके सामने प्रस्तुत करने का, पेश करने का तरीका अलग अलग है। आप यहां पर क्या सोच रहे हो कि सर टू की पावर या हाफ की पावर क्या रखें कि ये 64 बन जाए। मैंने कहा ये तो सोच रहे हो आप। इस सवाल का जवाब सोचना और इस सवाल का जवाब सोचना बोथ आर सेम. अब मुझे एक बात बताओ, इस टू को ऊपर ले जाके लिखोगे तो टू की पावर माइनस वन और यहां आ जाएगा एक्स। सिक्सटी फोर कितना होता है सर, दैट इज टू की पावर सिक्स। अब दोनों की पावर इक्वेट कर दो सर, ये माइनस एक्स और सिक्स, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सर, माइनस सिक्स। तो ये जो वैल्यू आप सोच पा रहे हो, this is the value of this log, ये जो पावर आप सोच पा रहे हो। तो बेस की पावर क्या रखें कि वो नंबर में कन्वर्ट हो जाए, that power is the value. पहली चीज तो आपको ये समझ में आनी चाहिए। क्लियर है भाई, है ना? ठीक है। नाउ अब बात आती है सर इसके डिफाइनिंग की, कि जितने भी हम फंक्शंस देखते हैं वो that all are man made functions, जो कि कहीं ना कहीं नंबर्स को या थ्योरी को इजी करने के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाए गए हैं। जैसे मॉडुलस भी एक मैन मेड फंक्शन, जितनी भी हम देख रहे हैं mathematics is all man made, that is completely in sync with universe, nature के साथ कंप्लीटली सिंक में है। तो ये वाले जो है ये फंक्शन किसने बनाया, इंसान ने, वैज्ञानिक ने, हमारे साइंटिस्ट ने। तो जब इसको बनाया तो इनकी डिफाइनिंग भी बता दी कि ये कब कब वैलिड है। ठीक है, तो log a with base b is defined, ये तभी डिफाइंड होगा, मतलब डिफाइंड का मतलब कि आप इसमें कौन कौन से नंबर रख सकते हो। ठीक है, जब ए पॉजिटिव हो, बी भी पॉजिटिव हो और बेस जो है वो वन के बराबर ना हो। ये तीन बातों का ध्यान रखते हुए ही आप वैल्यू इसमें पुट करोगे। ठीक है, हाँ है ना। आपको कोई मार्केट में चलता हुआ मिल जाए जो कि बोले ये, तो आप बोलोगे दिस इज नॉट डिफाइंड। कोई आपको मार्केट में चलता हुआ पूछ ले sir this is not defined, यहां पे बोल दे सर माइनस टू और यहां लिख दे four, sir this is not defined. समझे कि नहीं समझे? है ना, <clears throat> दिस इज नॉट डिफाइंड। क्यों? अब अब ये मत सोच रहे माइनस टू की पावर क्या रखेगी फोर बन जाए, पावर तो सर टू हो जाएगी। नहीं जी, इसका मीनिंग बाद में आया है, डिफाइन पहले किया गया है कि आप जो वैल्यूज रखोगे वो ये होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए, बेस वन नहीं होना चाहिए। ये दोनों नंबर पॉजिटिव होने चाहिए और यहां पे वन नहीं लिखा होना चाहिए। सर यहां वन लिखा हुआ है, error four zero four not defined. Sir यहां पे दोनों जगह ही वन लिखा है, बट यहां तो वन लिखा है, सर यहां पर एक नेगेटिव नंबर लिखा है, नॉट डिफाइंड। हम सोचेंगे ही नहीं, हम सोचेंगे ही तब जब इन तीन कंडीशंस को फुलफिल किया जाएगा। क्या मेरी बात समझ में आती है? है ना? हाँ, इसके बारे में आप सोच सकते हो। जैसे मान लो मैं आपसे पूछूं, ये ये सही है, दोनों पॉजिटिव है और यहां पे वन नहीं है, चलेगा। तो फाइव की पावर क्या रखिए कि वो वन बन जाए, तो फाइव की power zero is the one. In fact log जिसका नंबर वन होता है और बेस एन होता है, इसकी वैल्यू जीरो ही आती है, ठीक है। और अगर लॉग में नंबर और बेस बराबर हो जाए तो इसकी वैल्यू सर वन आती है। और लॉग में नंबर और बेस एक दूसरे के रेसिप्रोकल हो, इसकी वैल्यू माइनस वन होती है। समझे कि नहीं समझे? क्लियर है भाई? चलिए, तो मेरे ख्याल से आप डिफाइनिंग वाली चीजें ध्यान रखोगे, है ना। तो डोमेन यहीं से निकल आएगी। जैसे मान लो मैं आपको एक फंक्शन बोलूं कि एक लॉग है जिसका बेस है x, सॉरी नंबर है x और बेस है e, इसी को ही हम ln x बोलते हैं, लॉग विद नेचुरल बेस, ठीक है। e की वैल्यू होती है सर लगभग 2.71, ठीक है। ये आपको वैल्यूज भी मैं चार्ट बना के लाया हूं, याद करवा दूंगा। तो एक बार बताओ यहां पर x क्या क्या हो सकता है? सर x आपने लिखा है नंबर की जगह, नंबर पॉजिटिव होना चाहिए, तो डोमेन क्या हो गई? डोमेन का मतलब क्या है कि आप इसके अंदर कौन कौन से x रख सकते हो, तो सर वही x रख सकते हैं जो पॉजिटिव हो, ठीक है, है ना? क्लियर है एकदम, है ना? अब आ जाइए सर इधर, इसकी रेंज क्या होगी? तो लॉग की वैल्यू देखो, लॉग के अंदर आप ये जो दोनों नंबर रखोगे, नंबर और बेस, ये पॉजिटिव होंगे, इसका आंसर तो नेगेटिव भी आ सकता है। देखो ध्यान से, ये क्या है, ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, आंसर माइनस सिक्स आ रहा है। तो इसकी जो रेंज होती है वो होती है आर, Complete रियल नंबर, सारे के सारे रियल नंबर। ग्राफ की अगर मैं बात करूं तो ऑब्वियसली आपको ये शेप याद रखनी है ग्राफ की, y बराबर ln या फिर log x with base a का ग्राफ ये होता है, प्रोवाइडेड यहां पर जो a है वो वन से बड़ा हो, और इसी का ही ग्राफ उल्टा हो जाता है, y बराबर log x with base a अगर a वन से छोटा हो और जीरो से बड़ा हो। ये जहां पर x axis को कट करता है वो पॉइंट है वन। ये दोनों ग्राफ आपको मेमोराइज रखने हैं। यस और नो?
ठीक है, तो ये वाली चीजें तो याद करने वाली होगी, ये ये रेंज और डोमेन, ये वाली चीज इसकी समझने वाली होगी। तो जो पार्ट बोलूं कि याद करने वाला याद कर लीजिएगा, जो पार्ट बोलूं समझने वाला तो समझ लीजिएगा। मैं आपसे बोलूं लॉग एक्स का ग्राफ बनाइए, ठीक है, आगे चलकर कहीं पे जरूरत पड़ी, मैंने बोला कि भैया log x with base one by two का ग्राफ बनाओ, तो बेस वन से छोटा है तो ग्राफ ऐसा बनेगा, शेप आपको बस याद रखनी है। फिर मैंने आपको बोला कि log x with base three का ग्राफ बनाओ, अब की बार हमने देखा सर बेस वन से बड़ा है तो ग्राफ ऐसा बनेगा। बस ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ये आपको क्या पता होना चाहिए सर, ये आपको पता होना चाहिए। अब ये ग्राफ ऐसा क्यों बना वैसा क्यों बना, उसकी बातें हम डिटेल में करेंगे जब हम एओडी पढ़ेंगे। Application of derivatives class twelfth में आपको पढ़ाया जाएगा, जिससे भी आप पढ़ने वाले हो। हाँ, डोमेन को भी आप हल्के शब्दों में ऐसे समझो कि डोमेन मतलब कि इसके अंदर कौन से एक्स मैं रख सकता हूं, अलाउड वैल्यूज ऑफ एक्स या परमिसिबल वैल्यूज ऑफ एक्स। इसमें सर आप एक्स नेगेटिव नहीं रख सकते, आप इसमें एक्स जीरो भी नहीं रख सकते, क्योंकि यहां पर एक्स बैठा है नंबर की जगह, इसकी जगह बैठा है, तो ये चीज पॉजिटिव होनी चाहिए बस फिर, ठीक है। अब सर सबसे इंपॉर्टेंट चीज है प्रॉपर्टीज। लॉग का मतलब ये है सर प्रॉपर्टीज। आपको प्रॉपर्टीज पता होंगी तो आप तुरंत उस सवाल को या लॉग के क्वेश्चन को तुरंत निपटा दोगे। आ जाइए, for log a with base b to be defined, तीन कंडीशन होती है जो मैंने आपको अभी बताया, number positive, base positive and base should not be equal to one, ठीक है, ये तीन कंडीशंस का आपको ध्यान रखना है। अब यहां पर मैं आपको कुछ प्रॉपर्टीज बता रहा हूं, ये प्रॉपर्टीज एकदम आँख खोल के रट लीजिएगा, समझ में आएगी नहीं समझ में? आँख खोल के रट लेना है आपको, हाँ, क्योंकि समझने वाले पार्ट पे तो तुमने आँखें और दिमाग दोनों बंद कर रखा था। आ जाइए सर, पहला जो पार्ट है समझने वाली बात है, इसको ऐसे बना लेते हैं, ठीक है। ये वाली प्रॉपर्टी जो है property number two, log a with base b की वैल्यू अगर सी आई तो इसके क्या मायने हैं। यहां से यहां जाते वक्त मैं लॉग को हटा रहा हूं कि b की पावर क्या रखे कि वो a बन जाए, तो आंसर आया c। इसका मतलब b की पावर में c रखने पर आंसर a आएगा, b की पावर में c रखने पर आंसर क्या आएगा, a आएगा। समझे नहीं समझे? फॉर एक छोटा सा एग्जांपल देख लीजिए, जैसे मैंने बोला log m with base three बराबर टू, तो यहां से लॉग हटाने का मतलब है थ्री की पावर में टू रखो और इसको नंबर के बराबर कर दो, क्योंकि यही इसके मायने थे। समझ में आया? यही तो मायने थे कि b की पावर में क्या रखे कि वो a बन जाए। आपने बोला c रख दो, मतलब इसकी पूरे की वैल्यू c आ गई। इसका मतलब b की पावर में c रखने पर आंसर a आएगा, तो b की पावर c बराबर a, ऐसे लॉग हटता है जी, ठीक है। अब आ जाइए सर तीसरी प्रॉपर्टी पर। तीसरी प्रॉपर्टी क्या है? दो लॉग की टर्म्स है अलग अलग, दोनों का बेस सेम है, दो लॉग की टर्म्स हैं और दोनों का क्या है सर, बेस सेम है, ठीक है, बेस इज सेम और दोनों के बीच में प्लस साइन लगा है, तो दो लॉग की टर्म्स एक में कन्वर्ट हो जाती है, बेस वही रहता है जो ऑलरेडी है और जो नंबर्स हैं वो मल्टीप्लाई हो जाएंगे, m इंटू एन। नंबर्स क्या है सर, वो मल्टीप्लाई हो जाएंगे। क्या मेरी बात समझ में आती है? है ना? ये है प्रॉपर्टी। जब लॉग की दो अलग अलग टर्म्स हो, दोनों का बेस सेम हो, नंबर अलग अलग हो सकते हैं एम और एन, बीच में प्लस साइन होगा तो ऐसे आप लिख सकते हो। बस यही एक प्रॉपर्टी है, इसके अलावा कोई और दिमाग मत लगा देना कि कहीं पे ऐसा लिखा हो और तुम इसको ऐसे लिख दो, क्योंकि तुम्हें क्या है, चीजें सेम ही दिखाई देती हैं। कुछ लोगों को ये और ये सेम ही तो है सर, क्या दिक्कत है? <laughs> बेटा यहां पे दो लॉग की अलग अलग टर्म्स हैं। क्या मेरी बात समझ में आती है? है ना? फिर आ जाइए सर चौथी प्रॉपर्टी। अब की बार दो लॉग की अलग अलग टर्म्स हैं और बीच में लगा है माइनस साइन, तो अब की बार आप क्या करो, इन दोनों लॉग की टर्म की जगह एक टर्म लिख दो जिसका बेस वही होगा जो यहां इन दोनों का बेस है। बस जब माइनस साइन हो तो m अपॉन एन हो जाता है। जब माइनस साइन हो तो क्या हो जाएगा सर, m अपॉन एन हो जाता है जी। क्लियर है भाई? हाँ, ये प्रॉपर्टी आपको याद होनी चाहिए। तो सर ये होगी हमारे पास में दूसरी प्रॉपर्टी, तीसरी, चौथी। अब आ जाओ पांचवी प्रॉपर्टी। पांचवी बड़ी ही नायाब प्रॉपर्टी है। लॉग जिसका नंबर है m और बेस है a, नंबर की कोई भी पावर है, मान लेते हैं सर इसकी पावर है x। दूसरे स्टेप में देखो नंबर है m, बेस है a, अब की बार a की पावर है, और तीसरे में दोनों को एक साथ देख लो, नंबर है m, बेस है a, m की पावर है x और n की पावर है y। तो जो नंबर होगा ना, नंबर की पावर न्यूमरेटर में मल्टीप्लीकेशन में आएगी। इसको आप लिख सकते हो x आगे आ गया मल्टीप्लीकेशन में, m विद बेस a, और जो डिनोमिनेटर की या सॉरी बेस की पावर होती है वो डिनोमिनेटर में जाएगी। तो this is one upon y log m with base a। और सर दोनों काम एक साथ हो रहे हो तो ठीक है, इसको आप न्यूमरेटर में भेजो, इसको आप डिनोमिनेटर में भेजो, तो यहां क्या बन जाएगा x अपॉन वाई, और यहां पे आ जाएगा log m with base a। ये प्रॉपर्टी ऐसे लगती है। तो यहां पर जो लिखा हुआ है this is x upon y log m with base a। याद रखने वाली बात यह है कि नंबर की पावर न्यूमरेटर में, बेस की पावर डिनोमिनेटर में, आया ना? नंबर की पावर न्यूमरेटर में और बेस की पावर डिनोमिनेटर में। अब हमारे पास में इतना टाइम नहीं है कि मैं ये सब चीजें प्रूव करूं, इसलिए आपको प्रॉपर्टी समझाई जा रही है, आपको याद रखनी है भाई, सिंपल सी कहानी है। समझे कि नहीं समझे? क्लियर है?
ट्वेल्थ क्वेश्चन, पहले एक बार ये समझ तो ले, क्वेश्चन पे सीधा टूट पड़ू। <laughs> आ जाइए सर, जो प्रॉपर्टी नंबर सिक्स है उसकी बात करते हैं। बाकी लोग एसएमजे लिखकर भेजना, <laughs> कुछ ज्ञानी विज्ञानी लोग भी हमारे बीच में आ गए हैं। हाँ सर ऐसा कर देते तो बढ़िया होता। तो सबसे बढ़िया तो तब नहीं हो जाता जब तुम टाइम रहते पढ़ ही लेते, इस सेशन की जरूरत नहीं पड़ती, है ना। डिटेल में ये पढ़ाया गया है, लॉग तीन तीन चार चार लेक्चर तक पढ़ाया जाता है। अब तुम सोच रहे हो कि वही फील आपको पंद्रह मिनट या एक घंटे में आ जाए, दैट इज इम्पॉसिबल। ठीक है, थोड़ा बहुत सेक्रीफाइस या कहीं पर आपने मक्कारी की है तो अब आपको यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। बट ये सारे पॉइंट्स कवर करते हुए चल रहा हूं, इसके अलावा कुछ बचेगा नहीं। समझ में आएगा नहीं समझ में आया? आ जाइए सर। अब क्या है हमारे पास में, एक होती है बेस चेंज प्रॉपर्टी। सिक्स को थोड़ा ढंग से लिखता हूं। Log a with base b, अगर आप इस एक्सप्रेशन को डिनोमिनेटर में ले जाकर लिखते हो ना, तो नंबर और बेस अपनी जगह बदल लेते हैं। समझ पा रहे हो? एक टर्म जो न्यूमरेटर में लिखी हुई है उसको डिनोमिनेटर में लिखना चाहते हो आप, तो नंबर और बेस अपनी जगह बदल लेंगे। ठीक है, है ना। अब इसी बात को अगले स्टेप पे ले जाकर आप ऐसा देखो, ये log a with base b है, ये इधर जाएगा तो ये हो जाएगा log v b with base a। इसका आंसर क्या आ जाएगा सर, दिस इज वन, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं, है ना। एक चीज और भी देख सकते हो आप, log a with base b की जगह आप अपने मन मर्जी का बेस डाल सकते हो। जैसे यहां पर बेस b है ना, इसके दो अलग अलग टर्म्स बना दो, एक टर्म न्यूमरेटर में लॉग की, एक टर्म डिनोमिनेटर में लॉग की, और कोई भी एक नया बेस इंट्रोड्यूस कर दो, दैट इज बेस सी। मतलब सर आप ये कहना चाहते हो, यस, जैसे मान लो आपको पता है लॉग 16 विद बेस 2 लिखा हुआ है, तो ये जो नंबर है ये न्यूमरेटर वाले लॉग का नंबर बन जाएगा और ये जो बेस है ये डिनोमिनेटर वाले लॉग का नंबर बन जाएगा। ये यहां चला गया, ये यहां चला गया। अब यहां पर अपनी मर्जी का कोई सा भी एक बेस डाल दो। किसी ने बोला सर सेवन, मैंने कहा बिल्कुल सही, ये सही लिखा हुआ है। This is called as base change property, है ना, है ना, ठीक है। हाँ, अब जैसे आपको पता है कि सर ये वाली पूरी वैल्यू, ये पूरी वैल्यू क्या लिखी हुई है, दिस इज फोर, तो ये भी पूरा फोर ही लिखा हुआ है। सर ये कैसे पता चला आपको कि ये फोर लिखा हुआ है? मैं कहा अभी देख ले, एक काम कर, इस पूरे को ऊपर वाले को x बोल रहा हूं और नीचे वाले को y बोल रहा हूं। मुझे ये शो करना है कि x अपॉन वाई फोर है। आपने x किसको बोला, सामने देखना, log 16 विद बेस 7 को आपने x बोला, मैंने कहा यस, और log 2 विद बेस 7 को आपने y बोला, मैं कहा हाँ। मुझे x अपॉन y अगर 4 के बराबर प्रूव कर दूं तो ये दोनों बराबर मान लोगे, ठीक है। अब यहां से log हटाने वाली property, log a with base b बराबर c, तो सर ये कितना आ जाएगा, 16 बराबर 7 की पावर x।
और सर ये कितना आ जाएगा? टू बराबर सेवन की पावर y। ये कहां से हटाया सर आपने लॉग? ये वाली प्रॉपर्टी को यूज करके। Log a with base b बराबर c लिखा हो तो a बराबर b की पावर c लिख सकते हो, तो वैसे ही a बराबर b की पावर c। ये ठीक है, दोनों को डिवाइड कर दो, है ना, है ना, दोनों क्या कर दो, डिवाइड कर दो। या फिर टू की वैल्यू सेवन की पावर y है, एक काम कर यहां पर वैल्यू पुट कर देते। सर ये क्या लिखा हुआ है, सिक्सटीन मतलब टू की पावर फोर। मैंने कहा बहुत बढ़िया, सिक्सटीन का मतलब क्या होता है, टू की पावर फोर बराबर सेवन की पावर एक्स। अब आप टू की जगह सेवन की पावर y लिख सकते हो। अब इन दोनों पावर्स को इक्वेट कर दे तो फोर वाई बराबर एक्स, एक्स अपॉन वाई बराबर फोर। तो कितने लोगों को बेस चेंज प्रॉपर्टी समझ में आई, देख लो, ठीक है। पहले लॉग हटाया, यहां से इसकी वैल्यू इसमें पुट की, दोनों की पावर इक्वेट कर दी, दोनों तरफ नंबर सेम है, तो सर फोर वाई बराबर एक्स आ गया, एक्स अपॉन वाई फोर आ गया। क्लियर है जी, है ना। तो वही यहां पर लिखा हुआ है। अब sir last and the most important property, seventh वाली, ए की पावर में लॉग वाली टर्म लिखी हो जिसका नंबर है बी और बेस है सी, तो ये दो लोग अपनी जगह बदल सकते हैं, बी और ए अपनी जगह इंटरचेंज कर सकते हैं, सी यही रहेगा, तो ये बन जाएगा सर बी की पावर में log a with base c। तो this is our property number seven. ये सात प्रॉपर्टीज हैं जो कि आपको ध्यान रखनी है। फटाफट एक बार और रिवाइज करवा देता हूं, है ना, फटाफट एक बार और रिवाइज कर देता हूं। ये इक्वालिटी में लॉग हटाने के काम आएगी, एक तरफ लॉग हो दूसरी तरफ एक नंबर हो, ठीक है। सर ये जब दो लॉग की अलग अलग टर्म्स हो, दोनों का बेस सेम हो, तो दो लॉग को एक टर्म्स में कन्वर्ट करने की, एक टर्म में कन्वर्ट करने की काम आती है। ये दो लॉग की अलग अलग टर्म हो, बीच में प्लस साइन इसमें हो तो एम और एन का मल्टीप्लीकेशन होगा, यहां पर अगर बीच में माइनस साइन हो तो एम और एन का डिवीजन होगा, एम अपॉन एन, ठीक है, एम अपॉन एन हो जाएगा। ये वाली प्रॉपर्टी क्या बोलती है कि जो नंबर की पावर होगी वो आगे आ जाएगी, न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई होगी, और जो बेस की पावर होगी वो डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई होगी, है ना। फिर यहां आ जाइए, log a with base b है, इस टर्म को अगर आप न्यूमरेटर की जगह डिनोमिनेटर में लिखना चाहते हो तो ये दोनों अपनी जगह बदल लेंगे। या फिर base change property, log a with base b को आप क्या लिख सकते हो, इसका जो नंबर है वो ऊपर वाले लॉग का नंबर और इसका जो बेस है वो नीचे वाले लॉग का नंबर, तो ये दोनों तो ए और बी तो नंबर में चले गए, और एक नया बेस अपनी मनपसंद, अपना मनपसंद बेस आप इसमें इंट्रोड्यूस कर दो, ठीक है। और लास्ट प्रॉपर्टी इज दिस, एक ही किसी नंबर की पावर में आपके पास में लॉग लिखा हुआ है, समझ में आया? तो आप क्या करो, उस नंबर को और उस पावर के या लॉग के नंबर को आप बदल सकते हो, सी वहीं रहेगा, ठीक है। ये सारी प्रॉपर्टीज है लॉग की। अब इसके बेसिस पे आप कुछ सिंप्लीफिकेशन मुझे करके दिखाइए। जैसे फॉर एग्जांपल ये वाली चीज है कि इसकी वैल्यू क्या होगी, ठीक है। सिंप्लीफिकेशन आपको आनी चाहिए, है ना, जल्दी से करके दिखाइए, ठीक है। मैंने आपको प्रॉपर्टी समझा दी, और प्रॉपर्टीज आपको पहली चीज याद रखनी, जितनी भी चीजें याद करने वाली हैं, जैसे सात प्रॉपर्टीज है, एक कोरा पन्ना लीजिए, रफ कॉपी लीजिए, सात प्रॉपर्टी लिख के देखो। एक आधी प्रॉपर्टी भूल जाओगे, लिखते वक्त आपको गड़बड़ होगी, महसूस होगी कि हाँ यार सर ने क्या बताया था, बेस कैसे लिखना है, तो वो वापस जाकर फिर सुनो, फिर वापस से लिखो। ऐसे कर करके बार बार आप उन प्रॉपर्टीज को लिख लिख कर देखिए। जैसे ये वाला एक्सप्रेशन है, मुझे इस चीज को डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में जाके लिखना है, ऐसे ही सर लिख देते हैं, क्या दिक्कत है। तो जब आप डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में आओ, जैसे कुछ लोग इसको सिर्फ यहां से यहां जाना देखेंगे, तो ये भी तो इसके बराबर है। इस टर्म को जब मैं ऊपर ले जाके लिख रहा हूं तब भी तो नंबर और बेस ने अपनी जगह बदली। तो इसको हम लिख सकते हैं, जब ये ऊपर ले जाके लिखा जाएगा तो ये है नंबर, ये है बेस, ये दोनों अपनी जगह बदल लेंगे, तो ये आ जाएगा टू विद बेस थर्टी सिक्स। और सर इसको ऊपर ले जाके लिखोगे सर ये भी क्या हो जाएगा, लॉग नंबर और बेस अपनी जगह बदल लेंगे, और प्लस के बाद में सर ये दो लोग हैं, है ना, हाँ है ना। सर ये लिखा हुआ है log five with base three multiplied by, ये जो चीज लिखी हुई है आपको समझनी पड़ेगी, देखना जरा, log 27 with base 25। ये जो नंबर वाली प्रॉपर्टी है बहुत जोरदार है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपसे पूछा कि 81 विद बेस वन बाई थ्री कितना होगा, इसको सोचने का तरीका आप ऐसे भी बोल सकते हो, 81 को आप लिख सकते हो सर दैट इज थ्री की पावर फोर, और वन बाई थ्री को आप लिख सकते हो सर थ्री की पावर माइनस वन। तो फोर आगे, ये माइनस वन डिनोमिनेटर में, और पीछे बचेगा sir log three with base three. ये वाली पूरी वैल्यू क्या होगी सर, दिस इज वन, तो four upon minus one this is minus four, जो आप डायरेक्टली भी सोच सकते हो। वैसे ही सर आप इस ट्वेंटी सेवन को लिख दो, दिस इज थ्री की पावर थ्री, और इस ट्वेंटी फाइव को लिख दो फाइव की पावर टू। जहां पर भी आपको नंबर और बेस में पावर दिखे, दिखे मतलब ट्वेंटी सेवन हमें पता है थ्री का क्यूब होता है, तो थ्री आगे और ये टू डिनोमिनेटर में, तो थ्री अपॉन टू, पीछे क्या बचेगा log three with base five.
यही बचेगा। तो मैंने इसकी जगह क्या लिखा, तो this is three upon two log three with base five. अब एक छोटी सी चलाकारी कर रहा हूं, आप लोग देखना, ये और ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल है, ये और ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल है, है कि नहीं है? हाँ सर ऑब्वियसली है। मैंने पूछा कैसे भाई, कि अगर आप इसको डिनोमिनेटर में जाके लिखते हो तो नंबर और बेस अपनी जगह बदलेंगे, तो ये बन जाएगा डिनोमिनेटर में लॉग थ्री विद बेस फाइव और ये भी न्यूमरेटर में लॉग थ्री विद बेस फाइव, काट दो। और सर यहां पर अब कुछ लोगों को ये भी डाउट रहता है कि सर कौन सी प्रॉपर्टी लगानी है, तो भाई साहब दो लॉग की टर्म जब एडिशन में हो तो कौन सी प्रॉपर्टी लगती है? नंबर दोनों का सेम है, आप डायरेक्टली बोल सकते हो सर ये कितना आ जाएगा, दोनों का नंबर सेम वही नंबर यहां आ जाएगा, सॉरी दोनों का बेस सेम वही बेस यहां आ जाएगा, दोनों के नंबर्स को मल्टीप्लाई कर दो। और यहां क्या बचा सर, यहां बचा three by two. Thirty six की पावर क्या रखें कि वो सिक्स बन जाए, सर थर्टी सिक्स की पावर हाफ मतलब स्क्वायर रूट। फाइनल आंसर कितना हो गया सर हमारा? Final answer is two. Simplification वाला था, समझ में आया कि नहीं समझ में आया? हाँ है ना। चलिए एक और सवाल JEE एडवांस 2018 का है। इसके जो ऑप्शंस हैं these are wrongly printed, इनकी तरफ मत ध्यान दीजिएगा, आप सिर्फ सवाल पे ध्यान दीजिए। इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू आएगी। जल्दी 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 फटाफट सॉल्व कीजिए, सिंप्लीफिकेशन लॉग की प्रॉपर्टी यूज करके। हाँ सर इलेवेंथ Arjuna से करूं कि वन शॉट से? <laughs> बेटा पूरी इलेवेंथ वन शॉट में ही बोले सर आप करवा तो रहे हो, ये वो वाले टॉपिक्स है, ये वो वाले पॉइंट्स है जो Class 12th में जरूरत पड़ेगी, मैं पूरी इलेवेंथ नहीं पढ़ा रहा हूं। <laughs> लक्ष्य के फैकल्टी रिवील कब होगी? फैकल्टी सारी रिवील होगी। <laughs> ठीक है, एक भी फैकल्टी फीमेल नहीं है बेटा, तो होगी नहीं, होंगे। ठीक है सर एक डाउट है, जब दो नंबर सेम हो, दोनों का बेस अलग हो, फिर क्या करना है? फिर कुछ नहीं करना, दोनों टर्म्स अलग अलग रहेंगी, फिर कुछ नहीं कर सकते, फिर वहां पे प्रॉपर्टी लगेगी नहीं। प्रॉपर्टी वहीं लगेगी जहां पर उसकी रिक्वायरमेंट फुलफिल हो रही हो। कितना आंसर आ रहा है? अब जरा देखना, पहले तो आप इस टर्म को अलग से सोचो, देख भाई, रूट सेवन का मतलब होता है सेवन की पावर हाफ, यही होता है रूट सेवन। और ये डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है, मतलब one upon log seven with base four है। इसको अगर ऊपर ले जाके लिखूं तो, तो नंबर और बेस अपनी जगह बदल लेंगे। तो आप इसको लिख दो sir, this is log four with base seven. ध्यान से देखना ये क्या लिखा हुआ है सर, ये लिखा हुआ है सेवन, यहां पर है half log four with base seven, ये लिखा हुआ है ना, ये दोनों मल्टीप्लीकेशन में है। अब आप इस फोर को लिख सकते हो टू की पावर टू। जहां पर भी आपको पावर बेस या नंबर में पावर दिखे, मतलब किसी का स्क्वायर दिखे, क्यूब दिखे, तो उसको ऐसे लिखो। और हमारे पास जो प्रॉपर्टी है वो ये बोलती है कि ये जो नंबर की पावर होती है वो लॉग वाली टर्म के साथ यहां मल्टीप्लीकेशन में आ जाती है। बोलो हाँ, ये और ये कैंसिल हो जाएगा सर। सेवन की पावर में log two with base seven, बोले बहुत बढ़िया। अब ऐसी कोई प्रॉपर्टी है क्या जो नंबर की पावर में लॉग वाली टर्म हो? तो हाँ सर, नंबर की पावर में लॉग वाली टर्म हो तो लॉग का नंबर और ये नंबर आपस में अपनी जगह बदल लेते हैं। तो जैसे ही अपनी जगह बदलेंगे सर, यहां क्या बन जाएगा two log seven with base seven. Sir ये वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, बेस और नंबर अगर बराबर हो तो दिस इज वन, तो टू की पावर वन मतलब सर ये पूरा तो टू लिखा हुआ है। अब आ जाइए सर यहां पर, ये क्या प्रोग्राम है जरा देखना। यहां पर भी लॉग टू विद बेस या नाइन विद बेस टू आ रहा है और ये भी नाइन विद बेस टू आ रहा है। तो थोड़ी देर के लिए मैंने क्या किया, इस पूरे को अलग से सोच रहा हूं, तो log nine with base two को मैंने थोड़ी देर के लिए अल्फा बोल दिया, ठीक है, ऐसे ही। तो सर ये क्या लिखा हुआ है, ये पूरा अल्फा का स्क्वायर पावर में one upon log base two है और ये पूरा क्या है सर, दिस इज अल्फा, ठीक है जी। वापस इसको ऊपर ले जाके लिखो तो ये आएगा अल्फा का स्क्वायर, ये ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा बेटा, नंबर और बेस अपनी जगह बदल लेंगे। मैंने कहा बहुत बढ़िया, है ना। अब जरा देखना ये क्या लिखा हुआ है सर, ये इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन लिखा हुआ है, बहुत बढ़िया। क्या सर इस टू को टू की पावर में लेके जाओ तो अल्फा यहां आ गया टू की पावर टू। क्या मैं ऐसा इसको लिख सकता हूं? हाँ सर, जब पावर में नंबर होता है उसको वापस आप न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो जो नंबर मल्टीप्लीकेशन में उसको वापस पावर में भी चढ़ा सकते हो। टू की power two is four with base alpha. अब वापस एक नंबर की पावर में एक लॉग की टर्म, तो ये और ये अपनी जगह बदल लेंगे, तो फोर की पावर में लॉग इसकी जगह आ गया अल्फा विद बेस अल्फा। अब अल्फा चाहे कुछ भी हो, दोनों सेम है तो वैल्यू आ जाएगी वन, तो फोर की पावर वन इज फोर। तो ये वाली चीज पूरी की पूरी सॉल्व करने पर सर फोर आ रही है, four into two, final answer is sir eight. Eight is our F N F. क्या बोलती है जनता, है ना, क्या एट आपका एफ एन एफ है? तो प्रॉपर्टीज वाले सवाल आ रहे हैं, सिंप्लीफिकेशन वाले सवाल आ रहे हैं, है ना। एक और सवाल देख लो, ये JEE एडवांस 2011 का है।
है ना। चलिए चलिए फटाफट सॉल्व कीजिए। मल्टीपल करेक्ट है, देखने वाली बात है, मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चन है। प्रॉपर्टीज का अच्छा हेर फेर है इसमें। हम्म। सारी प्रॉपर्टीज याद होगी। क्या क्या करना है सर प्रॉपर्टीज? प्रॉपर्टीज का मैं आपको एक छोटा सा होमवर्क दे दूं। ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज आपको पेज पर कितनी बार लिखकर देखनी है? Write all properties 5 times बोल बोल के। Sir what do you mean by बोल बोल के? कि ऐसा होता है तो ऐसा होगा, नंबर यहां है यहां चला जाएगा, पावर वाला न्यूमरेटर में आ जाएगा, ये सब रफ कॉपी में, तब जाके भी बेटा चीजें याद होंगी। समझ में आया? ये आपका जो है ये फिर से एक छोटा सा होमवर्क है, वापस मिलता सभी को है, करते सभी नहीं, वही करते हैं जिनको अपने फ्यूचर की परवाह हो, है ना। चलिए चलिए, तो सर इसमें कैसे सॉल्व करना है वो बताओ। हम्म। सर लिमिट वाले क्वेश्चन पढ़ाओ, तो लिमिट जो चैप्टर है, डिफरेंशिएशन जो चैप्टर है, थ्री डी इंट्रोडक्शन वाला जो चैप्टर है, प्रोबेबिलिटी जो चैप्टर है, ये चार चैप्टर ऐसे हैं जिनका सिर्फ क्लास 11th में इंट्रोडक्शन है। ये पूरी Class 12th में पूरे ढेरों तरीके से पढ़ाए जाएंगे, बहुत जोरदार तरीके से पढ़ाए जाएंगे, है ना। हाँ, इसकी पीडीएफ मिल जाएगी बेटा आपको ऐप पर, या फिर इसके नीचे ही लिंक डलवा देंगे, उस लिंक पे क्लिक करना, पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो वो वाले चैप्टर्स की हम बात नहीं करेंगे बेटा जो डिटेल में पढ़ाए ही जाने हैं। जैसे मैं इस पूरे कहानी में रिलेशन फंक्शन नहीं लेके आया, क्योंकि रिलेशन फंक्शन मुझे पता है जो भी टीचर आएगा वो डिटेल में पढ़ाएगा वापस से। लिमिट्स ही क्यों ना हो गया, लिमिट भी जो भी टीचर आएगा वो आपको पूरा डिटेल में फिर से पढ़ाएगा, ये अज्यूम करते हुए कि आपने इलेवेंथ वाली लिमिट्स पढ़ी ही नहीं है। We are discussing those part जो कि आपको पहले से पता होने चाहिए, जो कहीं कहीं पे आपको दिख जाए, उनकी हम बातें कर रहे हैं, जो कि आपको डिटेल में नहीं पढ़ाए जाएंगे, रिवाइज करवाए जाएंगे। तो इसलिए पहले आप इनको सीख लो, ये बहुत ही बेसिक बेसिक बातें हैं।
समझ में आएँगे नहीं समझ में? आ जाइए। सर जरा ध्यान से देखना, थ्री की पावर x है और यहां पर फोर की पावर x माइनस वन है। तो जब भी कभी, जब भी कभी ये जो वेरिएबल आपका है ये पावर में टंगा हुआ दिखाई दे, बैठा हुआ दिखाई दे, तो आप दोनों तरफ लॉग अप्लाई कर दो। Apply log with both side, ठीक है। Apply log, left hand side पे पूरा एक लॉग लगेगा, राइट हैंड साइड पे पूरा एक लॉग लगेगा, ठीक है। ये वाला यहां पर आकर इसका नंबर बन जाएगा, ये इसका नंबर बन जाएगा। बेस आपकी इच्छा है, कुछ भी ले लो। तो बेस मैंने क्या किया, टू ले लिया, क्योंकि यहाँ पे फोर दिख रहा है, यहाँ पे थ्री दिख रहा है, तो टू ले लेते हैं। वरना कोई बोले सर टू ही क्यों, मैं तो फाइव लूंगा, तो फाइव ले ले, थ्री ले ले, फोर ले ले, जो भी लेना है, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड पे पूरा मैंने एक लॉग लगाया, देखना जरा, बेस टू, क्योंकि बेस टू के साथ लगाया, और यहां पे लिखा हुआ है थ्री की पावर एक्स। और सर राइट हैंड साइड पे भी मैंने एक लॉग लगा दिया। सर ऐसा काम कब करना होता है हमें, जब हमारा जो वेरिएबल है वो लॉग में बैठा या पावर में बैठा हुआ दिखाई दे, उसको धरती पे लाने के लिए हम ये काम करते हैं। सर क्यों? क्योंकि लॉग में एक प्रॉपर्टी होती है, ध्यान से देखो, वो पावर को मल्टीप्लाई कर देता है न्यूमरेटर में। आ गया धरती पे, देखो ध्यान से। सर एक्स आगे आ गया, यहां क्या बचेगा, log three with base two, और सर ये एक्स माइनस वन आगे आ जाएगा, पीछे क्या बचेगा, log four with base two. Log four with base two क्या होता है sir, that is two, two multiplied by x minus one, तो this is two x minus two. आगे चलते हैं सर, ये लिखा हुआ है log x multiplied by log three with base two, और यहां क्या लिखा हुआ है बेटा, this is two x minus two. X वाली टर्म इधर, टू इधर, तो दिस इज टू एक्स, ये वाली टर्म इधर आएगी तो minus x log three with base two, और ये इधर जाएगा तो दिस इज टू, सही है। अब आप दोनों में से एक काम कीजिए, एक्स कॉमन ले लीजिए। तो जैसे ही मैं इन दोनों टर्म्स में से एक्स कॉमन लूंगा तो ये बच जाएगा ये, और यहां लिखा हुआ है सर दिस इज टू। एक्स की वैल्यू सभी को दिखाई दे रही है सर, एक्स की वैल्यू क्या आ गई, यहां पे राइट साइड में है टू, और इसको इधर डिवाइड कर दो, this is two minus log three with base two. क्या आपको ये वाला आंसर दिख रहा है, two upon two minus log three with base two. Option B तो दिख रहा है सर। अब ऑप्शन बी तो ठीक है, बाकी सब ऑप्शन भी आपको चेक करने पड़ेंगे, और उसको चेक करने का हिंट जो है वो ऑप्शन में खुद ही छिपा हुआ है। कैसे सर, देखो जरा, इन सभी सवालों में, मतलब इस ऑप्शन में जो लॉग का जो बेस है वो थ्री है, तो मतलब सर यहां पर बेस टू है, मुझे बेस थ्री बनाना है। बेस थ्री कैसे बनेगा सर, मतलब इसको इसकी जगह लाना है और इसको इसकी जगह लाना है। देखो ध्यान से, तो ये तो तब होता है जब आप उस टर्म की जगह उसका रेसिप्रोकल लिख दो। प्रॉपर्टी बोलती है कि आप इसकी जगह one upon log three with base two लिख सकते हो, सॉरी टू विद बेस थ्री लिख सकते हो। मतलब इसको मैंने डिनोमिनेटर में लिख दिया इसी के, और नंबर और बेस बदल दिए। Now take LCM, तो सर ये डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में जाएगा तो ये हो जाएगा two log two with base three और ये इधर जाओगे तो this is two log two with base three और माइनस के बाद में यहाँ बच गया वन। अब इसको ध्यान से देखिए सर, ये रहा हमारा ऑप्शन नंबर ए, है ना। तो बेस थ्री वाला हो गया, बेस टू वाला हो गया। ये बेस टू वाला सर ये ऑप्शन गलत है बिकॉज बेस टू वाला ये ऑप्शन सही हो चुका है। अब एक बेस फोर वाला, सर बेस फोर वाला ऑप्शन कैसे बनेगा ये नहीं समझ में आ रहा। मैंने कहा बन जाएगा, टेंशन काहे ले रहे हो। देख जहाँ पर भी कभी ऐसा दिखाई दे two log two with base three, इसके साथ मल्टीप्लीकेशन में है, ये वापस से इसकी पावर में आ सकता है। पावर नंबर की पावर में जो होता है वो न्यूमरेटर में आ जाता है, न्यूमरेटर वाला नंबर की पावर में आ जाता है। तो this is as same as this, और टू की पावर टू क्या होता है ये। तो सर काम खत्म। मैंने कहा कैसे भाई, है ना। इसी को हम कैसे लिख सकते हैं, two log two log two with base three को हम लिख सकते हैं sir log four with base three, ठीक है। और यहाँ पर भी two log two with base three, इसको भी हम लिख सकते हैं sir log four with base three minus one. ऐसा कोई भी ऑप्शन आपको नहीं दिखाई दे रहा है सर। जो हमें दिख रहा है उसमें बेस फोर है, यहाँ पर नंबर फोर है, यहाँ पर क्या है नंबर थ्री बेस फोर, यहाँ पर क्या है सर बेस थ्री नंबर फोर। हमें उल्टा करना है तो टेक रेसिप्रोकल, इसकी जगह लिखो one upon log three with base four और इसकी जगह लिखो वन अपॉन लॉग, और जैसे ही आप इसमें एलसीएम लोगे तो यही चीज ये लिखी हुई है, ऑप्शन सी इज करेक्ट, है ना। इसका एलसीएम ले लीजिए तो ये कितना आ जाएगा one minus log three with base four, denominator का डिनोमिनेटर उड़ा दो, मतलब न्यूमरेटर का डिनोमिनेटर और डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर सेम है, तो ये वाली चीज आ जाएगी, है ना। ABC is the correct answer, clear है? आई होप आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। हाँ एबीसी तीनों करेक्ट है। हम्म। अगला सवाल आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा सर, ये इसको आप बोल सकते हो this is logarithmic equation, log वाली इक्वेशन आ गई। प्रॉपर्टीज की मदद से आप इसको सॉल्व करो, प्रॉपर्टीज की मदद से आप इसको क्या करो, सॉल्व करो फटाफट। हाँ हाँ ठीक है, आ जाइए। सर, मैंने कहा हाँ भाई क्या है, देखना जरा, लेफ्ट हैंड साइड में एक लॉग की टर्म है और इधर पूरा ऐसा लिखा हुआ है, देख इधर। इसको अगर थोड़ी देर के लिए मैं बोलूं ए, इसको बोलूं बी और इस पूरे को बोल दूं सी, समझने वाली बात है। तो कभी अगर ऐसा लिखा हो log a with base b बराबर c, हमें एक प्रॉपर्टी बताई गई है जो कि इस लॉग को हटाने का काम करती है, a बराबर b की पावर c हो जाएगा, है ना। बस यही चीज यहां पे लगा दीजिए। तो a का रोल कौन प्ले कर रहा है सर, फाइव की power one by x plus एक सौ पच्चीस, a बराबर b की पावर में पूरा c और b की पावर में पूरा का पूरा ये c। कोई सा भी नंबर हो उससे क्या फर्क पड़ता है सर। क्या ये बात क्लियर है कि यही मैंने वो बाहर वाला लॉग हटा दिया, नीचे ऐड के कारण नहीं दिख रहा, किस टाइप की ऐड है भाई, कुछ ऐड चल रही है क्या? अभी बोल देता हूं, अब नहीं लगाएंगे, ठीक है। तो जो भी लोग मुझे सुन रहे हैं प्लीज नीचे ऐड मत लगाइए, बच्चों को दिखाई नहीं दे रहा है। हम्म। बच्चों की सहूलियत से ऊपर कुछ भी नहीं है, तो ये ऐड वैड नहीं चलानी है भैया, समझा, बच्चों को पढ़ाने के लिए दीजिए, ठीक है। हम्म, आ जाइए, ठीक है भाई, ये समझ में आया, log a with base b बराबर c, मैंने लॉग हटा दिया। अब जरा ध्यान से देखना, कभी ऐसा लिखा हो फाइव की पावर में m plus n plus p, तो क्या मैं इसको ऐसा लिखता हूं फाइव की पावर m, फाइव की पावर n इंटू फाइव की पावर p, क्योंकि जब सेम नंबर मल्टीप्लीकेशन में होते हैं तो पावर ऐड हो जाती है, है ना। तो बस फिर तो फाइव की पावर में m plus n plus p, तो इस पूरे को आप लिख सकते हो दिस इज फाइव की power log six with base five into five की पावर वन इंटू फाइव की power one by two x. Clear है भाई, खत्म, सवाल सॉल्व हो गया। मैं अगर आपसे पूछूं इसकी वैल्यू क्या है सर, छह और पांच अपनी जगह बदल लेंगे तो इस पूरे की वैल्यू आ जाएगी छह, क्योंकि छह यहां आएगा पावर में जाएगा log five with base five जो कि वन होता है, सिक्स की पावर वन इज सिक्स। सर ये लिखा हुआ है पांच, इसको आप देखो फाइव की पावर वन बाई एक्स की whole power one by two, ठीक है। और यहां आप देखो फाइव की पावर वन बाई एक्स और एक सौ पच्चीस। अब मुझे फाइव की पावर वन बाई एक्स यहां भी दिख रहा है। कभी भी किसी भी सवाल में किसी भी चैप्टर में कोई भी सिचुएशन हो, अगर आपको कोई चीज रिपीट करती हुई दिखाई दे रही है तो आप उसको टी बोल दीजिए। तो मैंने क्या किया, इसको टी बोल दिया। तो जैसे ही मैंने इसको टी बोला, समझने और देखने वाली बात है दोस्तों, सामने देखना सर वो क्या बन जाएगा, दिस इज टी प्लस एक सौ पच्चीस Sir six into five that is thirty, और सर ये टी की पावर हाफ, तो सर ये आ जाएगा रूट टी। चलिए जी अब क्या करें, या फिर एक काम करें टी स्क्वायर करेंगे तो मजे आ जाएंगे क्या? सर टी स्क्वायर से आपका क्या फायदा है? मैंने कहा देख, तो फाइव की पावर वन बाई एक्स की जगह टी स्क्वायर, तो यहां पे टी स्क्वायर आ जाएगा, और यहां पर टी स्क्वायर रखोगे तो बात बन गई ना, तो हमें स्क्वायरिंग नहीं करनी पड़ेगी। जब कुछ बोल ही रहे हो, बोले जब इतना खर्चा हो ही गया है तो एक चिप्स का पैकेट ले लेते हैं ना, तो वैसे ही तो जब आप बोल ही रहे हो टी, तो टी स्क्वायर बोलो ना, वो रूट हट जाएगा, है ना, है ना। चलिए अब ये बन रही है क्वाड्रेटिक बेटा, 25 और 5, देखना एक तो यार ये बड़ा हो जाता है कई बार, आप ऐसे पढ़ाने आए हो, अब कुछ बच्चे बेचारे ओपन प्लेटफॉर्म अभी यूट्यूब पे पढ़ा रहे हैं, तो वो आके अब सर मेरे लिए पढ़ा दो, मैं 2025 में एग्जाम दूंगा, 11th में जाने वाला हूं सर, उसके Basics करवा दो। फिर कोई आएगा सर ये तो मुझे आता है सर ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा दो। तो सबकी डिमांड बेटा मैं एक साथ फुलफिल नहीं कर सकता। बाय द टाइम धीरे धीरे जब मैं पूरा पढ़ा लूंगा, 4-5 घंटे का हमारा सेशन रहने वाला है, तो आपकी सारे कवर पॉइंट हो जाएंगे, ठीक है, उस पर फोकस कीजिए, है ना। आ जाइए, चलिए जी, तो टी की वैल्यू 5 और 25 आ गई। टी क्या था सर? 5 की पावर वन बाई एक्स, है ना, तो इसको सर बराबर कर दो 5 के, और एक बार सर 5 की पावर वन बाई एक्स आ गया आपके पास किसके बराबर, 25, 5 की पावर 2 के। तो यहां से आपको x की वैल्यू क्या मिल गई सर, दैट इज 1, और यहां से आपको वन बाई एक्स बराबर 2, तो x की वैल्यू मिल जाएगी सर दैट इज हाफ। तो 1 और हाफ हमारा आंसर आ गया, है ना। तो सर 1 इसमें ऑप्शन में है नहीं, हाफ हमारा ऑप्शन में है। बट फिर भी मैं आपको एक नोट करके लिखने के लिए बोलूंगा, जब भी आप लॉग वाली इक्वेशन सॉल्व करो, लिख लो, व्हेनेवर यू सॉल्व लॉग वाली इक्वेशन, देन आप अपना आंसर जो आया है उसको एक बार वापस से रख के जरूर देखना चाहिए। मतलब आप x की वैल्यू 1 भी एक बार रख के, 1 तो ऑप्शन में नहीं है तो वैसे ही हटा दिया। ये जो हाफ आया आंसर में, तो यही एक ऑप्शन में ऐसा टिक करना, इसलिए मैंने टिक कर दिया, वरना आपको ये वापस रख के देखना चाहिए x की जगह हाफ रख के, ठीक है, कि बराबर आ रहा है कि नहीं। क्योंकि कई कई बार लॉग वाली इक्वेशन को सॉल्व करते वक्त एक्स्ट्रा रूट्स आ जाते हैं, अनवांटेड सॉल्यूशंस आ जाते हैं, तो उनको हटाना पड़ता है। तो लिख लिया नोट करके कि जब भी हम लॉग वाली इक्वेशन सॉल्व करेंगे तो हम वहां पर अनवांटेड रूट्स को जरूर हटाएंगे। एक सवाल और देख लीजिए लॉग का, ये भी लॉगरिथमिक इक्वेशन का है, लॉग के अंदर लॉग है। क्या हो गया, कुछ गड़बड़ की है क्या मैंने?
हाँ क्या गड़बड़ है भाई, क्या जीडीबीडी वही पूछ रहा हूं। 125 का क्यूब है, अच्छा मैंने आंसर टी के बराबर रख दिया क्या? ओहो टी ये आया है, अच्छा हमें टी स्क्वायर की वैल्यू पता करनी है। हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश। अगर टी ये है, अगर टी ये है तो 5 की पावर वन बाय एक्स के बराबर हम टी स्क्वायर रखेंगे, तो यहां हम रखेंगे 25 और 5 की पावर वन बाय एक्स, तो 25 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 625। अब ठीक है क्या, क्योंकि ये टी है तो यहां पे टी स्क्वायर रखा जाएगा, बिल्कुल सही सर। ये लिखा हुआ है 5 का स्क्वायर, यहां से जब इसको और इसको इक्वेट करोगे तो एक्स आएगा हाफ, और 625 मतलब सर 5 की पावर 4 है ना। तो जब आप इसको और इसको इक्वेट करोगे सर यहां से आपका x की वैल्यू आ जाएगी वन बाय फोर। अब की बार हाफ और वन बाय फोर दोनों ऑप्शन में है, तो दोनों आंसर हो सकते हैं, बट आपको पहले चेक करना चाहिए। इसको आप क्या करो, दोनों को चेक करो। जैसे मान लो मैं x की वैल्यू हाफ रखता हूं, तो हाफ रखने पर सर ये क्या बनेगा वन अपॉन एक्स, तो फाइव का स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा भाई, फाइव का स्क्वायर रखते ही सर ये हो जाएगा पच्चीस, तो एक सौ पच्चीस प्लस पच्चीस डेढ़ सौ, तो लॉग ये इस तरफ क्या बनेगा, अगर मैं x की वैल्यू हाफ रखता हूं, चेक कर लेना चाहिए, हाफ रखने पर यह बनेगा सर लॉग 25 प्लस 125 that is 150 with base 6, और राइट हैंड साइड क्या बन रहा है सर, हाफ रखा तो यहां क्या बन जाएगा आपके पास में 1, this is 2 plus log 6 with base 5। ये क्या दोनों सेम लिखे हुए हैं, तो आंसर इज सर यस। कैसे, आप इस 2 को लिख सकते हो लॉग 25 विद बेस 5 है ना, इसकी वैल्यू भी 2 होती है, और लॉग 6 विद बेस 5, तो 25 इंटू छह डेढ़ सौ ही होता है, हाँ बिल्कुल सही। तो हाफ सेटिस्फाई कर रहा है, सिमिलरली वन बाई फोर भी सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। हाँ चेक करके आपको जरूर देखना है, वन बाई फोर भी आपको चेक करना है। I believe आपने वो नोट वाली बात देख ली होगी। अगला सवाल फिर से लॉगरिथमिक इक्वेशन का है। कहां पर है बेस, कहां बेस गलत ले लिया, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड। यहाँ पर तो log six with base five है, यहाँ वन ये बन जाएगा टू बहुत बढ़िया। अच्छा हाफ़ सेटिस्फाई नहीं कर रहा इसका मतलब है ना? यही हुआ ना, एक सेकंड, थोड़ा जगह बना लेते हैं। हम्म देखो, हो जाती है ना अभी जी डी बी डी इसीलिए चेक कर लेना चाहिए। अब हम क्या कर रहे हैं, चेक कर रहे हैं। ये मैंने बनाई जगह पहले तो। हाँ, टेंशन ना लो, सॉल्यूशन पूरा का पूरा आपके सामने है। हम्म, हम्म, हम्म। अगर मैं इसमें x की वैल्यू हाफ़ रखता हूँ तो हमारी लेफ़्ट हैंड साइड बन रही है सर लॉग, जिसका बेस हो जाएगा फाइव। अच्छा मैंने यहाँ पर बेस गलत लिखा है सिर्फ़, अब तो बराबर ही है, पच्चीस इंटू छह डेढ़ सौ, बिल्कुल सही, लिखा गलत है, ठीक है सर। ये भी आ जाएगा 150 विद बेस फाइव आ जाएगा, और राइट हैंड साइड भी आपका लॉग 150 विद बेस फाइव आ जाएगा। तो मतलब sir left hand side right hand side बराबर आ रही है, तो ये जो आपका सॉल्यूशन है दिस इज़ एक्सेप्टेबल, एक्सेप्टेबल, समझे कि नहीं समझे? हाँ है ना। और वन बाय फोर भी रख के देखो, हाँ इसमें भी ज़रूर चेक करना आप, ये भी सेटिस्फाई करना चाहिए, ठीक है। तो सेटिस्फाई करेगा, मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ, क्लियर है? हम्म। आ जाइए एक और सवाल, फिर आगे बढ़ते हैं। 125 को 5 क्यूब लिखने से फायदा क्या होगा? कुछ लोग बोल रहे हैं कि उसको 5 क्यूब लिख लो। जल्दी जल्दी इस सवाल को भी सॉल्व कीजिए। ठीक है सर, फैकल्टी रिवील कब होगा? <laughs> जी और बना के भेज रहे हैं। चलिए, जो आपको भी थोड़ी देर पहले बताया था कि सर जब भी आपके पास में देखना देखना ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है टू, बाहर एक लॉग है, लॉग के अंदर एक लॉग है, कोई बात नहीं सर, मतलब लॉग के इस बाहर वाले लॉग के लिए सर ये वाला जो लॉग है ये नंबर की तरह बिहेव कर रहा है, और यहाँ क्या लिखा हुआ है sir, this is log with base half, अंदर फिर एक और लॉग है टू, और ये लिखा हुआ है टू रूट टू एक्स। यही सवाल है, है ना। अब मैं आपसे फिर से रिक्वेस्ट करूँगा, जब भी आपको चीजों में कुछ भी रिपीटिंग दिखाई दे, ठीक है, रिपीटिंग, तो आप उसको हमेशा क्या बोलो, टी बोलो, क्योंकि रिपीटिंग को टी बोलने से बहुत सारा फर्क पड़ता है, सवाल बहुत आसान दिखता है। जरा देखना कैसे टी आप बोल रहे हो। मुझे यहाँ पर log x with base two दिख रहा है, मुझे यहाँ पर भी log x with base two लिख रहा है। कुछ लोग बोलेंगे सर हमें तो नहीं दिख रहा, तो मैंने कहा आजा देखते हैं। सर ये लिखा हुआ है लॉग जिसका बेस है टू और ये लिखा हुआ है टू रूट टू एक्स। अब एक समझदार बच्चा वही होता है जो प्रॉपर्टीज को दोनों डायरेक्शन में याद रखे, वरना जनरली जैसे ये प्रॉपर्टी लिखवाई जाती है बच्चे इसको ऐसे ही याद करते हैं कि दो टर्म्स होंगी तो एक बनाएँगे, दो होंगी तो एक बनाएँगे, दो टर्म्स होंगी तो एक बनाएँगे। आप इसको ऐसे क्यों नहीं याद रखते भाई? ये दोनों बराबर है ना, ऐसा लिखा हो तो ऐसे भी लिख सकते हैं और ऐसा लिखा हो तो ऐसे भी लिख सकते हैं। तो समझदारी का परिचय देते हुए आप हर एक प्रॉपर्टी को बाई डायरेक्शनल तरीके से याद रखो। जैसे मान लो इस सवाल की अगर मैं बात करूँ <clears throat> तो क्या मैं इस पूरे को ऐसा लिख सकता हूँ, log two root two with base two plus log x with base two. अगर ये दो टर्म्स होती, दोनों का बेस सेम होता, बीच में प्लस साइन होता, तो हम इसको ऐसे लिख सकते थे। तो मैंने इसको ऐसे कन्वर्ट कर दिया। अब आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है सर इसका आंसर आ जाएगा थ्री बाई टू। कैसे? क्योंकि टू रूट टू का मतलब होता है टू की कितनी पावर, टू की पावर वन, टू की पावर हाफ, नेट पावर हो जाएगी टू की पावर थ्री बाई टू। तो ये लिखा हुआ है टू की पावर थ्री बाई टू, मतलब ये सवाल ऐसा बन जाएगा टू की पावर थ्री बाई टू और ये टू, ये पावर आगे तो थ्री बाई टू बन गया, और टू विद बेस टू वो होता है सर वन, तो ये तो थ्री बाई टू बन गया, ये बन गया log x with base two, है ना। दिखा कि नहीं दिखा? दिखा सर। तो मतलब सर अब सिनेरियो जो क्या है, हमने क्या किया, log x with base two को टी बोल दिया, कोई दिक्कत? और यहाँ पर आपको दिखना चाहिए ये लिखा हुआ है sir three by two plus log x with base two, दिखा है ना। अब जैसे ही आपने इसको टी बोला, अब अगला स्टेप बताइए सर, टू है, लॉग बेस टू है, आपने इस पूरे को टी बोला है तो मैंने यहाँ पे टी लिख दिया। फिर सर लॉग बेस हाफ है, मैंने कहा बिल्कुल बात एकदम साफ है, और यहाँ पर इसके अंदर ये लिखा हुआ है थ्री बाई टू और आपने log x with base two को टी बोला है तो ये लो टी बराबर वन। अब ये सर इक्वेशन हमें हल्की और अच्छी दिखाई देने लगी, ठीक है। इस टू को मैं फिर से इसकी पावर में लेके आ सकता हूं, अगर ये टू यहां होता तो मैं इसको आगे लेके जा सकता था, आगे था तो इसकी पावर में ले आया, ठीक है, है ना। क्या मैं एक छोटा सा काम और कर सकता हूं? बेस अगर हाफ है तो बेस को लिखा टू की पावर माइनस वन। ये जो पावर होती है बेस की, ये कहां जाती है? डिनोमिनेटर में। तो ये जो माइनस वन है ये कहां आ जाएगा सर? ये यहां आ जाएगा। देख लो आराम से। क्या आपको ये सारी कहानी समझ में आई कि नहीं समझ में आई? बोलो, है ना। तो सर ये क्या लिखा हुआ है? This is nothing but log base two है और टी स्क्वायर माइनस यहां पर क्या है? बेस। एक सिंप्लीफिकेशन का मैं आपको एक हल्का सा आइडिया या फिर एक बढ़िया पॉइंट बताता हूं कि जब भी आप ऐसी किसी इक्वेशन को लॉग वाली चीजों को सिंप्लीफाई कर रहे हो, try to make base same everywhere, सब जगह बेस सेम बनाने की कोशिश करो। तो यहां पर बेस टू था तो यहां पर हाफ था, मैंने बेस सेम बना लिया। अब क्या होगा sir, log m minus n वाली प्रॉपर्टी लग जाएगी। देखो जो बच्चे अभी भी कंफ्यूज हैं कि सर कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी, तो बेटा दो लॉग की टर्म है, दोनों का बेस सेम है, बीच में माइनस साइन है, तो ये प्रॉपर्टी, ये इक्वेशन, ये माहौल, ये सिचुएशन अपने आप चिल्ला चिल्ला कर बोल रही है कि property log m minus log n वाली लगेगी, जो कि प्रॉपर्टी क्या बोलती है सर, ये m है that is t square divided by three by two plus t, और बराबर यहां क्या है सर वन। अब फिर से लॉग हटाओ वाली property, log a with base b बराबर c, तो आप इसको क्या बोलोगे, log a with base b बराबर c is a बराबर b की पावर c। अब इसको इधर भेज दीजिए, जैसे इधर भेजोगे तो टी स्क्वायर बराबर, जब ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो this is three plus two t. सारी टर्म्स को एक तरफ ले आते हैं तो ये हो जाएगा sir this is t square minus two t minus three बराबर जीरो। समझने वाली बात है, यहां से फैक्टराइजेशन कर सकते हो क्या इसका? हाँ sir, t minus three into t plus one. T की आपके पास में दो वैल्यूज आ गई sir, one is three, another is minus one, है ना, ठीक है, another is three, one is minus one, ठीक है। अब सर आपने टी इसको बोला था वो देख लो, आपने टी बोला sir log x with base two को, ठीक है भाई, log x with base two की वैल्यू एक तो तीन आ रही है और एक आ रही है sir log x with base two की वैल्यू माइनस वन। यहां से फिर से जब आप लॉग हटाओगे, log a with base b बराबर c, तो a बराबर b की पावर c, sir ये आ जाएगा आठ।
और यहां से हटाओगे तो टू की पावर में minus one, that is one by two. But sir इन दोनों को हमें क्या करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा। और वैसे भी देख के पता चल रहा है टी की वैल्यू माइनस वन, सर जरा देखना टी जो है वो ये टू आगे लिखा हुआ था, या फिर आप ये दोनों एक्स चेक कीजिए, ठीक है, हाँ है ना। तो ये वाला जो है, ये वाली जो वैल्यू है half, this will not satisfy, ये सेटिस्फाई नहीं करेगी। कैसे? आप एक्स की वैल्यू हाफ सोचो, जब मैं हाफ यहां रखूंगा जरा देखना यहीं पे आपको गड़बड़ पता चलेगी। इसके अंदर एक्स की जगह मैंने हाफ रखा, इस पूरे की वैल्यू क्या होती है सर, माइनस वन, तो मतलब ये क्या बन गया टू लॉग टू और यहां बन गया माइनस वन। नंबर के अंदर सर एक नेगेटिव क्वांटिटी बन गई, तो मतलब हाफ नहीं सेटिस्फाई कर रहा, जबकि हाँ ये जो है ना एट, ये सेटिस्फाई कर जाएगा। तो हमारा जो एफ एन एफ होगा दैट इज ओनली एक्स बराबर एट, एक्स बराबर eight is our F N F, सिर्फ एक्स बराबर एट। हाफ रिजेक्ट हो गया क्योंकि वो ओरिजिनल इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा। मैंने आपको बोला था ना चेक करना है, आंसर इज सर यस। ठीक है, एक छोटा सा फंडा और है लॉगरिथमिक इनइक्वालिटी वाला, ठीक है, logarithmic inequality that is inequalities involving log, inequalities involving log. बहुत ही छोटा सा फंडा है, सीधा सीधा समझ में आना चाहिए, ठीक है, है ना। अब ये कौन है, मॉड इन प्रीवियस क्वेश्चन, कहां लगेगा बेटा मॉड? जब बेटा तूने इतना सोच ही लिया था, ठीक है, आया ना, जब तूने इतना सोच ही लिया कि टी स्क्वायर का रूट मॉड टी होता है, तो ये भी सोच ही लेती बेटा अलंकृता जी, सही सोच रहे हो, अच्छी बात है, क्योंकि आपने देखो ना एक बार टी बोला किसको है, फाइव की पावर एक्स को, एक्सपोनेंशियल फंक्शन को, ये कभी नेगेटिव होता ही नहीं है, this is always positive, this is always positive. तो ये सीधा टी लिख दिया मैंने, समझ में आया, क्योंकि मेरे को ये पता था मैंने एक्सपोनेंशियल फंक्शन को टी बोला है, ठीक है बेटा। हम्म। चलिए जी, ठीक है, ये कौन है भाई? <laughs> बोल रहा है सर थ्री प्लस टू वाला टी कहां चला गया? ये टी स्क्वायर एम न्यूमरेटर में, ये three by two plus T ये लिखा तो हुआ है, फिर ये टू इधर गया तो ये लिखा हुआ, अब इसको इधर पूरे को भेजेगा तो three by two into two three हो गया, टू इंटू टी तो ये टू टी हो गया, तो ये वाला टी है तो सही, ये वाला ही तो है, है ना। चलिए चलिए बहुत बढ़िया। अब आ जाइए फटाफट अगले सवाल। लॉग इनइक्वालिटी क्या बोलती है देखना जरा। अभी आपने ऐसा देखा कि कभी अगर ऐसा लिखा हो log a with base b और इक्वालिटी का साइन और यहां लिखा हो c, आप डायरेक्टली इसको हटा सकते हैं। आप क्या बोलोगे, a बराबर b की पावर c। अब सिचुएशन कैसी आ गई बेटा, अब आ गई इनइक्वालिटी वाली, मतलब यहां पर इक्वालिटी की साइन की जगह, इक्वालिटी की साइन की जगह इनइक्वालिटी का अगर साइन हो तो ठीक है, तो सिचुएशन तो अभी भी वही है, ए अकेला हो जाएगा, इधर बी की पावर सी आ जाएगा, ठीक है। अब यहां पर जो साइन आएगा उसके बारे में आपको सोचना है कि यहां पर साइन कौन सा आएगा। ये साइन डिपेंड करता है बेस जो है वो बी, इसका नेचर कैसा है। इसका नेचर मतलब कि या अगर ये वन से बड़ा है या अगर ये वन से छोटा है, वन से छोटा मतलब जीरो के बीच में, अगर बेस वन से बड़ा हुआ तो साइन सेम रहेगा, और अगर बेस वन से छोटा हुआ तो साइन रिवर्स हो जाएगा, साइन चेंज। बस इतनी सी बात आपको सीखनी है। फिर से बताता हूं, मैं ये बोल रहा हूं कि जब इक्वालिटी होती है log a with base b बराबर c, तो a बराबर b की पावर c आप डायरेक्टली लिख देते हो, उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं, इक्वालिटी होती है। अब इस इक्वालिटी की जगह यहां पर आ गई inequality, log a with base b greater than c, तो a इधर अकेला हो गया, b की पावर c इधर लिख दिया। अब मुद्दा आता है साइन कौन सा जाएगा, ठीक है, साइन कौन सा जाएगा। तो इसको सिंपल से तरीके से आप याद रखिए, अगर तो आपने ये बेस वन से बड़ा है तो साइन सेम ही रहेगा, और अगर आपने जिसको इधर भेजा है अगर वो वन से छोटा है तो साइन इसका रिवर्स हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, समझे। If base is greater than one then sign remain same, same का मतलब जैसा दे रखा है वैसा ही, and if base is less than one then sign will change. समझे कि नहीं समझे, क्लियर है? सेम बात मैं यहां पर एक बार और बता देता हूं कि इसको आप लिख सकते हो a greater than equal to b की पावर c, जो भी साइन था वो वही रहा, ये कब, जब बेस वन से बड़ा हो। और इसके सर दो आंसर आ जाएंगे, ठीक है, ये तो तब जब बेस वन से बड़ा हो, और सर अगर मान लो बेस वन से छोटा हुआ तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी जो है वो रिवर्स हो जाएगा। ठीक है, अब सर कई कई बार ऐसा भी होता है, ये पहली चीज तो लिखा ही गलत हुआ है, है ना। इसको आप ऐसे सोचो कि दोनों तरफ से लॉग फंक्शन लॉग फंक्शन हम हटा रहे हैं, इसका आंसर आ जाएगा ए सी से बड़ा अगर बेस वन से बड़ा हुआ तो, और a less than equal to c अगर बेस वन से छोटा और जीरो के बीच में हुआ तो। मतलब सर ऑल एंड ऑल आप ये बोलना चाह रहे हो कि लॉगरिथमिक इनइक्वालिटी में हम सारा का सारा ध्यान अपना बेस के ऊपर रखेंगे। जिस बेस को अगर आप हटा रहे हो वो वन से बड़ा है तो sign of inequality remain same, अगर वो वन से छोटा है तो sign of inequality will get reversed. ठीक है जी, यही बातें आपको ध्यान रखनी है। इसमें भी दोनों तरफ बेस सेम है और आप सेम बेस वाले लॉग को हटा रहे हो, तो सर अगर वो बेस वन से बड़ा है जिसको आपने हटाया तो sign of inequality remain same, और अगर वो बेस वन से छोटा है तो साइन रिवर्स हो गया। सेम लॉजिक है, क्लियर है? हाँ ना। ब्रेक देंगे बेटा, ब्रेक देंगे, काहे घबरा रहे हो। अब जैसे एक छोटा छोटा सवाल कर लीजिए प्लीज। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको बोला कि जैसे ये वाला क्वेश्चन है, log three by two x square minus four is less than या ग्रेटर देन फाइव। मैंने आपको बोला इसको सॉल्व कीजिए। Log पॉइंट फाइव के अंदर log एट और यहां पे लिखा हुआ है sir x square plus x is less than zero. ठीक है, ये वाला सवाल आपको सॉल्व करना है दोनों से। अरे ब्रेक दे देंगे बेटा, ठीक है। जैसे ये एक सवाल है, जैसे ये एक सवाल है, ये दो सवाल समझने की कोशिश करो। अगर ये इनइक्वालिटी का सवाल ना होकर ये अगर एक इक्वालिटी का क्वेश्चन होता, इसकी जगह साइन अगर इक्वालिटी का होता तो घबराने वाली कोई बात नहीं है। Log a with base b बराबर c, तो मैं इसको ऐसे लिखता हूं, है ना, हट गया, तो एक्स स्क्वायर बराबर चार प्लस थ्री बाई टू की पावर पांच आ गई सर।
ठीक है, हाँ है ना। यहां से x की वैल्यू हम निकाल लेते हैं। ये तो है इक्वालिटी वाला केस, बट सर हमें बात करनी है इनइक्वालिटी में। तो उसमें एक सिंपल सी बात आपको ध्यान रखनी है, जो अभी बताया फिर से करके दिखा रहा हूं। Log a with base b और इधर लिखा हुआ है c, कहानी तो अभी भी वही चलेगी। ये इधर जाएगा, that is three by two की पावर। एक काम करो, इस थ्री बाई टू को थोड़ा ठीक कर लेते हैं, थ्री बाई टू की जगह इसको थोड़ा ठीक ले लेते हैं, बिकॉज अभी आंसर रूट वूट में आ जाएगा। एक काम करते हैं सर, इसको टू ही ले लेते हैं, ठीक है, है ना। थ्री बाई टू भी वन से बड़ा था, टू भी वन से बड़ा है, तो इधर जाएगा सर दैट इज टू की पावर फाइव। मैं आपसे पूछ रहा हूं साइन ऑफ इनइक्वालिटी कैसा रहेगा? सभी लोग चैट में मुझे बताएंगे, सेम रहेगा कि रिवर्स हो जाएगा। इस बात को समझने के लिए आप देखो कि आपने किस बेस को उस तरफ भेजा है। सर हमने टू को उस तरफ भेजा है और टू एक वन से बड़ा नंबर है, तो वन से बड़े बेस के साथ अगर आप डील कर रहे हो तो sign of inequality will remain same, ये हमेशा एज इट इज रहेगा। लो सर, अब ये क्या बन गया sir, this is x square minus four is greater than twenty five. इसको इधर ले आओ सर, ये क्या बन जाएगा, x square minus twenty nine greater than zero. अब जैसे ही इनइक्वालिटी बनी, जैसे ही इनइक्वालिटी बनी, जैसे ही इनइक्वालिटी बनी, किसी भी सवाल में किसी भी जगह पर जब इनइक्वालिटी बनेगी तो कौन एक्टिवेट हो जाएगा sir, W C M, wavy curve method activate हो जाएगा। बाकी लोगों को बोलेगा भाई साहब पीछे हट जाओ, अब मैं संभाल लूंगा। तो जब आप इसको फैक्टराइज करोगे सर, ये आ जाएगा x minus root twenty nine और x plus root twenty nine, है ना। चलिए जी, दो रूट्स आगे, ये जीरो होगा सर माइनस रूट ट्वेंटी नाइन पर और ये जीरो होगा सर प्लस रूट ट्वेंटी नाइन पर। एक्स का कोफिशिएंट दोनों जगह पॉजिटिव है तो प्लस माइनस प्लस। आपसे कौन सी चीज पूछी जा रही है, समझ में आया? वेवी कर्व मेथड का क्या इंपॉर्टेंट है। अब देखो, जैसे ही इनइक्वालिटी आपको दिखाई देगी वेवी कर्व मेथड आ जाएगा सर। रॉन्ग कर दिया क्या? हाँ, ओ <laughs> ओ, ओ सर यहां पे कितना आएगा, बत्तीस। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ये तो बढ़िया है फिर तो। सर टू की पावर फाइव थर्टी टू होता है। देखो मैं तुम लोगों को चेक कर रहा कहीं सो तो नहीं गए। <laughs> अरे रहने दो सर, रहने दो। इधर आएगा माइनस बत्तीस माइनस चार। अरे वाह, अरे वाह वाह वाह, तो ये इतना गंदा गंदा करने की जरूरत ही नहीं है। हाँ, x माइनस सिक्स का एक फैक्टर, x प्लस सिक्स, बिल्कुल सही, जाग रहे हो, सोए नहीं हो, मैं सीख गया हूं। ए एच सी के सर आप हमें चेक कर रहे हो, शाबाश। हाँ, कभी भी ऐसे गलती हो ना तो रॉन्ग मत लिखा करो, इससे क्या है टीचर बुरा मान जाता है कि भाई साहब टीचर कोई गलत बोल रहे हो। तुम ऐसे लिखा करो ए एच सी के, आप हमें चेक कर रहे हो। सर आप तो टीचर हो, आपसे तो गलती हो नहीं सकती, तो शायद आप हमें चेक कर रहे हो कि भैया गलती पहचानो, ठीक है। तो ए एच से लिखकर भेजा करो, ताकि क्या है, टीचर को अच्छा लगता है। <laughs> और टीचर कौन है तुम्हारे सामने, आई मी माई सेल्फ। कि सर हो सकता है आप हमसे चेक कर रहे हो कि यहाँ कोई गलती वलती है तो पकड़ो। छत्तीस आ गया सर, फैक्टराइज किया, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव, ठीक है जी। अब इसमें एक दुविधा वाली बात है। कैसी बात है बेटा? दुविधा वाली बात है, समझने वाली बात है। This is not your F N F, ये आपका एफ एन एफ नहीं है। ये अब अब काहे लिख रहे हो ए एच सी के? कोई गड़बड़ हो तब लिखना भाई। अब क्या दिक्कत है, है? What happened now? अब तो ठीक है, अब काहे लिख रहे हो बे? अबे यार लिटिल गोलू, रुक जाओ सब लोग। हाँ, जो फालतू में लिखा है उसका नाम लिटिल गोलू लिख दिया जाएगा। <laughs> और ये लिटिल गोलू वाला टैग है ना, कॉलेज में बहुत परेशान करेगा। करेक्ट। अब मैं आपको एक कॉन्सेप्चुअल पॉइंट की ओर लेके जाता हूं। आपने इनइक्वालिटी सॉल्व की बहुत ही बढ़िया तरीके से, आपने ये बात दिमाग में रखी कि बेस जो है वो वन से बड़ा है कि वन से छोटा, सॉल्व कर लिया। सर यहां पे आंसर आते ही बच्चे चिल्लाने लगते हैं सर यही जवाब है। नहीं जी, एक बात नोट करके जहां पर भी आप रफ कॉपी या कहीं पर भी लिख लो, लिखना जरा, लॉग जब जब आएगा आपको उसकी पर्सनल डोमेन का ध्यान रखना पड़ेगा। पर्सनल डोमेन का ध्यान मतलब कि लॉग सर बहुत ही खतरनाक चीज है। जैसे आपने हमें यहां बताया था कि आप लॉगरिथमिक इक्वेशन अगर सॉल्व कर रहे हो तो जो भी आंसर आए उसको वापस रख के देखो। ये वापस रख के देखने का मतलब क्या होता है? वापस रखने, रख के देखने का मतलब क्या होता है सर? वापस रख के देखने का मतलब होता है कि भाई साहब लॉग को कोई समस्या तो नहीं हो रही। मतलब वापस रख के हम ये चेक करते हैं कि लॉग में यहां और यहां ये दोनों नंबर कैसे बनने चाहिए, पॉजिटिव, और ये वन नहीं होना चाहिए। तो लॉग खुद अपनी रेस्ट्रिक्शंस लेके चलता है, समझ पा रहे हो कि नहीं? तो इक्वेशन वाले में तो मामला एकदम सॉर्टेड है, बट जैसे ही इनइक्वालिटी आई तो यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, अब आपको यह बताना पड़ेगा कि लॉग ये वाली जो टर्म है इसकी, ये वाली जो टर्म है ये डिफाइंड कब कब है, when it is defined.
हाँ, या फिर मैं इसको आपको एक हल्का सा एग्जांपल देता हूं। मैंने बोला log x with base half is greater than zero, solve करो, छोटे रूप में समझो इसको, ठीक है। Log x with base half छोटे रूप में समझो। सर समझ लिया बिल्कुल एकदम। सर ये हाफ इधर जाएगा तो हाफ की पावर जीरो और x, अब की बार आपने जिस बेस को उस तरफ भेजा है वो वन से छोटा है तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी रिवर्स हो गया, x की वैल्यू वन से छोटी आ गई। मतलब सर आपने इसको क्या बोल दिया, सॉल्यूशन। X की वैल्यू वन से छोटी मतलब सर बहुत सारी होती है, x की वैल्यू वन से छोटी तो माइनस थ्री भी होती है, माइनस फाइव भी होती है, माइनस हंड्रेड भी होती है। तो अगर आप इस इनइक्वालिटी का सॉल्यूशन ये बोल रहे हो तो इसका मतलब आप ये बोल रहे हो कि x की वैल्यू वन से छोटी कुछ भी रख दो। मैंने बोला क्या मैं इसमें x की जगह माइनस थ्री रख सकता हूं क्या? तो आपका जवाब आएगा नो सर, नो सर, आप गलती कर रहे हो। मैंने कहा क्यों भाई? क्योंकि जहां पर मैं माइनस थ्री रख रहा हूं वो x log के अंदर बैठा है। समझ में आया तकलीफ क्या है? तो इसमें दो पार्ट काम करते हैं, एक तो इनइक्वालिटी का सॉल्यूशन हो गया, एक बार आप लॉग से पूछ भी लो कि भैया तुझे तकलीफ कहां कहां है, समझ पा रहे हो नहीं समझ पा रहे हो? जैसे आप इसका आंसर, इसका answer x less than one नहीं दे सकते, दिस इज कंप्लीटली रॉन्ग। हाँ आप ये बोलोगे वन से छोटा होगा बट x यहां है तो x जीरो से बड़ा होना चाहिए, this is your complete answer. तो वैसे ही आपने इनइक्वालिटी सॉल्व की, आप इसको अपना फाइनल आंसर मत बोलो। तो सर करना क्या है, समझ में तो हमें बात आ गई। अब आप इससे पूछो कि भाई साहब आपको तकलीफ कब कब होती है। सिर्फ लॉग वाली टर्म को देखो, लॉग वाली टर्म में सिर्फ दो चीजें होती है, एक होता है नंबर, एक होता है बेस। तो जो नंबर है वो हमेशा पॉजिटिव रहना चाहिए, बेस भी पॉजिटिव होना चाहिए, टू इज ए कांस्टेंट जो कि पॉजिटिव होता है, वन से बड़ा होता है। तो आप पहले इसको सॉल्व करो। हम ये पता कर रहे हैं कि इसमें कौन कौन से एक्स रखे जा सकते हैं, ये डिफाइंड कब कब है। एसएमजे, क्या कहानी समझ में आई कि लॉग वाली टर्म है, इसमें नंबर और बेस दो लोग हैं, नंबर इसका हमेशा पॉजिटिव रहना चाहिए। तो नंबर को हमने क्या किया, पॉजिटिव बना दिया। यहां से आप एक्स की वैल्यू सॉल्व कर लो, यहां से आपको पता चल जाएगा ये वाले वो एक्स हैं जिन पर लॉग को बिल्कुल तकलीफ नहीं होती, है ना। और फाइनल आंसर देने के लिए इन दोनों का आप इंटरसेक्शन लेंगे to get the final F N F, है ना। एफ एन एफ निकालने के लिए आप इनका इंटरसेक्शन लेंगे। तो सर ये आ गया सिक्स, अब एक क्या है, ये आ गया सिक्स, ये आ गया माइनस सिक्स, एक है टू और एक है माइनस टू। ये भैया बोल रहे हैं कि जो भी एक्स आप रखो, डिफाइंड से आपको ये पता चलता है कि आप इसमें कौन कौन से एक्स रख सकते हो, बट सेटिस्फाई कौन से करेंगे वो आपको ये बताएगा। तो दोनों का इंटरसेक्शन आपको लेना होता है।
तो अब की बार जब मैं इंटरसेक्शन लूँगा तो आप थोड़े से बच गए, समझ में आया? हाँ है ना, आप थोड़े से बच गए। इंटरसेक्शन में भी यही पार्ट कॉमन निकल के आ रहा है, ओवरलैपिंग भी इसी एरिया में हो रही है, तो यही हमारा इंटरसेक्शन आ रहा है। अब आप इसको अपना एफ एन एफ बोल सकते हैं। बट अगर आपने बिना ये कैलकुलेट किए, वो तो बाय डिफॉल्ट कोइंसिडेंटली ऐसा हो गया कि वही हमारा फाइनल आंसर आ गया। मान लो वहाँ से सॉल्व करने पर ऐसा कुछ आता तो फिर हमारा इंटरसेक्शन इसके साथ ये आता, फिर हम ये वाला पार्ट हमारा एफ एन एफ देते। कितने लोगों को लॉजिक के साथ समझ में आई कहानी? बोलो, लॉजिक के साथ समझ में आई कि ऐसा क्यों किया गया है? ठीक है, अब वैसे ही ये जो दूसरे वाला सवाल है इसको सॉल्व करते हैं। ठीक है, ये जो दूसरे वाला क्वेश्चन है इसको सॉल्व कर लेते हैं सर, क्योंकि जहाँ जहाँ पर लॉग आ जाएगा उसकी पर्सनल डोमेन का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि उसको तकलीफ कहाँ हो रही है। ठीक है जी, पहले तो आप इसको डायरेक्टली सॉल्व कीजिए, इसको डायरेक्टली क्या करो, सॉल्व करो। जैसे सबसे पहले बाहर जो लॉग लिखा हुआ है उसकी सर बेस है हाफ, फिर लिखा हुआ है लॉग सिक्स और यहाँ लिखा हुआ है x square plus x less than zero. सबसे पहले आप क्या बोलोगे सर, ये है पूरा का पूरा लॉग जिसका बेस नंबर है ए, ये है बेस बी और ये है सी। तो जैसे ही मैं इसको हटाऊँगा इस बेस को, तो यहाँ पे आ जाएगा लॉग सिक्स और यहाँ क्या लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस एक्स। ये हाफ की पावर जीरो जो कि होता है वन। अब मुझे बताओ साइन ऑफ इनइक्वालिटी सेम रहेगा कि रिवर्स? जिस बेस को आपने इस तरफ भेजा है वो वन से छोटा है, तो sign of the inequality will get reverse. ठीक है, हाफ की पावर जीरो क्या होता है सर, दैट इज वन। अब एक बार और मैं इस सिक्स को इधर भेजूँगा तो x square plus x, six की पावर वन इज सिक्स। अब की बार सर साइन ऑफ इनइक्वालिटी क्या रहा, सेम। इस केस में रिवर्स हुआ, इस केस में क्या रहा सर, सेम। सेम क्यों? क्योंकि सिक्स को आप उधर भेज रहे हो, सिक्स क्या है, वन से बड़ा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब सर इसको लेफ्ट में ले आओ, तो this is x square plus x minus six. जैसे ही इनइक्वालिटी बनी कौन आ जाएगा सबसे आगे? समझ में आया? वो डायलॉग सुना होगा आपने धमाल मूवी का कि ऐसी डिफिकल्ट सिचुएशन में मैं अपने आप आगे कैसे आ जाता हूँ मुझे नहीं पता चलता। तो यस, ये वही है। ठीक है, हाँ है ना, आदि और मानव, ये मानव वाली सिचुएशन है। डब्ल्यू सी एम फिर से आ गया, बोले इनइक्वालिटी का जवाब तो वरदान ही है कि हम देंगे।
है ना? बस सर सॉल्व कर लो इसको। एक रूट आ रहा है टू, एक रूट आ रहा है माइनस थ्री, दोनों में एक्स का कोफिशिएंट पॉजिटिव है तो प्लस माइनस प्लस, जीरो से बड़ा आपसे पूछा जा रहा है तो ये लो, इक्वालिटी लगी नहीं हुई तो दोनों जगह हॉलो सर्कल। ये इसका सॉल्यूशन हुआ, है ना? ये क्या हुआ, इसका सॉल्यूशन हुआ। बट एक पार्ट अभी भी बच रहा है, और वो पार्ट कौन सा है जिसको बच्चे अक्सर छोड़ देते हैं, दैट इज डिफाइनिंग। अब डिफाइनिंग वाली बात पे जाओगे तो ये जो अंदर वाली लॉग वाली टर्म है, आपको कितनी लॉग की टर्म दिख रही है पहले तो ये बताओ। कुछ लोगों को सिर्फ एक ही लॉग दिख रहा है, वो सिर्फ देखेंगे कि हाँ भाई एक्स स्क्वायर प्लस एक्स है, ये जीरो से बड़ा होना चाहिए, बस। क्यों भाई? अब क्या है ए एच सी के आ, आ, क्या गड़बड़ है बेटा, क्या गड़बड़ है बताओ। अच्छा साइन की बात कर रहे हो क्या? ऐसा? हाँ पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव वाला पार्ट ही पूछा है। हाँ डिफाइनिंग की बात करते हैं, मैं वापस से आता हूँ। <clears throat> इसको प्रिंटिंग मिस्टेक बोलते हैं, ठीक है। हाँ ये ए एच सी के नहीं है, कोई मेजर मिस्टेक हो सर, आपने वो पी पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव बोला था बट लिख उल्टा दिया, तो this is called as printing mistake. समझे कि नहीं समझे? अच्छा मैं वापस अपने एक्सप्लेनेशन में आता हूँ। डिफाइनिंग की बात आई तो कुछ लोगों को एक ही लॉग की टर्म दिखेगी, इसका नंबर है ये, वो बोल देंगे पॉजिटिव। मुझे तो दो दो लॉग की टर्म दिख रही है। इस बाहर वाली लॉग की टर्म के लिए ये पूरा नंबर है, ये भी पॉजिटिव होना चाहिए। भाई साहब समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? जितने लॉग उतनी कंडीशन। अंदर वाले लॉग के लिए सिर्फ ये नंबर है तो ये पॉजिटिव होना चाहिए, बाहर वाले लॉग के लिए ये पूरा नंबर है तो ये पॉजिटिव होना चाहिए, है ना। अच्छा जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा x square plus x, six की पावर जीरो दैट इज वन। अब आप कितना भी कंडीशंस बना लो, फाइनली आपको सबका इंटरसेक्शन ही लेना होता है। फाइनली आपको सबका क्या लेना होता है सर? इंटरसेक्शन। एक कंडीशन, दो कंडीशन और ये तीसरी कंडीशन, इसका भी इंटरसेक्शन ही जाएगा। थोड़ा सा लॉजिकली सोच के देखना, आप इसको और इसको अलग अलग सॉल्व क्यों कर रहे हो? ये बोल रहा है कि x square plus x zero से बड़ा होना चाहिए और ये बोल रहा है x square plus x one से बड़ा होना चाहिए, तो दोनों का इंटरसेक्शन क्या आ गया पहले तो ये बताओ।
तो आप सिर्फ इसको सॉल्व कर लो, x square plus x one से बड़ा होना चाहिए। क्यों सर? क्योंकि अगर x square plus x one से बड़ा हो गया तो जीरो से बड़ा तो हो ही जाएगा ना। एक बच्चा होगा जो इसको भी अलग सॉल्व करेगा, इसको भी अलग सॉल्व करेगा, इसको तो सॉल्व कर ही रखा है, तीनों का इंटरसेक्शन लेगा। दूसरे ने थोड़ा सा दिमाग लगाया, बोले सर इसको और इसको सॉल्व करेंगे, इंटरसेक्शन में साफ साफ दिख ही रहा है, इसको सॉल्व कर लो, इसी का ही आंसर फाइनल माना जाएगा, है ना। ठीक है, तो अब मैं इसको सॉल्व कर रहा हूं और फिर जो भी इसका आंसर आएगा इसके बाद हम फाइनल आंसर इसमें लिख देंगे, है ना। एक बात बताओ, इस क्वाड्रेटिक के रूट्स कौन कौन से हैं? जैसे आप इसको फैक्टराइज किया, आपने इसको फैक्टराइज किया, रूट्स लिख लिए। अब मुझे x square plus x minus one के रूट्स निकालने हैं पहले। इसका रूट हो जाएंगे सर, श्रीधराचार्य लगाना पड़ेगा, ऐसे डायरेक्टली मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से ये आ नहीं रहा। B square minus four A C whole divided by two, इसके रूट्स आ रहे हैं sir minus one plus minus root five upon two. ठीक है, समझते जाना क्या क्या कर रहा हूं। जब आपको किसी क्वाड्रेटिक के रूट्स पता चल जाते हैं तो उनको आप नंबर लाइन पे प्लॉट करते हो, वही काम मैं यहां कर रहा हूं। तो मैंने रूट निकाल लिया minus one plus root five upon two और minus one minus root five upon two. क्या ये बात क्लियर है सभी को? है ना? ठीक है। अब सर पॉजिटिव की बात कर रहे हो तो इधर पॉजिटिव आएगा, इधर नेगेटिव, इधर पॉजिटिव आएगा। ठीक है, क्योंकि मान लेते हैं सर ये वाला जो है ये आपका अल्फा है और ये वाला जो है ये बीटा है। इसको आपने पहले ऐसे कन्वर्ट किया, x minus alpha into x minus beta. Alpha बड़े वाला है, बीटा छोटे वाला है। X और x का कोफिशिएंट या एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट पॉजिटिव है तो पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। यहां से आपका आंसर क्या आया, ये वाला। तो ये वाला आया डिफाइनिंग की वजह से और ये आया आपका सॉल्यूशन की वजह से। अब मैं लिख रहा हूं अपना एफ एन एफ, ये थोड़ा क्रिटिकल पार्ट हो जाएगा। अब एक बात बताओ, ये कितना हो जाएगा, रूट फाइव होता है लगभग two point something, two point something minus one, one point something. तो सर ये तो बात बनी गई बिल्कुल। तो टू आएगा राइट में और minus one plus root five upon two आएगा लेफ्ट में। फिर सर ये लिखा हुआ है माइनस थ्री, ये कितना लिखा हुआ है माइनस थ्री बाई टू लगभग, है ना। तो यहां पर आएगा minus one minus root five upon two और यहां आ जाएगा सर माइनस थ्री। ये भैया बोल रहे हैं कि सर यहां से लेकर यहां तक, और ये वाले जो भैया हैं ये क्या बोल रहे हैं सर, टू से आगे और माइनस थ्री से लेफ्ट में। तो अब की बार फिर से ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, ये वाला जो पार्ट है यही हमारा एफ एन एफ हो गया। X belonging to minus infinity से माइनस थ्री यूनियन टू से लेकर इंफिनिटी, है ना। कितने लोगों को बात समझ में आई? ठीक है, हाँ। अब ये डिफाइनिंग वाला पार्ट थोड़ा मुश्किल लगा, बट कुछ लोग बोलेंगे सर आपने दो सवाल करवाए, इन दोनों में ही वही हमारा एफ एन एफ दिख रहा है, फाइनल आंसर वही दिख रहा है जो इस इनइक्वालिटी का सॉल्यूशन होता है। ये तो हम टाइम पास फालतू में कर रहे हैं। नहीं भाई, आप कोइंसिडेंटली बच जा रहे हो, दोनों ही एग्जाम्पल ऐसे निकल आए।
समझ में आया? बट अगर मान लो इसकी वजह से आंसर चेंज हुआ और आपने ये पार्ट नहीं कैलकुलेट किया तो आपका तो माइनस वन पक्का है। समझे कि नहीं समझे? तो defining part is very important. वापस से समझाता हूं, लॉगरिथमिक इनइक्वालिटी जब भी आती है, एक होता है सॉल्यूशन वाला पार्ट। सॉल्यूशन वाले पार्ट में हम ये ध्यान रखते हैं कि किस बेस को हम कैसे हटा रहे हैं। बेस अगर वन से बड़ा है तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज चेंज नहीं होगा, बेस अगर वन से छोटा है तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज होता जाएगा और लॉग हटाते जाओ। फिर आता है सर डिफाइनिंग वाला पार्ट। डिफाइनिंग वाला पार्ट सिर्फ इतना बोलता है कि जहां वेरिएबल बैठा उसकी पोजीशन देखो। सर ये जहां बैठा है ये इस लॉग का नंबर है, और लॉग जिन लोगों ने डिफाइन किया तो उन्होंने बोला वो पॉजिटिव होना चाहिए, तो नंबर पॉजिटिव हो गया। फिर सर बाहर वाले लॉग के लिए ये पूरा नंबर है तो ये भी पॉजिटिव होना चाहिए। Log x square plus six, ये किसी ना किसी, ये खुद लॉग की टर्म है वो अलग बात है, बट ये वाली लॉग की टर्म इस बाहर वाले के लिए नंबर का रोल प्ले कर रही है। तो सर यहां से सिक्स को इधर भेजोगे, सिक्स की पावर जीरो इज वन, समझ में? सिक्स की power zero is one. Log a with base b बराबर सी होता है, तो ए बराबर बी की पावर सी होता है, और यहाँ पर इनइक्वालिटी है तो इनइक्वालिटी का साइन सेम रहेगा, क्योंकि अब की बार जिस बेस को आपने हटाया वो वन से बड़ा है। इन दोनों का इंटरसेक्शन पहले ही लिख दिया मैंने, यही हो जाएगा। इसको सॉल्व किया, डिफाइनिंग वाले का पूरा और सॉल्यूशन वाले का इंटरसेक्शन लिया, यही हमारा एफ एन एफ आ गया, हाँ है ना। अब मुझे एक बार बताओ कि आपको ये बात समझ में आई कि नहीं। तो this is the basic of log, जिसमें हमने क्या क्या कवर किया। सर लॉगरिथमिक इनइक्वालिटी हमने कवर की, उसके बाद में सर लॉगरिथमिक इक्वेशन भी हमने कवर की। बहुत ही बारीक बारीक छोटी छोटी जो बातें होती है वो आपने सारी बताई कि इक्वेशन को अगर आप सॉल्व कर रहे हो तो जो भी आपका आंसर आएगा उसको आपको वापस से सेटिस्फाई करके देखना चाहिए फाइनल आंसर बोलने से पहले। प्रॉपर्टीज वाली बातें हम कवर कर रहे थे, ये देखो कि प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी खेलना हो, सिंप्लीफिकेशन इस टाइप की, ठीक है, और उससे पहले हमने प्रॉपर्टी, तो this is basic of log, और उससे भी पहले डोमेन, रेंज और ग्राफ और मीनिंग सारा समझाया। तो ये हमारा लॉग हो गया जी, ठीक है। नेक्स्ट इज मॉडुलस फंक्शन। अब हमारा मॉडुलस फंक्शन की हम बात करते हैं, ये भी बेसिक में आता है जो कि आपको पता होना चाहिए। ब्रेक की बात कर रहे हैं सर, तो ब्रेक की बात जरूर कर लेते हैं। ढाई घंटे आई बिलीव हम सब लोगों को हो गया है। तो ब्रेक अभी बजे बेटा एग्जैक्ट आठ, ठीक है, आठ बज के पंद्रह मिनट पे हम मिलते हैं। एट फिफ्टीन पे हम क्लास रेज्यूम करेंगे। आ जाइए वापस सभी लोग, ठीक है, हाँ ना, पंद्रह मिनट का ब्रेक है, और उसके बाद में हम करीबन करीबन एट फिफ्टीन से लेकर दो घंटे या साढ़े दस पौने ग्यारह बजे तक पढ़ेंगे। तब आप अपने खाने का रख लेना, वरना अगर अभी किसी को खाना खाना है तो अभी खा सकता है।
हेलो हेलो हेलो, क्या मैं आप सभी लोगों को फिर से दिखाई दे रहा हूं क्या? 8:15 इज देयर। हम वापस आ चुके हैं। जो भी हम पढ़ रहे हैं sir, this is useful for class 12th moving students, ये उन सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये नहीं, ये तो ब्लैक कॉफी है।
चिंटू लेट ओपी 8:15 बोला था, 8:15 पे आने वालों को भी लेट ओपी बोलते हैं क्या बेटा? शाबाश, लेट ओपी, लेट ओपी। तो जो भी लोग लेट ओपी लिख रहे हैं, आगे चलकर अगर तुम्हारी कॉलेज में भी कुछ सेटिंग वेटिंग होने की कोशिश हुई तो वो भी तुम्हें यही बोलेगी, लेट ओपी, <laughs> टोपी पहना के जाते रहेगा। समझ में आया? समझ में आया? आया ना? चलिए, तो आपने ब्रेक में क्या खाया? <laughs> ब्रेक में क्या खाया आपने? सर थोड़ी सी पिताजी की डांट और मम्मी से फटकार, ये खाई है हमने। अरे मैंने कहा खाने में क्या खाया? बहुत बढ़िया। <laughs> थर्टी सेकेंड लेट हूं क्या? अच्छा समझ में आया? हाँ मैं तो ये खा के आया हूं, थोड़ा जला दूं तुम लोगों को। मैं ब्रेक में क्या खा के आया हूं? गुलाब जामुन। गर्मा गर्म गुलाब जामुन थे भाई साहब, मजा ही आ जाता है खा के, है ना? ऐसे करके खाना पड़ता है भाई साहब, गजब आ जाता है, है ना? आया ना, यही होता है। <laughs> अब गुलाब जामुन से एक थोड़ी सी हल्की फुल्की जो है वो खट्टी याद जुड़ी हुई है। हाँ, एक भाई का दोस्त है, छोटे भाई का दोस्त है, वो अंग्रेज है, मतलब फॉरेनर है, वो यहाँ पे आया था इंडिया में, तो हम लोग उसको गुलाब जामुन खिलाने ले गए, ठीक है। तो भाई साहब उसने जो उसका नाम लिया ना, पूरे गुलाब जामुन की फील की ऐसी तैसी कर दी। पता कैसे बोला? <laughs> गु लैब जामुन जामुन <laughs> ऐसे करके। मैंने कहा ये क्या किया है भाई? <laughs> गुलाब जामुन दिखने में काला होता है, इसका मतलब ये थोड़ी ये लिख दोगे। <laughs> गु अलग बोला, लैब अलग। मैं कहा अरे यार ठीक है। कुछ कुछ इंसिडेंट्स ऐसे हो जाते हैं जब आपके दिमाग पे कोई और शब्द आपके दिमाग पे कोई और ही छाप छोड़ जाए। I believe आप इस शब्द को इग्नोर करके चलेंगे। अभी खाना नहीं खाया, गुलाब जामुन खाया, अभी खाना बाद में खाएंगे, पहले मीठा। मैस का खाना खाया है भाई साहब, मैस का खाना बहुत अच्छा होता है, है ना। हम लोग जब कोटा में थे तो वहां पे एक मैस हुआ करती थी भाई साहब, और उस मैस की पता है टेक्निक क्या थी, जब पेरेंट्स आते हैं एडमिशन करवाने कोटा में, तब उस टाइम पे वो दो दो सब्जियां, पीने में छाछ, दही अलग से, चावल, पापड़, अलग अलग वैरायटी, तंदूरी रोटी, सिंपल रोटी, फुलके वाली, लच्छे परांठे, ऐसे ऐसे वैरायटी चलती थी एक महीने, क्योंकि एडमिशन टाइम होता है, पेरेंट्स भी देखते हैं भाई साहब क्या बढ़िया खाना खिला रहा है। जैसे ही पेरेंट्स गए और एक डेढ़ महीना बीता, ऐसी एकदम बोलते हैं ना ट्रांसपेरेंट दाल, ऊपर से ऐसे ट्रांसपेरेंट दाल डालोगे ना तो आप उसके सामने जो बैठा होगा उस तरफ उसकी शक्ल साफ दिखाई दे रही होगी। समझे कि नहीं समझे? हाँ, तो मेस का खाना जो खाना सीख गया ना, जो मेस का खाना खाना सीख गया, वो जिंदगी में कभी भी किसी हर्डल में नहीं रुक सकता, कभी भी कहीं पर भी उसको सैनिटाइजेशन वाली प्रॉब्लम नहीं होगी, कभी भी उसको कोई और खाना जो है वो बेकार नहीं लगेगा, क्योंकि वो मेस का खाना खाना सीख गया है। समझ में आया? एक बार हम कॉलेज में खाना खा रहे थे, तो संडे वाले दिन वो बनता है डोसा, हम्म, तो डोसा अपना फेवरेट होता है बिकॉज संडे वाले दिन स्पेशल डिश मिलती है। तो मैं गया भैया, मैंने कहा डोसा, हाँ, और अनलिमिटेड होता है क्योंकि आपको नॉमिनल सा चार्ज पे करना होता है कॉलेज में, सरकारी कॉलेज अगर आपका गवर्नमेंट कॉलेज है तो अनलिमिटेड होता है। मैंने कहा भैया लाओ डोसा दो, डोसा खाई जा रहा खाई जा रहा, ठीक है, हरी चटनी, वो सॉरी वो जो होती है नारियल वाली चटनी और मिर्ची वाली चटनी और मिला मिला के भाई साहब बहुत जोरदार तरीके से चल रहा काम। लास्ट डोसा मैं खा ही रहा था कि मैं सांभर ऐसे उठाया, सांभर चम्मच से पीते ना गर्मा गर्म सांभर, मैंने देखा यार एक चीज थोड़ी सी बाहर निकली हुई है। मैंने कहा ये क्या आ गया, तो मैंने ऐसे पकड़ के मैंने कहा फेंक देते हैं, शायद कुछ वो होगा, धनिया वनिया का या कुछ होगा। जैसे ही उसको पकड़ा <laughs> बस सर सर था, और ये वाला पार्ट था उसका, यहां से मैंने पकड़ा था उसको, ये पूरा मतलब उसकी सिर्फ धड़ धड़ थी, इतना गर्दन गर्दन बस। अब तुम्हें क्या लग रहा है इसके आगे मैंने क्या किया होगा? कुछ नहीं, उसको फेंक दिया वापस, अगली चम्मच भर ली, एवरीथिंग इज नॉर्मल। आपका अंदर का यह इम्यून सिस्टम Strong रहता है, है ना। <laughs> कोको भैया, अरे कोको भैया क्या है, क्या है, इंसान ही तो है। हाँ। <laughs> चलता है ऐसा, इतना सिंपल चलता है। और आप कभी मेस में पीछे जब खाना बनता है वहां जाकर देख लोगे ना, जिस पे इस तरफ आटा रखा होता है, आटे के छोटे छोटे पेड़े बनाए जाते हैं, समझ पा रहे हो, और उन पेड़ों को यहां पर बेला जाता है, दो चार लोग खड़े होकर रोटियां बना रहे होते हैं। एक बार आप उस सीन को देख लो, आपका मतलब मन तृप्त हो जाएगा रोटी से। मेस के आटे में नमक न म क नहीं डाला जाता, क्योंकि जहां पर ये लोग रोटी बना रहे होते हैं, तीन चार पांच लोग मिलके बनाते हैं, बिकॉज बहुत सारे लोग खाना खा रहे होते हैं, तो उसकी एक इंसान रोटी नहीं बना सकता। गर्मी का सीजन होता है, और ये वाला जो एरिया होता है ये ऑब्वियसली तंदूर के पास होता है या फिर गैस के पास होता है, तो और ऑटोमेटिकली गर्मी ज्यादा बढ़ जाती है। और ये लोग ऐसे टेबल पे खड़े होकर ऐसे रोटी बनाते हैं, इसके आगे कुछ नहीं बोलूँगा, आप समझ गए शायद। <laughs> आटे में नमक, टिप टिप बरसा पानी, पानी में आग लगाई, आया ना। चलिए <clears throat> ठीक है, चलिए next part that we are studying is modulus function. Modulus function भी आपको बहुत सारी जगह दिखाई देगा। एक बार देख लेते हैं, इसका बेसिक सा एक आइडिया ले लेते हैं कि सर मॉड्यूलस फंक्शन के साथ कैसे डील करना चाहिए हमें। आ जाइए, व्हाट इज मॉड्यूलस फंक्शन। ठीक है, एक मॉड्यूलस फंक्शन सिंपल सा एक छोटा सा फंक्शन होता है। साइन जो होता है वो उसका ऐसा होता है। ये क्या बोलता है सर? ये बोलता है कि कभी भी मैं अपना जवाब नेगेटिव नहीं दूँगा। ठीक है, इधर आ जाइए, इसका जवाब कभी भी नेगेटिव नहीं आता। मतलब जब मॉड को पता चलता है कि उसके अंदर कोई पॉजिटिव चीज लिखी हुई है तो उसको एज इट इज बाहर भेज देता है, जाओ जी लो अपनी जिंदगी। अगर एक्स पॉजिटिव है तो ये एज इट इज बाहर आ जाएगा। अगर मॉड को पता चले कि उसके अंदर कोई नेगेटिव नंबर लिखा हुआ है तो उसको एक और माइनस साइन से मल्टीप्लाई कर देता है। कब? जब एक्स नेगेटिव हो। और अगर मॉड के अंदर जीरो लिखा हो तो वही बाहर आ जाएगा जब एक्स जीरो हो। तो जीरो अंदर लिखा है तो वही बाहर आ गया, तो यहाँ पर इक्वालिटी लगा दो। ठीक है, है ना। तो मॉड का खेल समझ में आया आपको? मॉड क्या करता है? मॉड एक बहुत ही पॉजिटिव फंक्शन है। आपको अपने थॉट्स पे भी मॉड लगा लेना चाहिए ताकि कोई नेगेटिव थॉट आए तो भी वो पॉजिटिव बनकर बाहर निकले। आपके मन में अगर ये थॉट आ रहा है कि मेरा JEE में सिलेक्शन नहीं हो सकता, तो आपको ये सोचना चाहिए कि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो जिनके मन में ये थॉट आता है कि JEE में सिलेक्शन होना डिफिकल्ट है या मुश्किल है, बट फिर भी वो मेहनत में लगे रहते हैं और एक दिन आईआईटीएन और एनआईटीएन बन के निकलते हैं। और ओवरऑल अभी अगर सिलेक्शन नहीं होता तो भी घबराने वाली बात नहीं है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो JEE में सिलेक्ट नहीं हुए। मेन है तैयारी के थ्रू आपको जाना, इस ग्रिलिंग प्रोसेस से आपको जाना, ये प्रोसेस आपको बहुत सारी चीजें सिखाएगी। समझ में आया? हाँ है ना? हाँ, आपने अगर एक बार आईआईटी JEE की Preparation मन लगाकर कर ली तो फिर आप अपनी जिंदगी में हंड्रेड परसेंट सफल हो गए, समझे? तो वापस आते हैं मॉड पर। मॉड क्या करता है सर? अंदर वाली क्वांटिटी से पहले पूछता है कि अगर वो क्वांटिटी पॉजिटिव है तो एज इट इज ये बाउंडेशन, ये जो बाउंड्रीज हैं ये हट जाएँगी, और अगर अंदर वाली क्वांटिटी नेगेटिव है तो उसको एक और माइनस साइन से मल्टीप्लाई कर देता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूँ थ्री माइनस रूट सेवनटीन की, इस पे लगाया जी मॉड। अब ये कैसे ओपन होगा मुझे ये बताओ। तो ये जो अंदर वाली क्वांटिटी है ऑब्वियसली सर ये क्वांटिटी नेगेटिव है क्योंकि रूट सेवनटीन जो है ऑब्वियसली फोर से बड़ा होगा, ठीक है, ये रूट सेवनटीन जो है फोर से बड़ा होगा, तो three minus four point something, तो ये पूरा नेगेटिव लिखा हुआ है। तो मॉड कैसे हटेगा? जैसे ही पता चला कि अंदर वाली क्वांटिटी नेगेटिव है, जीरो से छोटी है, वो इसको एक और माइनस साइन से मल्टीप्लाई कर कर हट जाएगा।
और इस माइनस साइन को अंदर भेजोगे तो ये हो जाएगा sir root seventeen minus three. समझे कि नहीं समझे? समझ में आ गया, एकदम क्लियर है। तो मॉड फंक्शन क्या करता है सर, अगर अंदर वाली क्वांटिटी पॉजिटिव तो एज इट इज छोड़ देगा, अंदर वाली क्वांटिटी नेगेटिव तो उसको एक और माइनस साइन से मल्टीप्लाई करके छोड़ेगा। मतलब सर आप ये बोलना चाह रहे हो कि मॉड के अंदर जो लिखा होगा हमें उसका साइन चेक करना पड़ेगा। साइन मतलब वही तो बताता है कि कब पॉजिटिव है कब नेगेटिव है, है ना। मॉड के अंदर जो लिखा होगा वो पॉजिटिव नेगेटिव कब कब है उसके हिसाब से जवाब आएगा। देखो दो तरीके से बात बनती है, या तो अंदर एक नंबर हो, नंबर को तो हम देखते ही बता सकते हैं पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, बट अंदर एक एक्सप्रेशन हो, अंदर एक एक्सप्रेशन हो, तो एक्सप्रेशन का साइन चेक करने के लिए पॉजिटिव कब कब है नेगेटिव कब कब है, ये आपकी मदद कौन करता है, वेवी कर्व मेथड। आए जे का बोल दो गुरुजी, वेवी कर्व मेथड कहां से आ गया, यहां कोई इनइक्वालिटी थोड़ी बन रही है। नहीं जी, आप समझे, जब आप किसी वेवी कर्व मेथड से किसी इनइक्वालिटी को सॉल्व करते हैं, जैसे यहां पर, तो इस साइन का यूज तो आप बिल्कुल लास्ट स्टेप में करते हो, क्या मैं सही बोल रहा हूं? उससे पहले सर आप इस एक्सप्रेशन का साइन चेक ही तो करते हो कि भाई साहब इसका रूट टू है, इसका वन है, इसका माइनस थ्री है, minus three one two, positive negative positive. Last में ये सब करने के बाद में पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव, यहां पर आएगा नेगेटिव। ये सब करने के बाद में हम यहां देखते हैं कि क्या चाहिए। तो यहां तक लास्ट स्टेप से पहले सेकंड लास्ट स्टेप तक आप क्या कर रहे हो, इस एक्सप्रेशन का साइन ही तो चेक कर रहे हो, ये देखो, और एक्सप्रेशन का साइन ही मॉड वाले में यूज होता है। तो ये दो चीजें आपस में इंटरलिंक्ड है, किसी को कानो कान खबर नहीं है कि ऐसे चलता है खेल। क्या मैं सही बोल रहा हूं? है ना? अंदर जो एक्सप्रेशन आएगा उसके साइन के हिसाब से हम बात करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपका ध्यान यहां लेके जाना चाहूंगा, मैंने बोला कि x minus two into x minus three पर मॉड लगा हुआ है, बताओ इसका जवाब क्या क्या होगा, ये मॉड कैसे कैसे ओपन होगा, समझ में आया? इसको हम यहां से यहां जाने वाली चीज को हम बोलते हैं removal of mod, removal of mod. एक चीज बादल बनाकर नोट कर कर अपनी कॉपी में लिखना, किसी भी सवाल में कभी भी अगर मॉड आ जाए तो उसको सबसे पहले हटाना ही पड़ता है। Modulus function is just like आपकी होने वाली गर्लफ्रेंड का भाई, आपको उसको बहला फुसलाकर अपनी टीम में करना पड़ेगा, उसको रास्ते से हटाना ही पड़ेगा, समझ में आया? और कोई तरीका नहीं है। तो सर इस मॉड को हटाना पड़ेगा, जिसके लिए हमें इसका साइन चेक करना पड़ेगा। तो मैंने क्या किया, इस एक्सप्रेशन को उठा लाया जो इसके अंदर लिखा हुआ है, एक बच्चा बोलेगा सर बिना इनइक्वालिटी के वेवी कर्व मेथड कैसे लगा रहे हो? तो मैंने कहा यहां पर कुछ भी लिख ले, ले यार, यहां पे कुछ भी लिख ले, ठीक है, तेरे को यही बात तो परेशान कर रही है, ये तो है ही नहीं, वेवी कर्व मेथड कैसे लगा रहे हो? मैंने कहा वेवी कर्व मेथड के सेकंड लास्ट स्टेप तक चल। अब सर ये वाली चीज जीरो होगी टू पर, ये वाली चीज जीरो होगी थ्री पर। सर ये आ जाएगा टू, ये आ गया थ्री। एक्स और एक्स दोनों का कोफिशिएंट पॉजिटिव है, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। अब सर इसको देखने की जरूरत कहां है, है ना? मतलब ये ये बोल रहा है कि दो से बड़े के लिए, तीन से बड़े के लिए और दो से छोटे के लिए एक्सप्रेशन पॉजिटिव है, दो और तीन के बीच में ये नेगेटिव है, है ना? तो आपको इस एक्सप्रेशन का साइन पता चल गया कि ये कैसे कैसे बिहेव कर रहा है। अब जरा देखना, अगर x की वैल्यू हम दो से छोटी लेते हैं तो सर ये पूरी क्वांटिटी पॉजिटिव है, तो ये क्वांटिटी अगर पॉजिटिव है तो ये एज इट इज बाहर आ जाएगी। समझो भैया खेल को। अगर हम x की वैल्यू तीन से बड़ी लेते हैं, यहां देखकर बोल रहा हूं, तब भी ये अंदर वाली क्वांटिटी पॉजिटिव है, है ना, तब भी ये एज इट इज आ जाएगा। क्या मैं सही बोल रहा हूं? और अगर अंदर वाली क्वांटिटी तीन और मतलब हम x की वैल्यू दो और तीन के बीच में लेते हैं तो ये क्वांटिटी पूरी नेगेटिव है। मॉड इस नेगेटिव को पॉजिटिव कैसे बनाएगा? इस नेगेटिव को एक और माइनस साइन से मल्टीप्लाई कर देगा, एसएमजे। इक्वालिटी आप चाहे कहीं पर भी लगा दो, यहां और यहां लगा दी मैंने, क्योंकि x की वैल्यू टू लोगे तो ये भी जीरो और ये भी जीरो, कोई दिक्कत नहीं है। बट हाँ, इसको बोलते हैं हम डिफाइनिंग। कितने लोगों को बात समझ में आई? एसएमजे लिखकर भेजना, है ना। This is called as removal of mod. अब यहां से यहां जाते वक्त मॉड तो हटा, बट साथ में x की कंडीशंस भी साथ में आ गई, ठीक है। This is called as removal of mod. ऐसे मॉड हटता है जी। आप एक बार मॉड हटाना सीख लीजिए, सारा खेल एकदम दुरुस्त हो जाएगा। जैसे मान लो एक सिंपल सा एग्जांपल और देता हूं। मैंने आपको बोला कि एक फंक्शन है एफ एक्स जो कि है mod of x minus two plus mod of x minus three. मैंने आपको बोला रिमूव मॉड, मैंने बोला मॉड को रिमूव करो, और मैंने आपको ये बात भी बोल दी कि मॉड को आपको हटाना ही पड़ेगा और कोई इलाज नहीं है, और हटाने के लिए एक ही थॉट प्रोसेस काम करता है, ठीक है, है ना। तो देखो भैया सर, ये वाली क्वांटिटी x की वैल्यू टू से बड़ी के लिए पॉजिटिव है और x की वैल्यू टू से छोटे के लिए नेगेटिव है, और ये वाली क्वांटिटी x की वैल्यू थ्री की, अगर x की वैल्यू थ्री से बड़ी हो तो पॉजिटिव है, और यही क्वांटिटी अगर x की वैल्यू थ्री से छोटी हो तो नेगेटिव है। क्या मैं सही बोल रहा हूं? अब मुझे आप ये चेक करो कि ये दोनों क्वांटिटीज कहां कहां जीरो हो रही है, जैसे ये टू पर, ये थ्री पर, ठीक है, ऐसे हम बात करेंगे।
आराम से देखना जरा। ये वाली क्वांटिटी सर थ्री के अबाउट अपना साइन बदल रही है और ये टू के अबाउट। आ जाओ, अगर मैं आपसे पूछूं कि थ्री से बड़ी वैल्यू मैं लेता हूं तो सर ये भी पॉजिटिव और ये भी पॉजिटिव। टू और थ्री के बीच में लेता हूं, मतलब टू और थ्री के बीच में लेट से टू पॉइंट फाइव, तो ये क्वांटिटी नेगेटिव और ये पॉजिटिव, ये वाली पॉजिटिव। और टू से छोटी ले लेता हूं तो दोनों ही क्वांटिटी नेगेटिव। टू से छोटे पर ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव। अब मैं इसको ओपन करके दिखाता हूं, क्या बोलूंगा मैं? हाँ, डिफाइनिंग करते वक्त आपको x की वैल्यूज लिखनी पड़ेगी। मैं बोलूं कि x की वैल्यू मैं थ्री या थ्री से बड़ी ले रहा हूं, तीन या तीन से बड़ी, तो अंदर वाला ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, तो मॉड इनको एज इट इज जाने देगा। ये पूरी क्वांटिटी क्या लिखी हुई है सर? ये लिखी हुई है टू एक्स माइनस फाइव। अगर मैं x की वैल्यू टू और थ्री के बीच में ले रहा हूं, इक्वालिटी कहीं भी लगा दो फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है, है ना। बेसिकली इक्वालिटी लगाने पर सर अंदर वाली चीज क्या हो जाएगी? Zero, mod of zero is zero, ठीक है। तो यहां पर अगर ये जीरो बन रहा है तो ये भी तो जीरो बन रहा है। अब टू और थ्री के बीच में ले रहा हूं तो टू और थ्री के बीच में सर ये वाली क्वांटिटी तो पॉजिटिव होगी, मॉड इसको तो एज इट इज जाने देगा। टू और थ्री के बीच में ये क्वांटिटी नेगेटिव होगी तो इसके आगे एक माइनस साइन लगा देगा। इसको सिंप्लीफाई कर लो सर, ये क्या लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है x minus two minus x plus three. ये पूरा का पूरा सॉल्व करने पर सर ये वन लिखा हुआ है, तो वन आएगा इसके लिए, इसके लिए ये आएगा। अब मैं लास्ट पूछ रहा हूं, x की वैल्यू अगर मैं टू से छोटी ले लूं तो, तो टू से छोटे पर सर ये वाली क्वांटिटी भी नेगेटिव है, मॉड इसको एक और माइनस साइन के साथ भेज देगा। ये वाली क्वांटिटी भी नेगेटिव है, इसके आगे भी एक और माइनस साइन लगा देगा। प्लस थ्री प्लस टू, तो two minus sorry five minus two x, है ना, है ना। क्या मेरी बात समझ में आई? कितने लोगों को बात समझ में आती है कि मॉड ऐसे हटता है सर? मतलब इस पूरे फंक्शन को आप फाइनली ये बोल सकते हो कि सर जो एफ एक्स आपको दे रखा है वो टू एक्स माइनस फाइव के बराबर है अगर आप x की वैल्यू थ्री या थ्री से बड़े लेते हो, और x की वैल्यू थ्री और टू के बीच में लेते हो तो वो वन के बराबर है, और अगर आप x की वैल्यू टू से छोटी ले लेते हो तो this is five minus two x के बराबर है। इसको बोलते हैं रिमूवल ऑफ मॉड, है ना। सीएलआर लिखकर भेजिएगा प्लीज, क्लियर है? तो मॉड आपको हटाना पड़ेगा, और हटाने पर थॉट प्रोसेस क्या चलता है, जैसे यहां पर, यहां पर एक ही मॉड था, यहां पे दो अलग अलग मॉड है, ये तीन के अबाउट चेंज हो रहा है, ये दो के अबाउट चेंज हो रहा है, तो तीन और दो दोनों को पिक्चर में लाना पड़ा।
है ना? आ जाइए वापस से चलते हैं। <clears throat> उसके बाद में सर डोमेन और रेंज की बात करते हैं। मतलब अगर आपके पास में फंक्शन है y बराबर मॉड ऑफ x या fx बराबर मॉड ऑफ x, सर इसका जो ग्राफ बनता है वो ऐसा बनता है, ये वैल्यू जीरो, मतलब सर आप बोल सकते हो इसमें आप x तो कुछ भी रख सकते हो, सभी लोगों का मॉड डिफाइंड है, चाहे पॉजिटिव वैल्यू रखो चाहे नेगेटिव रखो चाहे जीरो रखो। तो डोमेन हमारे पास में होगी all values are allowed, all real values. Domain का मतलब समझ में आता है कि हम इस मॉड के अंदर कौन कौन सी वैल्यूज रख सकते हैं। अब मैं अगर रेंज की बात करूं, रेंज मतलब आउटपुट, ये हमें कौन कौन सी वैल्यू देगा, तो सर ये हमें देगा सिर्फ पॉजिटिव वैल्यूज, ठीक है। पॉजिटिव मतलब कि मॉड एक्स की जो वैल्यू आएगी वो हमेशा जीरो से लेकर इंफिनिटी होगी, और इसका ग्राफ बनता है ऐसा। ग्राफ, डोमेन और रेंज आप अभी के लिए होल्ड कर सकते हो, मैंने लिखवा दी है, बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि ये होता क्या है, है ना, ये होता क्या है, समझे कि नहीं समझे। प्रॉपर्टीज की बात कर लेते हैं फटाफट, ठीक है। ये सारी प्रॉपर्टीज आपको ध्यान रखनी है, बहुत ही सिंपल सिंपल सी प्रॉपर्टी है कि एक्स स्क्वायर लिखो, मॉड ऑफ एक्स स्क्वायर लिखो या एक्स स्क्वायर का मॉड लिखो, एक ही बात है। मतलब आप इसको ऐसे समझो कि टू का स्क्वायर, मॉड ऑफ टू का स्क्वायर या टू के स्क्वायर का मॉड, एक कोई गल है। हाँ सर, क्यों? क्योंकि यहां देखो ना, एक्स स्क्वायर एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, तो मॉड के अंदर एक्स पे स्क्वायर लगा हुआ है तो ये हमेशा पॉजिटिव है, तो मॉड इसको एज इट इज छोड़ देगा। अब की बार एक्स चाहे आप नेगेटिव भी लोगे बट उसका स्क्वायर तो पॉजिटिव है ना, तो ये वाली क्वांटिटी पॉजिटिव है तो मॉड इसको एज इट इज छोड़ देगा। अगर ये जीरो भी हुई तो भी ये जीरो ही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसीलिए मॉड ऑफ एक्स स्क्वायर इसके बराबर लिखा है। अच्छा, मॉड ऑफ एक्स का स्क्वायर दो बार, इसका मतलब हो गया sir mod of x into mod of x. अब अगर x पॉजिटिव हुआ तो अब ये भी x, ये भी x, और अगर x नेगेटिव हुआ, समझने वाली बात है, अगर x नेगेटिव हुआ तो ये माइनस एक्स आएगा और ये भी माइनस एक्स आएगा। देखो ध्यान से, ये भी क्या लिखा हुआ है सर, ये भी एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है और ये भी क्या लिखा हुआ है, एक्स स्क्वायर। इसीलिए ये तीनों क्या होते हैं सर, बराबर होते हैं। क्या मेरी बात समझ में आती है? है ना, पहली प्रॉपर्टी। दूसरी प्रॉपर्टी, मॉड के अंदर माइनस साइन लगाओ या ना लगाओ एक ही बात है, है ना। मॉड के अंदर आप माइनस साइन लगाओ या ना लगाओ एक ही बात है। दूसरी जो प्रॉपर्टी वो बोल रही है कि मॉड के अंदर माइनस साइन लगाओ या ना लगाओ, या फिर आप इसको तीसरी प्रॉपर्टी की मदद समझ लो, मॉड मल्टीप्लीकेशन में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, मॉड मल्टीप्लीकेशन एंड डिवीजन में डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। डिवीजन में क्या कर सकते हो आप, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो।
डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। मॉड जो है वो मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन में क्या कर सकते हो आप, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। जैसे ये दोनों नंबर मॉड पे, मतलब मल्टीप्लीकेशन में मॉड लगा हुआ है, हमने मॉड दोनों पे अलग अलग बांट दिया, दिस इज परफेक्टली फाइन। ये दोनों नंबर्स डिवीजन में है, इन पे मॉड अलग अलग हमने बांट दिया, this is also perfectly fine. ये दोनों बातें मैंने यहां पर इंक्लूड कर दी। इसी की ही मदद से आप ये सीख लो, माइनस एक्स का mod, this can be written as minus one का mod into mod of x. अब माइनस वन का मॉड क्या होता है सर, दिस इज वन, तो यहां क्या आएगा मॉड ऑफ एक्स, तो माइनस एक्स का मॉड किसके बराबर आ गया, मॉड ऑफ एक्स के। समझे कि नहीं समझे? छोटी छोटी प्रॉपर्टीज है एकदम। और सबसे इंपॉर्टेंट लास्ट वाली कि कभी भी आप अगर एक्स स्क्वायर का रूट लेते हो तो आंसर आता है मॉड ऑफ एक्स। समझ में आया? कभी ऐसा लिखा हो कि माइनस टू का स्क्वायर और उसका रूट, तो इसका आंसर माइनस टू नहीं आता बेटा, इसका आता है माइनस टू का mod, and that answer is two. इसीलिए स्क्वायर रूट का आंसर हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होता है। समझे कि नहीं समझे? कोई बात परेशान कर रही है तो बताओ जरा। हाँ, एडिशन और सब्ट्रैक्शन में मॉड आप नहीं बांट सकते, क्योंकि जो कर सकते हो वो स्क्रीन पे लिखा हुआ है। कभी अगर ऐसा हो कि a प्लस बी का मॉड है और आप इसको ऐसे लिख रहे हो तो दिस इज एब्सोल्युटली रॉन्ग। यहां पे अगर माइनस है आप ऐसा लगा रहे हो तो ये भी गलत है, है ना। एग्जाम्पल अगर आपको लेके देखने तो ए और बी की कोई भी वैल्यू ले लो। जैसे आपने ए को ले लिया माइनस टू, बी को ले लिया three, this is as same as minus two का मॉड इंटू थ्री का मॉड, ये वैल्यू आएगी थ्री, ये वैल्यू आएगी टू, सर ये पूरा आंसर हो गया सिक्स, और ये भी लिखा हुआ है माइनस सिक्स का mod, that is six. Addition subtraction में आप मॉड डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते। प्लस एंड माइनस में मॉड डिस्ट्रीब्यूट इन जनरल नहीं होता, कभी कभी कर भी सकते हैं, उसकी भी बात करेंगे, इन जनरल नहीं होता, ठीक है, बस क्लियर है भाई। ये है हमारा मॉडुलस फंक्शन, ठीक है। कभी भी स्क्वायर रूट आएगा, मान लो जैसे एक आपके पास डाउट होता है ना, स्क्वायर रूट आएगा कभी भी, जैसे आपने x square minus two x plus one ये लिखा हुआ है, इसको एक बच्चे ने तो ऐसे लिख दिया कि सर ये एक्स माइनस वन का स्क्वायर लिखा हुआ है, और दूसरे बच्चे ने इसको वन माइनस एक्स का स्क्वायर लिख दिया।
कौन सा सही है सर? दोनों ही सही है, बिकॉज इसका जो आंसर आएगा, इसका स्क्वायर फिर स्क्वायर रूट, तो mod of x minus one. इसका जो आंसर आएगा सर वो आएगा mod of one minus x, और इसको आप लिख सकते हो sir minus times x minus one का मॉड। मॉड के अंदर मल्टीप्लीकेशन में नेगेटिव साइन लगाओ या ना लगाओ कुछ फर्क नहीं पड़ता, ये दोनों सेम है। यही प्रॉपर्टी तो ये बोल रहा है कि मॉड के अंदर जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ है उसके आगे आप माइनस साइन मल्टीप्लीकेशन में लगाओ या ना लगाओ, तो मॉड के अंदर जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ है उसके आगे आप माइनस साइन लगाओ या ना लगाओ एक ही बात है, दोनों आंसर कैसे हो गए, सेम हो गए। वरना जो मॉड को नहीं मानेगा वो पता क्या बोलेगा, वो तो ये बोलेगा कि सर x माइनस वन का स्क्वायर लिख रहा हूं, इसका स्क्वायर रूट, तो मेरा आंसर तो x माइनस वन आ रहा है। और जो ऐसे लिखेगा इसको वन माइनस एक्स का स्क्वायर और उसका रूट, तो वो बोलेगा सर मेरा आंसर वन माइनस एक्स आ रहा है। तो इन दोनों में लड़ाई हो जाएगी सर किसका आंसर सही है। ऑल दो आपका दोनों का ही गलत है क्योंकि आपको मॉड लगाना चाहिए था। समझेगी नहीं समझे? क्या मेरी बात समझ में आई? हाँ है ना? चलिए जी ठीक है, ठीक है। अब जैसे एक सवाल मैं आपको और देता हूं, एक सवाल हल्का सा ये और है, एफ एक्स बराबर x minus two x upon x minus three का मॉड। मैंने बोला कि यहां से यहां जाते वक्त रिमूव मॉड या फिर डिफाइन करो, मॉड को हटाइए, जल्दी से करके दिखाइए प्लीज। मॉड को हटाने का मतलब है कि जो मॉड के अंदर एक्सप्रेशन प्रेजेंट है उसका साइन चेक करना है, और साइन चेक करने में सर हम उस्ताद हैं, बोलो हाँ या ना, यूएसटीडी लिखकर भेजना। सर इसका हमें साइन चेक करना है कि ये कब कब पॉजिटिव है कब कब नेगेटिव है, यही साइन हमें देखना है। आ जाइए इधर, तो सर हमें इस एक्सप्रेशन का साइन चेक करना है। मैंने कहा हाँ जी, और साइन चेक करने के लिए कौन आ जाएगा सर सबसे आगे? W C M, wavy curve method. शुरू हो जाइए, ठीक है, डब्ल्यू सी एम की बात करते हैं। अब वापस कुछ लोग बोलेंगे सर वेवी कर्व मेथड तो तब लगता है जब ऐसा कुछ हो, यहां पे जीरो। मैंने कहा कोई जरूरत नहीं है ऐसा, ऐसे कहीं पर भी जरूरत आपको नहीं है। क्यों? आप मान लो वो यहां पर जो लिखा हुआ है इसको लिखा रहने दो, इसका कुछ फायदा थोड़ी है। आप तो wavy curve method second last step तक लगाओ। ये जीरो हो रहा है टू पर, ये जीरो होगा जीरो पर, और ये होगा थ्री पर। अगर मैं इनको प्लॉट करूं तो जीरो सबसे लेफ्ट में, फिर टू, फिर थ्री, सभी में एक्स का कोफिशिएंट पॉजिटिव है तो पो नी पो नी, ठीक है। अब सर बस ये यहां पे चाहे कुछ भी होता, यहां अगर इन चारों में से कुछ होता तो हम इसको देखकर आंसर करते हैं, बट हमें आंसर तो करना ही नहीं है, हमें तो साइन चेक करना है। यहां से हमें साफ साफ पता चल गया कि तीन से बड़ी वैल्यू के लिए ये पॉजिटिव है, जीरो और दो के बीच में ये पॉजिटिव है। तो हम इसका आंसर ऐसे लिखेंगे कि भाई साहब अगर आप x की वैल्यू जीरो और दो और तीन से बड़ी लेते हो, that is x belonging to zero से लेकर टू यूनियन तीन से लेकर इंफिनिटी। देखो थ्री पर तो हमेशा ही ओपन आएगा, क्यों? क्योंकि थ्री आप रख ही नहीं सकते इसमें, डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा। और जीरो और टू पर क्लोज लगा दो, क्योंकि अगर आप x की वैल्यू जीरो लेते हो तब भी ये पूरा जीरो, और टू लेते हो तब भी पूरा जीरो। तो इस पूरे x के इंटरवल के लिए अंदर वाली क्वांटिटी पॉजिटिव है, तो मॉड क्या करेगा, बोले जा भैया एज इट इज जा। तो यही आंसर आ गया इस x के लिए। और अगर आप x इन दोनों के बीच में लेते हो, कहां से कहां तक, ये वाला पार्ट माइनस इंफिनिटी से लेकर जीरो और फिर टू से लेकर थ्री, अब की बार सब पे ही ओपन है ना। तो अब क्या बोलेगा सर, इस इतने पार्ट के लिए जो अंदर वाला एक्सप्रेशन है ये नेगेटिव है, मॉड इसको पॉजिटिव कैसे बनाएगा सर, इसको एक और माइनस साइन से मल्टीप्लाई करके। इसको हम बोलते हैं this is called as removal of mod. कितने लोगों को बात समझ में आई? ठीक है, ऐसे मॉड, और जैसे ही आप मॉड डिफाइन करोगे तो ये यहां से आंसर आएगा सिर्फ इन एक्स की वैल्यूज के लिए, यहां से आंसर आएगा इन एक्स की वैल्यूज के लिए, है ना। चलिए जी कुछ मॉडुलस इक्वेशंस की बात कर लेते हैं, ठीक है। मॉड ऑफ एक्स बराबर अल्फा कभी आपको दिखाई दे, देखना इसमें दो सिनेरियो है, इसको हटाओ। ऐसी इक्वेशन जिनमें मॉड आ जाए, समझने वाली बात है। कभी आपको मॉड ऑफ एक्स बराबर अल्फा दिखाई दे तो ये जो अल्फा है ये पॉजिटिव होना चाहिए, पहली चीज पॉजिटिव या फिर जीरो। क्यों? क्योंकि सर कभी मान लो हमसे ऐसा पूछा गया कि what is the solution of this, तो हम यहां पर बोल देंगे साफ साफ x बिलोंग्स टू फाइव, कि मॉड ऑफ एक्स को आप जिसके बराबर कर रहे हो या तो वो पॉजिटिव या जीरो होना चाहिए, क्योंकि सर मॉड का आंसर कभी नेगेटिव होता ही नहीं है, यही तो समझना है। समझ पा रहे हो नहीं समझ पा रहे हो? तो ये वाला फॉर्मेट आप ध्यान रखो, बट इसमें राइट साइड में अल्फा जो है ये क्या होना चाहिए, या तो पॉजिटिव या जीरो। अब इसके जो सॉल्यूशन आएंगे वो आप लिख सकते हो दैट इज एक्स बराबर प्लस माइनस अल्फा।
मतलब सर आप हमें दूसरा एग्जांपल दीजिए। मैंने आपसे पूछा कि ऐसे कौन कौन से एक्स हैं जिनका मॉड टू आता है। अब सवाल रिवर्स मोड में है। पहले हम मॉड के अंदर कुछ रख रहे थे, फिर आउटपुट पूछ रहे थे। अब मॉड के अंदर क्या रखे कि आउटपुट ये आए, ये पूछ रहे हैं। कौन कौन से ऐसे एक्स होते हैं जिनका मॉड टू आएगा? तो आप बोलोगे सर एक्स की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस टू, है ना। ये सबको समझ में आया ना, माइनस टू पे मैंने फाइव क्यों बोला? क्योंकि कोई भी ऐसा एक्स है ही नहीं जिसका मॉड माइनस टू आता हो। मॉड कभी नेगेटिव आंसर देता ही नहीं, या तो जीरो देता है या पॉजिटिव देता है, नेगेटिव के बराबर कभी होता ही नहीं, ठीक है। और इसमें जो दूसरी वैरायटी बनती है वो ये है, दोनों तरफ मॉड लगाओ। अब अल्फा चाहे कुछ भी हो, क्योंकि मॉड लगा दिया तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो यहां से भी आंसर आएगा प्लस माइनस अल्फा। सही है, क्लियर है। अब यहां पर एक एग्जांपल और कर लीजिए। एक सवाल ये है और दूसरा सवाल ये है। अच्छा, ये सवालों के लिए तो मैं यहां पे लेके आया हूं आपके लिए। फटाफट आंसर बताओ। जैसे ये वाली इक्वेशन आपको सॉल्व करनी है, तो वापस सर ये हमारा कैपिटल एक्स की तरह बिहेव कर रहा है और ये अल्फा, अल्फा पॉजिटिव है, तो मॉड हटेगा तो प्लस और माइनस साइन आ जाएगा। एक आ जाएगा आपके पास में एक्स माइनस वन बराबर सात और एक क्या आ जाएगा एक्स माइनस वन बराबर माइनस सात। यहां से आपके पास में एक्स की वैल्यू आ गई आठ और यहां से एक्स की वैल्यू कितनी आ गई माइनस छह। दोनों ही सेटिस्फाई कर रहे हैं, आप चाहो तो रख के देख लो, है ना। यहां आ जाइए सर, ये कैसी सिचुएशन है, मॉड ऑफ एक्स बराबर मॉड ऑफ अल्फा, ठीक है जी। तो सर इसमें आप क्या करोगे, x minus one plus minus sign आ जाएगा सर, किसी भी एक तरफ लगा लो, चाहे प्लस माइनस यहां लगाओ चाहे यहां लगाओ, ठीक है। अब अगर मान लो आप प्लस साइन वाली इक्वेशन कंसीडर करते हो तो आगे आपने प्लस साइन लिखा तो ये आ जाएगा टू एक्स माइनस थ्री। इसी में अगर आप माइनस साइन वाली इक्वेशन कंसीडर करते हो तो एक्स माइनस वन, बाहर माइनस लिखा हुआ है तो this is minus two x plus three. यहां से सॉल्व करोगे सर ये आ जाएगा थ्री एक्स, इधर जाएगा sir this is four, x की वैल्यू आ गई फोर बाई थ्री, और यहां से आप देख सकते हो ये कितना आएगा, ये आ जाएगा एक्स और ये आ जाएगा सर टू। तो यहां से आपके पास में दो सॉल्यूशन आ गए, एक फोर बाई थ्री और एक टू। चाहो तो रख के देख लो, दोनों सेटिस्फाई कर रहे हैं। हाँ हाँ, प्लस माइनस साइन एक तरफ लगाते हैं बेटा, ऐसा भी लिख सकते हो, इस बात को आप ऐसा भी लिख सकते हो, एक ही बात है बोलू लिटिल गोलू, अरे मेरो डीकरो इतना सो भी ना सीख रो। ले अब ठीक है, पड़ गई कलेजे में शांति। हाँ चलिए, सही है? अब सर ये वाला जो है ना, ये थोड़ा सा क्रिटिकल केस है। इसमें भी अगर आपने ऐसा ही कर दिया तो गड़बड़ हो जाएगी ना। क्यों? क्योंकि एक ही तरफ, दोनों तरफ मॉड हो तो बिंदास सॉल्व करो। अब एक ही तरफ मॉड है तो सर ये वाली क्वांटिटी पॉजिटिव होनी चाहिए, है ना? ये वाली क्वांटिटी क्या होनी चाहिए? पॉजिटिव, क्योंकि अगर ये क्वांटिटी नेगेटिव होगी तो गड़बड़ हो जाएगी। तो इसको सॉल्व करते वक्त हमने क्या बोला, पहली चीज कि सॉल्यूशन तभी आएगा जब ये वाली क्वांटिटी जीरो या जीरो से बड़ी हो, मतलब x की वैल्यू थ्री बाई टू से बड़ी होनी चाहिए। जब ये क्वांटिटी पॉजिटिव डिसाइड हो गई तो अब मॉड हटाओगे तो प्लस माइनस साइन आएगा, है ना? और इसको हमने सॉल्व कर लिया है। एक x की वैल्यू आएगी टू और एक आएगी फोर बाई थ्री। क्या ये दोनों हमारे सॉल्यूशन है? तो आंसर इज सर नो, क्योंकि फोर बाई थ्री जो है वो थ्री बाई टू से बड़ा नहीं होता। ये आएगा आठ और ये नौ आएगा, तो ये रिजेक्टेड, ये एक्सेप्टेड। तो इसका सिर्फ एक ही सॉल्यूशन है, दैट इज एक्स बराबर टू। अब बहुत सारे बच्चे इस इक्वेशन और इस इक्वेशन को सेम मान के सॉल्व कर देते हैं, जबकि दोनों में फर्क है। यहां पे मॉड ऑफ एक्स बराबर मॉड ऑफ अल्फा वाली सिचुएशन है, तो यहां पे आप प्लस माइनस साइन लगाइए। यहां पर मॉड ऑफ एक्स बराबर अल्फा वाली सिचुएशन है, जो कि यहां पर भी थी, बट सर इसमें आप ये बोलोगे कि ये अल्फा पॉजिटिव होना चाहिए। यहां पर हमें कैसे पता, ये तो नंबर था, दिख रहा है पॉजिटिव है, यहां पर कैसे पता? तो पहले इसको पॉजिटिव बनाओ, मतलब सवाल सॉल्व करने से पहले एक कंडीशन आप देख लो, है ना? क्लियर है? या फिर इसको जो स्टूडेंट दूसरा है वो ऐसे भी सॉल्व करता है, स्टूडेंट बी, ये स्टूडेंट ए ने सॉल्व किया है, स्टूडेंट बी जो है वो इसको ऐसे बोलेगा सर बिंदास हमने तो सॉल्व कर लिया फटाफट, हमने मॉड हटाया, कुछ नहीं ध्यान दिया, यहां से दो एक्स की वैल्यू निकाल दी, एक आ रही है टू, एक आ रही है फोर बाई थ्री। अब वो बोलेगा नाउ चेक, क्योंकि अगर आपने शुरुआत में ध्यान नहीं दिया तो फिर लास्ट में ध्यान दो। हाँ, ये दो आंसर आपने निकाल तो लिए बेपरवाह होकर, बट x की वैल्यू टू और फोर बाई थ्री चेक करके देखिए, फोर बाई थ्री इसको सेटिस्फाई नहीं करेगी बेटा, चेक करके देख, रख के देख, ये आ जाएगा नेगेटिव, ये आ जाएगा पॉजिटिव, है ना? तो फोर बाई थ्री इस केस में रिजेक्ट हो गया और ये एक्सेप्ट हो गया, तो ऐसे भी कर सकते हो आप, है ना? है ना? क्या मेरी बात समझ गए? क्लियर है? अब ये वाला एक सॉल्यूशन, ये वाला एक क्वेश्चन है, इसको मैं चाहता हूं कि आप खुद सॉल्व करें। ये क्या है भाई? मल्टीपल मॉड आपके सामने आ गए हैं। कैसे आ गए हैं? Multiple mod, mod of x minus one, फिर माइनस टू पर फिर मॉड, उसके बाद में क्या है सर? माइनस थ्री, फिर मॉड और बराबर दे रखा है पांच। ये है आपका चौथा नंबर सवाल। ठीक है सर, आप तो इस पूरे को x बोलो तो मॉड ऑफ x बराबर अल्फा, अल्फा पॉजिटिव है, कैसे हटेगा जी? ये अंदर वाला पूरा मॉड बराबर एक बार प्लस फाइव, एक बार बराबर माइनस फाइव। अंदर वाले को x बोलूं क्योंकि मुझे तो देखना है पूरा Complete मॉड किस पे लगा है। अंदर वाले को x बोला तो मॉड ऑफ x बराबर फाइव, तो अंदर वाली चीज प्लस माइनस फाइव के बराबर। ठीक है, ये भी चलेगी और ये भी चलेगी। प्लस माइनस फाइव का मतलब होता है और, और का मतलब यूनियन, कि इसको भी सॉल्व करो इसको भी सॉल्व करो, जो भी आंसर आएंगे सबको क्लब कर देना, यूनियन ले लेना। अब जैसे आप इसमें आगे बढ़ोगे तो इधर लेके आओगे तो ये कितना हो जाएगा, mod of x minus one minus two का मॉड, ये माइनस थ्री इधर आया तो ये क्या बन जाएगा सर एट। यहां देखना जरा, यहां क्या हो जाएगा, mod of x minus one minus two, और जब ये इधर आएगा तो सर ये हो जाएगा minus two. This is not possible situation. क्यों? क्योंकि इस पूरे पर लगा है मॉड और मॉड की वैल्यू नेगेटिव कभी हो ही नहीं सकती। अब यहां आ जाइए सर, वापस कैसी सिचुएशन आ गई फिर से, अब की बार ये फिर से मॉड ऑफ एक्स और बराबर अल्फा, फिर से कैसे ओपन होगा, एक बार आएगा एट प्लस अल्फा और एक बार आएगा सर माइनस अल्फा। यहां से ये कितना आ जाएगा सर, ये आ जाएगा mod of x minus one बराबर टेन। फिर से दो सॉल्यूशंस या दो सिचुएशन। यहां से आपके पास में x आ गया सर इलेवन और यहां से आ गया x की वैल्यू माइनस नाइन। यहां इधर लेके जाओगे सर ये कितना आ जाएगा, mod of x minus one बराबर माइनस छह। This is not possible situation. Solution जाकर आए कहां पर, सिर्फ यहां पर सर। तो इसका जो हमारा एफ एन एफ हो जाएगा that is x बराबर minus nine and eleven. X बराबर minus nine and eleven is the correct answer. तो जितने मॉड थे मैं हटाता गया उसी प्रॉपर्टी को रिपीटेडली यूज करते करते। समझे कि नहीं समझे? अब जैसे JEE मेंस 2021 का सवाल है, मॉड बीच में फंसा हुआ है, हमारे पास में और कोई तरीका है ही नहीं सर, हमें मॉड को हटाना पड़ेगा। हमें क्या करना पड़ेगा, मॉड को हटाना पड़ेगा। तो इसमें आप दो केस बनाओ, एक बार बोल दो कि x की वैल्यू पांच या पांच से बड़ी, मॉड ध्यान से देखना सिर्फ इस पे लगा हुआ है तो हमें इस पे ध्यान देना है कि जब पांच या पांच से बड़ी होगी तो अंदर वाली क्वांटिटी पॉजिटिव या फिर मॉड की वैल्यू पांच से छोटी। तो जब मॉड की वैल्यू पांच या पांच से बड़ी है तो ये क्या लिखा हुआ है, this is x plus one का होल स्क्वायर, पांच या पांच से बड़ी तो this is x minus five and this is twenty seven upon four.
और जब मॉड की वैल्यू पांच से छोटी है तो ये क्या आ जाएगा सर, दिस इज दिस। पांच से छोटी तो मतलब मॉड के अंदर की क्वांटिटी नेगेटिव, मॉड को पता चला अंदर एक नेगेटिव क्वांटिटी बैठी है, उसको एक और माइनस साइन से मल्टीप्लाई करके छोड़ देगा। अब सर इसको सॉल्व कैसे करें, तो मैंने कहा कुछ नहीं, इसको सॉल्व करो, सॉल्व करो। बेसिकली ये क्वाड्रेटिक है, ये क्या है सर, क्वाड्रेटिक है, एक्स की दो वैल्यूज आएंगी, ठीक है। अब आपको वो वाली वैल्यू लेनी है जो पांच से बड़ी हो, क्योंकि आप इस एरिया में आए ही तब, एंटर ही तब किए जब एक्स की वैल्यू पांच से बड़ी हो। तो मतलब सर इनमें से हमें चेक करना पड़ेगा कि कौन सी वैल्यू पांच से बड़ी है। जो वैल्यू फाइव से बड़ी होगी वो हमारा यहां से आंसर होगा। दोनों पांच से बड़ी हुई तो दोनों आंसर है, एक भी पांच से बड़ी नहीं हुई तो फाइव हमारा आंसर है, एक पांच से बड़ी हुई तो वो हमारा आंसर है। वापस सर इसको भी सॉल्व कर लो, ये वापस से क्या लिखी हुई है, दिस इज आल्सो एक क्वाड्रेटिक। इसको सॉल्व करोगे सर ये फिर से क्या आएगी, क्वाड्रेटिक आएगी, इसमें भी एक्स की आपकी दो वैल्यूज आने वाली है, क्वाड्रेटिक के दो सॉल्यूशंस होते हैं ना। इनको फिर से चेक करना है कि कौन सी वैल्यू हमारी पांच से छोटी है, तो यहां से एक अलग आंसर आएगा, यहां से एक अलग आंसर आएगा, हाँ है ना। फाइनल आंसर दोनों का क्या होगा सर, यूनियन कंबाइंड। यहां से जो आंसर आया, यहां से जो आंसर आया, कंबाइंड करके that is our F N F. ऐसे सॉल्व होते हैं मॉड वाले सवाल। कितने लोगों को बात समझ में आई? ठीक है, ऐसे सॉल्व किए जाते हैं मॉड वाले क्वेश्चंस, है ना। Is this clear to everyone? अब इसके बाद में हम चलते हैं सर मॉडुलस इनइक्वालिटी पर। समझ में आया किस पे चलते हैं? मॉडुलस इनइक्वालिटी पर। समझने वाली बात है। Now sir what is this modulus inequality, ये क्या चीज है एक बार समझाओ जरा। तो मैं तो बोलूंगा इसको कोई नए तरीके से देखो ही मत, तुमने तो वेवी कर्व मेथड सीख रखा है उसके हिसाब से चलो तब भी बात बन जाएगी, वरना अगर आपको एज ए रिजल्ट याद रखना है तो भी ध्यान रखना। जैसे पहले हम सवालों पे चलते हैं सीधा सीधा, ठीक है। जैसे ये वाले सवाल है, ये सारे सवाल मॉडुलस इनइक्वालिटी के हैं, है ना। जैसे मान लो मैं आपको पहले वाला सवाल सॉल्व करने के लिए बोलूं, ठीक है, मैंने आपको अभी कोई फॉर्मूला नहीं बताया, पहले हम इसको बाय कॉन्सेप्ट सॉल्व करेंगे कि जो वेवी कर्व मेथड ने हमें सिखाया उसके थ्रू सॉल्व करेंगे, फिर बात अगर नहीं, फिर बात बनने लगेगी तो हम इसको एज ए रिजल्ट भी याद रख लेंगे। पहले हम समझते हैं by the help of concept. मेरे सामने ये पहले वाली इनइक्वालिटी का सवाल आया, सर राइट साइड में हमारे पास टू दिख रहा है, तो आपने बताया था कि एक तरफ जीरो बना लेना चाहिए, बना लिया, हाँ है ना। अब सर ये है हमारा न्यूमरेटर, इसके रूट्स निकालो। रूट्स मतलब कि न्यूमरेटर जो है ये कब जीरो हो रहा है, इसको हमने चेक किया कि ये जीरो कब हो रहा है। ऐसे ही करते हैं वेवी कर्व मेथड में। अरे बोलो। हाँ सर, यहां पर अगर एक्स स्क्वायर माइनस फोर होता तो आप उस चीज को जीरो रखते, एक्स की वैल्यू प्लस माइनस टू आती, या एक्स स्क्वायर माइनस नाइन होता तो उस चीज को जीरो के बराबर रखते, एक्स की वैल्यू प्लस माइनस थ्री आती। वही काम तो मैं कर रहा हूं, समझ गए। अब आपको क्या करना है सर, आपके पास में रूट्स आ गए, मैंने कहा हाँ। अब इन रूट्स को नंबर लाइन पे प्लॉट कर दो। एकदम सेम सिचुएशन है, एक रूट प्लस टू, एक रूट माइनस टू कर दिया सर। अब इस एक्सप्रेशन का साइन चेक करिए। अब मैं यहां पर आपको बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप पोनी पोनी यूज कीजिए, ठीक है। वो पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव वाला केस आप तब यूज करना था जब आपके पास में सारे एक्स के लीनियर फैक्टर हो और मॉड वॉड प्रेजेंट ना हो, वरना गलती होने के चांसेस हैं भाई, समझ गए। तो we are now back to basics. हमने क्या किया, दो से बड़ी एक वैल्यू उठाई थ्री, थ्री यहां रखेंगे तो थ्री का mod three, three minus two that is one, that is positive. इसके बीच में जीरो, माइनस टू और टू के बीच में हमने जीरो रख दिया तो ये जीरो हो जाएगा, ये आ जाएगा नेगेटिव। और माइनस टू से लेफ्ट में माइनस फाइव रखते हैं लेट से, तो माइनस फाइव का mod five, five minus two that is three, ये आ गया। क्या पूछा है उसने, तो उसने पूछा जीरो या जीरो से बड़ा, तो जीरो से बड़ा मतलब पॉजिटिव और ये भी पॉजिटिव, इक्वालिटी लगी हुई है और ये सारे न्यूमरेटर के रूट्स है, तो इन दोनों पे डार्क सर्कल है ना। तो हमारा आंसर क्या आ गया, है ना। कितने लोगों को बात समझ में आई? मैंने कोई अभी आपको इनइक्वालिटी का फॉर्मूला, इसी को मैं फॉर्मूले में कन्वर्ट करूंगा, इसी का ही फॉर्मूला बना दिया जाता है। वो बोलता है कि कभी भी आपके सामने कि mod of x greater than equal to alpha है तो इसका सॉल्यूशन होता है x belonging to minus infinity से माइनस अल्फा यूनियन अल्फा से लेकर इंफिनिटी, यही तो लिखा हुआ है। X greater than equal to a आए तो ये क्या लिखा हुआ है, x माइनस ए से छोटा, मतलब माइनस इंफिनिटी से माइनस ए, और ये क्या लिखा हुआ है, यूनियन। सर ये क्या लिखा हुआ है, x ए से लेकर इंफिनिटी। इसी चीज का जो आप अभी सॉल्व करके आए उसी का ही फॉर्मूला बना दिया। बट हमने कैसे सॉल्व किया सर, हमने बेसिक से। आ जाओ यहां पर आ जाओ भाई, इसको वापस से देखो, ये लिखा हुआ है sir mod of x minus five less than zero, मतलब फाइव को लेफ्ट में ले गए, एक तरफ जीरो बनाना होता है। वापस जब आप इसके रूट्स निकालने जाओगे, इसको जीरो के बराबर करोगे तो यहां से आपके पास में x की वैल्यू प्लस माइनस फाइव आ जाएगी, ठीक है, x की वैल्यू प्लस माइनस फाइव, तो ये फाइव ये माइनस फाइव। वापस साइन चेक कीजिए, मैं फिर से बोल रहा हूं, यहां पर ट्रिक मत यूज करना, क्योंकि पता चला अपना टाइम सेव करने के चक्कर में आप ना, आपने टाइम तो सेव कर लिया बट आपने अपने नंबर कम कर लिए। हम टाइम सेव करना चाहते हैं बट उसके रेशियो में, उसके प्रोपोर्शनल में हम अपने नंबर कम नहीं करना चाहते सर, ठीक है। तो इसलिए मॉड वॉड आ रहा है तो थोड़ा सतर्क तरीके से हम बेसिक से जाएंगे। हम तो एक्सप्रेशन पांच से बड़ी वैल्यू इसमें रखेंगे, जीरो माइनस पांच और पांच के बीच में वैल्यू रखेंगे और माइनस पांच से छोटी रखेंगे। अब की बार वो पूछ रहे हैं कि नेगेटिव कब कब है, तो नेगेटिव इन दोनों के बीच में। हॉलो सर्कल क्यों? क्योंकि इक्वालिटी लगी नहीं हुई। तो यहां से आंसर क्या आ गया सर? यहां से आंसर आ गया माइनस पांच से पांच। इसी का ही उसने फॉर्मूला बना दिया। ये देखो कि जब मॉड ऑफ एक्स ए से छोटा हो तो इसका मतलब होता है sir x belonging to minus a से ए, या फिर इसी बात को आप लिख सकते हो एक्स ए से छोटा और माइनस ए से बड़ा। यही फॉर्मूला आपने डायरेक्ट लगाया कि mod of x less than five तो एक्स की वैल्यू माइनस पांच और पांच के बीच में। ये फॉर्मूलाज भी आपको ध्यान रखने हैं, बट आपको पहले ये बता रहा हूं कि ये आए कहां से। अगले वाला जो है वो और आसान है, करवा सकते हो। तीसरा बताओ भाई, बताओ थर्ड पार्ट। तो डबल इनइक्वालिटी का सवाल है, कोई बात नहीं। अब जरा देखना, कैलकुलेशन आपके टाइम बचा सकती है। आपको यह बताया गया था कि आप इसको दो अलग अलग पार्ट में ब्रेक करोगे और दूसरा ये हो जाएगा sir mod of x greater than three, और जो भी सॉल्यूशन आएगा आप उनका इंटरसेक्शन लोगे। Mod of x less than equal to seven, इसका आंसर होता है बेटा सेवन और माइनस सेवन के बीच में, है ना। और इसका जो आंसर होता है सर, ये लिखा हुआ है mod of x greater than three, ठीक है, ये और ये दोनों बातें सेम लिखी हुई है। तो इसका आंसर होगा x की वैल्यू थ्री से बड़ी यूनियन x की वैल्यू माइनस थ्री से छोटी। अब इन दोनों का आपको इंटरसेक्शन लेना है। अब मैंने यहां पर ये डायरेक्टली लिखा है with the help of formula या रिजल्ट, रिजल्ट की मदद से मैंने लिखा है। तो एक हो जाएगा सात, एक हो जाएगा माइनस सात, एक हो जाएगा तीन, एक हो जाएगा माइनस तीन। ये वाला बोल रहा है सर माइनस सात और सात के बीच में, ये वाला बोल रहा है सर माइनस तीन से छोटा और तीन से बड़ा। इंटरसेक्शन लेते वक्त एक भी जगह हॉलो सर्कल आ जाए तो फाइनल आंसर हॉलो सर्कल ही होता है, है ना। तो आप इन रिजल्ट्स को ध्यान रखें जरूर, ये जरूरी है। इसमें दो वैरायटी है, एक ये वाली और एक ये वाली, बस। हाँ, इक्वालिटी ये चार क्यों बना दी सर? इक्वालिटी भी लगा दी ना आपने। अगर मान लो यहां इक्वालिटी होती तो यहां और यहां इक्वालिटी आ जाती, यहां दोनों पे क्लोज ब्रैकेट आ जाता। उतना आप संभाल सकते हैं मेरे ख्याल से। तो जब लेस देन इक्वल टू वाला साइन हो तो x जो है वो a और माइनस ए के बीच में आ जाएगा, और जब ग्रेटर देन वाला साइन हो तो x a से बड़ा होगा और साथ साथ में x जो है वो माइनस ए से छोटा होगा।
हाँ ना? क्या मेरी बात समझ में आई? बस ये दो आपको याद रखनी है, बिकॉज इसी के ही बेसिस पर अगर इक्वालिटी इक्वालिटी लगा दोगे, यहां भी इक्वालिटी लगाओगे तो यहां पर भी इक्वालिटी आ जाएगी। क्लियर है भाई? है ना? Is this clear to everyone? बोलो, आ जाओ। तो पहला, दूसरा, तीसरा हो गया, ये आपको याद रखने हैं, ठीक है। अभी चौथे पांचवे पे आता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल कभी ऐसा लिखा हो, इसी का एक सवाल कर लेते हैं कि mod of x is less than five by two. इसका मतलब आपको डायरेक्ट पता होना चाहिए कि x की वैल्यू, चाहो तो आप सॉल्व करके पहुंच जाओ वेवी कर्व मेथड से, फाइव बाई टू और माइनस फाइव बाई टू के बीच में होगी। इसका एग्जांपल अगर मैं बात करूं कि कभी लिखा हुआ है mod of x is greater than six, तो इसका आंसर आएगा सर x की वैल्यू छह से बड़ी यूनियन x की वैल्यू माइनस छह से छोटी। ग्रेटर देन वाले में सर मॉड बाहर की ओर मूव करता है, मतलब छह से तो बड़ा और माइनस छह से छोटा, तो बाहर जा रहे हो आप। अगर आप ध्यान से देखो तो ये है छह और ये है माइनस छह, इससे इधर और इधर। और लेस देन वाले में क्या होता है, हम उसके बीच में मूव करते हैं, माइनस फाइव बाई टू और फाइव बाई टू के बीच में। कहां से आया उसका एक्सप्लेनेशन मैंने आपको अभी दिया। अब जैसे ये वाली बातें हैं, ये तो सर कॉमन सेंस का सवाल है। कैसा सवाल है? कंप्यूटर science का। कंप्यूटर science बोले तो कॉमन सेंस। सर ये बोल रहा है कि मॉड ऑफ एक्स, इसको माइनस फाइव को एक बार उधर ले जाके देखो। पहला ऐसा सवाल है जिसमें हम थोड़ा सा अपनी एक्सप्लेनेशन को चेंज कर रहे हैं। ये फाइव इधर लिखा हुआ है, इसको इधर ले जाके लिखोगे तो ये माइनस फाइव हो जाएगा। मॉड की वैल्यू माइनस फाइव से बड़ी कब कब होती है? तो इसमें बच्चे बोलते थे सर नो सॉल्यूशन, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। अरे मैंने कहा ध्यान से देख वो क्या पूछ रहा है। वो ये पूछ रहा है कि मॉड की वैल्यू नेगेटिव से बड़ी कब होगी। इसका आंसर आएगा हमेशा, और हमेशा को ही मैथमेटिक्स में x बिलोंग्स टू r लिखते हैं। कोई सा भी x ले लो, ये हमेशा माइनस फाइव से बड़ा ही आएगा। वो ये थोड़ी पूछ रहा है कि ये इसके बराबर कब होगा, वो बोल रहा है कि इसके बराबर या बड़ा कब होगा। बराबर तो कभी होगा नहीं, बड़ा कब होगा? जब कोई सा भी x ले लो, है ना। अब यहां आ जाइए सर, ये क्या लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है मॉड ऑफ x, ये टू इधर तो माइनस टू अपॉन थ्री। वो बोल रहा है मॉड की वैल्यू एक नेगेटिव नंबर से छोटी कब होगी? कभी भी नहीं। हमेशा आए तो x बिलोंग्स टू r, कभी भी नहीं आए दैट मींस फाइव। मैथमेटिक्स में कभी भी नहीं लिखने का तरीका क्या है? Five. I hope you got this, got this, got this. तो यहां से आपकी मॉडुलस इनइक्वालिटी कवर होगी, हाँ है ना। जैसे ये एक सवाल है, आपको बोला गया कि इसको सॉल्व करो, मॉड की डिफाइनिंग, मॉड की प्रॉपर्टीज और मॉड की इनइक्वालिटी, बस इतना ही है।
और इनफैक्ट हम मॉड फंक्शन का आपको हल्का फुल्का आइडिया रखना है। मॉड हम वापस से पढ़ेंगे कहां पर, जब हम फंक्शंस में मूव कर जाएंगे, ठीक है। जैसे अब ये वाला सवाल है, तो इसमें क्या करें, अब समझ ही नहीं आ रहा, डिफाइन करें क्या करें। मैंने कहा कुछ नहीं, वेवी कर्व मेथड वाले जो स्टेप्स हैं अगर आपने ढंग से सीखे हैं तो वो लगाओ, सारों को एक तरफ ले जाओ। वेवी कर्व मेथड सर यही बोलता है, है ना, एक तरफ जीरो बनाना होता है। फिर सर इसके रूट्स पता करो, इसके रूट्स पता करने मतलब इस पूरी चीज को जीरो करो, तो mod of x minus three बराबर टू एक्स प्लस सेवन के मॉड के बराबर कब होगा। अब यहां पर जैसे ही आपने इन दोनों को बराबर किया, मैं इसको चेक कर रहा हूं कि इसके रूट्स मतलब ये जीरो कब होगा, तो मॉड ऑफ एक्स बराबर मॉड ऑफ अल्फा वाली सिचुएशन हम जानते हैं सर, यहां से दो सिचुएशन आएंगी, मॉड ऑफ एक्स बराबर मॉड ऑफ अल्फा बराबर मतलब है एक्स बराबर अल्फा या एक्स बराबर माइनस अल्फा, ये होता ना मॉड ऑफ एक्स बराबर मॉड ऑफ अल्फा, तो एक्स बराबर अल्फा और एक्स बराबर माइनस अल्फा। सॉल्व कर लो एक्स की वैल्यू, सर ये कितना आ जाएगा, दिस इज एक्स, और ये इधर जाएगा सर ये कितना हो जाएगा, this is minus ten, sir ये इधर जाएगा सर ये हो जाएगा थ्री एक्स, और ये इधर आएगा सर ये कितना हो जाएगा माइनस फोर, तो एक्स की वैल्यू आ गई सर एक तो माइनस फोर बाई थ्री और एक आ गई माइनस टेन। ध्यान से देखो वही चल रहा है, minus ten minus four by three. आपने रूट्स निकाल लिए, दोनों में से छोटा रूट कौन सा है सर, माइनस टेन छोटा रूट है तो ये लेफ्ट में, और माइनस फोर बाई थ्री बड़ा रूट है तो ये राइट में। अब वापस से मैंने आपको जो सजेस्ट किया था पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव ऐसा मत लिख देना भाई, मॉड आ रहा है तो आप एक बार बेसिक से जाइए। Sir minus four by three से बड़ा होता है जीरो, मैंने इसमें जीरो रख के देखा तो जीरो रखूंगा तो ये आ जाएगा माइनस थ्री का मॉड, माइनस यहां जीरो रखूंगा तो ये आ जाएगा सेवन का मॉड। सर ये लिखा हुआ है three minus seven that is negative, ठीक है। आपको यहाँ पे अगर पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव लिख देता, ये देखकर कि एक्स का कोफिशिएंट पॉजिटिव है, भाई साहब पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव तो फंस जाता ना भाई। इन दोनों के बीच में सर एक नंबर कोई भी उठा लो, माइनस फाइव आ रहा है, मैंने इसमें माइनस फाइव रखा तो माइनस फाइव माइनस थ्री का मॉड, और यहां माइनस फाइव लिखूंगा तो this is minus ten plus seven, ये पूरा लिखा हुआ है बेटा थ्री, बीच में माइनस साइन, ये लिखा हुआ है एट, सर ये पूरा पॉजिटिव आ रहा है, देख लो आराम से, है ना। और सर माइनस टेन से छोटा माइनस इलेवन रख दो, तो minus eleven minus thirteen, this is minus minus eleven minus three minus fourteen, minus fourteen का मॉड फोर्टीन माइनस, यहां रखोगे ये कितना आ जाएगा सर माइनस बाईस, यहां पे मैंने माइनस ग्यारह रखा, प्लस सात इसका मॉड, सर ये लिखा हुआ है माइनस पंद्रह का मॉड तो प्लस पंद्रह, तो चौदह माइनस पंद्रह सर ये आ रहा है नेगेटिव, खत्म कहानी। अब आप एक चीज देखिए, आपसे पूछा गया less than equal to zero, तो लेस देन जीरो मतलब ये वाली चीज, और अब की बार इक्वालिटी लगी हुई है और ये सारे न्यूमरेटर के रूट्स है तो ये लो, तो माइनस इंफिनिटी से minus ten close union minus four by three से लेकर infinity. Option B is correct, option B is correct, है ना।
ग्राफ से भी कर सकते हैं, बट ग्राफ वाली चीज पे भी जा नहीं रहे, ठीक है। क्या मेरी बात समझ में आती है आप सभी लोगों को? एसएमजे, हाँ ठीक है, चलिए जी, मॉडुलस का आपको एक हल्का फुल्का आइडिया लेना था। Now we are moving to quadratic equation, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन का बहुत यूज होगा, आपने देखा होगा अब तक की जो सवाल मैंने करवाए उसमें बहुत सारी जगह क्वाड्रेटिक बन रही है। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन की आपको क्या कहानी ध्यान रखनी है, देखते रहना फटाफट। सर क्वाड्रेटिक इक्वेशन पहली चीज तो आपको पता होनी चाहिए बोलते किसको है। सर एक इक्वेशन जो ऐसे लिखी जाए a x square plus b x plus c बराबर जीरो, जहां पर लीडिंग कोफिशिएंट जो है वो जीरो ना हो, इसको हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोलते हैं। और इसमें भी sir we know Shridharacharya formula जो है वो ये होता है, है ना, रूट्स निकालने के लिए। सर क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो ऑब्वियसली इसके दो रूट्स होंगे, क्योंकि गणित में एक सिंपल सा हिसाब चलता है, जितने रूट्स या जितनी डिग्री, सबसे बड़ी पावर जितनी है उतने ही उसके रूट्स होते हैं। क्लियर है? हाँ है ना। अब मैंने आपसे पूछा what is sum of the root, alpha plus beta कितना है, जिसको हम सम ऑफ द रूट्स भी बोलते हैं, और product of the roots that is alpha into beta कितना है। तो आपके पास में दो रूट है, एक को अल्फा बोल दो, एक को बीटा बोल दो, दोनों को जोड़ के देखो, दोनों को मल्टीप्लाई करके देखो। तो जब आप इनको जोड़ कर और मल्टीप्लाई करके देखोगे तो आपका आंसर ए, बी और सी में आएगा। वो आंसर क्या आता है? प्लस माइनस प्लस। जब आपसे सम ऑफ द रूट्स पूछे तो जरा देखना, जो सबसे बड़ी पावर का जो कोफिशिएंट है वो तो जाएगा डिनोमिनेटर में, उसके बाद में सम स्टार्ट हो जाता है। तो यहां पे आप ऊपर लिखोगे sir this is minus b upon a, और यहां क्या लिखोगे sir this is plus c upon a. ठीक है, सम प्रोडक्ट का फॉर्मूला ये। एक और चीज आती है that is difference of the roots, वो होता है root of d upon mod of a. D का मतलब है b square minus four a c whole divided by mod of a. Sir mod क्यों लगाया आपने? क्योंकि हमें नहीं पता ना अल्फा और बीटा में से बड़ा कब है, कौन कौन है। जब भी गणित में हमें दो नंबर्स को घटाना हो और हमें यह ना पता हो कि अल्फा और बीटा में से बड़ा कौन है, तो हम मॉड लगाते हैं। इस तरफ भी एक पॉजिटिव क्वांटिटी लिखी हुई है, इस तरफ भी एक पॉजिटिव क्वांटिटी लिखी हुई है। This is called as difference of the roots. इसको हम क्या बोलते हैं सर? इसको हम डिफरेंस ऑफ द रूट्स बोलते हैं।
तो ये तीन चीजें आपको पता होनी चाहिए अलॉन्ग विद श्रीधराचार्य फॉर्मूला, ठीक है, है ना। कोई बात परेशान कर रही है तो आंसर इज नो। छोटी छोटी बातें, फैक्टराइजेशन ऑफ क्वाड्रेटिक, एक क्वाड्रेटिक को फैक्टराइज करके इक्वेट कर दिया जाए तो वो एक आइडेंटिटी बन जाती है। What I am trying to say कि अगर मान लो आपको ये पता है a x square plus b x plus c बराबर जीरो, इसके दो रूट्स है अल्फा और बीटा, तो आप क्या कर सकते हो, इसी को ही राइट साइड में ले जाकर जो इसका लीडिंग कोफिशिएंट है वो यहां पर खुद आएगा और ब्रैकेट्स में आप इसको ऐसे कन्वर्ट कर दो। Now this is an identity. Identity मतलब वैलिड फॉर ऑल एक्स। अब आप इसमें एक्स की कोई भी वैल्यू रख सकते हो। कुछ लोग बोलेंगे सर ये कैसे, तो मैंने कहा सिंपल सी कहानी है, राइट हैंड साइड में देख ले भाई। सर यहां पे लिखा हुआ है ए, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन आएगा x square minus alpha plus beta x plus alpha beta. Alpha beta की जगह सी अपॉन ए रख दें और अल्फा प्लस बीटा की जगह माइनस बी अपॉन ए रख दें, और यहां पर एक्स स्क्वायर है। अब ये डिनोमिनेटर वाला ए तभी कैंसिल होगा जब यहां पर एक ए होगा, इस ए को अंदर भेजो। तो ये क्या लिखा हुआ है, a x square plus b x plus c, a a cancel हो गया और यही चीज ये लिखी हुई है, समझे, हाँ है ना। तो आप ऐसे कर कर एक क्वाड्रेटिक को राइट साइड में ले जाकर फैक्टराइज करके लिख सकते हो in terms of its roots या फैक्टर्स, प्रोवाइडेड जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होगा वो आपको यहां मल्टीप्लाई करना जरूरी है, जो कि 80% केसेस में वन ही होता है। तो बच्चों को लगता है कि सर, सर, सर ने कुछ लिखा ही नहीं, बट मान लो यहां पे लिखा हुआ है two x square plus five x minus seven, तो यहां पे आपको टू लिखना पड़ेगा। क्लियर है? ठीक है, हाँ। अब जैसे मान लो इसकी कभी जरूरत पड़ जाए तो ये एक सिंपल सी इंफॉर्मेशन है। अब x square minus five x plus six है, आप इसी चीज को ऐसे लिख सकते हो, और मैंने कोई बहुत बड़ी बात नहीं बोली। अब सर ये हमेशा ही बराबर होता है, सिंपल सी कहानी है, वही तो है। अब की बार एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन था तो मैंने ऐसे लिख दिया। अब ये हमेशा वैलिड है, इसी बात को तो ऐसे लिखते हैं गणित में कि आइडेंटिटी है भाई। अब आप एक्स की जगह सिर्फ टू या थ्री नहीं, आप एक्स की जगह वन, फोर, इलेवन, थर्टीन जो आपको समझ में आए वो रखो, left hand side right hand side हमेशा बराबर आएंगी। ये था हमारा पहला पॉइंट। दूसरा, अगर आपको रूट्स पता हो तो क्वाड्रेटिक कैसे बनाते हैं, ठीक है, डायरेक्टली आप उनको यहां लाकर रख दो।
अगर आपको कोई भी दो नंबर्स जो है वो रूट्स बनाने हैं, समझ में आया, समझ में आया? अगर मान लो इफ अल्फा एंड बीटा को आपको क्या बनाना है सर, रूट्स बनाने हैं। एक ऐसी क्वाड्रेटिक, अब की बार हम उल्टा जा रहे हैं, पहले हमारे पास में क्या होता था, एक क्वाड्रेटिक दी होती थी, हम उसके रूट्स निकालते थे। अब हमें रूट्स दिए होंगे, हम क्वाड्रेटिक निकाल रहे हैं, क्वाड्रेटिक बना रहे हैं। तो वो ये बोल रहा है कि एक्स स्क्वायर सम की जगह उन दोनों का एडिशन लिख दो और प्रोडक्ट की जगह उन दोनों का मल्टीप्लीकेशन लिख दो। और यहाँ पर बाय डिफॉल्ट एक माइनस साइन है। जैसे मैंने आपको बोला कि एक ऐसी क्वाड्रेटिक बनाओ जिसके रूट्स माइनस सेवन और थ्री हो। सर बिल्कुल बना देंगे, ये लो एक्स स्क्वायर माइनस साइन के बाद में ये वाला ढांचा आप तैयार रखो। इन दोनों को रूट्स बनाना है, मैंने कहा हाँ, इन दोनों का सम यहां रख दो with a minus sign. Already एक माइनस साइन था, इनका सम भी माइनस आ रहा है, तो मैं क्या करूं? और सर इनका प्रोडक्ट यहां लिख दो। क्वाड्रेटिक आपको एकदम चमचमाती हुई दिखाई दे रही है। X square plus four x minus twenty one बराबर जीरो। इस क्वाड्रेटिक के ये दोनों रूट्स हैं। और ऐसा आप कोई भी दो नंबर्स के लिए कर सकते हो, ऐसा आप कोई भी दो नंबर्स के लिए कर सकते हो। क्लियर है? क्लियर है भाई? बिल्कुल सही। आ जाइए। अब इसके बाद में जो एक इंपॉर्टेंट चीज आती है वो है sir nature of the roots. ये भी बहुत आसान है, ठीक है। यहां पर मैं एक टेबल छाप दे रहा हूं। नेचर ऑफ द रूट्स कौन डिसाइड करता है sir? Nature of the roots decide करता है डी, ठीक है। कौन डिसाइड करता है? डी। बेसिक बेसिक सी इंफॉर्मेशन है, ये आपके काम आएगी। डी बोले तो sir that is b square minus four a c, ठीक है। अगर आपको किसी क्वाड्रेटिक का डी जीरो दिखाई दे तो आप बोलोगे sir roots are real and equal, roots are real and equal, ठीक है। और उस केस में रूट्स क्या हो जाएंगे, मतलब इस केस में आप बोल सकते हो क्वाड्रेटिक एक परफेक्ट स्क्वायर हो जाएगी, quadratic is a perfect square. या फिर इस बात को हटा दो, roots are real and equal, तो अल्फा और बीटा दोनों बराबर हो जाएंगे और अब की बार वैल्यू हो जाएगी minus b upon two a उनकी। अगर आपको पता चलता है कि सर डी उसका ग्रेटर देन जीरो है, जीरो से बड़ा है, roots are real and distinct.
Real and distinct मतलब रूट्स उसके अलग अलग आएंगे, ठीक है। और जो लास्ट केस है कि अगर आपको पता चलता है कि सर उस क्वाड्रेटिक का d लेस देन जीरो है, तो आप बोलोगे सर रूट्स आर इमेजिनरी, और इमेजिनरी रूट जो है वो एग्जिस्ट करते हैं पेयर में, कि एक रूट अगर p प्लस आयोटा q है तो दूसरा रूट क्या हो जाएगा, p माइनस आयोटा q, आया ना। और ये वाली बात आप तभी बोलोगे when coefficients are real. मैं ये मान के चल रहा हूं कि a comma b comma c सारे के सारे रियल है और a जो है वो नॉन जीरो है। सिंपल सी कहानी है, है ना, ठीक है। ऐड आ गई, ऐड कहां आ गई भाई, फिर से आ गई ऐड। एक सेकंड, एक सेकंड, ये कहां से आ रही है ऐड? युगल, हेलो, वो ऐड हटा दे यार। हाँ बच्चे बोल रहे हैं कि सर ऐड आ गई, वो हटा दे। कैसे आ रही है पता नहीं, बार बार ये बार बार मत चलाओ, मतलब जो भी है पीछे बैक एंड से उनको बोल दो कि ऐड वैड ना चलाए, ठीक है जी। तो this is nature of the roots. अब जरा देखना, अब आ रही है क्या, एक बार बताओ, अब आ रही है? हट गया बस, ठीक है। तो sir nature of the roots आपको ये पता होनी चाहिए बस, इनकी कहीं ना कहीं जरूरत पड़ सकती है कि भाई साहब एक क्वाड्रेटिक आपके साथ आ गई, बोला गया कि रूट्स आर रियल, तो आपको पता होना चाहिए कि आपको रूट्स अगर रियल बोल रहा है, समझ में आया, तो रियल अगर बोल रहा है, इन दोनों को मिलाकर हम वर्ड यूज करते हैं कि सर दोनों को मिलाकर आप d greater than equal to zero बोल सकते हो जब roots are real. Real and equal बोले तो ये, रियल एंड डिस्टिंक्ट बोले तो ये, बट सिर्फ रियल बोल रहा है तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन।
ठीक है भाई। अब इसके बाद में जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है जो ट्वेल्थ में बहुत फ्रीक्वेंटली यूज होगा, वैसे तो क्वाड्रेटिक में बहुत सारा है, नेचर ऑफ द रूट्स है, फिर सर आप बोल सकते हो सिमेट्रिक फंक्शन ऑफ रूट्स के सवाल हैं, बहुत सारी चीजें हैं, लोकेशन ऑफ रूट्स है, कॉमन रूट कंडीशन है, बट सर जो हमारा फ्रीक्वेंटली यूज होगा हम उस पर फोकस करते हैं, that is graph of a quadratic. आपको ये बनाना आना चाहिए जी, ये सीखते हैं मन लगाकर, ठीक है, तैयार हो जाइए। आपके पास में एक क्वाड्रेटिक फंक्शन आया, आपको उसका ग्राफ बनाना आना चाहिए, ठीक है। आपको सिर्फ तीन चीजों पे फोकस करना है। पहली चीज, यहां पे आपको एक क्वाड्रेटिक फंक्शन दे रखा है, अभी बना के देखेंगे, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर जो कि है ए। अगर ए हुआ पॉजिटिव तो ग्राफ की शेप आती है ऐसी ओपनिंग अपवर्ड। पहली चीज बता दूं कि क्वाड्रेटिक फंक्शन जो होता है उसकी जो शेप होती है वो शेप होती है सर पैराबोलिक शेप। कैसी शेप होती है बेटा? पैराबोलिक शेप। कैसी शेप होती है? पैराबोलिक शेप होती है, मतलब इस प्रकार की कटोरे टाइप की। अगर आपको दिखाई दे रहा है कि एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है अगर वो पॉजिटिव है, अगर ए पॉजिटिव है तो ओपनिंग अपवर्ड आएगा, और अगर आपको दिख रहा है कि ए नेगेटिव है तो उसकी जो शेप है वो ओपनिंग डाउनवर्ड आएगी, ठीक है। ए का रोल खत्म, तीन चीजों पे फोकस करना है, ग्राफ तैयार। ए हमें बताएगा कि ऐसा बनेगा या ऐसा बनेगा, ठीक है। वर्टेक्स के जो कोऑर्डिनेट है वो ध्यान से देखना। वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट होते हैं जो कि इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाने पे निकल के आते हैं, वो होते हैं सर ये, ठीक है। ये पॉइंट हमें बताएगा वर्टेक्स होता कौन है, पहले तो ये बताओ सर। जब ओपनिंग अपवर्ड बनता है तो सबसे lower most point, opening downward बनता है तो सबसे अपर मोस्ट पॉइंट। ये आपको लोकेट करना है कि ये कहां है। ए बी सी आपको पता है, उसकी मदद से इसको सॉल्व करो। इसको सॉल्व करने में थोड़ी सी लापरवाही मत करना, बिकॉज ये जनरली बच्चे प्लस माइनस के साइन की वजह से गलत कर देते हैं। एक बार आपको वर्टेक्स पता चल गया, जैसे फॉर एग्जांपल आपने इसको सॉल्व किया, ऐसे एग्जांपल की बात कर रहा हूं, अभी सवालों पे चलेंगे। आपने देखा कि वर्टेक्स वन कॉमा टू आ रहा है, तो वन कॉमा टू यहां होता है, और आपने ये भी देख लिया कि ए पॉजिटिव है, तो बस सर इस वन कॉमा टू पर ओपनिंग अपवर्ड वाला पैराबोला चिपका दो, बन गया ग्राफ। ए ये डिसाइड करेगा कि ऊपर की तरफ बनेगा कि नीचे की तरफ बनेगा, इसका रोल खत्म। फिर ये वाला जो पॉइंट है ये, ये डिसाइड करेगा कि इसका ये वाला पॉइंट कहां होगा। जैसे ही आपको पता चला कि वन कॉमा टू पर होगा, यहां से ये वाली शेप लेके आओ, वन कॉमा टू पर चिपका दो। कैसा लगा, है ना? तो आसान है। और लास्ट पॉइंट जो कि कॉम्प्लीमेंट्री पॉइंट है, इसका इतना सब रोल है नहीं, point where it cuts the y axis, तो एक्स की वैल्यू जीरो पुट कर दो सर, जीरो कॉमा सी पर। तीनों पॉइंट क्लियर है क्या? है ना?
हाँ जी, क्लियर है क्या? तीन पॉइंट मैंने आपको बताए, ए, वर्टेक्स और ये तो कॉम्प्लीमेंट्री पॉइंट है कि वाई एक्सिस को वो कहां काटेगा। अब सर हम इसका ग्राफ की बात करते हैं, ठीक है। अब इसके हम ग्राफ की बात करते हैं, एग्जाम्पल पे चलते हैं। ये आपके सामने एग्जाम्पल रहे सर, इन दोनों का हमें ग्राफ बनाना है। आई होप मेरी आवाज आ रही होगी, हाँ ना, ठीक है। अब सर जैसे ये वाला ग्राफ है, सबसे पहले आपको फोकस करना है तीन चीजों पर, ए, बी और सी की वैल्यू बताओ। सर ए मतलब एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट दैट इज वन, ए मतलब एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट दैट इज वन, और सर बी मतलब एक्स का कोफिशिएंट दैट इज आल्सो वन, और सी की वैल्यू आ रही है माइनस ट्वेल्व। ए कैसी वैल्यू आ रही है सर? पॉजिटिव वैल्यू आ रही है। पॉजिटिव वैल्यू से हमें यह समझ में आया कि ग्राफ बनेगा ओपनिंग अपवर्ड, जैसा कि आपने ये बताया, ठीक है, इसका रोल खत्म। अब आपको बोला गया था कि वर्टेक्स बहुत अच्छे से कैलकुलेट करना, और वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट होता है minus B, minus sign already लगा हुआ है, ध्यान रखना। आप जो भी वैल्यू यहां पुट करोगे, यहां पर आप विद साइन पुट करोगे, विद साइन, और विद साइन में सर ऑलरेडी यहां पर दो दो माइनस बैठे हैं, ठीक है, है ना, ठीक है सर। माइनस बी, बी कितना है जी? बी है one upon two A minus D, D कैसे निकालते हैं? B square minus four A into C upon four A. अब इसको सिंप्लीफाई कर लो सर, ये लिखा हुआ है वर्टेक्स एक्स कोऑर्डिनेट आ रहा है माइनस हाफ, ये क्या लिखा हुआ है वन, बारह चौके अड़तालीस है ना, अपॉन फोर है ना, प्लस हो जाएगा ये और बाहर माइनस, तो this is minus forty nine upon four है ना, खत्म, वर्टेक्स निकल आया। अब वर्टेक्स कौन से क्वाड्रेंट में, सीधा वहां चलो, खेल ही खत्म। वर्टेक्स कौन से क्वाड्रेंट में है सर? एक्स कोऑर्डिनेट भी नेगेटिव, वाई कोऑर्डिनेट भी नेगेटिव, तो minus half comma minus forty nine upon four, यहां कहीं होगा जी। क्या बोलती है पब्लिक? और शेप आपको पता है, बस इस शेप को अब वर्टेक्स कौन सा होता है सर? लोअर मोस्ट पॉइंट, अगर ओपनिंग अपवर्ड बन रहा है, इसको यहां ले आओ, इतना सही नहीं बनेगा पैराबोला ऑब्वियसली सर, पैराबोला जो है वो पूरा का पूरा आपका ऐसे खिलखिलाता हुआ बनेगा।
बन गया, खत्म। वर्टेक्स ने ये सारी चीजें डिसाइड कर दी। अब जो मैंने आपको एक कॉम्प्लीमेंट्री पॉइंट बोला था कि सर सी की वैल्यू देखते ही आप एक पॉइंट बना लो जीरो कॉमा सी, और वो तो बहुत लॉजिकल है, बहुत ही सिंपल सी बात है। मैंने पूछा ये वाई एक्सिस को कहां कट करेगा, तो एक्स की वैल्यू जीरो पुट कर दो, तो एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू माइनस ट्वेल्व, तो ये जीरो कॉमा माइनस ट्वेल्व पर वाई एक्सिस को कट करेगा। तो ये वाली इंफॉर्मेशन यहां आपको दिख रही है कि ये वाला जो पॉइंट है इसका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है, वाई कोऑर्डिनेट माइनस ट्वेल्व है। इनफैक्ट ग्राफ तो सिर्फ दो पॉइंट से बन जाता है, है ना। अब आ जाइए इस पे, इसका ग्राफ बताओ भाई। सर इसमें माइनस साइन को अंदर भेजो, इसको पहले ढंग से लिख लो। ये क्वांटिटी कैसे लिखी हुई है, minus x square plus x minus one, ठीक है। फटाफट ए बी सी की वैल्यू आप मुझे बता दो। ए आ रहा है माइनस वन सर, बी आ रहा है वन और सी भी आ रहा है माइनस वन। क्लियर है? हाँ है ना, ये बात क्लियर है क्या? बिल्कुल सही सर। सर ए की वैल्यू नेगेटिव देखते ही आपके मन में क्या ख्याल आया कि सर ग्राफ बनेगा ऐसा, ए का रोल खत्म, ए की वैल्यू नेगेटिव थी। अब मैं जाता हूं sir main that is important part जो कि सारी चीजें डिसाइड कर रहा है, वर्टेक्स। माइनस बी, बी कितना है sir one upon two A, A with sign put करना है, इनफैक्ट ए बी सी जो भी पुट करो विद साइन पुट करना है। माइनस डी, डी कैसे निकालते हैं sir, that is b square minus four a into c, this is b square minus four a c, a और सी दोनों नेगेटिव है, अपॉन फोर ए। तो भाई साहब ये लिखा हुआ है plus half, minus minus cancel हो जाएगा। मैंने आपको बोला था कि वर्टेक्स के वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट लिखते वक्त आपको थोड़ा सतर्क रहना है, ठीक है। और ये क्या लिखा हुआ है सर, बाहर माइनस साइन और डिनोमिनेटर में फोर इंटू माइनस वन, और सर ये लिखा हुआ है वन माइनस माइनस प्लस हो गया एक माइनस, तो ये ये लिखा हुआ है सर, ये लिखा हुआ है sir minus three upon minus four, बाहर एक माइनस साइन और, तो ये पूरा आंसर आएगा माइनस थ्री अपॉन फोर। क्या बोलती है पब्लिक, है ना। अब वर्टेक्स को आप लोकेट कर लो कौन से क्वाड्रेंट में होगा, बस वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट लिखते वक्त आपसे कोई एरर ना हो जाए, इस बात का ध्यान रखना। X coordinate half, y coordinate minus three by four. अब की बार सर ये होगा फोर्थ क्वाड्रेंट में, और शेप हमें ये वाली रखनी है, रख दीजिए सर, लियो, खत्म कहानी। अब आप एक कॉम्प्लीमेंट्री पॉइंट जो आपको बताया, सी की वैल्यू क्या आ रही है माइनस वन, तो जीरो कॉमा माइनस वन एक पॉइंट बनाओ और ये इंफॉर्मेशन छपवा दो कि भैया ये वाई एक्सिस को कट करेगा जीरो कॉमा माइनस वन पे, खेल खत्म। ये बन गया सर ग्राफ। कितने लोगों को बात समझ में आती है? सिंपल सा है, सिंपल सा लॉजिक है ग्राफ बनाना क्वाड्रेटिक का, ठीक है। रैंडमली कोई भी एक क्वाड्रेटिक लिखो उसका ग्राफ बना सकते हैं आप।
है ना। आ जाइए, अगली जो बात है वो ग्राफ की ही मदद से हम रेंज ऑफ क्वाड्रेटिक लिखना स्टार्ट करेंगे फ्रॉम ग्राफ। ये क्वाड्रेटिक फंक्शन का अगर आपको ग्राफ बनाना आ जाए तो आप रेंज निकाल सकते हो, और रेंज वाली जो चीज है वो रिलेशन एंड फंक्शन नाम का जो चैप्टर होगा उसमें हमारे पास में आने वाली है, है ना? क्लियर है? अब वैसे तो आप फॉर्मूला वाइज अगर बात करो, वैसे तो अगर आप फॉर्मूला वाइज अगर बात करो, ये वाले तो दोनों सवाल हो गए, है ना। अगर आपको नोट करके लिखना है कि अगर आपके पास में एक क्वाड्रेटिक फंक्शन है, इसकी अगर मैं रेंज की बात करूं, इसकी रेंज आती है minus D upon four A से लेकर इंफिनिटी अगर ए पॉजिटिव हो, इफ ए इज पॉजिटिव। और अगर इसकी ए अगर नेगेटिव हो तब इसकी रेंज आती है सर माइनस इंफिनिटी से लेकर minus D upon four A. ऐसा क्यों होता है अभी आपको समझ में आ जाएगा। तुम तो ग्राफ पे फोकस करो, सारी बातें ग्राफ से निकल कर आ रही है। बट इस सब में एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, ये नोट तभी वैलिड है, this is only valid, only valid when x belongs to R. जब आप सारे x use कर रहे हो। सर आपने ये कैसे रेंज का फॉर्मूला लिख दिया क्वाड्रेटिक का? तो मैंने कहा देख भाई ग्राफ बना वहां से क्लियर हो जाएगा। अगर a पॉजिटिव दिखता है आपको, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट पॉजिटिव दिखता है तो रेंज होती है minus D upon four A से लेकर इंफिनिटी, और अगर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट नेगेटिव दिखता है तो माइनस इंफिनिटी से minus D upon four A. ये बात का लॉजिक कहां से आया सर? ग्राफ बनाओगे तो पता चलेगा। इसका ग्राफ बनाइए प्लीज, इस पहले वाली क्वाड्रेटिक का, सारी बातें एकदम क्लियर हो जाएगी, ठीक है, है ना। इनफैक्ट अगर मैं आपको रेंज की बात करूं, जैसे मान लो मैंने आपसे इस क्वाड्रेटिक की रेंज पूछी तो आपने इसका ग्राफ बना लिया। रेंज होता है वाई एक्सिस का कितना पोर्शन कवर हो रहा है, तो रेंज होता है वाई एक्सिस का कितना पोर्शन कवर हो रहा है। सर वाई एक्सिस सिर्फ इतनी ही कवर हो रही है क्योंकि इस पॉइंट के नीचे ग्राफ है ही नहीं। तो वाई एक्सिस का कितना पोर्शन कवर हुआ, minus forty nine upon four से लेकर इंफिनिटी, और minus forty nine upon four क्या है, minus D upon four A. तो यहां पर अगर आप इस फंक्शन की रेंज लिखना चाहते हो तो आप रेंज बोलोगे minus forty nine upon four से लेकर इंफिनिटी, कि वाई एक्सिस के कितने पार्ट के आसपास अगल बगल में ग्राफ बन रहा है, what portion of the y axis is covered, तो ये इसकी रेंज हो जाएगी। जब ए पॉजिटिव था तब सर इंफिनिटी तक जा रहा है, जब ए नेगेटिव है तब सर ये माइनस इंफिनिटी तक जा रहा है। अब की बार वाई एक्सिस का कितना पोर्शन कवर होगा, मतलब when I से वाई एक्सिस का कितना पोर्शन कवर होगा, मतलब वाई एक्सिस के कितने पोर्शन के अगल बगल में ग्राफ बना हुआ है। तो सर यहां से स्टार्ट हुआ, इसके नीचे तक चलता जाएगा। मैंने कहा बता दे भाई, रेंज बता दे यहां पर। सर माइनस इंफिनिटी से लेकर माइनस थ्री अपॉन फोर। तो जब आपका ए नेगेटिव है तब आप यही तो लिख रहे हो, माइनस इंफिनिटी से लेकर वर्टेक्स का y coordinate that is minus d upon four a. और जब आपका ए पॉजिटिव है तब आप क्या लिख रहे हो, वर्टेक्स के वाई कोऑर्डिनेट से लेकर इंफिनिटी। और वर्टेक्स का वाई कोऑर्डिनेट क्या होता है, वर्टेक्स का y coordinate minus d by four a. तो इसी को तो कन्वर्ट कर दिया सर, ये रहा। यही तो बात आपने लिखी है कि जब ए पॉजिटिव होगा तो वर्टेक्स के वाई कोऑर्डिनेट से लेकर इंफिनिटी तक, ए जब नेगेटिव होगा तो वर्टेक्स के वाई कोऑर्डिनेट से लेकर माइनस इंफिनिटी तक। और इसमें आपने बोला जब ग्राफ पूरा बन रहा हो, अब ग्राफ पूरा बन रहा हो क्या मतलब है, तो यहां से आपको एग्जांपल से बात समझ में आएगी, है ना। सीएलआर लिखकर भेजिएगा प्लीज। पहले आप इस चीज का ग्राफ बना दो, फिर इनका मतलब मैं आपको बाद में समझाऊंगा। वापस जब बारी ग्राफ पर आई तो मैंने क्या किया, फटाफट ए देखा, ए की वैल्यू थ्री है मतलब पॉजिटिव है। देखते ही मेरे मन में ये बात आ गई कि ये ओपनिंग अपवर्ड बनेगा। सर बी की वैल्यू माइनस टू है और सी की वैल्यू माइनस सेवन है। मैंने कहा एक काम करते हैं, डी कैलकुलेट कर लेते हैं। डी कितना आ रहा है sir, that is b square minus four a into c. क्या मैं सही बोल रहा हूं, है ना? हाँ, सामने देखते रहिए प्लीज। अगर आपको अपनी इलेवेंथ की चिंता है और आप पॉजिटिवली पार्टिसिपेट करना चाहते हैं then I am standing here. आपको चिंता नहीं है ट्रिग्नोमेट्री कब पढ़ाओगे, जब ये सब पढ़ा ही रहा हूं तो ट्रिग्नोमेट्री भी पढ़ाऊंगा ना भाई, है ना। तुम्हें सब कुछ करना भी है, इंस्टेंटेनियस भी करना है। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? अभी सर अभी करवा दो, बस पांच मिनट में आप ऐसा उपाय बता दो कि हमारी जो है वो सारा बोझ, सारी बर्डन दूर हो जाए। तो वो बेटा पांच मिनट में उपाय तो यही है कि जो तू देख रहा है वो बंद कर दे, सारा बोझ अपने आप कम हो जाएगा। थोड़े दिन बाद में फिर से बोझ बनेगा, वो अलग बात है, बट फिलहाल टेम्परेरी अगर आप सॉल्यूशन चाहते हैं तो आप इस पहले तो जिस पे मुझे आप सुन रहे हो पहले तो उसको बंद करो, देखना बोझ ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। वो अलग बात है दो तीन दिन बाद में आप घूमते फिरते फिर इस वीडियो को तलाश में आओगे, अरे कहाँ पढ़ाए थे यार बेसिक कॉन्सेप्ट्स। अब जितने भी बच्चे लक्ष्य बैच में इनरोल करने वाले हैं, इस वीडियो का बहुत तगड़ा रेफरेंस तो लेने वाले हैं भैया हम लोग, चाहे कोई भी पढ़ाए, मैं पढ़ाऊं या कोई और टीचर आए। जैसे वहां पर रेंज ऑफ ए क्वाड्रेटिक का अगर मान लो कोई पॉइंट आता है तो मैं बोलूंगा भैया वहां जाकर वो वीडियो देखो। तो आप अभी से इतनी अच्छी सी Preparation करो कि आपको बाद में स्ट्रगल ना करना पड़े। कहीं पर भी कोई बात अगर बोल दी जाए तो आप उसको संभाल लो, ठीक है। तो सर हमने ये निकाला b square minus four a into c, सही लिखा है क्या?
सर ये हो जाएगा चार और इक्कीस चौके चौरासी होता है क्या, दिस इज 84 है ना, minus minus plus, this is 88। चलिए भाई वर्टेक्स की अगर मैं बात करूं तो minus B upon two A, देख रहे हो मैं विद साइन वैल्यू पुट कर रहा हूं। और अगर मैं बात करूं वाई कोऑर्डिनेट की तो minus D upon four A. एक बार बताओ सर ये कितना आ गया, टू से two cancel, minus minus plus, ये आ गया सर वन बाई थ्री। और सर ये कितना आ जाएगा बाईस, माइनस बाईस बटे तीन। अगर मैं आपको इसका ग्राफ बनाने के लिए बोलूं तो एक बटे तीन सर यहां कहीं होगा और माइनस बाईस बटे तीन यहां कहीं होगा। इसका जो वर्टेक्स है वो आ जाएगा सर फोर्थ क्वाड्रेंट में, ठीक है जी। हाँ सुनते जाना। अब अगर मैं बात पहले ही जानता हूं कि ओपनिंग अपवर्ड बनेगा तो इसको उठाकर यहां रखना है और x की वैल्यू जीरो रखने पर y माइनस सेवन आएगा, तो ग्राफ बन जाएगा सर ऐसा। और मैं जो आपको ये ग्राफ बनाना सिखा रहा हूं, बिलीव मी, एक टाइप का ग्राफ आप ऑटोमेटिकली सीख ले जहां पर आपकी मदद कहां होने वाली है। अभी तो आप ऐसा लिख रहे हो, समझने वाली बात है, बीच में थोड़ा सा कंफ्यूज करूंगा, रुकना जरा। अभी आप इस प्रकार की क्वाड्रेटिक का ग्राफ बना रहे हो, जैसे आपने ये जो लिखी हुई है three x square minus two x minus seven, इसमें अगर थोड़ी देर में पलट दूं तो, तो बस कुछ नहीं, एक्स और वाई की जगह बदल गई है ना, तो ये कुछ नहीं सर, ये अब की बार ऐसा बन जाएगा। ये वाली चीज आप, ये दोनों ही चीजें बेसिकली पैराबोला में आप पढ़ते हो, ये दोनों ही पैराबोला होते हैं, opening upward opening outward. But quadratic में सिर्फ ये पढ़ाया जाता है बिकॉज हम क्वाड्रेटिक फंक्शंस की बात करते हैं, ये फंक्शन नहीं है। वर्टिकल लाइन टेस्ट अगर आपने कहीं सुना होगा तो, तो अगर आप ये सीख गए तो ये तो ऑटोमेटिकली सीख जाओगे। और इसकी जरूरत कहां पड़ेगी सर, एरिया, एरिया चैप्टर आप पढ़ाओगे, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स, आप चाहो तो पीवाई क्यूज उठाकर देख लो। तो जब आपको ये वाली नॉलेज होगी तो एरिया चैप्टर में आप रिलैक्स महसूस करोगे। समझ में आएगा नहीं समझ में आया? एरिया चैप्टर में आप रिलैक्स महसूस करोगे, जबकि आपके आसपास वाले स्ट्रगल कर रहे होंगे कि भाई साहब मैंने तो पैराबोला पढ़ा नहीं, ये पैराबोला को सर कैसे बना दे रहे हैं, वर्टेक्स कैसे लिख दे रहे हैं, मुझे तो कुछ आता ही नहीं। एक बार अगर आपके दिमाग ने आपको ये सिग्नल दिया कि आपको कुछ नहीं आता, और अगर आपने उस एक बार की वजह से एक दिन भी क्लास बंद कर दी, तो समझ लेना तुम बाकी लोगों से ऑटोमेटिकली पीछे होगे, क्योंकि बाकी लोग आगे निकल गए। समझ में आया?
आप अगर कहीं पे पॉज भी ले रहे हो, आप रुके, जनता तो भाग रही है, वो तो तुम्हारे से आगे निकल गई। तो ऐसा नहीं है कि ये सब चीजें यूज नहीं होंगी, जिस दिन यूज होंगी उस दिन, अब वो, वो अलग बात है कि दिन थोड़ा दूर है। आप एरिया चैप्टर की बात कर रहे होगे सर आज से करीबन करीबन साढ़े पांच महीने बाद में, साढ़े पांच महीने तो सर बहुत होते हैं, यही है बस, और क्या है। मैं अगर बोल देता कि ये चीज कल यूज होगी, कल पेपर में आने वाली है, सब लोग पढ़ रहे होते अभी। युवराज सिंह जी बोल रहे हैं सर फैकल्टी कब रिवील होगी? बेटा फैकल्टी रिवील हो चुकी है, तू पीछे ही रह गया। <laughs> बाकी लोग सामने देखें एक बार, युवराज को सभी लोग बता दो फैकल्टी कहां जा रही है, मतलब <laughs> कहां जा रही है, ये तो कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट हो जाएगी, मतलब फैकल्टी रिवील कहां की जा रही है ये बोलना चाह रहा था। चलिए रेंज बताइए सर, अभी उसने ब्रैकेट में कुछ नहीं लिखा, मैंने कहा हाँ भाई, तो पहले पार्ट का रेंज मैं बोलूंगा कहां से लेकर कहां तक, माइनस बाईस बटे तीन से लेकर इंफिनिटी तक। एक बच्चे ने बोला सर इसमें ग्राफ बनाने की क्या जरूरत थी, तामझाम है ना, ठीक है, आप इसमें ग्राफ बनाने की कहां जरूरत थी सर, ये तो हम सीधा निकाल लेते, ए पॉजिटिव है minus D upon four A से लेकर इंफिनिटी। मैंने कहा सत्य वचन, बट फिर भी ये वाले जो पार्ट होते हैं ना, इसमें अब वो क्या बोल रहा है, वो बोल रहा है कि x की वैल्यू जीरो से लेकर पांच लेनी है, x की वैल्यू जीरो से लेकर क्या लेनी है, पांच लेनी है, ठीक है, x की वैल्यू जीरो से लेकर पांच लेनी है, मतलब x axis का पोर्शन सिर्फ इतना ही बनेगा। पांच पर वैल्यू कितनी आ रही है पहले ये बताओ, पच्चीस ये पिचहत्तर, पिचहत्तर माइनस दस माइनस सात, ये आ जाएगा पैंसठ में से सात गए तो फिफ्टी एट आ गया कि जरा देखना, पांच पर वैल्यू आ रही है सर फिफ्टी एट, ठीक है। अब उसने बोला, अब दूसरे पार्ट में समझना जरा कि दूसरे पार्ट के लिए ग्राफ कितना इंपॉर्टेंट हो गया। जब वो बोल रहा है कि एक्स एक्सिस आप सिर्फ इतनी यूज करोगे, ओपन ब्रैकेट जीरो से लेकर क्लोज ब्रैकेट पांच तक, समझ में आया? जब आप एक्स एक्सिस इतनी यूज करोगे तो जब भी ऐसा कभी लिख दिया जाए, इसका मतलब ग्राफ इसके वर्टिकली ऊपर जितना आ रहा है उतना ही देखना है आपको। जीरो से लेकर पांच तक जितना ग्राफ आ रहा है वो मुझे बताओ आप, बस।
जब आप एक्स एक्सिस इतनी यूज करोगे तो ग्राफ भी इतना ही बनेगा। पांच से आगे अगर एक्स की वैल्यू नहीं डालोगे तो ये ग्राफ आएगा थोड़ी, वाई की वैल्यू भी नहीं मिलेगी, है ना? कोई दिक्कत है? तो सेकंड पार्ट के लिए आप बोल सकते हो कि सर ओपन ब्रैकेट जीरो से लेकर क्लोज ब्रैकेट पांच तक ग्राफ हमारा बनेगा। यहां पर हॉलो है तो यहां पर भी हॉलो ग्राफ बनेगा, सिर्फ इतना। और अब मैं आपसे रेंज जानना चाह रहा हूं, मतलब वाई एक्सिस का कितना पोर्शन कवर हुआ, अब मैं आपसे वो जानना चाह रहा हूं। यहां से मुझे रेंज बताइए। अब वाई एक्सिस का कितना पोर्शन कवर हुआ, जल्दी से बताइए please. Now what is this? जब आपने ये जीरो से लेकर फाइव लिखा, यहां पर कोई भी फॉर्मूला नहीं लगेगा, इसीलिए मैंने यहां पर लिखवाया इस केस में कि ये वाली जो चीज है ये तभी वैलिड है जब आप x belongs to r हो, मतलब कि x की कोई भी वैल्यू कंस्ट्रेंट ना की जाए। तो पहले में आप बोल सकते हो x belongs to r है, पूरा x axis use हुआ है। अब क्या होगा सर, अब ग्राफ, अब y axis का पोर्शन कितना यूज हो रहा है, अब सर यहां से यहां तक, ठीक है, तो रेंज आ जाएगी सर माइनस बाईस बटे तीन से लेकर फिफ्टी एट तक, फिफ्टी एट पर भी क्लोज और माइनस बाईस बटे तीन पर भी क्लोज। एक बच्चा बोलता है कि सर यहां हॉलो सर्कल है तो ये वाली जो वैल्यू थी कितना, माइनस सेवन, ये आपको हटानी चाहिए। मैंने कहा लॉजिक इज ठीक है, तुमने सोचा बट ये गलत सोचा है। यहां पर हॉलो सर्कल है तो कोई बात नहीं, इसके राइट में यहां तो ग्राफ आ रहा है ना, तो इस पोर्शन की वजह से माइनस सेवन इसके अंदर रहेगा। तो ये हमारा आंसर हो गया सेकंड पार्ट के लिए। थर्ड पार्ट के लिए क्या आंसर होगा ये आप चैट में डिस्कस करेंगे, ठीक है। हाँ, अब की बार वो बोल रहा है कि माइनस सिक्स से लेकर माइनस वन तक इतना portion of x axis use कर रहे हैं, तो ग्राफ भी इतना ही बनेगा इसके ऊपर। ये इतना ग्राफ कितना portion of y axis use कर रहा है वो आपको बताना है, जो कि आप ग्राफ की मदद से बता सकते हो, ठीक है, है ना? क्या मेरी बात समझ गए? तो this is the role of graph in finding range and graph का सिंपल खुद का भी यूज होगा। क्लियर है? हम्म, बहुत बढ़िया। सिंपल एक छोटी सी चीज मैं आपको और समझाना चाहूंगा। <clears throat> A x square plus b x greater than zero for all x belongs to R. अब ये वाली चीजें आपको बहुत सारी जगह लिखी हुई दिखाई देंगी। इसका पहले ग्राफिकल मतलब समझो कि x की सारी रियल वैल्यूज के लिए क्वाड्रेटिक की वैल्यू पॉजिटिव आनी चाहिए, तो मतलब x axis के ऊपर बनना चाहिए ग्राफ, ठीक है, फॉर Complete x axis, मतलब क्वाड्रेटिक हमेशा पॉजिटिव होनी चाहिए। कभी भी ये दिखाई दे, हाँ, इससे डायरेक्टली आपको पता चलना चाहिए, ये तभी हो सकता है, ये केस होता है हमेशा पॉजिटिव वाला, this is हमेशा पॉजिटिव, तो हमेशा पॉजिटिव की कंडीशन, या फिर आप अगर सॉल्यूशन की बात करोगे तो आप बोलोगे सर जो लीडिंग कोफिशिएंट है वो पॉजिटिव होना चाहिए एंड उसका डी लेस देन जीरो होना चाहिए। मतलब एक्स एक्सिस को कभी काटे ना, क्योंकि जो ग्राफ एक्स एक्सिस को काट गए, जहां पर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होता है वही तो रूट्स होते हैं, है ना? समझे कि नहीं समझे? तो जो ग्राफ एक्स एक्सिस को काट गए उनके तो रूट्स हैं रियल। आप चाहते हो कि हमेशा पॉजिटिव हो, मतलब ग्राफ हमेशा एक्स एक्सिस के ऊपर रहे, तो सर उसके लिए कंडीशन है ये दोनों, और बीच में मैंने साइन लगाया इंटरसेक्शन का। तो कभी भी आपको ये वाली चीज दिखाई दे डायरेक्टली इस पे आइएगा, इसको सॉल्व कीजिएगा। दो अलग अलग इनइक्वालिटी है जो कि वेवी कर्व मेथड की तरफ से सॉल्व होंगी। फिर सर इसका मतलब क्या है? ये लिखा हुआ है सर हमेशा नेगेटिव, ये बोल रहा है कि क्वाड्रेटिक हमेशा नेगेटिव होगी, और क्वाड्रेटिक अगर हमेशा नेगेटिव होगी तो उसके लिए ए नेगेटिव एंड, कुछ लोगों को लगता है कि यहां से पॉजिटिव से नेगेटिव किया तो डी बी सर नेगेटिव से पॉजिटिव कर दो, नहीं, इसमें ए नेगेटिव और डी नेगेटिव, मतलब जो ग्राफ है वो कैसा बनना चाहिए? ग्राफ ऐसा बनेगा, हमेशा एक्स एक्सिस के नीचे। समझ में आएगी नहीं समझ में? क्लियर है? तो ये दोनों बातें जब भी लिखी होगी आप डायरेक्टली यहां पहुंचोगे। और क्या आपको ये रीजन क्लियर हुआ? क्योंकि जो ग्राफ हमेशा एक्स एक्सिस के ऊपर बनते हैं वो एक्स की हर वैल्यू पे आपको पॉजिटिव जवाब देंगे। आप एक्स की वैल्यू रखते हो आपको वाई कोऑर्डिनेट मिलता है, तो वाई कोऑर्डिनेट एक्स एक्सिस के ऊपर आ रहा है हमेशा, तो वाई कोऑर्डिनेट इन सभी इस ग्राफ पे लाई करने वाले सभी पॉइंट्स का वाई कोऑर्डिनेट क्या है? पॉजिटिव है। तो हमेशा पॉजिटिव का मतलब हुआ कि सर आप कोई भी एक्स रखोगे वाई आपको हमेशा पॉजिटिव मिलेगा। इस ग्राफ पे लाई करने वाले हर पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट नेगेटिव है, तो कोई सा भी एक्स रखोगे तो वैल्यू आपको हमेशा नेगेटिव मिलेगी। ठीक है, अब आ जाइए यहां पर, ये क्या बोल रहा है कि जीरो से बड़ा भी चलेगा बट कभी कभी जीरो के बराबर भी चलेगा। तो यहां दो केस आ गए कि या तो जीरो से बड़ा होना चाहिए या जीरो को के बराबर भी हो सकता है। अब क्वाड्रेटिक जीरो के बराबर होने का मतलब है कि टच कर सकता है उसको। ठीक है, तो इसका जो हमारा केस बनेगा वो क्या बनेगा? A positive and d less than equal to zero. ठीक है, है ना, a positive and d less than equal to zero. और जो लास्ट वाला केस हो गया सर, इसमें क्या बोल रहा है कि क्वाड्रेटिक का ग्राफ हमेशा एक्स एक्सिस के नीचे या कभी कभी जीरो हो सकता है ऐसे। तो इसके लिए आप बोलोगे sir a negative and d less than equal to zero. ये जो मैं इधर लिख रहा हूं ये उन बातों के सॉल्यूशंस हैं, और ये मैं आपको बोल रहा हूं ये बहुत आसानी से आपके सामने आने वाले हैं, ये बहुत फ्रीक्वेंटली यूज होंगे भैया।
ठीक है, ये बहुत फ्रीक्वेंटली यूज होंगे, इनको आपको ध्यान रखना है। जैसे मान लो ये वाला सवाल है, उसने बोला कि ये वाली जो क्वाड्रेटिक है, ठीक है, ये x belongs to r के लिए हमेशा क्या होगी, नेगेटिव होगी। तो हमेशा नेगेटिव वाली केस आपको समझ में आई, कौन सा है ये वाला, कि ये क्वाड्रेटिक हमेशा नेगेटिव होगी for x belongs to r। तो सर उसके लिए कंडीशन क्या होती है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या होना चाहिए, नेगेटिव, एंड इसका जो d है वो d भी क्या होना चाहिए, नेगेटिव। D निकाल लोगे, that is b मतलब x का coefficient b square minus four a into c, ठीक है, इन दोनों को सॉल्व करो, टेक इंटरसेक्शन। I believe आप कर सकते हो। और ऐसी चीजें बहुत बार बनेगी Class 12th में, तो इनको ध्यान रखिएगा प्लीज। मैं फिर बोल रहा हूं, इसका आंसर भी आप चैट में डिस्कस करोगे। I hope आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, है ना, क्लियर है क्या मेरी बात समझ में आई? हम्म। चलिए जी, हम्म, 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 हाँ आगे देख रहा हूँ ट्रिग्नोमेट्री में कितनी चीजें याद करने वाली हैं अभी। चलिए एक छोटी सी चीज और बचती है जिसकी हमें जरूरत पड़ेगी, ठीक है। ये भी जहाँ पर रेंज आ गया ना, मतलब समझो बात बन गई, ठीक है। हाँ ना, डिनर ब्रेक देंगे बेटा, घबराओ मत। 9 बजे तो स्टार्ट किया था, अभी 8 कितने पे स्टार्ट किया था? पिछला ब्रेक मैंने 8:15 पर दिया था ना आपको। हम्म। 8:15 से 9:15, 10:15 हो जाएगा, 11 बजे के करीब देंगे। नेक्स्ट थिंग इज, जो कि बहुत ज्यादा यूज होगी Class 12th में, ये रेंज वाला पोर्शन है, जहाँ जहाँ पे रेंज आ गया ना वो वाला पोर्शन, ठीक है। किस किस की range sir? Quadratic upon quadratic हो, चाहे लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक हो, चाहे क्वाड्रेटिक अपॉन लीनियर हो, चाहे कांस्टेंट अपॉन क्वाड्रेटिक हो, ये सारे फॉर्मेट में से कुछ भी हो। ऊपर एक क्वाड्रेटिक, नीचे दूसरी क्वाड्रेटिक, ऊपर एक linear function a x plus b type का, नीचे एक क्वाड्रेटिक फंक्शन, ऊपर क्वाड्रेटिक नीचे लीनियर, हाँ, और ऊपर कांस्टेंट नीचे क्वाड्रेटिक, ठीक है। इन सब की रेंज कैसे निकालते हैं कि इसकी वैल्यू कैसे वेरी करेगी, ठीक है, इसकी आपको जरूरत पड़ने वाली है, ध्यान सुनना। <clears throat> एज्यूम जो भी आपको दे रखा है उसको y के बराबर मानो, ठीक है, और cross multiply and form a quadratic in x। X में एक क्वाड्रेटिक बना लो, यहां पे जो भी दे रखा होगा उसमें क्रॉस मल्टीप्लाई करो, सारी टर्म्स को एक तरफ लाकर x में एक क्वाड्रेटिक बना लो। नाउ उस क्वाड्रेटिक का d greater than equal to zero कर दो, ठीक है, क्योंकि x की सारी वैल्यूज रियल है, तो आप उस क्वाड्रेटिक का d क्या कर दोगे, greater than equal to zero. Solve the above inequality using wavy curve method and get values of y. But this is not your final answer. बहुत सिंपल सी कहानी है, y के बराबर मानना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, क्वाड्रेटिक इन x बनानी है, उसका d greater than equal to zero करना है, वहां से आपके पास में y की वैल्यूज आएंगी। बट यहां लिखा हुआ है वो आपका फाइनल आंसर नहीं है। तो सर फाइनल आंसर क्या होगा? अब चेक Your आंसर, आंसर को चेक कैसे करना है, ठीक है। अभी जो बातें मैं आपको बता रहा हूं these are procedural बातें, आप इनको ध्यान रखेंगे। धीरे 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 जैसे आप बड़े होंगे, एओडी हम पढ़ेंगे, या फिर आपने अगर क्लास 11th पढ़ी है तो इसका एक्सप्लेनेशन भी दिया जाता है कि हम ऐसा क्यों चेक करते हैं, ठीक है। अभी आप सिर्फ सुनते जाओ, आपको फाइनल आंसर देने से पहले ये चेक वाला स्टेप जरूर लगाना है। आप क्या करो, वो जो आपने क्वाड्रेटिक बनाई थी एक्स में, उसका कोफिशिएंट को जीरो के बराबर करो, यहां से आपको एक वाई मिलेगा। कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर को जीरो करने के बाद में यहां से आपको एक वाई मिलेगा। उस y को put that value of y in equation one, equation one इसको बोल रहे हैं, स्टार्टिंग वाली इक्वेशन, उसको उस y की वैल्यू को यहां पुट करो, और यहां से अगर आपको कोई x मिलता है, if you get any x, then step three is our final answer. जो आपने ये आंसर निकाला था ना, इसको होल्ड पे रखना है। अगर आपको y वापस यहां रखने पर x सॉल्व करते हो कुछ ना कुछ मिलता है, तो यही आपका फाइनल आंसर है। और अगर आपको कोई x नहीं मिलता, then remove that value of y from step three. अगर आपको x मिले, मतलब आपने क्या किया, मैं ये चेक वाला स्टेप करके दिखाऊंगा तो बात समझ में आएगी। <clears throat> अभी इसको होल्ड पे रखते हैं, ये वाला स्टेप समझाया नहीं, आप इन तीनों स्टेप्स पे फोकस कीजिए। ये रहा जी पहला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर। ये आपको एक फंक्शन दिया गया है, मैंने बोला इसकी रेंज बताओ, ठीक है। प्रोसीजरल पार्ट है, समझ में आया, प्रोसीजर है एकदम। पहले तो देख लेना मैच करना चाहिए किस चीज से, सर प्रोसीजरल है तो मैच करना चाहिए इस चीज से कि इन चारों में से कोई फॉर्मेट है कि नहीं है। तो एक बच्चे ने बोला हाँ सर बिल्कुल सेट बैठ रहा है, क्वाड्रेटिक अपॉन क्वाड्रेटिक है। ध्यान सुनना, दिख रहा है क्या, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन कितना आएगा sir, this is x square plus two x minus x minus two, है ना।
और नीचे लिखा हुआ है sir x square plus x. तो सर ये आपने जो पहला स्टेप बताया वो पहला स्टेप अब वापस से करके दिखा रहा हूं, समझने वाली बात है। Y के बराबर मानो, ओहो है ना, इस पूरी चीज को y के बराबर मानो और ये क्या लिखा हुआ है x square plus x minus two upon x square plus x, मान लिया y के बराबर। कौन सा फॉर्मेट है, quadratic upon quadratic. Next step आपको क्या बताया था, क्रॉस मल्टीप्लाई करो form a quadratic in x. Cross multiply किया तो ये आ जाएगा x square y plus x y बराबर यहां लिखा हुआ है x square plus x minus two. सारी टर्म्स को एक तरफ ले आओ, एक्स स्क्वायर या सारी टर्म्स को एक काम करो इस तरफ ले जाओ, तो x square y minus x square plus यहां क्या लिखा हुआ है sir, this is x y minus x plus two. क्या आपको ये क्वाड्रेटिक इन एक्स बनती हुई दिखाई दे रही है? हाँ सर, इन दोनों टर्म्स में से अगर आप इन दोनों में से एक्स स्क्वायर कॉमन लोगे तो ऐसा दिखाई देगा, इन दोनों में से अगर आप एक्स कॉमन लोगे तो ऐसा दिखाई देगा, और ये वाली चीज बन गई क्वाड्रेटिक इन एक्स जो यहां समझाया, यहां तक बन गया। अब आप एक काम करो sir, d greater than equal to zero करो, किसका, इस क्वाड्रेटिक का d greater than equal to zero, अगला स्टेप। और d greater than equal to zero मतलब ये वाला जो रोल है ये प्ले कर रहा है ए, ये वाला रोल प्ले कर रहा है बी और ये वाला रोल प्ले कर रहा है सी। इसका डिस्क्रिमिनेंट निकाल लो सर, वो कितना आएगा, this is b square, b square minus four, a कितना है टू, ए है सॉरी ए कितना है y माइनस वन और सी कितना है सर दैट इज टू। इसको greater than equal to zero कर दो। अब इसको सॉल्व करो, ठीक है, ये लिखा है ना d greater than equal to zero करोगे अबव क्वाड्रेटिक का, solve this inequality using wavy curve method and get the value of y। अब आपको ये y में एक इनइक्वालिटी बनी हुई दिखाई दे रही है, वेवी कर्व मेथड से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। दिख रहा है आपको साफ साफ, y माइनस वन कॉमन ले लो, y माइनस वन कॉमन लेने के बाद में यहां बचेगा एक y माइनस वन, यहां चार और दो माइनस आठ ये बचेगा जी। सर यहां बच गया y माइनस वन, यहां बच गया y माइनस सेवन। जैसे ही कभी भी इनइक्वालिटी बनेगी सबसे पहले कौन आ जाएगा, वेवी कर्व मेथड आ जाएगा सर। ये सात पे जीरो हो रहा है, ये वन पे जीरो हो रहा है, y का कोफिशिएंट सब जगह पॉजिटिव है तो पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। कौन सी पार्ट पूछा जा रहा है सर, पॉजिटिव वाला, और इक्वालिटी लगी हुई तो डार्क सर्कल। तो आप बोलोगे सर आंसर आ गया माइनस इंफिनिटी से लेकर वन यूनियन सेवन से लेकर इंफिनिटी, है ना। ये हमारे पास में इस y की रेंज आ गई, क्वाड्रेटिक अपॉन क्वाड्रेटिक वाले की क्या आ गई, रेंज आ गई सर। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? बट सर अब बात खत्म होती है, आप यहां तक पहुंचे और इसमें लिखा हुआ है this is not your final answer. अब चेक कैसे करना है मैं उसकी बात करता हूं, आ जाइए।
ठीक है, अब हम कहां चलते हैं? अब हम चलते हैं सर चेक वाले स्टेप पर। क्या चेक करना है सर, अब वो डिटेल में समझाओ। हाँ, लिख लेना चाहो तो आप इसको अपनी भाषा में। जहां पर आपने क्वाड्रेटिक बनाई है उस क्वाड्रेटिक में जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है उसको पहले जीरो करो। एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है y माइनस वन, इसको जीरो करने पर y की वैल्यू मिली वन। इसको आप इनिशियल इक्वेशन में पुट कर दो। इनिशियल इक्वेशन कौन सी? ये वाली, जिसको आप इक्वेशन नंबर वन बोल रहे थे। क्या हो गया? अच्छा, माइनस आठ और ये माइनस नौ है, यहां पर भी नौ आ जाएगा और यहां पर भी। Okay okay okay, A H C K <laughs> हाँ सर, जीडीबीडी नहीं, ए एच सी के सर, हो सकता है आप हमें चेक कर रहे हो। मैंने कहा ठीक है, नाइन आ गया। अब वापस से आता हूं चेक वाले स्टेप पे। क्वाड्रेटिक में गए, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट उठाया, उसको जीरो किया, वाई की वैल्यू वन मिली, ये वाई की वैल्यू वन यहां रखनी है इसमें, ठीक है। चलिए रख दीजिए वाई की वैल्यू वन। अब यहां से आपको एक्स सॉल्व करना है। जब इधर लेके जाओगे सर ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस एक्स बराबर x square plus x minus two. ये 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 कैंसिल करोगे, जीरो बराबर माइनस टू आ गया। यहां से हमें कोई एक्स नहीं मिला, यही बात है। क्या आपको कोई एक्स मिला? नहीं सर, कहां मिला? ये तो जीरो बराबर माइनस टू, नेगेटिव सिचुएशन आ गई या गलत बात आ गई। तो वो बोल रहा है कि अगर कोई एक्स मिल जाता तब आपका स्टेप थ्री वाला आंसर फाइनल होता जिसको आपने होल्ड पे किया था। बट अगर आपको कोई एक्स नहीं मिला, इसके आगे पता है क्या लिखा हुआ है? Then remove that value of y from step three. अब जो आपने ये आंसर निकाला है, मतलब बेसिकली आपने ये क्या चेक किया कि y की वैल्यू कभी वन हो सकती है क्या? कभी वन नहीं हो सकती, क्योंकि y की वैल्यू अगर कभी वन होगी तो वो x तो पता चलेगा ना, y की जगह वन रख दिया, कभी वन हो ही नहीं रही है। तो अब हम अपना फाइनल आंसर देंगे। यहां से हमें y को हटाना पड़ेगा। स्टेप थ्री में हमें कोई x नहीं मिला तो ये जो वैल्यू है इसको हटाओ, हटाओ मतलब इस पे ओपन ब्रैकेट लगा दो, हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा सर ये open bracket one close bracket nine से लेकर infinity. This is our F N F. समझ में आई कहानी? एक और एग्जांपल ताबड़तोड़ तरीके से करते हैं। एक एग्जांपल फिर से आपके सामने लिखा हुआ है सर, शुरू हो जाइए सभी लोग, क्योंकि प्रोसीजर आपको तब याद होगा जब आप इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। पहली इक्वेशन सर यही है और यहां से आप स्टार्ट कर दीजिए क्रॉस मल्टीप्लाई। तो ये हो जाएगा x square y minus x y plus y बराबर this is x square plus x plus one. सारी टर्म्स को एक तरफ ले आओ, this is x square y minus x square minus x y minus x plus y minus one बराबर जीरो। क्रॉस मल्टीप्लाई किया और हमने क्या किया, फॉर्म में क्वाड्रेटिक इन एक्स की बात करते हैं सर। यहां से y minus one multiplied by x square हो गया और इन दोनों में से सर एक काम करो, माइनस कॉमन ले लोगे तो ये आ जाएगा and this is y minus one.
बन गई भैया क्वाड्रेटिक इन एक्स स्क्वायर या क्वाड्रेटिक इन एक्स, जिसमें वापस से सर ये वाला जो रोल है ये प्ले कर रहा है ए, ये वाला रोल प्ले कर रहा है with sign, this is B और दिस इज सी। इस क्वाड्रेटिक का आपको क्या करने के लिए बोला है sir, d greater than equal to zero. Start हो जाइए। इसका square that is minus of y plus one का स्क्वायर माइनस फोर, ए कितना है y माइनस वन और ये कितना है सर, ये भी y माइनस वन। हम्म, ये कौन है? <laughs> गुड नाइट ब्रो। जब भी आपको ऐसा कुछ दिखे ना चैट में गुड नाइट ब्रो वाले, तो ये तुम्हें लाइन से हटाकर खुद भैया यहीं पे ये वही लोग हैं जो रजाई और तो लेते हैं, मैं तो सो रहा हूं, रजाई के अंदर भी पढ़ते हुए पाए जाते हैं। समझ में आया? हाँ, ऐसे प्रकार के लोगों से बेसिकली ये कभी भी डर सकते हैं, इनसे बच के रहना चाहिए। माइनस साइन का स्क्वायर हो रहा गया सर, इसका स्क्वायर ओपन कर देते हैं, this is y square plus two y plus one. Minus four के बाद में यहां पे y माइनस वन का स्क्वायर लिखा हुआ है और इसका स्क्वायर होता है सर ये। चलिए सर क्वाड्रेटिक बना लेते हैं आराम से, वेवी कर्व मेथड लगेगा आराम से, सारी चीजें समझ में आ जाएगी आराम से। इन दोनों का addition this is minus three y square, इन दोनों का addition sir this is plus ten y, और इन दोनों का addition sir this is minus three. मैंने पूरी इनइक्वालिटी को एक नेगेटिव साइन से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये हो जाएगा three y square minus ten y plus three less than equal to zero. अब ये क्वाड्रेटिक फैक्टराइज हो रही है obviously sir, three y square minus nine y minus y plus three less than equal to zero. तो थ्री वाई कॉमन लोगे तो यहाँ पे आ जाएगा sir this is y minus three minus one, this is y minus three less than equal to zero. इसके फैक्टर्स आगे three y minus one into y minus three less than equal to zero. ठीक है भाई, अब आप यहां आ जाइए सर, एक फैक्टर इसका आ रहा है तीन और एक आ रहा है एक बटे तीन, ठीक है, less than equal to zero, this is positive negative positive, ठीक है, और less than equal to zero की बात की है तो सर हमारा ये वाला पार्ट, यहां से हमारे y की वैल्यू आ गई सर वन बाई थ्री से लेकर थ्री और दोनों पर किलोज। बट ये हमारा एफ एन एफ नहीं है, ये हमारा एफ एन एफ नहीं है, क्योंकि अब हम बात करते हैं चेक वाले स्टेप पर। चेक वाला स्टेप सेकंड टाइम करके दिखा रहा हूं, शायद अब बात दिमाग में घुस जाए। क्या चेक करना है सर, जहां पर आपने क्वाड्रेटिक बनाई, ये बनाई, इसमें जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है उसको जीरो करो, Y की वैल्यू आपको वन मिली, ये वैल्यू आप इनिशियल इक्वेशन में पुट करो तो वन बराबर x square plus x plus one upon x square minus x plus one, ठीक है। अब जब आप वैल्यू पुट कर देते हो, अगर आपको कोई एक्स मिला तो यही आपका आंसर है, और अगर कोई एक्स नहीं मिला तो आपको ये जो वैल्यू है ये हटानी पड़ती है आंसर से। तो मैंने यहां पर इसको सॉल्व करना स्टार्ट किया। सर ये कितना आ जाएगा, this is x square minus x plus one बराबर x square plus x plus one, one और एक्स स्क्वायर गया, टू एक्स बराबर जीरो आ जाएगा। हाँ सर, एक्स की वैल्यू जीरो आ गई। अगर आपको कोई एक्स मिल जाए, जैसे पिछली सिचुएशन में आपको कोई एक्स नहीं मिला था, कुछ नहीं मिला सर, कुछ नहीं मिला तो हमें ये वाली वैल्यू सवाल से, इस जवाब से हटानी पड़ी। इस पे क्लोज ब्रैकेट था, मतलब जवाब में थी, हमें इस पे ओपन लगाना पड़ा। यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा सर, अब हमारा यही एफ एन एफ है, this is our full and final. Clear है? दोनों के मैंने आपको रेंज करके दिखा दिए हैं। अब एक सवाल मैं आपको घर पे सॉल्व करने के लिए दे रहा हूं, जो कि JEE एडवांस 2021 के एक मल्टीपल करेक्ट में सवाल पूछा गया था, और इसका आंसर आप चैट में दोगे, ठीक है? हाँ ना, इसका आंसर आप कहां देने वाले हो बेटा, चैट में दोगे। क्या मेरी बात समझ में आई? हाँ ना। तो ये एक छोटा सा पार्ट और था। नाउ हायर डिग्री इक्वेशन में आपको sum of the roots, product of the roots वो लिखना आना चाहिए। सारी टर्म्स अगर प्रेजेंट है तो प्लस माइनस प्लस माइनस ऐसे लगा लो। सारी टर्म्स लिखे जाने के बाद में प्लस माइनस प्लस माइनस लगाना होता है। ऑब्वियसली सर अगर ये क्यूबिक है तो इसके तीन रूट्स होंगे, अल्फा बीटा गामा। ये हमारे पास में सम ऑफ द रूट्स आ गया, जिसको प्यार से सिग्मा अल्फा भी लिखते हैं। ये sum of the product of the roots taken two at a time, मतलब दो दो को लो, मल्टीप्लाई करो, जोड़ दो, और ये आ गया हमारे पास में प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स। क्या आप ये चीज लिख सकते हैं? बिकॉज इसका यूज होता है। तो कुछ नहीं, जो ये प्लस ए है ये तो डिनोमिनेटर में जाएगा, यहां ध्यान रखना सभी के केस में, एक एक का सम, दो दो का सम, तीन तीन का सम, ऐसे चलता है, वन टू थ्री, और सबके नीचे प्लस ए आएगा। और इसके आगे वाली जो टर्म्स हैं, ये वन, ये टू पे जाएगी, ये थ्री पर जाएगी, मतलब सर ये हो जाएगा माइनस बी, यहां पर आएगा सर प्लस सी, और यहां पर आएगा माइनस डी, है ना। ऐसी अगर चार हो तो, अगर आपके पास में एक क्वार्टिक इक्वेशन है, क्वार्टिक मतलब जिसके चार रूट्स होते हैं, अल्फा बीटा गामा डेल्टा, तो sum of the roots, product of the roots taken two at a time, छह टर्म्स आएंगी, हर दो का प्रोडक्ट, हर दो को मल्टीप्लाई और सबका सम। ये रही छह टर्म्स आपके सामने लिखी हुई। तीन तीन का अब ये आ गया एस थ्री, तीन तीन को लो, मल्टीप्लाई करो, जोड़ दो, और फिर एस फोर मतलब चारों का मल्टीप्लीकेशन। सेम कहानी है वापस से, plus minus plus minus plus, जो सबसे बड़ी पावर का कोफिशिएंट है वो तो डिनोमिनेटर में जाने वाला है।
ठीक है, है ना। अब इसके भेजने के बाद में यहाँ पर कितनी टर्म बची, एक दो तीन चार, वही तो है, एक दो तीन चार, लाइन से जमाना स्टार्ट कीजिए। यहाँ पर आएगा सर माइनस बी, यहाँ पर आएगा सर प्लस सी, यहाँ पर आएगा सर माइनस डी और यहाँ पर आएगा प्लस ई। अब ऐसे में अगर पाँच होती तो कोई बात नहीं, पाँच रूट्स, यहाँ पर S one S two S three S four S five आ जाएगा, प्लस ए फिर से सबके डिनोमिनेटर में जाएगा और आगे उसकी पाँच टर्म्स बचेगी, तो माइनस बी प्लस सी, फिर minus D plus E minus F, ऐसे चलता जाएगा। क्या आपको ये थ्योरी ऑफ इक्वेशन लगानी आई? क्वाड्रेटिक के लिए भी आती है, क्यूबिक के लिए भी सिखा दी है, बाई क्वाड्रेटिक के लिए भी सिखा दी है, या फिर क्वाड्रेटिक के लिए भी। अब जैसे मान लो मैं इसमें पूछूँ आपसे sum of the roots and product of the roots, क्योंकि ये चलता है, ये यूज होगा बहुत ज्यादा। सर क्यूबिक तो है, सॉरी ये पावर फोर वाली है, ध्यान रखना, बट इसमें एक ग्लिच है। इसमें गड़बड़ क्या है? तो इसमें गड़बड़ ये है कि इसमें सारी टर्म्स नहीं लिखी हुई, क्योंकि अगर बच्चा कोई फ्लो फ्लो में प्लस माइनस प्लस माइनस करके आंसर दे देगा तो वो गलत हो जाएगा। ये प्लस माइनस प्लस माइनस वाली कहानी तभी वैलिड होती है जब सारी टर्म्स लिखी हो, हर एक पावर वाली टर्म हो। क्यूबिक है थ्री वाली तो टू वाली होनी चाहिए, फिर वन वाली टर्म, फिर जीरो वाली टर्म। तो इसमें सारी टर्म्स नहीं है तो हम अपनी मर्जी से लिख लेते हैं। इसको हम लिख देंगे zero x square plus x minus eleven बराबर जीरो। अब आप लगाइए प्लस माइनस साइन, यहाँ प्लस, यहाँ माइनस, यहाँ प्लस, यहाँ माइनस, यहाँ प्लस। अब मैं आपसे पूछूँ कि सम ऑफ द रूट्स मतलब एस वन, तो प्लस फाइव तो जाएगा जी डिनोमिनेटर में, और माइनस ऑफ माइनस थ्री ये जाएगा न्यूमरेटर में, तो ये आ जाएगा तीन बटे पांच। एस टू का मतलब क्या हो जाएगा sir, plus zero upon five जो कि होता है जीरो। एस थ्री का मतलब क्या हो जाएगा sir, this is minus one upon five, और एस फोर का मतलब क्या हो जाएगा, this is plus into minus eleven बटे पांच। ये आपको लिखना आना चाहिए, है ना। एस वन का मतलब है सबका सम एक एक का, एस टू का मतलब है दो दो का मल्टीप्लीकेशन लो और जोड़ दो। जैसे अल्फा बीटा गामा डेल्टा चार रूट्स होंगे ना इसके, तो एस टू का मतलब है ये, एस थ्री का मतलब है ये, तीन तीन का प्रोडक्ट फिर जोड़ दो, और एस फोर का मतलब है ये। क्लियर? हाँ, मतलब इसको सिंप्लीफाई करोगे ये पूरी वैल्यू आ जाएगी माइनस इलेवन बटे फाइव। ये लिखना आना चाहिए क्योंकि इसकी यूज होने वाली है जी। चलिए, एक ऐसी चीज जो बच्चों को दिन रात तरीके से परेशान करती है वो है सर ट्रिग्नोमेट्री। समझ में आया? इसका मेजर रोल है जी।
है ना, डिनर ब्रेक दे रहे हैं अभी, अभी दे रहे हैं। देखो मैं फिर बोल रहा हूं, जैसे मैंने अभी जो आपको क्वाड्रेटिक अपॉन क्वाड्रेटिक की रेंज वाली चीज पढ़ाई, ये आपको सिर्फ फंक्शंस नाम के चैप्टर में दिख सकता है या दिखेगा। उससे पहले आपने ग्राफ ऑफ क्वाड्रेटिक की बात की, तो ये फंक्शन नाम के चैप्टर में या फिर आगे चलकर हम एरिया पढ़ेंगे उसमें दिख सकता है। सुनना जरा ध्यान से, ट्रिग्नोमेट्री की इंपॉर्टेंस। उससे पहले हमने लॉग पढ़ा था सर, वो भी फंक्शन या एओडी में कहीं पे इंटीग्रेशन विंटीग्रेशन में दिख सकता है। मॉडुलस पढ़ा सर, वो भी इनइक्वालिटी वगैरह में। सर ये ट्रिग्नोमेट्री ये हर जगह दिख सकती है। डिटर्मिनेंट पहला चैप्टर होगा उसमें भी दिखेगी, अगला चैप्टर मैट्रिक्स होगा उसमें भी दिखेगी, अगला चैप्टर रिलेशन फंक्शन होगा उसमें भी दिखेगी, फिर आपके पास में आईटीएफ आएगा उसमें भी दिखेगी, लिमिट में भी दिखेगी, फिर कॉन्टिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी में दिखेगी, मेथड ऑफ डिफरेंशिएशन में दिखेगी, उसके बाद में सर एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स में दिखाई देगी, फिर indefinite integration, definite integration, application of integrals जिसमें एरिया अंडर द कर्व बोलते हो, डिफरेंशियल इक्वेशन, फिर vector three D, probability, linear programming एक स्कूल का चैप्टर है उसको छोड़ दो। जितने चैप्टर लिए सब जगह दिखेगी। समझ में आया? और आप सोचो कि आप क्लास 11th का एक चैप्टर जो कि टफ क्यों है मैं लिख भी दिया है, क्योंकि इसमें एक किलो फॉर्मूला है भैया। अगर उन फॉर्मूला को पेजों पे लिख दो, पर्चियों पे लिख दो और उसका वजन करो ना तो एक किलो आता है, और हर किसी के बस की बात नहीं है। तो इसमें मेजर पार्ट जो है वो याद रखने वाला है कि ऐसा होता है, समझ में आया? और since we are using application of trigonometry, तो आपके फॉर्मूला अगर याद होंगे तो उससे आपका काम चल जाएगा। मैं आगे चल के किसी चैप्टर में बोलूं साइन थ्री थीटा का फॉर्मूला तो आपको चमकना चाहिए कि बेटा ये एक साइन सीरीज लिखी हुई है, इसका सम ये होता है, याद होना चाहिए। और सर फिर हम इसको कैसे ग्राफ्स कर सकते हैं, आप तो मेरे ख्याल से ज्यादा एक घंटा पढ़ाओगे इसको। तो मैंने कहा आपको मैं लिखने वाले बहुत सारी चीजें लाने लाया हूं, आप उसकी एक शीट बनाएं बढ़िया सी और अपने सामने चिपका ले, ना चाहते हुए भी दिन में दो बार देखें। जैसे डॉक्टर बोलता है ना, एक खाना खाने के बाद और एक रात को सोने से पहले, वैसे ही खाना खाने के बाद तुरंत तो बैठते नहीं हो, टहलते टहलते कमरे में एक बार उसको देख लिया, भाई क्या लिखा है ये, ये कौन से फॉर्मूले होते हैं, ब्लॉक वाइज इसको याद करें, ये आपको याद रखनी पड़ेगी। अगर मान लो ये चैप्टर कॉम्प्लेक्स नंबर टाइप का होता जो सिर्फ कक्षा इलेवेंथ में आया, जो कि डिफिकल्ट भी था सर, बहुत बड़ा बी था। तो अगर आप कॉम्प्लेक्स नंबर नाम टाइप के चैप्टर की बात करते हो, मेरे पास एक बच्चा आता है कि सर कॉम्प्लेक्स नंबर नहीं आता, बहुत डिफिकल्ट है, छोड़ दूं क्या? तो मैं हो सकता है एक मौके उसको बोल दूं कि छोड़ दे भाई, उसी के पीछे पीछे दूसरा बच्चा लाइन में लगा हुआ, सर ट्रिग्नोमेट्री बहुत डिफिकल्ट है, छोड़ दूं क्या? तो मैंने कहा ध्यान रखना, अगर तूने ट्रिग्नोमेट्री छोड़ी तो तेरा एक चैप्टर तो वो गया खुद, ट्रिग्नोमेट्री और ट्रिग्नोमेट्री की इक्वेशन, उसके साथ साथ ये पता नहीं ना जाने कितने चैप्टर्स को और ले डूबेगी। तो अगर तेरे में वो कैपेबिलिटी है, तेरे में वो गट्स है कि हाँ भाई मैं तो ट्रिग्नोमेट्री छोड़ रहा हूं और साथ में उसके साथ चार पांच चैप्टर और अपने आप ही छूट गए, तुम्हें पता ही नहीं चला क्योंकि तुम पढ़ गए हो लिमिट्स का सवाल, सर लिमिट हमें अच्छी लगती है, बस सर लिमिट का सवाल ट्रिग्नोमेट्री वाला आ गया। डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट सर बहुत आसान चैप्टर है, डिटर्मिनेंट में ट्रिग्नोमेट्री घुसा रखी है। फिर इंटीग्रेशन मान लो तुम्हें आता है, वो भी डिफिकल्ट होता है, उसमें ट्रिग्नोमेट्री घुसा दी, फिर फंस जाएंगे सर। समझ में आया? तो ऑल एंड ऑल मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, ये कौन है भाई? अनिकेत, ये अब आया लग रहा है। <laughs> बेटा अभी पैदा हुए हो क्या? बोला sir relation function, relation function पढ़ा दिया है मैंने, क्यों बाकी बच्चों बताइए इसको प्लीज। अनिकेत भैया, सभी दीदी लोग बताएंगी, दीदियां जितनी भी सुन रही हैं सभी बताओ अनिकेत भैया को, क्या हमने रिलेशन फंक्शन पढ़ लिया? अभी पढ़ के खत्म तो किया, ये अब लेट आया तो क्या है? तो मैं किस बात पे बात कर रहा था कि बेटा relation and function, sorry trigonometry आप नहीं छोड़ेंगे और इसको स्टेप वाइज याद करेंगे। जैसे अभी 20 दिन है और पूरा भी पूरा एक साल है सर, JEE मेंस का पेपर देने से पहले एक साल है, उस एक साल में जितनी बार हमारे सामने ट्रिग्नोमेट्री का सवाल आएगा, जितनी बार फॉर्मूले यूज हो गए, हम उस चार्ट को देखेंगे बार बार। समझ गए? इसको मत छोड़िएगा प्लीज। चलिए जी, अब एक ब्रेक ले लेते हैं। हम्म, तुम लोग ही बोल रहे हो, बोलो भाई ये ब्रेक कितनी देर का? बस इसके बाद में ट्रिग्नोमेट्री और सीक्वेंस एंड सीरीज तो बहुत ही हल्का है, ट्रिग्नोमेट्री ही मेजर पोर्शन है। दस बज के बीस मिनट हुई है, तीस, दस, चालीस या पैंतीस बहुत है, पंद्रह मिनट में फटाफट खा लो यार, आज आज जल्दी खा लोगे तो क्या हो जाएगा, है ना। बीस से तीस, तीस से पैंतीस, हाँ पंद्रह मिनट में तुम डिनर रेज्यूम कर सकते हो। मैं भी पंद्रह मिनट में ही डिनर करने वाला हूँ, ये यहाँ पे आके रख दिया गया है, अभी देखो पंद्रह मिनट में तुम्हारे सामने मैं भी खा के खड़ा हो जाऊंगा, ठीक है।
Hello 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 hello, नमस्कार नमस्कार नमस्कार, आ जाइए सभी लोग। It is 10:35 now and we are starting our final schedule. हाँ, विमान जो है वो अपने निर्धारित समय से सही चल रहा है, ठीक है। आ जाइए, ट्रिग्नोमेट्री की बातें करते हैं जी, ठीक है। 10:35 इट इज, और आई होप मैंने खाना खा लिया है, आपने भी खाना खा लिया होगा, ठीक है। 15 मिनट इज मोर देन सफिशिएंट। मैं तो 5 मिनट से यहाँ बैठा भी था, <laughs> 10 मिनट में ये काम किया जा सकता था। वेलकम बैक, बहुत बढ़िया, ऑन टाइम ओपी, ये बढ़िया है। स्टार्ट करें। हम्म। तो सर ट्रिग्नोमेट्री की बातें करेंगे, हर जगह ये यूज होती है। और दूसरा इसका जो मेजर इंपॉर्टेंट, अ, इसको पढ़ने का जो तरीका है दैट इज इसमें याद करना पड़ता है। और याद करने का तरीका मैंने आपको बताया था, जो भी फॉर्मूलाज आपके सामने आ रहे हैं Make इट इन शीट, और जहां बैठकर आप पढ़ते हो वहां पर चिपका लीजिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं with the very basic thing. पहली चीज सर आपको पता होनी चाहिए दैट इज क्वाड्रेंट। क्वाड्रेंट हमारे पास में चार होते हैं, first second third fourth. Two n pi type के एंगल इस तरफ दिखाई देते हैं, दैट इज 0 हो गया, 2 पाई हो गया, 4 पाई हो गया, 6 पाई हो गया। नेगेटिव में भी आप जा सकते हो, that is minus two pi, minus four pi, ये सब एंगल्स आपको यहां दिखाई देंगे। जो भी एन आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है, एन एक इंटीजर है, पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी लो। ये वाले जो एंगल्स यहां पे आपको दिखाई देंगे, this is pi by two, फिर एन की वैल्यू 1 पुट करोगे तो this is five pi by two, N की वैल्यू 2 पुट करोगे तो this is nine pi by two, N की वैल्यू माइनस वन पुट करोगे तो this is minus three pi by two, ये चलता जाएगा ऐसे। फिर यहां आ जाइए sir, this is odd multiples of pi, N की वैल्यू 0 पुट किया तो पाई आ जाएगा, 1 पुट किया तो 3 पाई आ जाएगा, 5 पाई आ जाएगा, माइनस वन पुट किया तो माइनस पाई आ जाएगा, माइनस थ्री पाई आ जाएगा, ऐसे। और सर ये वाले जो एंगल्स हैं बेसिकली एन की वैल्यू 0 पुट करोगे तो 3 पाई बाई टू, एन की वैल्यू 1 पुट करोगे sir this is seven pi by two, फिर this is eleven pi by two, N की वैल्यू माइनस पुट करोगे 1 तो ये आ जाएगा माइनस पाई बाई टू, ऐसे, ठीक है। अब फर्स्ट क्वाड्रेंट में हम सभी लोग जानते हैं इसमें ऑल आर पॉजिटिव, सारे के सारे इसमें क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। Total we have 6 trigonometric function, sine, cos, tan, cot, cosec, sec, ठीक है। तो सारे के सारे इसमें पॉजिटिव होते हैं। सेकंड क्वाड्रेंट की अगर बात करें तो सिर्फ जो पॉजिटिव होते हैं वो लिख रहा हूं, साइन और उसका रेसिप्रोकल दैट इज कॉसेक, ये दोनों क्या होते हैं सर, पॉजिटिव होते हैं। बाकी जो चार बचे वो इस क्वाड्रेंट में नेगेटिव होते हैं। थर्ड क्वाड्रेंट की अगर मैं बात करूं तो थर्ड क्वाड्रेंट में सर टेन और उसका रेसिप्रोकल ये सिर्फ पॉजिटिव होते हैं, बाकी जो चार बचे वो नेगेटिव होते हैं। और फोर्थ क्वाड्रेंट में सर कॉस एंड उसका रेसिप्रोकल दैट इज सेक, सिर्फ ये पॉजिटिव होते हैं, जिसको आप ऐसे भी याद रख सकते हो that is A S T C या फिर सी ए एस टी, ठीक है, कास्ट के तरीके से। Is this clear? तो ये क्वाड्रेंट सिस्टम है कि अगर आप फर्स्ट क्वाड्रेंट का एंगल लोगे तो सारे उस एंगल पर सभी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज या ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की वैल्यू पॉजिटिव आएगी। सेकंड क्वाड्रेंट का कोई एंगल लेते हो तो उस पर सिर्फ साइन और उसका रेसिप्रोकल कॉसेक की वैल्यू पॉजिटिव आएगी, बाकी चार की वैल्यू नेगेटिव आएगी। सेम इनके लिए है। क्या मेरी बात समझ में आती है? फिर आता है सर रिडक्शन फॉर्मूला, ठीक है। रिडक्शन फॉर्मूला मतलब ये बहुत ही बेसिक से रिडक्शन फॉर्मूला है, आपको पता होनी चाहिए। Sine pi by two minus theta, pi by two minus theta पर क्या होता है, साइन जो है वो कॉस में कन्वर्ट हो जाता है, कॉस जो है वो साइन में कन्वर्ट हो जाता है, और टेन जो है वो कॉट में कन्वर्ट हो जाता है, कॉट जो है वो टेन में कन्वर्ट हो जाता है, और कॉसेक जो है वो सेक में कन्वर्ट हो जाता है, सेक जो है वो कॉसेक में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है जी। सेक जो है वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, कॉसेक में। Sine pi by two plus theta पर pi by two plus theta कौन से क्वाड्रेंट का एंगल हुआ, 90 डिग्री में कुछ जोड़ रहे हो, that is आप बोल सकते हो सेकंड क्वाड्रेंट में, तो साइन पॉजिटिव होगा और सेकंड क्वाड्रेंट में सिर्फ कॉसेक पॉजिटिव होगा, बाकी सबके आगे आप एक माइनस साइन लगाओगे। इस केस में आप ये भी ध्यान रख सकते थे कि pi by two minus theta, pi by two minus theta first quadrant में हो तो सबके सबकी वैल्यू पॉजिटिव आई, थीटा चाहे कुछ भी हो, एक्यूट हो चाहे ऑब्ट्यूज हो, सबके लिए वैलिड है। अब यहां आ जाइए, साइन और कॉसेक सिर्फ पॉजिटिव रहेंगे, साइन जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा कॉस में, कॉस जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा साइन में, टेन जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा कॉट में, कॉट जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा टेन में, कॉसेक जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा सेक में, और सेक जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा कॉसेक में। और सर ये जब pi by two ninety degree के ऑड मल्टीपल्स आप यूज करते हो, जैसे यहाँ पे 90 इंटू वन लिखा हुआ है, यहाँ पे 90 इंटू वन लिखा हुआ है, तब ऐसा होता है। आप जब 90 डिग्री के इवन मल्टीपल्स यूज करते हो, पाई को आप 2 इंटू पाई बाय टू भी लिख सकते हो। ये कौन से क्वाड्रेंट के एंगल है सर? फिर से ध्यान से देखो, ये सेकंड क्वाड्रेंट के ही एंगल है, क्योंकि पाई यहां होता है, उसमें से थीटा घटाओगे तो पाई माइनस थीटा जो है वो सेकंड क्वाड्रेंट का एंगल है। तो सेकंड क्वाड्रेंट में कौन कौन पॉजिटिव है सर? वापस से एक तो साइन और एक कॉसेक। अब 90 डिग्री का अगर इवन मल्टीपल यूज हो रहा है तो साइन साइन में ही रहेगा, कॉस कॉस में ही रहेगा, टेन टेन में ही रहेगा, कॉट कॉट में ही रहेगा, कॉसेक कॉसेक में ही रहेगा, और सेक जो है वो सेक में ही रहेगा। अब पाई प्लस थीटा कौन से क्वाड्रेंट के एंगल है? ध्यान सुनो सर, पाई ये होता है प्लस थीटा, थर्ड क्वाड्रेंट में आप चले गए, और यहां पर हम यूज कर रहे हैं पाई बाई टू का इवन मल्टीपल। पाई को आप pi by two into two लिख सकते हो, है ना। तो सर साइन साइन में रहने वाला है, कॉस कॉस में रहने वाला है, टेन टेन में रहने वाला है, कॉट कॉट में रहने वाला है, कॉसेक कॉसेक में ही रहने वाला है, और सेक जो है वो सेक में ही रहने वाला है। बस थर्ड क्वाड्रेंट में कौन कौन पॉजिटिव होते हैं सर? ये दो, बाकी सबके आगे आप एक लगा दीजिए माइनस साइन। क्या मेरी बात समझ में आती है? यस और नो?
है ना? Is this clear to everyone? तो मतलब आपको दो चीजों पे फोकस करना है कि थीटा से पहले आप जो यहां पर यूज कर रहे हो 90 डिग्री का, अगर वो ऑड मल्टीपल है तो साइन कॉस में कन्वर्ट होगा, कॉस साइन में, टेन कॉट में कन्वर्ट होगा, कॉट टेन में, और कॉसेक सेक में कन्वर्ट होगा और सेक कॉसेक में। ये तो पाई बाय टू का आप मल्टीपल कैसा यूज कर रहे हो, इन दोनों में ऑड यूज हुआ है, इन दोनों में इवन यूज हुआ है। फिर आप देखोगे कि क्वाड्रेंट का कौन सा है रोल। जैसे यहां पे आपको दिख रहे हैं सारे क्वाड्रेंट, मतलब सारे एंगल फर्स्ट क्वाड्रेंट के हैं तो सारे पॉजिटिव आए। सारे एंगल ये जो लिखे हुए ये सेकंड क्वाड्रेंट के हैं, तो सेकंड क्वाड्रेंट में जो जो पॉजिटिव होता है सिर्फ वो पॉजिटिव आए, ये दो लोग, बाकी सारे के सारे नेगेटिव आए। सर ये वापस से सेकंड क्वाड्रेंट का एंगल है, तो इसमें जो दो लोग सेकंड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होते हैं वो पॉजिटिव आए, बाकी सारे नेगेटिव। और ये थर्ड क्वाड्रेंट का एंगल है, तो थर्ड में जो जो पॉजिटिव होते हैं वो पॉजिटिव आए, बाकी सारे नेगेटिव आए, है ना? क्या ये बात समझ में आती है? तो ऐसे आप रिडक्शन फॉर्मूला ड्राइव करते हो, ठीक है। फिर एक होती है sir property of dealing with negative sign. Negative sign के साथ सिर्फ ये दो फंक्शंस हैं, एक कॉस और एक उसका रेसिप्रोकल, जो नेगेटिव साइन को खा जाते हैं, मतलब गायब कर जाते हैं। थीटा के साथ इनमें अगर नेगेटिव साइन होगा तो इनको आप गायब कर सकते हो। Cos of minus theta is cos theta, sec of minus theta is sec theta. और बाकी इन चारों में जो एंगल का नेगेटिव साइन है वो बाहर आ जाता है। इन दोनों में क्या हो जाता है सर, गायब हो जाता है। इनमें एंगल का नेगेटिव साइन जो है वो बाहर आ जाता है, ठीक है। तो ये वाली चीजें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। ये वाली प्रॉपर्टी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में sir values of trigonometric functions, मैं कुछ हद तक आपको वैल्यूज इसमें भर देता हूं, उसके बाद में ये पूरी टेबल आपको फिल करनी है, समझ में आया? साइन, कॉस, टेन और कॉट। कॉसेक सेक की जरूरत क्यों नहीं है सर? क्योंकि अगर आपके पास साइन की वैल्यू आ गई तो उसका रेसिप्रोकल कर देना, वो कॉसेक की वैल्यू हो जाएगी। कॉस की वैल्यू आ गई तो उसका रेसिप्रोकल कर देना, वो किसकी वैल्यू हो जाएगी, सेक की वैल्यू हो जाएगी। टेन की जो वैल्यू आएगी उसका रेसिप्रोकल कर देना, वो कॉट की वैल्यू हो जाएगी। फटाफट ये वैल्यूज फिल करना स्टार्ट करो। साइन की वैल्यू जीरो पर जीरो आती है, है ना। थर्टी पर सर वन बाई टू आती है, इस पे वन बाई रूट टू आती है, इस पे रूट थ्री बाई टू आती है और नाइनटी डिग्री पर वन आती है। इसी को ही पलट दो, यहां पर वन, यहां पर रूट थ्री बाई टू, यहां पर वन बाई रूट टू, यहां पर वन बाई टू और यहां जीरो। ये कॉस की वैल्यू होगी। टेन की वैल्यू, टेन की वैल्यू साइन अपॉन कॉस होता है, तो zero upon one is zero, one by two upon root three by two तो this is one by root three, one by root two upon one by root two this is one, यहां पर आएगा root three, one upon zero this is not defined. अब ये जो आया इसको पलट दीजिए, तो यहां पर आ जाएगा नॉट डिफाइंड, यहां पर आ जाएगा रूट थ्री, यहां पे आ जाएगा वन, यहां आ जाएगा वन बाई रूट थ्री और ये वाली चीज जो है जीरो यहां आ जाएगी, ठीक है। इसके बाद में मान लो आपको कभी 150 डिग्री पर वैल्यू निकालनी है, साइन 150 डिग्री कितना होगा, तो इसके लिए आप रिडक्शन फॉर्मूला का यूज करोगे। साइन ऑफ 150 डिग्री को हम लिखेंगे sir that is sine of 90 plus 60। Sine 90 plus theta होता है सर हमारे पास में cos theta. Sine 90 plus theta is cos theta and cos 60 degree की वैल्यू कितनी होती है, ये हमने क्या किया, रिडक्शन फॉर्मूला यूज कर लिया। कॉस 60 डिग्री की वैल्यू हो जाती है सर दैट इज हाफ, है ना। तो यहां पर आपके पास में वैल्यू कितनी आ गई सर, दिस इज हाफ। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? और आ जाओ, जैसे मान लो आपको कॉस में 210 डिग्री पर वैल्यू पता करनी है, ठीक है। जैसे for example if you say what is cos of 210 degree, अब कॉस को आप लिख लीजिए दैट इज 2 इंटू नाइनटी, वन एटी प्लस 30, तो 90 डिग्री का इवन मल्टीपल है तो कॉस कॉस में रहेगा, ये वाला एंगल यहां आ जाएगा। बट सर 210 डिग्री कौन से क्वाड्रेंट का एंगल होता है, 180 से बड़ा है, थर्ड क्वाड्रेंट का होता है, तो इसलिए माइनस साइन आएगा। अब कॉस 30 डिग्री होता है sir minus root three upon two, है ना। कॉस 30 डिग्री कितना होता है sir, that is minus root three upon two. ऐसे करके आप इन सब पे वैल्यू भरिए प्लीज, समझ में आया? यहां पर मैं क्या लिख रहा हूं, this is the scenario of fill it by yourself, this is fibby. इस पूरे को अगर आपने भर लिया तो एक तो आपके रिडक्शन फॉर्मूला यूज हो जाएंगे, समझ जाओगे आप, और साथ साथ में सर आप वैल्यू भी याद करने में आपकी मदद होने वाली है, हाँ है ना। Is this clear to everyone? तो बेसिकली सर इतनी सी वैल्यूज याद करने से हमारा काम चल जाता है वैसे तो, बट फिर भी आप इन सब की वैल्यू भरिए, कोई दिक्कत है? ठीक है, हाँ है ना, बहुत बढ़िया। ये वाला पूरा पार्ट आपको भरना है। इसके बाद में जो मैं एक किलो फॉर्मूलाज की बात कर रहा था वो फॉर्मूलाज अब आने स्टार्ट हो गए। ये हमारे पास में है सर कंपाउंड एंगल फॉर्मूलाज, मतलब कंपाउंड का मतलब होता है मिक्स एंगल दे दिया, एंगल दो दे दिया आपको ए और B. Sine A plus B का फॉर्मूला क्या होता है, sine A cos B plus cos A sine B. Sine A minus B का फॉर्मूला होता है sine A cos B minus cos A sine B. Cos A plus B का अगर यहां पर प्लस आ रहा है तो यहां पे आएगा सर माइनस, है ना। और कॉस में सर दोनों टर्म्स एक साथ आएंगी, पहले cos A cos B minus sine A sine B, और यहां अगर माइनस आ रहा है तो यहां प्लस आएगा, तो cos A minus B is cos A cos B plus sine A sine B, ठीक है, हाँ ठीक है। वापस इसके आगे जो कहानी स्टार्ट होती है वो सारी की सारी मेमोराइज वाली स्टार्ट होती है, ऑल्दो वैल्यूज वाली चीजें भी आपको मेमोराइज ही करनी है।
आ जाओ सर, आपने जो अभी कंपाउंड एंगल फॉर्मूला बताए वो आपने बताए साइन और कॉस के, टेन और कॉट के भी बता दीजिए। मैंने कहा ये रहे। टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. आप अगर यही याद कर लेते हो, वैसे तो आपको सारे याद करने चाहिए, tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, tan A minus B का फॉर्मूला सर यहां पे माइनस यहां प्लस आ जाएगा, tan A minus tan B upon one plus tan A tan B. ये जो फॉर्मूला है ये दोनों ही फॉर्मूलाज अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे तो आप इसको कॉट ए प्लस बी को one upon tan A plus B भी लिख सकते हो, एक ही बात है। जैसे आपके पास में टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला पता है आपको, देखना जरा, तो सर वो कितना हो जाएगा टेन ए प्लस बी का, अगर आपको ये भूल जाते हो तो याद रखने का तरीका, टेन ए प्लस बी का formula tan A tan B, और जो इसका डिनोमिनेटर था वो न्यूमरेटर में लिखा जाएगा one minus tan A tan B. अब सर आपको पूरा पिक्चर चाहिए कॉट के टर्म्स में, तो सब में कॉट के टर्म्स में चले जाओ। टेन की जगह लिखो one upon cot A, one upon cot B, और यहां पे लिखिए sir one upon cot A plus one upon cot B, ये ठीक है ना। नाउ टेक एलसीएम, तो ये इधर जाएगा तो सर ये कितना हो जाएगा, this is cot A cot B minus one whole divided by, sir ये आ जाएगा cot of A plus cot of B, और यही ये लिखा गया है cot A cot B minus one upon cot of A plus cot of B. तो अगर आपको ये दोनों याद हैं, वैसे तो चारों अगर याद है तो बहुत अच्छी बात है, आपका टाइम बचेगा, बट फिर भी अगर आपको पहले वाले दोनों याद है तो दोनों बाकी दूसरे आप डेवलप कर सकते हो। यहां पर एक जानने वाली बात ये अच्छी है, कॉट ए माइनस बी है, यहां पर आता है cot B minus cot A, वरना जनरली बच्चों को क्या लगता है कि यहाँ पे cot A minus cot B आना चाहिए, नहीं जी, cot B minus cot A आता है, ठीक है। और सर इसी में ही अगर मैं इसको बोल दूं ए, इसको बोल दूं बी, तो tan A tan pi by four one होता है, टेन बी टेन थीटा, तो ये वाली चीज लिखी हुई है, ये दोनों भी आपको ध्यान रखने हैं, है ना, ठीक है। इसको कैसे डेवलप करोगे, this can be developed as, इसको आप ऐसे भी ध्यान रख सकते हो, this is one upon tan of A minus B, ठीक है। अब इसके बाद में सर इसको आप ओपन कर दीजिए, वही कहानी है, tan of A minus B का फॉर्मूला ओपन कर दो तो ये क्या आ जाएगा डिनोमिनेटर में tan A minus tan B, और न्यूमरेटर में क्या आ जाएगा one plus tan A tan B, और टेन की जगह कॉट को ले आओ, यही फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है। अब आ जाइए sir transforming formulas, sine C plus sine D का formula, cos C plus cos D का फॉर्मूला, और ये क्या ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं सर हम, एडिशन वाली टर्म्स को हम मल्टीप्लीकेशन में बदल रहे हैं। ट्रिग्नोमेट्री का, ट्रिग्नोमेट्री का golden simplification rule, golden simplification rule, ठीक है, या फिर आप इसको बोल सकते हो this is S cube, that is Sachin sir special. आपको जहां जहां पर ट्रिग्नोमेट्री दिखेगी वहां पर आपको कलम चलाना पड़ेगा और चीजों को सरल भाषा में या सरल रूप से लिखना पड़ेगा। सरल रूप से लिखने को ही हम बोलते हैं सिंप्लीफिकेशन। गोल्डन सिंप्लीफिकेशन रूल क्या है? कभी आपको टर्म्स, टर्म्स ट्रिग्नोमेट्री वाली एडिशन या सब्ट्रैक्शन में दिखती है तो आप उसको प्रोडक्ट में कन्वर्ट करो, और कभी अगर आपको टर्म्स प्रोडक्ट में दिखती हैं, कभी आपको टर्म्स किसमें दिखती है, प्रोडक्ट का मतलब समझ में आ गया, मल्टीप्लीकेशन, तो उसको आप एडिशन या सब्ट्रैक्शन में कन्वर्ट करो। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन फॉर्मूलाज आपका ये काम करने में मदद करेंगे। और मैं इसको क्यों बोल रहा हूं गोल्डन सिंप्लीफिकेशन रूल, बिकॉज ये सभी जगह लगता है। समझ में आया? यही आपका गोल्डन सिंप्लीफिकेशन रूल है, यही सब जगह लगता है। टर्म एडिशन में है, मल्टीप्लीकेशन में कन्वर्ट होगी। देखो लेफ्ट हैंड साइड एडिशन में है, राइट हैंड साइड मल्टीप्लीकेशन में है। यहां पर टर्म्स मल्टीप्लीकेशन में है, यहां देखिए टर्म्स एडिशन में कन्वर्ट होगी। तो this is called as golden simplification rule, है ना? क्लियर है? आ जाइए, sine C plus sine D का फॉर्मूला पता है, two sine C plus D by two cos C minus D by two. अब ये सारे फॉर्मूला सर कोई टेक्निक बता दो, जैसे बच्चे बोलते हैं सर कैसे ट्रिग्नोमेट्री बड़ी डिफिकल्ट है, भाई साहब लिख लिख के याद करना पड़ेगा और पचासों बार इसको यूज करना पड़ेगा, तब जाकर ये फॉर्मूले दिमाग में बैठेंगे, एक बार से नहीं होगा। इसमें जो स्पेशल कंसंट्रेशन आपको पे करना है वो यहां पर है, है ना। Cos C minus cos D, तो एक माइनस साइन पहले लगा दो, दोनों टर्म साइन की आएगी, sine C plus D by two, sine C minus D by two, है ना। कुछ लोग कुछ जगह ये माइनस साइन को यहां भेजकर इसको डी माइनस सी भी लिख देते हैं, बट हमें ऐसी कलाकारी करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब आ जाइए इधर, इन्हीं के ही बेसिस पर या इन्हीं की ही मदद से ये डेवलप किया जाता है। Two sine A cos B, तो sine A plus B plus sine A minus B, two cos A sine B, sine A plus B minus sine A minus B. वो जो कंपाउंड एंगल फॉर्मूलाज आपने याद किए थे पिछली स्क्रीन पर, ये वाले जो कंपाउंड एंगल फॉर्मूलाज आपने ये याद किए हैं, इन्हीं को ही अगर आप ओपन करके लिख देते हो, साइन ए प्लस बी का formula sine A cos B plus cos A sine B, और यहां पर आ जाएगा sine A cos B minus cos A sine B, तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा, इसका और इसका एडिशन टू टाइम्स ये लिखा हुआ। तो मतलब फॉर्मूला नया नहीं है, लिखने का तरीका सिर्फ एक नया है। यस और नो, क्या मेरी बात समझ में आती है? हाँ जी। तो ये फॉर्मूलाज भी आपको याद रखनी है।
आ जाइए नेक्स्ट जो आपके पास में है that is, ये एक अलग टाइप का फॉर्मूला है जिसमें आपको क्या बोला जा रहा है, साइन की कुछ टर्म्स हैं वो मल्टीप्लीकेशन में है। देखना जरा ध्यान से, साइन की जो टर्म्स हैं वो मल्टीप्लीकेशन में है, देखो ध्यान से। और एंगल का जो पैटर्न है, अगर यहाँ थीटा आ रहा है तो यहाँ 60 प्लस थीटा और यहाँ पर आ रहा है 60 माइनस थीटा। इसका आंसर आता है one by four sine three theta. Same cos में अगर टर्म्स हो तब भी ये one by four cos three theta का फॉर्मूला बन जाता है। और इन्हीं दोनों को अगर हम डिवाइड करते हैं तो sine theta upon cos theta tan theta, sine theta upon sine sixty plus theta upon cos sixty plus theta ये आ जाएगा। सिमिलरली इन दोनों का डिवीजन, यहाँ पे one by four one by four cancel हो जाएगा, sine three theta upon cos three theta is tan three theta. समझ गए? इसको भी ध्यान रखना है। हम्म, समझ में आया? कहानी आपको सारी की सारी क्या करनी है, ध्यान रखनी है, वरना तो गड़बड़ ही हो जाएगा। ठीक है, अब आ जाइए इधर। सर ये वाला भी बहुत जोरदार फॉर्मूला, इसको चाहो तो आप यहीं तक याद कर लो, because इसके आगे क्या किया है, साइन स्क्वायर की जगह one minus cos square A लिखा है और साइन स्क्वायर बी की जगह one minus cos square B लिखा है। माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो cos square B minus cos square A, ये वन और ये वन कैंसिल हो जाएगा। तो आप सिर्फ इतना ही याद कर लीजिए। ठीक है, sine A plus B into sine A minus B, this is something like, याद करने के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूं, x plus y into x minus y क्या होता है, x square minus y square. ये वाली चीज सिर्फ साइन में वैलिड है। Sine A plus B into sine A minus B, sine square A minus sine square B, cos A plus B into cos A minus B, तो यहां पर आता है cos square A minus sine square B. हाँ, ये मिसप्रिंट नहीं है, ध्यान रखना, ये सही लिखा हुआ है, है ना। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा प्लीज। क्लियर है किसी को? मतलब क्लियर है सभी को? वापस, ठीक है, फॉर्मूले देखते जाइए। Now we have next the formula for multiple and sub multiples angle. Sine two theta का formula two sine theta cos theta. Cos two theta के तीन फॉर्मूलाज होते हैं, cos square theta minus sine square theta, cos two cos square theta minus one, one minus two sine square theta. Tan two theta का फॉर्मूला ये रहा। इनफैक्ट ये फॉर्मूला आए कहां से? कुछ नहीं, जैसे आपको फॉर्मूला पता ना cos of A plus B का, तो cos of A plus B में ए बी थीटा ले लो, बी बी थीटा ले लो, अपने आप फॉर्मूला तैयार हो जाएगा। वैसे ही सर टेन टू थीटा का फॉर्मूला की अगर आप बात कर रहे हो, टेन थीटा प्लस थीटा की बात कर लेते हैं, तो tan A plus tan B का, tan of A plus B का फॉर्मूला। अब राइट से लेफ्ट जाते वक्त, या सॉरी लेफ्ट से राइट जाते वक्त आप एक चीज और भी देखिए कि एंगल का हाफ हो रहा है। मतलब अगर कभी हमें जरूरत पड़ी कि कहीं पर साइन थीटा लिखा हुआ है तो एंगल का हाफ करते हुए हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, two sine theta by two cos theta by two. समझे कि नहीं समझे? कि अगर मान लो यहां पर टू थीटा की जगह अगर सिर्फ थीटा लूं तो यहां पर theta by two theta by two हो जाएगा। समझे कि नहीं समझे?
सिमिलरली अगर मैं इसमें टू थीटा की जगह थीटा लूं तो यहां पर थीटा बाय टू और यहां पर थीटा बाय टू हो जाएगा। अंडरस्टैंडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से आप ये बोल सकते हो कि राइट में जो एंगल है लेफ्ट में जाते वक्त, सॉरी उल्टा, लेफ्ट में जो एंगल है उसको राइट में जाते वक्त उसका हाफ करना है, अब चाहे एंगल वो कितना भी क्यों ना हो, है ना। नेक्स्ट सर ये वाले जो फॉर्मूलाज हैं ये कॉस थीटा और साइन टू थीटा और कॉस टू थीटा के फॉर्मूलाज हैं in terms of tan theta, ठीक है। और ये सर इसी का ही इंटरचेंज है, ये आपस में इंटरचेंज किया गया, इसमें टेन स्क्वायर थीटा को अलग अकेला करोगे तो यही आ जाएगा। एंड नेक्स्ट इज ये वाली चीज भी बहुत यूज होती है। बेसिकली अगर मान लो मैं जैसे इसको ओपन करके दिखाता हूं, ठीक है, जैसे one minus sine theta minus cos theta का स्क्वायर, तो sine square theta plus cos square theta minus two sine theta cos theta. अब sine square theta plus cos square theta one होता है, तो वन से वन गया, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, two sine theta cos theta that is sine two theta, वही लिखा हुआ है जी। तो साइन टू थीटा वाली जो टर्म है वो इसके बराबर भी होती है और इसके बराबर भी होती है। आप उसको ओपन करके देखो, अपने आप बात समझ में आ जाएगी, आया ना। और ये क्या चल रही है, ये सारे फॉर्मूले चल रहे हैं लाइन से, और एक भी फॉर्मूला नहीं छोड़ा, ध्यान रखना, ताकि आपको कोई परेशानी ना हो, सारे फॉर्मूलाज आपको एक जगह मिल जाए। समझे कि नहीं समझे? हम्म। अब आ जाइए सर, दैट इज ये वाले थोड़े से इग्नोर्ड हैं, आप चाहो तो इनको इग्नोर कर सकते हो, बट फिर भी अपने दिमाग में रखो। जैसे सर ये फॉर्मूला कहां से आया, तो कुछ नहीं, कॉस टू थीटा की जगह लिखो this is two cos square theta minus one, और ऑलरेडी यहाँ पे प्लस वन था, इसको भी हाफ एंगल में ले चलो, क्योंकि देखो टू थीटा से थीटा में गए हो, मतलब एंगल का आधा हुआ है, तो हाफ एंगल फॉर्मूला लगाओ, two sine theta cos theta, ये ये कैंसिल हो गया, टू टू कैंसिल हो गया, एक कॉस थीटा कैंसिल हो गया, cos theta upon sine theta that is cot theta. ऐसे करके ये सारे फॉर्मूलाज ड्राइव किए गए हैं। ये थोड़े से लीस्ट यूज्ड है, थोड़े कम यूज होते हैं, बट यस ये भी पता होनी चाहिए। अब थोड़े से कम यूज होते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसको भूल ही जाओ, नहीं जी, याद आपको ध्यान रखना है। अब आ जाइए सर साइन थ्री थीटा वाले फॉर्मूलाज या formulas for three theta. Sine three theta की जब हम बात करते हैं तो three sine theta minus four sine cube theta, cos three theta में सर ये फोर वाली टर्म इधर, थ्री वाली टर्म इधर हो जाती है, और टेन थ्री थीटा में sir three tan theta minus tan cube theta upon one minus three tan square theta. वापस आप इसको ऐसे भी देख सकते हो कि यहां से यहां जाते वक्त एंगल का तीन गुना मतलब वन थर्ड हुआ है। तो अगर मान लो इसी फॉर्मूलाज को मैं ऐसे लिखता हूं कि साइन थीटा, अब बताओ तो आप इसको लिख सकते हो this is three sine theta by three minus four sine cube theta by three, क्योंकि यहाँ पे थ्री थीटा है, इस तरफ थीटा है, समझ में आया? तो ध्यान रखना, साइन में पहले तीन आता है फिर चार आता है, कॉस में पहले चार आता है फिर तीन आता है, और चार और तीन किस किस के साथ आते हैं sir? Four sine cube theta, बड़े वाली टर्म बाद में आएगी, पावर ज्यादा वाली टर्म बोल दो बड़े वाली की जगह, और इसमें पावर ज्यादा वाली टर्म पहले आएगी। एक भी प्लस माइनस का एरर आपसे नहीं होना चाहिए। क्या मेरी बात समझ में आती है? है ना? और ये सारे के सारे फॉर्मूलाज भाई साहब याद करने पड़ेंगे यार, ऐसे थोड़ी ना ट्रिग्नोमेट्री डिफिकल्ट डिफिकल्ट सर, ऐसे थोड़ी ना कहानी बना रखी है सबने। हम्म, ठीक है, हम्म, आ जाइए नेक्स्ट। इसके बाद में हम लोग बात करते हैं कुछ वैल्यूज जो आपको याद रखनी चाहिए। साइन 18 डिग्री, जिस इसको ब्लू कर रखा है वो तो आपको याद होनी ही होनी चाहिए। साइन 18 डिग्री की वैल्यू, कॉस 36 डिग्री की वैल्यू और टेन पाई बाई एट की वैल्यू। पाई बाई एट होता है सर 15 डिग्री, है ना? हाँ, पंद्रह आठे एक सौ बीस है, नहीं साढ़े बाईस होता है, सॉरी मैं भी क्या बोल रहा हूं। ये हो जाएगा नब्बे, यहां आ जाएगा सर चार, ये दो और ये पैंतालीस, साढ़े बाईस degree, twenty two point five degree. और सर अगर मान लो इसके बाद में जैसे ये आपने तीन बताए, वैसे तो आपको पूरा याद रखना है, समझ में आया? पूरा का पूरा आपको क्या करना है सर, मेमोराइज करना है। बट सर इसके बाद भी अगर हमने ये तीन वैल्यूज याद रखी, मान लो हमें साइन 18 की वैल्यू पता है और हमसे पूछ लिया सर कॉस 36 की वैल्यू या फिर साइन 36 की वैल्यू हमसे पूछ ली, है ना, तो अब आपको पता होना चाहिए कि साइन 36 की वैल्यू आप साइन 18 से या कॉस 36 से कैसे निकाल सकते हो। आपको ये दोनों याद है ना, जैसे साइन 36 की वैल्यू आप क्या बोलोगे, साइन 36 की वैल्यू हम बोल देंगे sir this is one minus cos square 36, ये साइन स्क्वायर थीटा हो गया और इसका रूट, और कॉस 36 की वैल्यू यहां पटक दो, काम चल गया, साइन 36 आ गया, साइन 36 आ गया तो कॉस 54 आ गया, है ना। और कोई तरीका आप बोल सकते हो क्या? ये वाली वैल्यूज इनकी मदद से निकाली जा सकती है। जैसे आपको साइन 72 की वैल्यू निकालनी है तो साइन 72 कॉस 18 के बराबर है और कॉस 18 को आप डायरेक्टली साइन 18 से निकाल सकते हो। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? Cos 18 degree can be written as 1 minus sine square 18 degree. समझ पा रहे हो? सिंपल सी कहानी है।
ठीक है, क्या ये बात क्लियर है? इसके बाद में सर दो बहुत छोटी छोटी बातें। अब जैसे यहां से आप ऐसे यहां कैसे जाओगे, ये टेन पाई बाई एट है, ये कॉट पाई बाई एट है। कॉट पाई बाई एट क्या होता है sir? Cot pi by eight होता है one upon tan pi by eight, ठीक है, और one upon tan pi by eight बोले तो रूट टू माइनस वन। अब इसको रेशनलाइज कर दो root two plus one upon root two plus one से, तो सर ये वाली पूरी चीज आ जाएगी रूट टू प्लस वन। इसीलिए ये याद करने के लिए बोला, इसकी मदद से ये आ जाएगा, ये अलग से याद रखो ही मत। तो ये जो तीन आपको वैल्यूज दी गई है, इसकी मदद से आप सारा जंजाल बुक, बुक, बुक कर सकते हो। अब आपको प्रैक्टिस या आप जो घर पे जो ये वैल्यूज याद करोगे, पहले तो आपको ये दोनों, ये तीन वैल्यूज याद करनी है, उसके बाद में आपको हर एक की वैल्यू लिखनी है, 18 पर, 36 पर, 54 पर और 72 पर। 18 into one, eighteen into two, eighteen into three, eighteen into four, इन चारों पर साइन कॉस साइन कॉस सबकी वैल्यू लिखनी है। अगर आप वो लिख पाओ मतलब समझ गए, याद हो गया। फिर सर टेन पाई बाई एट पर आपको वैल्यू लिखनी है, उस वैल्यू से आप कॉट पाई बाई एट की भी वैल्यू लिख के दिखाइए, ठीक है। ये चार्ट आपको खुद एक बार वैल्यू का लिख लिख के दिखाना है। तो मतलब सर हमने साइन 18 याद कर लिया और कॉस 36 याद कर लिया। डाउट कभी हो, 45 डिग्री से दोनों एंगल छोटे हैं, 45 से दोनों छोटे हैं, इनका फॉर्मेट जो है वो सेम है, इसमें वैल्यू छोटी आएगी और इसमें वैल्यू बड़ी आएगी, ठीक है। Root five minus one upon four और root five plus one upon four. कई कई बार पता चला ये दोनों याद कर लिया और इसी में ही आपको कंफ्यूजन है कि प्लस साइन किस में आएगा, माइनस साइन किस में आएगा। तो आपको एक छोटा सा आइडिया ये रखना है कि साइन का ग्राफ और कॉस का ग्राफ आपस में 45 डिग्री पे कट करता है और 18 डिग्री पर सर साइन की वैल्यू कम आएगी, कॉस की वैल्यू ज्यादा आएगी, तो ज्यादा वाला प्लस साइन आएगा, माइनस कम वाले के साथ आएगा। ऐसे याद रख सकते हैं, हाँ है ना। और इसको तो मैं नहीं चाहूंगा कि आप याद रखो, बट फिर भी याद रखते हो तो बहुत अच्छी बात है। सर यहां पे 15 डिग्री की बात हो रही है तो 15 को हम कैसे लिखेंगे, दिस इज 45 माइनस थर्टी, ठीक है। यहाँ पे 75 डिग्री की बात हो रही है सर, इसको 45 प्लस 30, सेम यहां पर भी 15, this is 45 minus thirty and 45 plus 30। उसके बाद में use the compound angle formula, use compound angle formula for sine A plus B या साइन ए माइनस बी या टेन ए प्लस बी या टेन ए माइनस बी। ये वैल्यूज आपके सामने लिखी हुई है। बट एक बार इसका दूर से एक बार फोटो जरूर खींच लो आंखों से कि कहीं पर सर ऐसी कोई वैल्यू दिखी तो हमें पता होना चाहिए कि हाँ इसको एक नोन एंगल पे निकाला जाता है, ठीक है, हाँ है ना।
और इसके साथ साथ कुछ और वैल्यूज याद करने के लिए दे रहा हूं, ये वैल्यूज आपको इतनी आसानी से याद नहीं होगी, बट यस लॉग में अगर आपको बेस चेंज करना है, बेस टेन से आपको बेस ई पर लेके जाना है, तो ये होता है मल्टीप्लाइंग फैक्टर, ठीक है। उसके बाद में कुछ values log, log with natural base है और कुछ वैल्यूज रूट की है। ये आपको रूट की चार वैल्यूज पता होनी चाहिए, मेरे ख्याल से इतनी सबको पता है, ये वाली दोनों नहीं पता होती। रूट सिक्स की वैल्यू हम root two into root three से निकाल लेंगे, रूट एट की वैल्यू भी निकाल लेंगे सर, इसको किससे मल्टीप्लाई करके, टू से, टू रूट टू होता है ना, है ना। और रूट नाइन तो चाहिए नहीं, root ten root five into root two आ जाएगा, बस इससे आगे नहीं जाएगा कभी। तो ये रूट वाली वैल्यूज और ये लॉग वाली वैल्यूज आपको याद करनी है। समझ में आया क्या करनी है, याद करनी है। सर ये कहां से आई, कैलकुलेटर से निकाल के लिखी गई है जी, ठीक है, मेमोराइज। सर ये यूज होती है क्या, हाँ जी, ठीक है। आईआईटी जब अपने प्रचंड रूप में आती है तो यूज होती है। एक सवाल आया हुआ था जिसमें न्यूमेरिकल टाइप का सवाल था जिसका आंसर आ रहा था, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का क्वेश्चन था, रूट टेन उसका आंसर आता है। और ऊपर जो इंस्ट्रक्शन थी उस सवाल को भरने की वो ये थी कि फिल रूट टेन आपका आंसर आ रहा है, ध्यान सुनना मेरी बात, और इंस्ट्रक्शन दे रखी थी कि fill the answer, numerical answer up to correct up to two decimal places, कि अपना जवाब दो डेसिमल प्लेसेस, मतलब डेसिमल के बाद में दो प्लेसेस तक सही भरो, और रूट टेन उसका आंसर आ रहा था। आप सोच लो आप रूट टेन की वैल्यू कैसे निकालोगे, हाँ है ना। तो ये सारी की सारी बातें आपको याद करनी है, और याद करने का तरीका पहले भी बता चुका हूं, फिर बता रहा हूं कि सारी वैल्यूज आप अपने सामने रखिए और पूरे out through out the session में आठ महीने या नौ महीने या दस महीने तक आप पढ़ाई करने वाले हो JEE मेंस के पेपर से पहले, देख देख के इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। और जब भी टाइम मिले टहलते टहलते कमरे में एक बार इसको देख लिया, इस्तेमाल कर लिया, फिर आगे बढ़े। क्लियर है दोस्तों, है ना। चलिए जी, सवालों की बौछार थोड़ी बहुत जो आपने सीखा थोड़ा बहुत उस पर सवाल देख लेते हैं, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री क्या है, प्रैक्टिस मांगती है। तो उसके लिए प्रैक्टिस वाली चीज में उतरने से पहले आप क्या करो, आपको फॉर्मूलाज एकदम क्लियर होने चाहिए। जैसे उसने क्या बोला कि साइन 36, अल्फा की वैल्यू साइन 36 है और अल्फा इनमें से किसका रूट है, मतलब आप अल्फा में एक इक्वेशन बना दो। वापस साइन 36 की बात कर रहा है, अब साइन 36 में से कैसे, कैसे निकालूं, मुझे तो कॉस 36 पता है, वापस वही कहानी यही बताया था। अब कॉस 36 क्या होता है वो पता होना चाहिए। Sir this is root five plus one upon four का होल स्क्वायर, और सर यही आपका अल्फा है। मतलब अल्फा में एक रिलेशन बनाना है जो ऐसा दिखाई दे। तो सर कुछ नहीं, यहां से स्क्वायरिंग वगैरह करो, रूट वूट हटाओ, बिंदास। मैंने कहा ठीक है भाई। तो मैंने क्या किया, इसको स्क्वायर किया, ये आ जाएगा वन माइनस, यहां क्या लिखा हुआ है, that is five plus one plus two root five अपॉन सिक्सटीन, है ना, और दोनों तरफ स्क्वायर किया तो रूट हट गया। ये इधर जाएगा सर, ये हो जाएगा sixteen minus six minus two root five upon sixteen. Sir ये लिखा हुआ है ten minus two root five upon sixteen, समझने वाली बात है, सीधा वैल्यू पे कैसे सवाल पूछा गया है। ऊपर नीचे टू से कैंसिल करोगे तो five minus root five whole divided by eight आ जाएगा सर, है ना, अल्फा स्क्वायर। क्लियर है? हम्म। अब आप एक काम कीजिए, ये जो 16 है या फिर ये जो 8 है इसको इधर लेके आओ, तो ये आ जाएगा सर 8 अल्फा स्क्वायर बराबर 5 माइनस रूट फाइव। अब अगर आपको एक स्क्वायरिंग और करनी पड़े तो ध्यान से देखना वहां पे कहीं पे रूट नहीं बच रहा। अगर आपने इसी स्टेप में स्क्वायर कर दिया तो रूट बचेगा। आप एक काम करो, रूट को अकेला कर दो और ऐसे लिख लो। अब दोनों तरफ स्क्वायर कीजिए सर, यहां आ जाएगा 5, यहां आ जाएगा सर 25, ये आ जाएगा सर चौसठ अल्फा की पावर फोर, आठ पांच चालीस माइनस चालीस इंटू दो अस्सी अल्फा स्क्वायर। तो सर ये लिखा हुआ है सिक्सटी फोर अल्फा की power four minus eighty alpha square, ये इधर आएगा सर, ये हो जाएगा प्लस बीस बराबर जीरो। देखते ही पता चल रहा है कि ये पूरा का पूरा फोर से डिवाइड हो रहा है। जैसे ही फोर से डिवाइड करोगे सिक्सटीन अल्फा की power four minus twenty alpha square plus five बराबर जीरो। देख लो कौन सी इक्वेशन ऐसी मैच कर रही है, प्लस फाइव वाली। ऑप्शन डी इज करेक्ट। अबे फोर से डिवाइड किया है, ऑप्शन सी इज करेक्ट। तो देखो कहानी स्टार्ट कहां से हुई, वैल्यू से। अब किसी को अगर ये वैल्यू ही नहीं याद है तो भाई साहब फंस गए ना, या फिर आप कैलकुलेशन में चले गए। दो वैल्यूज आपको याद करने के लिए बोली, आई बिलीव आप उतना कर सकते हैं, है ना। आ जाइए, है ना। एक प्रोडक्ट ऑफ कोसाइन सीरीज होती है जिसमें एंगल डबल हो रहा होता है, ठीक है। प्रोडक्ट ऑफ कोसाइन सीरीज होती है जिसमें एंगल क्या हो रहा होता है, डबल हो रहा होता है, ठीक है। प्रोडक्ट ऑफ कोसाइन सीरीज होती है जिसमें एंगल क्या हो रहा है, डेवलप हो रहा, डबल हो रहा होता है। समझ में आया? एंगल क्या हो रहा होता है जी, डबल हो रहा होता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सर थीटा का डबल टू थीटा, थीटा का double two theta, two theta का double four theta, four theta का डबल एट थीटा, ऐसे करते करते यहां पहुंच गए। लेफ्ट साइड में आपको दो तीन चीजें ध्यान रखनी है। एक तो सबसे छोटा एंगल, सबसे छोटा एंगल से डबल कर रहे हो आप, ऑब्वियसली सबसे छोटा एंगल है theta. Total number of terms कितनी है? नंबर ऑफ टर्म्स है सर एन। कुछ लोगों को यहाँ पर पावर में टू की पावर एन माइनस वन देखकर लगेगा कि power sir total number of terms n नहीं है, एन माइनस वन है, तो गलत जवाब। सर यहाँ पर लिखा हुआ है टू की पावर जीरो से स्टार्ट होकर आप एन माइनस वन तक गए हो, तो जीरो से जब आप एन माइनस वन तक जाते हो तो sir total number of term जो है वो एन होती है। ठीक है, अब सर इसको पूरे को पूरे को आपको यहाँ फिल करना है। समझ में आया? साइन के अंदर जो सबसे बड़ा एंगल है उसका जस्ट दुगना, या साइन टू की पावर एन थीटा, टू की पावर एन अलग और साइन थीटा अलग। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको एक छोटा सा सवाल दिया, जैसे cos theta, cos theta by two, cos theta by four, cos theta by eight and cos theta by sixteen. मैंने पूछा ये कितना होगा, समझ में आया कि नहीं समझ में आया? मैंने पूछा ये कितना होगा। अब इसमें जो जनरली बच्चों से मिस्टेक होती है वो मिस्टेक ये होती है कि बच्चे लास्ट एंगल में कि बोले सर ये सीरीज ऐसे लिखी हुई है, लास्ट एंगल के बेसिस पे इसको याद कर लेते हैं। नहीं जी, आपको लास्ट एंगल के बेसिस पे याद नहीं करना है इसको, आपको स्मॉलेस्ट एंगल के बेसिस पे याद करना है। जैसे अगर इस सीरीज में बात करूँ तो डबल कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, सबसे छोटा एंगल कौन सा है? सबसे छोटा एंगल सर ये वाला है। कैसे पता आपको? क्योंकि इसका डबल ये हुआ, इसका डबल ये हुआ, इसका डबल ये हुआ, इसका डबल ये हुआ। समझ में आएगा नहीं समझ में? तो दो तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है, that is smallest angle, smallest angle है सर थीटा अपॉन सिक्सटीन, और नंबर ऑफ टर्म्स टू की पावर फोर, टू की पावर थ्री, टू की पावर टू, टू की पावर वन, टू की पावर जीरो, एक दो तीन चार पांच, एन की वैल्यू है जी पांच। अब जरा देखना आंसर कैसे लिखना है। साइन के अंदर टू की पावर में number of terms multiplied by सबसे छोटा एंगल, ना कि सबसे पहले वाला एंगल, सबसे छोटा, that is theta upon sixteen. समझ में आएगा नहीं समझ में आया? साइन के अंदर theta upon sixteen whole divided by two की पावर फाइव और साइन के अंदर थीटा अपॉन सिक्सटीन। ठीक है, इसको कैंसिल करोगे सर ये आ जाएगा आपके पास में टू, तो न्यूमरेटर के अंदर लिखा हुआ है सर आपके पास में साइन टू थीटा। क्लियर है? ऐसे आपको याद रखना है जी ये सीरीज आई कहां से, बहुत ही सिंपल सी कहानी है। इसमें टू साइन थीटा से मल्टीप्लाई और टू साइन थीटा से डिवाइड कर दो, तो ये क्या बन जाएगा सर, ये बन जाएगा साइन टू थीटा। अब सर एक टू और एक टू और, ये क्या बन जाएगा सर, ये बन जाएगा साइन फोर थीटा। अब इन दोनों को क्लब करने के लिए एक टू और और एक टू और, ये क्या बन जाएगा सर, ये साइन एट थीटा। ऐसे एक बार अगर आपने मल्टीप्लीकेशन स्टार्ट कर दी तो ये इकट्ठा होता जाएगा, बट आपको फॉर्मूला ऐसे याद रखना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये वाला सवाल है JEE Maths में पूछा गया, जल्दी से बता दीजिए प्लीज। ठीक है, हाँ इसी का एक सिंपल सा एग्जाम्पल है जो मैंने आपको अभी करवाया, उसी के ही बेसिस पे एक एग्जाम्पल और पूछ रहा हूं।
और जितनी प्रैक्टिस हो सके उतनी प्रैक्टिस आप कीजिए प्लीज। अलग अलग रिसोर्सेज आपके पास में होने चाहिए, आपके पास में Arjuna के नोट्स हैं, और प्रैक्टिस कीजिए क्योंकि वहां पे फॉर्मूला अप्लाई करना सीखा है। जैसे मैंने तो क्या किया, सिर्फ sine C plus sine D का फॉर्मूला बता दिया। अब मान लो अब कभी ऐसी सिचुएशन आ जाए cos seven theta minus cos six theta, तो आपको पता होना चाहिए कि फॉर्मूला लगेगा कैसे, cos C minus cos D वाला। हाँ सर आपने बताया था minus two sine C plus D that is thirteen theta upon two, sine C minus D that is theta upon two. अब जब तक ये आप काम करोगे नहीं तब तक आपको ये फॉर्मूले सिर्फ दिमाग के अपर लेयर में घूमते जाएंगे, लोअर लेयर में ये कभी आएंगे ही नहीं। तो ये आपको खुद करके देखने हैं, ठीक है, है ना। बट यस, बेसिक इंटेंस तो ये है, इंटेंशन तो ये है कि पहले आपको पता होना चाहिए कि फॉर्मूला लगेगा क्या। क्या मेरी बात समझ में आती है? चलिए, इसमें यहां से लेकर ये कॉस वाली टर्म्स पे आपको ध्यान देना है, ये एक एक्स्ट्रा टर्म है, ये कैंसिल होने के लिए बैठी है, इसकी टेंशन आप ना लीजिए। तो मैं अगर देखूं तो एंगल यहां से डबल हो रहा है, समझ में आया, यहां से डबल हो रहा है। सबसे छोटा स्मॉलेस्ट एंगल कौन सा है? स्मॉलेस्ट एंगल है सर ये पाई अपॉन टू की पावर टेन। समझ में आएगा नहीं समझ में आया? और नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं? तो टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर करते करते टू की पावर टेन तक गए। नंबर ऑफ टर्म्स कुछ लोगों को ये आठ दिखाई देती हैं, सर दस में से दो घटा दो आठ टर्म होगी। नहीं जी, आप अगर फाइनल माइनस इनिशियल करो तो हमेशा उसमें प्लस वन किया करो। तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स है नाइन, ठीक है। तो ये हो गया सर नाइन। इस पूरे का जवाब आ जाएगा साइन के अंदर टू की पावर में number of terms multiplied by smallest angle whole divided by two की पावर में नंबर ऑफ टर्म्स साइन के अंदर, मतलब इसको यहां लिख दो और थीटा ये जो सबसे छोटा एंगल है उस पर साइन की वैल्यू यहां रख दीजिए। और ये जो एक्स्ट्रा टर्म है सर इसको यहां पर उसने दे रखा है ताकि ये कट पिट जाए, कैंसिल हो जाए। तो ये और ये पूरा गया है ना, और सर ये और ये गया, साइन पाई बाय टू होता है सर वन, और यहां बचेगा टू की पावर नाइन। टू की पावर नाइन कितना होता है सर? एक बटे पांच सौ बारह, क्योंकि टू की पावर टेन होता है एक हजार चौबीस। ऑप्शन बी इज करेक्ट, सही है। चलिए जी, इसके बाद में अब आते हैं हम साइन और कोसाइन सीरीज पर, ठीक है। और ये सीरीज भी बहुत इफेक्टिवली यूज हो जाती है कई बारी, ठीक है, इसको भी ध्यान रखना है, ठीक है। इन सीरीज में खास बात क्या है, ये साइन और कोसाइन दोनों की सीरीज है, एंगल्स एपी में है। ध्यान से देखोगे तो जो एंगल्स है वो किसमें है, एंगल्स जो है वो एपी में है। ये अल्फा है, फिर अल्फा प्लस बीटा है, अल्फा प्लस टू बीटा है, ऐसे करते करते alpha plus n minus one beta है। जो अब की बार एंगल्स है वो किसमें है, एपी में। तो साइन और कोसाइन की series with angles in AP.
ये आपके सामने लिखे हुए हैं, ठीक है। और सेम ये पूरी साइज साइन की सीरीज है, ये कोसाइन की सीरीज है, इसमें भी एंगल एपी में है, ठीक है। इसमें इन दोनों ही सीरीज में आपको क्या चीजें देखनी चाहिए? सो सबसे पहले आप देखोगे that is first angle. First angle मतलब sir alpha, common difference of angles, angles का कॉमन डिफरेंस कितना है। अल्फा में आपने बीटा जोड़ा, बीटा में फिर आपने मतलब अल्फा प्लस बीटा में फिर बीटा जोड़ा, तो एंगल कॉमन डिफरेंस है बीटा। और नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, क्योंकि ये पहले तो आपको विजुअलाइज देखते ही पता चल जाएगा कि साइन की सीरीज है, एंगल एपी में है, मतलब डायरेक्ट फॉर्मूला लगेगा। अब वो डायरेक्ट फॉर्मूला कैसे लगाना है मैं उसकी बात कर रहा हूं। तीन चीजें आपको पता होनी चाहिए, one is first angle, another is common difference of the angles, जो एंगल है उनका कॉमन डिफरेंस, और number of terms is N. क्योंकि ध्यान से देखो अल्फा पहली टर्म है, कॉमन डिफरेंस बीटा है, तो अगर मैं आपसे इसकी टी एन पूछूं तो आप यही बोलोगे alpha plus n minus one into beta, वही तो लिखी हुई है। और ये टी एन है मतलब एनथ टर्म है। तो आपने ये तीन चीजें निकाल ली, समझने वाली बात है, ध्यान सुनना। उसके बाद में आपको इसमें वैल्यू पुट करनी है। मजे की बात यह है कि इनका दोनों का ये वाला पार्ट सेम है, चाहे सीरीज साइन की हो चाहे कोसाइन की हो, ये वाला पार्ट दोनों में क्या आएगा, सेम आएगा। Sine n beta upon two divided by sine beta upon two, यही सेम आएगा। और सर अगर साइन की सीरीज है तो यहां साइन, अगर कोसाइन की सीरीज है तो सिर्फ यहां कॉस। समझे कि नहीं समझे? क्या मेरी बात समझ में आती है? बोलो। हाँ बेटा, याद करना है, नंबर ऑफ टर्म्स आर एन। क्या होता है sir? Sine n beta upon two divided by sine beta upon two. यहां पे अगर साइन की सीरीज है तो साइन, कॉस की सीरीज है तो cos, alpha plus n minus one beta upon two, alpha plus n minus one beta upon two आएगा, है ना। मतलब जो आपका टी एन होता है ना, यही लास्ट वाला एंगल यहां लिखा जाएगा, बस बीटा की जगह बीटा अपॉन टू आएगा। इनफैक्ट इस पूरे फॉर्मूले में ध्यान से देखो, राइट साइड में जहां जहां पर बीटा है वो बीटा अपॉन टू ही है, ठीक है। तो कैसे याद किया कि सर जो भी हमारा लास्ट एंगल होगा, मतलब जो टी एन होती है, alpha plus n minus one, beta की जगह बीटा अपॉन टू रख दिया। इसके साथ सर ऊपर एक साइन की टर्म आएगी sine n beta by two, और नीचे लिखा होगा साइन बीटा बाई टू।
ठीक है, हाँ है ना। अगर सीरीज कॉस की हुई तो साइन की जगह बस यहाँ कॉस लगा देना, ठीक है जी। चलिए इसका एक एप्लीकेशन देखते हैं। ये रहा आपके सामने सवाल, आपको इसका जवाब बताना है, ठीक है। सिंपल सिंपल, हम एप्लीकेशन का पार्ट सीधा डायरेक्ट देख रहे हैं, क्योंकि जब ट्रिग्नोमेट्री अगर यूज होगी, जैसे आप सोच रहे हो ट्रिग्नोमेट्री अगर इंटीग्रेशन में यूज होगी तो आपको ये फॉर्मूलाज पता होने चाहिए, साइन थ्री थीटा का फॉर्मूला, टेन थ्री थीटा का फॉर्मूला, हाफ एंगल, कन्वर्जेंस। बस अगर आप इसकी बहुत अच्छे लेवल की प्रैक्टिस करते हो तो वो आपका एक प्लस पॉइंट है। बट हाँ, आप इसको यूजेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हो, जैसे एक सवाल मैं बनाऊं ट्रिग्नोमेट्री का ही बनाऊं तो उसमें तो सर कुछ भी लगा सकता हूं, बट एक ट्रिग्नोमेट्री का इस्तेमाल हो किसी दूसरे सवाल में तो वो एक नॉमिनल सा इस्तेमाल होता है जो कि आप इन फॉर्मूलाज को याद करके बहुत अच्छे से कर सकते हैं। जैसे मैंने देखा कि ये सारे के सारे एंगल्स एपी में है, ठीक है, हाँ है ना, दिख रहा है आपको? अरे बोलो सर, अगर हम इसको बोले दिस इज थीटा, समझने वाली बात है, तो ये क्या लिखा हुआ है sir, this is three theta, this is five theta and this is seventeen theta, है ना। कॉस की सीरीज है। तीन चीजें आपने आइडेंटिफाई करने के लिए बोली थी, that is alpha first angle जो कि थीटा है, जिसको आप पाई बाय नाइनटीन भी बोल सकते हो। फिर आपने बोला beta, that is common difference of the angles, तो थीटा से आप थ्री थीटा पे गए, थ्री थीटा से फाइव थीटा पे गए, तो कॉमन डिफरेंस कितना है, that is two theta, two pi by nineteen. फिर मैंने आपसे लास्ट चीज पूछी, that is number of terms, number of terms कितनी होंगी। तो सर ये देख लो, वन थ्री फाइव सेवन ऐसे करते करते सेवनटीन तक गए हो, इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है? नहीं समझ में आता तो आप एपी का फॉर्मूला लगा लो। सर एपी की लास्ट टर्म सेवनटीन है, पहली टर्म वन है और कॉमन डिफरेंस इसमें टू है, तो a plus n minus one into d, तो सर ये आ जाएगा टू एन माइनस वन बराबर सत्रह, इधर जाएगा सर अठारह बराबर टू एन, एन की वैल्यू आ गई बेटा नाइन। नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, नाइन, है ना, ठीक है। अब बात आती है सर सीरीज कोसाइन की है, तो हम जानते हैं सर यहां आएगा साइन एन, एन मतलब number of terms into sir beta आपने जरूर लिख लिया बट इस्तेमाल बीटा बाई टू ही होता है, तो बीटा बाई टू कितना हो जाएगा sir, that is pi upon nineteen, है ना। तो यहां पर मैं जो लिख रहा हूं, यहां लिख रहा हूं बीटा अपॉन टू और वो हो जाएगा पाई अपॉन नाइनटीन, क्योंकि बीटा हमारे पास में टू पाई बाई नाइनटीन है। और सर यहां पर टर्म किसकी आएगी, साइन बीटा बाई टू की। अब सीरीज अगर कॉस की है तो यहां कॉस आएगा alpha, alpha that is pi by nineteen plus n minus one, number of terms nine है, एन माइनस वन हो जाएगा eight into beta by two that is pi upon nineteen.
अब इसको सॉल्व कर लीजिए सर, इसको क्या कर लीजिए आप, सॉल्व कर लीजिए। तो बेसिकली सर ये क्या लिखा हुआ है, eight pi upon nineteen plus pi upon nineteen, this is nine pi upon nineteen. और यहां लिखा हुआ है sir sine of nine pi upon nineteen, और नीचे लिखा हुआ है sir sine of pi upon nineteen. समझने और देखने वाली बात यह है दोस्तों कि ट्रिग्नोमेट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से कभी भी आपको साइन थीटा या sine theta into cos theta दिखे तो तुरंत टू से मल्टीप्लाई, तुरंत टू से डिवाइड करो, और इस चीज को आप sine theta into cos theta को sine two theta upon two लिख दो, है ना। तो sine theta into cos theta, मैं इसको क्या लिखूंगा, this is sine of two theta. ये जो थीटा चल रहा है नाइन पाई अपॉन नाइनटीन, इसका double that is eighteen pi upon nineteen, और डिवाइडेड बाय सर यहां पर आ जाएगा टू और यहां आ जाएगा sine of pi upon nineteen. मैंने sine theta into cos theta को sine theta into cos theta को sine two theta upon two लिखा है, कोई दिक्कत? अब ट्रिग्नोमेट्री में जो बेसिक सवाल होते हैं उसमें एक जो थॉट प्रोसेस है वो उनका बहुत जोरदार चलता है, दैट इज एक जो थॉट, थॉट प्रोसेस है वो बहुत जोरदार क्या चलता है, वो थॉट प्रोसेस है कि एंगल्स का अलग अलग रूप आपको दिखाई देगा। जैसे बच्चे डर जाएंगे सर ये क्या है, कुछ नहीं, दोनों को जोड़ कर देखो पाई आ रहा है, मतलब कि ये वाला जो एंगल है ना, इस एंगल को मैं pi minus pi upon nineteen लिख सकता हूं, और sine pi minus theta sine theta ही होता है सर, और ये और ये कैंसिल हो गया सर, ये आंसर आ जाएगा हाफ। समझ में आया? तो ये आपके पास में सीरीज का मैंने एक एप्लीकेशन दिखाया, आपको ये फॉर्मूलाज याद करने हैं, लिख लिख के देखिएगा जरूर। ऑल्दो सीरीज भी बहुत कम यूज होती है बट आपको पता होनी चाहिए। Next is graph of trigonometric function. Yes, छह फंक्शंस हैं और छह के छह आपको ग्राफ पता होनी चाहिए, डोमेन भी पता होनी चाहिए, रेंज भी पता होनी चाहिए, सारी बातें आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहले y बराबर sin x की मैं बात करूंगा। सर sin x का फंक्शन ऑब्वियसली सर हमें फिजिक्स केमिस्ट्री सब जगह ही बताया जाता है, ये तो शायद ऐसा शेप बनती है सर इसकी, है ना, हाँ चलता जाएगा ऐसे। इसमें जो मैक्सिमम वैल्यू होती है तो दिस वैल्यू इज वन, और ये जो मिनिमम वैल्यू होती है this value is minus one. ये मैक्सिमम वैल्यू आती है सर पाई बाय टू पर, ये वैल्यू आती है जीरो पर, ये आती है पाई पर, ये वाली वैल्यू आती है सर थ्री पाई बाय टू पर, ये वाली वैल्यू आती है टू पाई पर, ऐसे चलता जाता है, ठीक है। ये माइनस पाई बाय टू पर, ये माइनस पाई पर, ऐसे चलता जाएगा। साइन एक्स की जो डोमेन होती है दैट इज आप कोई भी एंगल रख दीजिए इसमें x belongs to R. Range की अगर मैं बात करूं तो इसकी वैल्यू माइनस वन से लेकर वन के बीच में रहती है, है ना, ये आपको पता होना चाहिए, बना बना के देखो। सेकंड वाले पे हम आते हैं सर, y बराबर cos x का ग्राफ है।
कॉस एक्स का ग्राफ कैसे बनता है सर? कॉस एक्स का ग्राफ बनेगा, बस इस साइन वाले ग्राफ को 90 डिग्री पीछे की तरफ खिसका दो या आगे की तरफ, सॉरी पीछे की तरफ खिसका दो, ऐसा चलता जाएगा सर ऐसे, ठीक है। हाँ, इसकी जीरो पर वैल्यू वन आती है, पाई बाय टू पर जीरो आती है, पाई पर वैल्यू माइनस वन आती है, थ्री पाई बाय टू पर जीरो आती है, फिर से टू पाई पर वैल्यू जो है इसकी वन आती है। ये मैक्सिमम वैल्यू इसकी वन है और मिनिमम वैल्यू इसकी माइनस वन है। कॉस वापस इसकी डोमेन है x belongs to R, range इसका ग्राफ वापस से माइनस वन और वन के बीच में ही झूलता रहता है, ठीक है। साइन कॉस का ग्राफ हो गया, ठीक है, हाँ है ना। और टेन कॉट का ग्राफ बनाना था आपको, आ जाइए। फिर तीसरा जो ग्राफ हो गया आपके पास में, दैट इज वाई बराबर टेन एक्स का। टेन एक्स वाले ग्राफ को आप ऐसे याद रखो, this is sine x upon cos x, ठीक है। अब की बार इसकी जो डोमेन होगी ना, सारे रियल नंबर्स, बस डिनोमिनेटर कब जीरो होता है, तो कॉस की वैल्यू जीरो होती है सर, कॉस की वैल्यू जो है वो जीरो होती है कब, जब odd multiples of pi by two लो, तो डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए, तो odd multiples of pi by two आप इसकी डोमेन में से हटा दीजिए, ये वाले आप एंगल्स नहीं रख सकते, ठीक है, हाँ है ना। अब इसका ग्राफ बनता कैसे सर, पाई बाय टू के ऑड मल्टीपल्स पे डॉटेड वर्टिकल लाइन खींच दो, पाई बाय टू के ऑड मल्टीपल्स पे डॉटेड वर्टिकल लाइन खींच दो, ऐसे, ठीक है, हाँ है ना। और उसके बाद में सर ये शेप ऐसे जाएगी, ठीक है। ये डॉटेड वर्टिकल लाइंस आपने कहा खींची है पाई बाय टू के ऑड मल्टीपल्स पे, ये पाई बाय टू है, ये पाई है, ये थ्री पाई बाय टू है, ये जीरो है, ये माइनस पाई बाय टू है, ये माइनस पाई है, ये minus three pi by two है। और अगर मैं इसकी रेंज की बात करूं, दैट इज वाई की वैल्यूज, तो y बिलोंग्स टू आर, पूरा वाई एक्सिस ये कवर करता है, ठीक है। अब आ जाइए इधर, जो अगला ग्राफ है आपके पास में, हाँ सारा आपको याद रखना है भैया। सर सवाल इस पे आएगा कि नहीं आएगा, अब आप प्रिसाइज जाना चाहते हो, ऐसे तो मैं बोल दूं टेन एक्स का ग्राफ बहुत रेयरली यूज होता है, ठीक है, हाँ है ना, बट साइन कॉस के ग्राफ तो यूज होंगे ही होंगे, टेन कॉट के भी यूज होते हैं। तो ये सब बेसिक इंफॉर्मेशन है, आपको पता होनी चाहिए। अब जब आप अपना पाप धोने निकले ही हो, ठीक है, जब आप, आप धोने निकले हो तो इसमें ये क्या सोच रहे हो कि ये यूज होता है कि नहीं, सारा सर एक जगह लिस्ट कर लेते हैं कि ये, ये हमें पता होना चाहिए, उसमें कोई कमी नहीं आनी चाहिए। सर ये लिखा हुआ है cos x upon sin x। वापस इसका जो डिनोमिनेटर है समझने वाली बात है कि sin x कहां कहां जीरो होता है। सर sin x zero होता है एनी मल्टीपल ऑफ पाई पर, ठीक है, any multiple of pi, pi रख दो, टू पाई रख दो, जीरो रख दो, इन सब पे ये जीरो होता है। तो सारे रियल वैल्यूज चलेंगे, बस डिनोमिनेटर जिस पे जीरो हो रहा है वो हटा दो। और अगर मैं इसकी रेंज की बात करूं तो इसकी रेंज आएगी y belongs to r। Same अब की बार आप डॉटेड वर्टिकल लाइन वहां खींचोगे जहां पर ये वाली चीज आ रही है, जो आपने हटाए थे उन पे डॉटेड वर्टिकल लाइन खींचनी होती है, ठीक है। तो यहां पर हम क्या करेंगे, डॉटेड वर्टिकल लाइन खींच देंगे। कहां कहां पर, एक तो जीरो पर, जीरो पर तो खुद है ही सर, एक पाई पर, एक टू पाई पर, फिर इस तरफ जाओगे सर ये हो जाएगा माइनस पाई पर। ये ग्राफ आया कहां से वो सारी बातें हम बाद में करेंगे, अभी इसको याद रखने का काम करो भैया। इसमें जो कुर्सियां हैं वो पलट जाएंगी, ठीक है, है ना, इसमें जो कुर्सियां हैं वो थोड़ी पलट जाएंगी। ये कॉट एक्स का ग्राफ ऐसे चलता ही रहता है, ठीक है। कोई बात परेशान कर रही है? याद करने का तरीका बार बार बना बना के देखो, बार बार बना बना के देखो। जैसे इतना तो आपको पता होना चाहिए कि ये कहां पर जीरो होता है, वो सारे के सारे डोमेन में से हटा दो, डॉटेड वर्टिकल लाइन। अब आप देख सकते हो, <clears throat> ठीक है, ये वाली जो चीज है जीरो से लेकर पाई बाय टू में, अब थोड़ा अब बनाने के तरीके पे जाओगे तो आपको पता होना चाहिए अगर आप डिक्रीजिंग आता है, हाँ ये पूरा का पूरा क्या आता है, डिक्रीजिंग आता है, तो ये ग्राफ ऐसे घटता हुआ बनेगा हमेशा, क्योंकि आपको पता है कॉट एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, minus cosec square of x, और टेन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, sec square of x. Sec x का स्क्वायर हो रहा है तो स्क्वायर है तो पॉजिटिव है, इसमें कॉसेक एक्स का स्क्वायर तो हो रहा है बट आगे माइनस साइन लगा हुआ तो डिक्रीजिंग आता है, तो ये डिक्रीजिंग चलेगा ऐसा और ये ऐसे इंक्रीजिंग चलेगा, ठीक है, है ना। पांचवा छठा बचा उसको भी क्यों छोड़े, है ना। सो that is y बराबर कॉसेक एक्स, है ना, या पहले एक काम करते हैं सेक एक्स की बात कर लेते हैं। सेक एक्स होता है sir one upon cos x, तो वापस इसमें भी वो वाली वैल्यूज आपको हटानी पड़ेगी जहां पर कॉस जीरो होता हो, that is odd multiples of pi by two, है ना। और रेंज की अगर मैं बात करूं तो रेंज आ जाएगा इसका माइनस इंफिनिटी से माइनस वन, यूनियन वन से लेकर इंफिनिटी। अब इसका ग्राफ बनाने के लिए एक टेक्निक मैं आपको छोटी सी बताता हूं। आप क्या करो, पहले कॉस एक्स का सपोर्टिंग ग्राफ बना लो। कॉस एक्स का कैसा ग्राफ बना लो, सपोर्टिंग। एक ढांचा तैयार कर लो जिसमें आप कॉस एक्स का ग्राफ बनाने वाले हो।
ठीक है। और सर जो आपने वैल्यूज हटाई है उन पे भी डॉटेड वर्टिकल लाइंस आएंगी, पाई बाय टू, फिर ऐसे थ्री पाई बाय टू टाइप्स की, ठीक है। अगर मैं कॉस एक्स का ग्राफ बनाने जाऊं तो कॉस एक्स का ग्राफ बनेगा सर ऐसा, ऐसा, ठीक है, हाँ है ना, क्लियर। हम ग्राफ बना रहे हैं सेक एक्स का, तो जरा देखना ये कटोरी ऐसे उल्टी रखी हुई है, है ना, ऐसे रखी हुई है, इसको पलट दीजिए। When I से पलट दीजिए मतलब अब ये ऐसी हो जाएगी, ठीक है। अब ये कटोरी जो ये वाला पार्ट है ये एक्स एक्सिस के नीचे है, देखो ये एक्स एक्सिस के ऊपर था तो इसका ग्राफ ऊपर गया, ये एक्स एक्सिस के नीचे है तो इसका पार्ट यहां जाएगा ऐसे, ठीक है। ये वापस से एक्स एक्सिस के नीचे है तो सर ये ऐसे जाएगा, ठीक है। यहां पर एक डॉटेड वर्टिकल लाइन आने वाली है। फिर सर ये वाला पार्ट जो है ये ऐसे एक्स एक्सिस के ऊपर फिर से चला जाएगा। अब उसके बाद में इसको हटा लो, इसका कोई रोल नहीं है, ये सिर्फ सपोर्ट सिस्टम था, ये हट गया पूरा। This is the graph of sec x. ये वाली वैल्यू आप बोल सकते हो sir pi by two, this value is pi, this value is zero, ये वाली वैल्यू जो है वन है, ये वाली वैल्यू माइनस वन है। ग्राफ वन से ऊपर है और माइनस वन के नीचे है, तो रेंज हो गया सर वन से इंफिनिटी या माइनस इंफिनिटी से माइनस वन, ठीक है। Similarly you can draw the graph of cosec x. Y बराबर कॉसेक एक्स का भी ग्राफ आप ऐसे ही बना सकते हो, जो कि होता है वन अपॉन साइन एक्स। अब आपको सर इसमें भी सारे वो एक्स हटाने पड़ेंगे जो कि साइन एक्स को जीरो बना देते हैं, that is any multiple of pi, क्योंकि इसका डिनोमिनेटर देखो, जिस जिसका डिनोमिनेटर सेम है उस इसकी डोमेन सेम है। जो डोमेन सेक एक्स की आई, जो डोमेन सेक एक्स की आई वही डोमेन टेन एक्स की है। रीजन क्यों? क्योंकि दोनों का डिनोमिनेटर सेम है। जो डोमेन कॉसेक एक्स की आ रही है वही डोमेन कॉट एक्स की भी है। रीजन बीइंग क्योंकि दोनों का डिनोमिनेटर सेम है and that denominator is sine x. मेरे ख्याल से बात समझ में आती है। अगर रेंज की बात करें तो इसकी रेंज भी यही होगी, ठीक है, रेंज इसकी सेम है। जो दो ग्राफ मैंने एक ही स्क्रीन पे बनाए हैं उनकी रेंज सेम है, है ना। साइन कॉस की रेंज सेम होती है, टेन कॉट की रेंज सेम होती है, सेक कोसेक की रेंज जो है वो सेम होती है। अब इसका ग्राफ कैसे बनाओगे? वही ढांचा, इसको थोड़ा छोटा बना लेते हैं।
ठीक है, एक बार साइन एक्स का सपोर्टिंग रोल यहाँ पर ले आओ। ठीक है, अब वापस वही कटोरी सिस्टम, ये ऐसे बना हुआ है तो इसका रेसिप्रोकल ऐसे जाएगा, ये ऐसे बना हुआ है तो सर इसका रेसिप्रोकल ऐसे जाएगा, ये ऐसे बना हुआ है तो इसका रेसिप्रोकल सर ऐसे आएगा, ये ऐसे बना हुआ है सर इसका रेसिप्रोकल ऐसे आएगा। अब ये जो ढांचा है इसको हटा दीजिए प्लीज, इसका कोई रोल नहीं है। ठीक है, है ना। Again these values are pi, two pi, this is zero, this is minus pi, ये वाली वैल्यू है सर पाई बाय टू, इस पर ये वाली जो वैल्यू आ रही है दिस इज वन, ये वाला पॉइंट माइनस वन। ये कॉसेक एक्स का ग्राफ हो गया, रेंज वापस से सेम आ रही है। एस एम जे लिखकर भेजिएगा प्लीज। तो मैंने ये कहां बोला कि कोसेक एक्स की जो रेंज होती है वही सेक एक्स की रेंज होगी। गजब के लोग हो यार, है ना। क्या ये बात क्लियर है? तो सर ये भी ग्राफ्स आपको पता होने चाहिए। ट्रिग्नोमेट्री के छह ग्राफ है बेसिक वाले, ये आपको एकदम पता होने चाहिए। ठीक है, है ना। और सारी की सारी जो रेंज डोमेन है वो सारी मैंने एक साथ भी लिख दी है। सारी जो रेंज डोमेन है, जैसे इन दोनों की जो डोमेन है वो आर और रेंज है माइनस वन से वन। इन दोनों की जो डोमेन रेंज है, अच्छा टेंजेंट यहां पर है, कॉट यहां पर है, ठीक है, हाँ ध्यान रखना, टेन यहां है, कॉट यहां है, कॉसेक और सेक यहां पर है। इनके पूरे पूरे नाम लिखे वहां पे ध्यान रखना। कॉसेक का पूरा नाम होता है कोसिकेंट, सेक का पूरा नाम होता है सीकेंट। रेंज ये लिखी हुई, डोमेन ये लिखी हुई। आप चाहो तो इसको भी ध्यान रख सकते हैं, वरना मैंने रेंज डोमेन इसके साथ भी लिखवा दी। नेक्स्ट इज सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि बहुत इफेक्टिवली यूज होगा, that is range of trigonometric functions, और वो भी किस प्रकार का, a cos x plus minus b sin x वाला, a cos x plus minus b sin x वाला, प्लस हो या माइनस हो, इस प्रकार की जो फंक्शंस होते हैं इनकी रेंज होती है minus under root of a square plus b square से लेकर plus under root of a square plus b square. ठीक है, ये रेंज आपको याद रखनी है। इसमें सोचने और समझने वाली बात क्या है कि कभी आपके सामने ऐसा कोई फंक्शन आए a cos x plus minus b sin x, तो इसका रेंज आप ये बताने से पहले, ठीक है, चेक दीज थ्री पॉइंट्स, ठीक है, या चेक दीज टू पॉइंट्स, दोनों की पावर वन वन होनी चाहिए और दोनों में एंगल सेम होना चाहिए, एंगल शुड बी सेम।
है ना? समझ में आएगा नहीं समझ में आया? दोनों में की पावर क्या होनी चाहिए? वन वन। कॉस की पावर वन अंदर कोई एंगल, साइन की पावर वन अंदर कोई एंगल, और दोनों में एंगल सेम होना चाहिए। उसके बाद में आप ये फॉर्मूला लगा सकते हो। ए और बी कौन है sir? These are the coefficients, ठीक है। ए और बी कौन है? साइन और कॉस के कोफिशिएंट्स है। क्लियर है ये वाली बात? अब जैसे सर इसका एप्लीकेशन क्या है, एप्लीकेशन पे अगर मैं आऊं, जैसे ये चार सवाल इसके एप्लीकेशन पे हम डाल देते हैं, ठीक है, हाँ है ना, ये चार सवाल इसके एप्लीकेशन पे डाल देते हैं। जैसे मैं पहले वाले सवाल की बात करता हूं, ये तो देखते ही पता चल रहा है सर, है ना। आ जाइए, जो ये पहले वाला सवाल है ये दे रखा है सर y बराबर three cos theta minus four sine theta. अभी ये जो प्लस सिक्स है इसको इग्नोर करके चलिए, है ना, ठीक है। आपको फॉर्मूला याद हो गया ना कि एंगल सेम देखने हमें, एंगल सेम देखने, बीच में प्लस माइनस हो, इसकी रेंज ये लिखी हुई है। आती कहां से है वो भी बता देता हूं, एक नए तरीके से बताऊं क्या, संभाल लोगे तो। वेक्टर बना लो और क्या है, वेक्टर से कर सकते हो सर, रहने दो वेक्टर वेक्टर कहीं पे, ये लो v1 vector a i cap plus b j cap और v2 vector is cos x i cap plus sin x j cap. थोड़ा आप वो कर लेते हैं ना, माहौल बना लेते हैं। कितने लोगों को ये पता है कि दो वेक्टर्स, <laughs> सर हमें ट्रिग्नोमेट्री तो आती नहीं, आप वेक्टर पे ले गए। दो वेक्टर्स का डॉट होता है v1 dot v2 cos theta. संभाल लोगे इससे, है ना। अच्छा, what is v1 dot v2? ऐसे दो वेक्टर्स का डॉट क्या होता है सर? वो होता है a cos x plus b sin x। ध्यान से देखना। What is mod of v1 vector? Under root of a square plus b square. And what is mod of v2 vector? Cos square x plus sin square x, that is 1 into sir ये आ जाएगा cos theta. अब अगर मान लो मैं इस पूरे की आपसे मैक्सिमम वैल्यू पूछूं तो a cos theta, a cos theta नहीं है यहाँ पे x है, ठीक है। तो a cos x plus b sin x है, यहां पर a square plus b square ये तो फिक्स है, यहां पे cos theta है। मैक्सिमम वैल्यू के लिए सर इसको वन कर दो तो सर इसकी मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी a square plus b square. अगर मैं इसकी मिनिमम वैल्यू की बात करूं तो सर इसको आप मिनिमाइज कर सकते हो, कॉस की मिनिमम वैल्यू होती है माइनस वन, तो जब यहां पे माइनस लगाओगे तो ये लो, तो मिनिमम से लेकर मैक्सिमम ये लिखा हुआ।
आया ना? दो वेक्टर मानने हैं आपको, कोफिशिएंट से एक वेक्टर बना लो A I cap B J cap, और एक साइन एक्स कॉस एक्स से वेक्टर बना लो। अब v1 dot v2 का डॉट प्रोडक्ट का फॉर्मूला जो आपको फिजिक्स में बताया गया है, क्योंकि मैंने तो बताया नहीं है भाई, वो ये होता है v1 dot v2 a cos x plus b sin x, ये लिख दिया। मॉड ऑफ v1 क्या हो जाएगा, root of a square plus b square. Mod of v2 क्या हो जाएगा, दैट इज वन, क्योंकि इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर वो तो वन ही होगा, रूट लोगे तो वन, और ये आ गया कॉस थीटा। अब ये वाली चीज इसके बराबर है, इसको मैक्सिमाइज करना मतलब इसको मैक्सिमाइज करना, तो कॉस थीटा की मैक्सिमम वैल्यू वन तो ये बचा, कॉस थीटा की मिनिमम वैल्यू माइनस वन तो ये बचा, वही तो लिखा हुआ है ना। अब चाहो तो आप ऐसे प्रूव कर लो, वरना इसका ट्रिग्नोमेट्री का भी रास्ता है भाई, वेक्टर्स की मदद से प्रूव कर दिया, इसका मतलब ये नहीं है कि वेक्टर्स ही लगाना है आपको। Thank you so much, I appreciate it. ठीक है, तो हमें सर मेन ये रिजल्ट पे ध्यान देना है, समझ में, हमें किस पे ध्यान देना है, मेन रिजल्ट पे ध्यान देना है। ये तो वाह वाह लूटने वाली बात होगी थोड़ी सी। आ जाइए जी, अब रिजल्ट लगाते हैं। ठीक है, हमें बोला गया कि साइन और कॉस की पावर वन वन होनी चाहिए, एंगल सेम होना चाहिए। तो यहां पर आपको ए दिख रहा है तीन, बी दिख रहा है माइनस चार। मुझे फटाफट बताओ what is under root of a square plus b square. इसका स्क्वायर हो जाएगा सर नौ, इसका स्क्वायर सोलह, सोलह का रूट सोलह प्लस नौ पच्चीस, पच्चीस का रूट पांच। तो इस इतने पूरे की वैल्यू जो है अकॉर्डिंग टू द फॉर्मूला ये आ जाएगा माइनस पांच से लेकर पांच, और इसमें प्लस छह कर रहे हो तो मिनिमम वैल्यू में अगर आप प्लस छह कर दोगे तो माइनस पांच में आपने प्लस छह किया तो ये हो जाएगा वन, मैक्सिमम वैल्यू में अगर आप प्लस छह कर दोगे तो ये हो जाएगा ग्यारह। तो पहले वाली की रेंज आ गई वन से लेकर इलेवन। ठीक है, अब दूसरे वाला एग्जाम्पल आपको क्यों दिया गया है, क्योंकि आपसे गलती हो। अब की बार पहली चीज तो सर ये दोनों कॉस कॉस है, तो एक साइन एक कॉस होना चाहिए। दोनों की पावर वन वन है वो तो ठीक है, बट यहां पर साइन नहीं है, यहां पर कॉस, मतलब दोनों फंक्शन सेम है और दूसरा एंगल भी सेम नहीं है, तो सर अभी तो डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं लगेगा। उससे डायरेक्ट फॉर्मूला लगाने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा इसमें ओपन करना पड़ेगा इसको। हमने क्या किया, ये थ्री इसको cos of A plus B वाले फॉर्मूले से ओपन करो। पाई बाई थ्री होता है सर सिक्सटी डिग्री, ठीक है, तो वो क्या आ जाएगा sir, this is cos A cos B, cos sixty degree is half minus sine A sine B, ये ठीक है क्या, और प्लस यहां पे लिखा हुआ है sir that is five cos x plus three, ये इसको अंदर भेजोगे सर ये आ जाएगा three by two cos x, और ये लिखा हुआ है सर फाइव कॉस एक्स, और जब ये इससे मल्टीप्लाई होगा sir this is minus three root three upon two sine x plus three. देखते ही देखते बात बन गई है जी, दस और तीन तेरह, तेरह कॉस एक्स बटे दो और minus three root three upon two sine x और ये आ जाएगा प्लस थ्री। अब आप इस इतने पे फॉर्मूला लगा सकते हो, देखो ध्यान से, समझ में हम उसको उस मोमेंट पे ले गए जहां पर फॉर्मूला एप्लीकेबल हो, जहां पर फॉर्मूला जो है वो एप्लीकेबल हो, जैसे कि आपको ये दिख रहा है। अब सर ध्यान से देखिए, ये हमारा ए हो गया, ये हमारा बी हो गया, तो यहां से आप मुझे under root of A square plus B square बता दीजिए। मेरे ख्याल से आप इसको आगे कैलकुलेट कर लेंगे। दैट इज थर्टीन का स्क्वायर अपॉन फोर प्लस इसका स्क्वायर कितना होता है, सत्ताईस बटे चार, और थर्टीन होता है one sixty nine, one ninety six, one ninety six किसी का रूट स्क्वायर होता है क्या यार? ये बताना जरा, ये निकाल लोगे कितना हो रहा है, देखना एक बार। चौदह का स्क्वायर होता है क्या? ओ भाई हाँ, तो ऊपर लिखा हुआ है sir that is fourteen upon two, तो ये वाली पूरी वैल्यू आ गई सेवन, है ना, ठीक है। तो फोर्टीन अपॉन टू सेवन आ गया। तो मतलब जो ये लाल बॉक्स के अंदर है सर, इसकी रेंज आ गई माइनस सेवन से लेकर सेवन, क्योंकि आप under root of A square plus B square की वैल्यू कैलकुलेट कर दी। रूट रेंज क्या होती है, माइनस, इसके आगे माइनस साइन से लेकर इसके आगे प्लस साइन तक, और लास्ट में यहां पर प्लस थ्री है, तो वही लॉजिक सेम, मिनिमम वैल्यू में तीन जोड़ दो तो माइनस चार आ जाएगा, मैक्सिमम वैल्यू में तीन जोड़ दो तो ये दस आ जाएगा। माइनस चार से लेकर दस इज द करेक्ट आंसर. अगले वाला फिर से बहुत आसान है, तीसरा सर y बराबर ये जो सत्ताईस लिखा हुआ है इसको लिखो थ्री की power three cos three x, और ये जो आपके पास में इक्यासी लिखा हुआ है सर इसको लिखो थ्री की power four sine three x. दो नंबर सेम मल्टीप्लीकेशन में हो तो पावर ऐड हो जाती है, दैट इज थ्री की power cos three x plus यहां पर साइन थ्री एक्स है, ध्यान रखना, plus four sine three x है ना। अब आप इस इतने पार्ट पे रेंज लगा सकते हो, हाँ सर, क्योंकि देखो दोनों की पावर वन वन और दोनों का एंगल सेम, तो इस पूरे की रेंज आ जाएगी माइनस पांच से लेकर पांच। तो अब ये थ्री की पावर में माइनस पांच रखोगे और थ्री की पावर में प्लस पांच रखोगे, ये पूरी रेंज इस फंक्शन की आ गई जी। हाँ, थ्री की पावर फाइव टू फोर्टी थ्री हो गया ना, थ्री की पावर फोर एटी वन होता है, बहुत बढ़िया। एक सवाल और बचा है लास्ट वाला, चौथा देख लीजिए सर, यहां पर स्क्वायर है और यहां पर ये है। आपको अभी बताया था जहां पर भी sine x into cos x दिखे वहां पर हम क्या देखते हैं, sine two x upon two, और यहां पे पांच ऑलरेडी है। सर साइन वाली टर्म आ गई, यहां पर क्यों ना कॉस टू एक्स वाली टर्म आ जाए। तो अब आपको पिटारे में से फॉर्मूला निकालना होगा। हमारी रिक्वायरमेंट क्या है उसके हिसाब से आप सोचिए। हमारी रिक्वायरमेंट है जो साइन की टर्म आ रही है उसके साथ कॉस की टर्म हो सेम एंगल के लिए। जैसे इसमें साइन में टू एक्स आ रहा है तो हम कॉस में भी टू एक्स देखना चाहते हैं। क्या साइन स्क्वायर एक्स का कॉस टू एक्स के साथ कोई संबंध होता है? तो आंसर इज सर यस। ऐसे डिसाइड होते हैं जी फॉर्मूले। यहां से इसको इधर लेके आओ, इसको इधर लेके आओ, तो आप लिख सकते हो सर जहां पर आपको साइन स्क्वायर एक्स दिखे वहां पर one minus cos two x upon two upon two. तो इसकी जगह मैंने क्या लिखा, समझे, साइन स्क्वायर एक्स की जगह ये लिखा, इसके आगे एक माइनस साइन था, माइनस साइन को भेज दिया। अब जरा देखना यहां पर फॉर्मूला एप्लीकेबल है, क्योंकि रिक्वायरमेंट तक सोचना ये जरूरी है। इन दोनों का एडिशन कितना हो जाएगा, that is four minus one three by two. अब आप इस इतने पर रेंज का फॉर्मूला लगा सकते हो। पावर जो है वो वन वन है और ये आपका ए है या बी बोल दो, ये आपका ए है, फॉर्मूला लग जाएगा। नाउ दिस इज डिब्बी। तो मैंने आपको इस रेंज के भी, इस वैरायटी के भी सवाल करवा दिए हैं बिकॉज ये फंक्शंस में यूज होने वाला है भाई, और सारी वैरायटी करवा दी है कि आपको कैसे सॉल्व सोचना है इसमें। नेक्स्ट इज ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस का भी बहुत रोल रहता है, ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस का भी बहुत रोल रहता है, है ना। देखो सारे टॉपिक्स बताता जा रहा हूं जो जो यूज होने वाले हैं, ठीक है। हाँ, इसके अलावा जो बचेगा वो आपको वहीं पर Class 12th में पढ़ाया जाएगा, इस बात की गारंटी मैं बोल रहा हूं, मैं ले रहा हूं, ठीक है, हाँ है ना। जो लोग ये लिख रहे हैं कि सर बस अब चले जाओ, भैया तुम लोग चले जाओ ना, मैं काहे चले जाऊं, ठीक है, हाँ है ना, ठीक है। देख लेते हैं कहानी कितनी बची है अभी। ओ भाई बस इसके बाद में तो बस ये ट्रिग्नोमेट्रिक सॉल्यूशंस आपको बताने हैं और उसके बाद में खत्म। सीक्वेंस एंड सीरीज की कुछ बेसिक बेसिक सी बातें बतानी है, है ना, ठीक है। चलो एक शायरी हो जाए, है ना, तुम भी पता चला। <laughs> बोल रहा Maths फैकल्टी रिवील हो गया, ठीक है।
ध्यान सुनिएगा प्लीज। आप अपना एटीट्यूड हमेशा ऐसे ये चुनमुन वाला मत रखा करो यार, थोड़े बड़े हो जाओ अब। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? कोई अगर तुम्हारी इलेवेंथ बर्बाद पर उंगली उठाए तो अंदर ही अंदर जो आपको लाइन खुद को बोलनी है वो लाइन मैं आपको सुना रहा हूं। अभी और भी बहुत से भ्रम टूटेंगे, अभी और भी बहुत से भ्रम टूटेंगे, कईयों के जम के पसीने छूटेंगे। अभी और भी बहुत से भ्रम टूटेंगे, कईयों के जम के पसीने छूटेंगे। अभी तो सिर्फ मैंने सोचा है, अभी तो सिर्फ मैंने सोचा है, जिस दिन करके दिखाऊंगा ये मुझसे तो क्या अपने आप से भी रूठेंगे। तो जिन जिन लोगों ने आपको अंडर एस्टिमेट किया है आपकी इलेवेंथ की परफॉर्मेंस देखते हुए कि भाई साहब तू रहने दे, भाई तू रहने दे, बहन तू रहने दे, तेरे से आईआईटी JEE की Preparation नहीं होगी, तो बस उसका रिप्लाई आपका रिजल्ट देगा जब आप अभी मेहनत करोगे। पर आपको खुद को मोटिवेट करने के लिए कौन सी लाइन बोलनी है कि अभी तो सिर्फ मैंने सोचा है कि ट्वेल्थ फोड़ूंगा, जिस दिन करके दिखाऊंगा ना तो यही आ जाएगा, <laughs> भाई यार तुम तो गजब कर दिया, तेरी तो इलेवेंथ वीक थी। तो ये एटीट्यूड रखिएगा प्लीज, ठीक है, है ना? बहुत बढ़िया। हाँ सीक्वेंस एंड सीरीज होगा बेटा, सीक्वेंस एंड सीरीज का वो वाला पार्ट जो यूज होगा वो बताएंगे, घबरा मत। साइन एक्स की वैल्यू जीरो कब कब होती है सर? जब एक्स की वैल्यू एन पाई हो, ठीक है, ये याद रखने वाली बात है। कॉस एक्स की वैल्यू जीरो कब होती है? जब जब एक्स की value odd multiples of pi by two हो। साइन एक्स की वैल्यू वन कब होती है? मतलब अगर कोई बोले कि सर इनमें वैल्यू निकाल के दिखाओ तो कोई बात नहीं, आप एन की वैल्यू, एन यहां पर क्या है, एन कोई भी इंटीजर है, नेचुरल नंबर नहीं बोल रहा हूं, एन क्या बोल रहा हूं, इंटीजर, एन क्या बोल रहा हूं, इंटीजर। तो सर ये आ जाएगा zero pi two pi three pi, है ना, ठीक है, है ना। क्या मेरी बात समझ में आई? ये सारे एन की वैल्यू इंटीजर पुट कर लो। जैसे आप इसमें एन की वैल्यू जीरो पुट करोगे सर ये आ जाएगा pi by two, one put करोगे थ्री पाई बाय टू, है ना, फिर फाइव पाई बाय टू, ऐसे चलता जाएगा। वैल्यूज पुट करते जाओ। यहाँ पे जीरो पुट करोगे sir this is pi by two, one put करोगे this is five pi by two, फिर आप टू पुट करोगे sir this is nine pi by two, minus one put करोगे sir this is minus three pi by two, ऐसे। ये सारी वैल्यूज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, कि साइन और कॉस कब कब जीरो, कब कब वन और कब कब माइनस वन होते हैं। ये बहुत ही बेसिक सी बातें हैं, ठीक है। इसके बाद में अब आते हैं हम कुछ चार फॉर्मूलाज पर। चार बेसिक बेसिक फॉर्मूला कौन से हैं कि अगर आपको कभी दिखाई दे साइन थीटा बराबर साइन अल्फा, मतलब फॉर्मूला लगाने से पहले साइन साइन बराबर थीटा और अल्फा में अगर आपको रिलेशन बनाना है तो थीटा बराबर n pi plus minus one की पावर एन अल्फा होता है, एन जहां पर कोई इंटीजर है, ठीक है। उसके बाद में कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा कभी दिखाई दे तो, तो थीटा बराबर two n pi plus minus alpha. और कभी टेन थीटा बराबर टेन अल्फा दिखाई दे तो टेन थीटा बराबर टेन अल्फा कभी दिखाई दे तो दिखाई दे तो सर क्या है देख लेंगे, और अगर कभी नहीं दिखे तो, तो अपनी 75% आंखें क्लोज करके देखना, दिख जाएगा। आजकल चल रहा है ना कि अपनी 75% आंखें <laughs> ऐसे एकदम ची पहुंची बन जाओ और फिर देखो, बोले हाँ सर, है ना, देखी होगी तुमने वो मीम, कोई भी एक तस्वीर छुपा रखेंगे और कई कई बार तो बहुत बढ़िया बनाते हैं। कल परसों ही मेरे सामने आई थी, मैं भी ये हरकतें करता हूँ इंस्टाग्राम पे। कई कई बार होता है ना, एक फोटो थी उसमें बहुत सारी गाड़ियां लाइन में खड़ी थी, 75% क्या मैंने तो पूरी बंद कर दी पूरी अच्छे से, तब जाके दिखा भाई साहब उसमें शिवजी और पार्वती माता की फोटो थी। फिर मैं बोला वाह यार ये तो बढ़िया बनाया, लाइक किया, फिर मैंने इसको सेव करके रख ली मैंने, है ना, वही सब हरकतें बढ़िया बढ़िया, वो तो बहुत बनाया था। सर ये लेक्चर अपलोड होगा क्या, कहाँ अपलोड करवाना है बेटा तुझे, इंस्टाग्राम पे, ठीक है। एक बोल रहा सर आवाज नहीं आ रहा, <clears throat> मैं कुछ नहीं बोलूंगा, और जब आवाज आ ही नहीं रहा तो फिर क्या यहां क्या कर रहा है। और कभी आपको ये सारी दिखाई दे तो इसके लिए थीटा बराबर n pi plus minus alpha है। ये चार फॉर्मूलाज हैं ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन के, बस खत्म कहानी। इसके बाद में सिंप्लीफिकेशन होता है और आंसर तक पहुंचते हैं, है ना। बहुत बढ़िया। अब जैसे सर इन फॉर्मूलाज को यूज कैसे करना है, बहुत सिंपल सी एक एग्जांपल मैं आपको लेकर दिखाता हूं। जैसे मैंने बोला साइन थ्री थीटा बराबर साइन थीटा, इसको सॉल्व करना है आपको। हर एक क्वेश्चन को, कोई भी सवाल आए, with the help of simplification, with the help of सिंप्लीफिकेशन एंड फैक्टराइजेशन, और सिंप्लीफिकेशन मैंने एक शब्द लिख दिया, इसमें पूरे फॉर्मूले आगे ट्रिग्नोमेट्री की, ध्यान रखना। सिंप्लीफिकेशन और फैक्टराइजेशन की मदद से आपको हर सवाल को यहां तक पहुंचाना है और इसके बाद में डायरेक्टली आपको फॉर्मूला लगाना है। साइन थीटा बराबर साइन अल्फा दिखे तो थीटा बराबर n pi plus minus alpha. तो सर ये लो, ये थीटा का रोल प्ले कर रहा है, ये अल्फा का, तो थीटा बराबर n pi plus minus one की पावर एन अल्फा। एन एक इंटीजर है और वो माइनस वन की पावर में है, तो आपको दो केस बनाने पड़ेंगे, एन अगर ऑड हो तो और एन अगर इवन हो तो, है ना, क्योंकि इस थीटा को इधर लाने के लिए मुझे इसका साइन तो पता होना चाहिए कि ये प्लस वन है कि माइनस वन है, और दूसरा साइन पता करने के लिए इसकी पावर कैसी है वो भी पता होना चाहिए। सत्य वचन सर, तो पहले मैंने बोला ऑड, तो सर ये क्या हो जाएगा, थ्री थीटा बराबर, अगर ये पावर ऑड है तो ये माइनस थीटा हो जाएगा, ये इधर जाएगा सर, ये फोर थीटा बराबर आ जाएगा एन पाई, यहां से आपके पास में थीटा की वैल्यू आ गई sir n pi upon four. और अगर थीटा इवन है, समझने वाली बात है, सॉरी एन इवन है, तो ये क्या बन जाएगा एन पाई माइनस वन की power even number that is plus one, तो ये थीटा, तो ये इधर जाएगा सर, ये कितना हो जाएगा टू थीटा बराबर एन पाई, यहां से थीटा बराबर एन पाई अपॉन टू आ गया। बेसिकली मेरे ख्याल से यहां से जो एंगल निकलेंगे वो यहां से भी निकल जाएंगे, ठीक है। अब आप इन दोनों का क्या ले लीजिए, union, that is our answer. ऐसे सॉल्व करते हैं, मतलब आपको हर ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन के सवाल को यहां तक लेके आना है, ठीक है। आ जाइए, अब जैसे हम एक सवाल कर लेते हैं बढ़िया सा, क्या बोलती है पब्लिक, जैसे ये वाला सवाल है, डिटर्मिनेंट वैसे तो आपको सॉल्व नहीं करा। अब देखो ये वाले सवाल हम आपको ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन जब क्लास इलेवेंथ में पढ़ाई थी तब तो हम पढ़ा नहीं सकते थे, समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो, क्योंकि सर इसमें डिटर्मिनेंट लग रहा है, बट आप बता सकते हैं, हो सकता है बहुत सारे बच्चों को अभी भी डिटर्मिनेंट सॉल्व करना नहीं आता हो, है ना, हो सकता है डिटर्मिनेंट बहुत सारे बच्चों को अभी भी सॉल्व करना नहीं आता हो, घबराना बिल्कुल मत। अभी आप इसको हल्के फुल्के नजरिए से देख लो, फिर मैं आपको इसको डिटेल में बता दूंगा कि कैसे सॉल्व करना होता है। हम पूरा चैप्टर पढ़ेंगे डिटर्मिनेंट नाम का, तो भाई ट्रिग्नोमेट्री ऊपर ऊपर से देख रहे हैं, ठीक है, है ना, प्लस माइनस प्लस, ठीक है। तो ये है साइन एक्स, इसके साथ ये क्या आएगा sir, this is sine square x minus ये क्या आएगा sir, that is cos square x, ठीक है। फिर आएगा सर माइनस कॉस एक्स, फिर ये कितना आएगा sir, that is sine x cos x minus cos square x, sine x cos x minus cos square of x, और फिर आएगा sir plus cos x, cos square of x minus sine x cos x. देखना भाई ठीक खोला है क्या मैंने इसको, आता है, बहुत बढ़िया।
सर ये लिखा हुआ है sine cube of x minus sine x cos square of x, और सर ये क्या लिखा हुआ है, minus sine x cos square of x plus cos cube of x, ये जब इससे मल्टीप्लाई होगा, और प्लस सर ये भी cos cube of x minus sine x cos square of x. ओ भाई ये देखना जरा, यही टर्म तीन बार आ गई क्या, एक को, दुक्को और तिक्को, ये तीन बार आ गई भाई। तो minus three sine x cos square of x, है ना। और सर ये क्या लिखा हुआ है, this is sine cube of x, इन दोनों का एडिशन क्या हो जाएगा, this is two cos cube of x, और ये लिखा हुआ है बराबर जीरो। अब बताओ क्या करना है, अब क्या करें सर, यहां से सिंप्लीफाई करते हैं। मैंने कहा हाँ, अगर मैं सारी टर्म को कॉस क्यूब से डिवाइड कर दूं, बात बन गई, वाह, क्योंकि मुझे दिख रहा है सब में पावर सेम है, इसमें भी नेट पावर थ्री, इसमें भी नेट पावर थ्री, इसमें भी नेट पावर थ्री। तो जब भी साइन कॉस की नेट पावर सभी टर्म्स में बराबर चल रही हो तो टेन को लाया जा सकता है। तो मैंने क्या किया, इसमें कॉस क्यूब ऑफ एक्स से डिवाइड कर दिया, यहीं करके दिखा देता हूं। पूरी टर्म को आप एक काम करो, कॉस क्यूब ऑफ एक्स से डिवाइड कर दो सभी को। ये लिखा हुआ है sir this is tan cube of x, ये ये कैंसिल हो जाएगा सर, ये हो जाएगा टू, और ये पावर टू को हटाएगा, this is minus three tan x. कैसा लग रहा है, बात बन गई है ना, बात बन गई।
चलिए ये ठीक है। तो सर अब जरा देखना, थोड़ी देर के लिए टेन एक्स को टी बोल दो। जैसे आप बोलोगे सर टी, तो this is t cube minus three t plus two बराबर जीरो। सर क्यूबिक जब बनती है तो हम एक रूट हिट एंड ट्रायल से निकालते हैं, तो ऑब्वियसली टी की वैल्यू वन सेटिस्फाई कर रही है, तो टी माइनस वन इसका एक फैक्टर आ गया। इसको टी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा t cube minus t square, तो प्लस टी, तो plus t square minus t, है ना, तो माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दो तो माइनस टू टी, बिल्कुल सही। सर यहां से आप बोल सकते हो इसके कुछ फैक्टर्स आ रहे हैं क्या, हम्म, ये हो जाएगा आपके पास में this is t plus two into t minus one, है ना, और ये भी टी माइनस वन। यहां से टी की वैल्यू क्या क्या आ गई सर, एक तो आ गई वन और एक आ गई माइनस टू। तो टेन एक्स की जो वैल्यू आ रही है हमारे पास में वो क्या आ रही है, वन और माइनस टू आ रही है। अब मुझे एक बात बताओ, माइनस पाई बाय फोर से लेकर pi by four tan x की वैल्यू वन और माइनस टू कितनी बार होती है, है ना? तो सर एक बात बताओ, टेन एक्स का ग्राफ आपने अभी हमें बताया था, वैसे भी सोच के बता सकते हो सर एक ही बार होगी, है ना। ग्राफ बनेगा ऐसा, पाई बाय फोर पर सर इसकी जरूर वैल्यू आती है one. The number of distinct real roots पूछा है उसने, है ना, तो पाई बाय फोर पर और माइनस पाई बाय फोर पर वैल्यू आती है माइनस वन। माइनस टू जो वैल्यू आएगी ना वो यहां कहीं आएगी, और वो जो एंगल है वो माइनस पाई बाय फोर से छोटा होगा, है ना। तो आपको इस रेंज में आंसर देना है, तो एक ही बार हमारा आंसर आएगा, दैट इज ऑप्शन सी। और वो भी कौन सा, जब आप इसके बराबर रखोगे, दैट इज एक्स बराबर पाई बाय फोर, है ना। क्लियर है भाई, कैसा लग रहा है? अरे बोलो। कुछ लोग जब से लगे हैं sir please reply please reply, बेटा ऐसे कर करके तुझे रिप्लाई अगर मिलता तो मजा नहीं आ जाता क्या? तो ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस के नाम पे हमने जो सीखा वो बहुत ही एक हल्का फुल्का सा आइडिया है जो आपको ये फॉर्मूलाज याद रखने हैं, ठीक है, है ना। अब last and the foremost part, that is छोटी सी एक बात बची है वो और देख लेते हैं।
हाँ, सीक्वेंस एंड सीरीज। वाह, हाँ, इस, इस टॉपिक को मैं जो है वो ऐड करना, आप बोल सकते हो कि लास्ट मोमेंट पे मैंने डिसाइड किया कि इसको भी ऐड करना है भाई, इसकी भी कुछ चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। सीक्वेंस एंड सीरीज में जो पॉइंट नंबर वन है वो है सर एपी, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन हम किसको बोलते हैं, हम सभी लोग जानते हैं sir, A, A plus D, A plus two D, ऐसे करके जो आपके सामने एक सीक्वेंस बनती है उसको हम एपी बोलते हैं। इसकी जो टीएन का फॉर्मूला होता है सर, समझने वाली बात है, है ना, टीएन का फॉर्मूला होता है वो होता है sir A plus N minus one into D, ठीक है। अगर मैं इसी में ही एस एन का फॉर्मूला आपसे पूछूँ, the sum of N terms of an AP, तो वो क्या हो जाएगा सर, एस एन का फॉर्मूला हो जाएगा that is N by two into two A plus N minus one into D, ठीक है। तो ये आपको ये दोनों फॉर्मूलाज पता होनी चाहिए, ठीक है। अगर कभी आपको पता चलता है कि ए बी और सी एपी में है, तो इसमें आप बोलोगे कि बीच वाले का दुगना बाकी दोनों के सम के बराबर। बहुत ही हल्की फुल्की नॉलेज आपको चाहिए, है ना, ये बात क्लियर है। एपी का बस इतना सा आपको पता होना चाहिए, जो कि सभी बच्चों को पता होता है, ठीक है। एस एन और टी एन आपके पास में आ गया। सेकंड अगर मैं बात करूं तो जीपी की जरूरत पड़ती है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन की। ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन होता है sir A common ratio A R, फिर A R square, A R cube, ऐसे चलता जाएगा। This is our GP. अगर मैं इसमें आपसे पूछता हूं कि व्हाट इज टी एन, तो वो हो जाएगा ए आर की पावर एन माइनस वन। और सिमिलरली अगर मैं यहां पर आपको एस एन लिखने के लिए बोलता हूं, है ना, तो सर वो हो जाएगा ए इंटू आर की power n minus one upon R minus one, ठीक है जी। ये वाली बात आप ध्यान रखेंगे, सम ऑफ एन टर्म्स, ठीक है। और यहां पर हमारे पास में एक नई चीज आती है, that is new addition, that is S infinity, sum of infinite terms of a GP. ये तभी आपसे पूछा जाएगा जब कॉमन रेशियो वन और माइनस वन के बीच में हो। तो एस इन्फिनिटी का हमारे पास में फॉर्मूला होता है A upon one minus R, ठीक है। कोई भी इन्फानाइट जीपी अगर आपके सामने आ रही है, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मैं आपको बोलूं एक छोटा सा एग्जांपल कि एक जीपी ऐसी बन रही है, वन, वन अपॉन फाइव, फिर वन अपॉन फाइव का स्क्वायर, फिर वन अपॉन फाइव का क्यूब, ये चलता जाएगा टिल इन्फिनिटी। तो ये एक इन्फिनाइट जीपी बन रही है और इसका कॉमन रेशियो जो है वो वन और माइनस वन के बीच में है, तभी ये आपसे पूछा जाता है। तो इसमें फॉर्मूला होता है पहली टर्म दैट इज ए जो कि वन है और common ratio one by five है, तो इस पूरे का आंसर आ जाएगा सर फाइव बाई फोर, ठीक है। और इन्फिनाइट जीपी नहीं पूछ रहा है, sum of n terms of a GP पूछ रहा है, तो ये वाली चीज जहां पर एन क्या है, number of terms, R common ratio, A is the first term. यहां पर n number of terms, a first term, D जो है वो कॉमन डिफरेंस, ठीक है जी, हाँ है ना। इसी में ही आप बोल सकते हो सर, अगर आपको पता चलता है कि ए, बी और सी अगर जीपी में है तो, तो सर बीच वाले का दुगना बाकी दोनों के स्क्वायर के बराबर होना चाहिए। क्लियर? ये जीपी की नॉलेज, ये एपी की नॉलेज, बस इतनी सी कहानी है। इसके साथ जो अगली सीक्वेंस आपको पता होनी चाहिए वो एचपी नहीं है। Next is AGP, arithmetic geometric progression. AGP एक ऐसी सीक्वेंस होती है जिसको अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको A, A plus D, A plus two D, मतलब जो एपी वाली कंडीशंस हैं वो भी फुलफिल होती हुई दिखाई देंगी, और साथ साथ में ये सभी टर्म्स एक आर से मल्टीप्लाई होती हुई भी दिखाई देंगी, मतलब जिसमें दोनों प्रोग्राम चल रहे हों। This is called as AGP, arithmetic geometric progression. Clear है भाई? हम्म। इसको आपसे सम पूछा जाएगा। इसका आपसे क्या पूछा जाएगा? सम। तो तीन स्टेप में याद रखना है आपको, multiply by R, multiply by R, common ratio से मल्टीप्लाई करो, शिफ्ट करो और सब्ट्रैक्ट कर दो, शिफ्ट एंड सब्ट्रैक्ट, ठीक है। मतलब सर समझ में थोड़ा कम आया, मैंने कहा आ जाइए। एग्जाम्पल की अगर मैं बात करता हूं तो JEE मेंस 2019 का सवाल मैं आपके समक्ष रखना चाहूंगा, जहां पर एक सम बोला गया था that is sigma k upon two की पावर के, के की वैल्यू वन से लेकर ट्वेंटी। ये सवाल हमसे पूछा गया, जरा देखना ये क्या है, इनका यूज होगा। समझ में आ रहे हो कि आपको शायद इस सेशन का है ना, इस सेशन का आपको जो है वो आइडिया पता चल गया होगा व्हाट वी आर डिस्कसिंग। हम उन चीजों का, अ, डिस्कशन कर रहे हैं जिसका आपको यूज हो सकता है इन Class 12th। और मैं एकदम Super सेट बना के चल रहा हूं, इसके अलावा और कुछ नहीं होगा। समझ में आएगी नहीं समझ में? सारी बातें बता रहा हूं। जब इतनी देर रुके हैं तो फिर अब पीछे थोड़ी हटेंगे सर। मैं जे हुई ना बात, आ जाइए।
अच्छा, सिग्मा की भी मैं आपको प्रॉपर्टीज अभी बता दूंगा। के की वैल्यू वन पुट करोगे, this is one upon two की पावर वन, मतलब आप यहां से बोल सकते हो कि एस क्या है, sir this is one upon two की पावर वन, फिर this is two upon two की power two, this is three upon two की पावर थ्री, और this is four upon two की पावर फोर, और लास्ट टर्म उसने के की वैल्यू ट्वेंटी रखने के लिए बोला है, that is twenty upon two की पावर ट्वेंटी। ध्यान से देखिए, अगर मैं ये टू की पावर्स को हटा लूं तो one two three four twenty तक आप बोलोगे ये एपी में है, और साथ साथ में क्या हो रहा है, यहां से यहां जाते वक्त वन बाई टू से मल्टीप्लाई भी हो रहा है, मतलब एक कोफिशिएंट में एपी वाला रोल भी चल रहा है और साथ में मल्टीप्लीकेशन भी हो रहा है। तो देखो ना आप ध्यान से, एपी वाला रोल भी हो रहा है और कोफिशिएंट से मतलब कुछ टर्म्स जो है वो एपी में और साथ में मल्टीप्लीकेशन भी हो रहा है। मैं अगर पूछूं कि हर नई टर्म किससे मल्टीप्लाई हो रही है, that is half से, तो आप क्या करो, वो आर पहचान लो कि किससे मल्टीप्लाई हो रही है। अब आप एक काम करो, एस को दोबारा लिखो, देखना जरा, एस को आप रीराइट करो और उसको मल्टीप्लाई कर दो इस आर से। आर है आपकी बार हाफ, ठीक है, हाँ है ना, मल्टीप्लाई कर दिया आर से, शिफ्ट एंड सब्ट्रैक्ट। शिफ्ट का मतलब है कि पहली टर्म जीरो लिख दो, एडिशन में आप कभी जीरो लिखते हो तो फर्क पड़ता है क्या, two plus three plus five है, आंसर टेन आएगा। मैं two plus three plus five plus zero बोलूं तब भी आंसर टेन आएगा ना। तो हमने पहली टर्म जीरो बना दी, इसको जब वन बाई टू से, क्योंकि आप पूरी सीक्वेंस को वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो यहां पर कितना आ जाएगा, this is one by two का स्क्वायर, इसको बोलते हैं शिफ्ट। ये आ जाएगा sir two by two cube, है ना, ये आ जाएगा सर थ्री बाई टू की पावर फोर। इससे पहले जो टर्म होगी वो आ जाएगा सर उन्नीस बटे दो की पावर बीस, और ये वाली टर्म बन जाएगी सर बीस बटे दो की पावर इक्कीस। तो हमने आर से मल्टीप्लाई कर दिया, शिफ्ट कर दिया, और अब लास्ट स्टेप बचा that is subtract. अब कर दीजिए सब्ट्रैक्ट। ओ भाई सो गए क्या? ए, सो गए क्या? चुप हो गए क्या? और मौका मिलते ही रो गए क्या? Sir two upon two square में से वन अपॉन टू स्क्वायर घटाओगे तो one upon two square, three upon two cube में से टू अपॉन टू क्यूब घटाओगे तो one upon two cube, this is one upon two की पावर फोर। सर ये आएगा वन अपॉन टू की power twenty minus twenty upon two की पावर ट्वेंटी वन। आगे फाड़ के ध्यान से देखो, ज्यादा मत फाड़ देना, ये एक जीपी है। ये कौन है बेटा? एक जीपी है। जीपी पहचाननी आती है? हाँ सर। पहली टर्म हाफ और कॉमन रेशियो भी हाफ, और नंबर ऑफ टर्म्स मैं आपसे पूछना चाहूंगा तो कुछ लोग बोलेंगे सर आपने शिफ्ट कर दी तो नंबर ऑफ टर्म्स पहले बीस थी अब इक्कीस, उन्नीस हो जाएंगी। नहीं भाई, टू की पावर वन से लेकर टू की पावर ट्वेंटी तक। तो इसमें पहली टर्म है half, common ratio half, number of terms twenty. Formula लगाइए, आपका आंसर आ गया। समझ में आएगा नहीं समझ में आया? हाँ, आप आराम से निकाल सकते हो। तो एजीपी का तो सिंपल सा मामला है, शिफ्ट एंड सब्ट्रैक्ट। समझ में आया?
आ जाओ, लास्ट हमारे पास में आ जाता है सर। अच्छा एक छोटी सी चीज और देख लो, that is properties of sigma. <laughs> Sigma वाली बात लिखती वो सिग्मा और क्यूटी पाई आ जाते हैं दिमाग में। तुम अपने आप को समझते हो सिग्मा, जबकि तुम हो पाई। कौन से वाले? क्यूटी पाई। समझ में आया? क्योंकि ये दो रिप्रेजेंटेशन है सीक्वेंस एंड सीरीज में, ये यूज होती है एडिशन के लिए, यूज होती है मल्टीप्लीकेशन के लिए। <laughs> तुम सोच रहे हो कि सर हम सिग्मा हैं, हम में सारी चीजें ऐड होती जाती है, हमारे में बल इकट्ठा हो रहा है, जबकि तुम हो क्यूटी पाई, तुम्हारी सारी चीजें मल्टीप्लाई हो रही है, और तुम्हारी जिंदगी में एक फैक्टर ऐसा आ गया ना जिसकी वैल्यू जीरो हुई, पूरी जिंदगी जीरो कर जाएगा तुम्हारी। सर समझ में नहीं आई, मैंने कहा बहुत गहरी बात थी, समझ में? जैसे बड़े-बड़े कवियों की बात समझने के लिए आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए या फिर बहुत इन डेप्थ नॉलेज होना चाहिए दुनियादारी का, वैसे ये वाली बात समझने के लिए आपको मैथमेटिक्स का बहुत तगड़ा नॉलेज होना चाहिए। प्रॉपर्टीज ऑफ सिग्मा क्या होता है सर? सिग्मा अगर मान लो कभी आर पे लगा है, आर की वैल्यू वन से लेकर थ्री, इसका मतलब होता है आप वैल्यूज पुट करते जाओ, जो भी टर्म्स आएगी आपको उन पे ऐड करना है। This is use for addition. मेरे ख्याल से बात समझ में आती है। सिमिलरली एक पाई नोटेशन होता है, ठीक है, सिग्मा जैसे एडिशन के लिए यूज होता है वैसे ही पाई नोटेशन होता है जो कि मल्टीप्लीकेशन के लिए यूज होता है। जैसे आर की वैल्यू वन से लेकर three, R square plus three R मैंने लिख दिया, तो आपको क्या करना है, इसका मतलब क्या है वो बता रहा हूं। आप एक काम कीजिए, इसमें आर की वैल्यू वन पुट कीजिए, this is one square plus three. R की वैल्यू टू पुट कीजिए sir, this is two square plus three into two. फिर आर की वैल्यू थ्री पुट कीजिए, this is three square plus three into three. ये थ्री पॉइंट थ्री नहीं है, थ्री पॉइंट टू नहीं है, this is three into two, three into three. Pi लगा हो इसका मतलब जो भी आप वैल्यू पुट करके वन पर जो वैल्यू आ रही है, टू पर जो वैल्यू आ रही है, थ्री पर जो वैल्यू आ रही है, इन सबका मल्टीप्लीकेशन, ठीक है। तो पाई नोटेशन किसके लिए यूज होता है सर? मल्टीप्लीकेशन के लिए। और सिग्मा नोटेशन किसके लिए यूज होता है सर? सिग्मा नोटेशन यूज होता है एडिशन के लिए। क्या ये बात क्लियर है? इसमें बस एक चीज ध्यान रखना, नोट करने वाली बात यह है कि अगर मान लो मैं कुछ ऐसी बात लिख दूं, हाँ है ना, जैसे यहां पर मैंने कोई कांस्टेंट लिख दिया के और आर की वैल्यू वन से लेकर फाइव डाल दी, इसका मतलब क्या है? ठीक है, तो इसमें क्या होगा सर, सिग्मा लगा है समेशन वेरिएबल जिसकी आप वैल्यू चेंज करते हो, that is our are. यहां पर तो आर है नहीं, तो इसको हम बोलेंगे इंडिपेंडेंट ऑफ आर, या फिर आप इसको बोल सकते हो दिस इज कांस्टेंट।
है ना। ये क्या है, कांस्टेंट है, ये इंडिपेंडेंट ऑफ आर है। तो आर की वैल्यू वन पुट करने पर के के ही रहा, आर की वैल्यू टू पुट करने पर भी ये के रहा, क्योंकि सर अगर इसमें आर होता तब तो उसकी जगह वैल्यू पुट करते, इस पे तो कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा। तो जरा ध्यान सुनना, तो वन से लेकर फाइव तक वो इसको पांच बार जोड़ देगा, जितनी बार आप वैल्यू पुट करोगे उतनी बार ही वो उसको जोड़ देगा, समझ में आया? क्योंकि ये कांस्टेंट है। अगर यहां पे आर होता तो यहां पे आता वन, यहां टू, यहां थ्री, यहां फोर, यहां फाइव, आर का फंक्शन की वैल्यू चेंज होती रहती। बट सर ये जो है ये तो आर से इंडिपेंडेंट है, तो मैंने कहा आर से इंडिपेंडेंट है तो ये ऐसे जोड़ेगा, समझ में आया? तो एक पॉइंट ये हो गया। दूसरा, सिग्मा जो है वो प्लस और माइनस साइन पे बट जाता है। अगर आर की वैल्यू वन से लेकर एन है, एडिशन सब्ट्रैक्शन पे दो चीजें लिखी हुई है, तो सिग्मा आप इन पे बांट सकते हो, ठीक है, है ना। और तीसरा पॉइंट भी आप चाहो तो लिख लो कि सिग्मा के अंदर के एफ ऑफ आर के साथ मल्टीप्लीकेशन में है, आर की वैल्यू वन से लेकर एन है, वापस के कोई कांस्टेंट है जो कि मल्टीप्लीकेशन में अवेलेबल है, तो इस के को आप बाहर भेज सकते हो, तो के चला जाएगा बाहर, सिग्मा आ जाएगा सर यहां पर एफ ऑफ आर पर, आर की वैल्यू वन से लेकर एन। तो ये बेसिक बेसिक प्रॉपर्टीज हैं सिग्मा की, बस इतनी सी कहानी है, है ना। Last and the most important thing, A M G M H M inequality. Yes, आपको इसका नॉलेज भी होना चाहिए। और ये सारी चीजें जो आज हमने पढ़ी है, लगभग ट्रिग्नोमेट्री को छोड़ दो, मैक्सिमम चीजें जो है वो रिलेशन एंड फंक्शन जो तीसरा चैप्टर होगा उसी में यूज होंगी, ठीक है। इसमें से भी सर ए एम ये कब यूज होंगी? This is used when positive numbers are involved, positive numbers या फिर expressions are involved, positive numbers या फिर एक्सप्रेशंस आर इन्वॉल्व्ड। और इसके बाद में आपसे रेंज की बात की जाए, मतलब रेंज की बात की जाए, आपको सवाल में दिख रहा है कि पॉजिटिव नंबर्स हैं या एक्सप्रेशन है। एक्सप्रेशन का मतलब जैसे ये वाली चीजें हैं, टू की पावर एक्स, हमें पता है कि सर एक्स चाहे कुछ भी हो, ये टू की पावर एक्स हमेशा पॉजिटिव होता है। तो रेंज हो, पॉजिटिव नंबर्स दिखने के बाद में रेंज की बात करें, मैक्सिमम वैल्यू की बात करें, मिनिमम वैल्यू की बात करें, तो आपको तुरंत हिंट लगना चाहिए कि भाई साहब कौन सी चीज आ गई, एम जेम आ गया। क्या आ गया? एम जेम। एम जेम मतलब ए एम जी एम को थोड़ा स्पीड में बोलोगे तो एम जेम हो जाएगा।
समझ गए? ये मैंने आपको हिंट दिया है कि पॉजिटिव नंबर आपको सवाल में घूमते हुए दिखाई दें या फिर पॉजिटिव एक्सप्रेशंस, जैसे एक्सप्रेशन पॉजिटिव कौन सा है भाई, एक्सपोनेंशियल फंक्शन लिख लो एग्जांपल के तौर पे, टू की पावर एक्स, ए की पावर एक्स, इस प्रकार के लोग। और ये दिखने के बाद में आपसे रेंज पूछी जाए, ठीक है, आए ना। तो पहले मुझे एक बार बताओ ए एम कैसे निकालते हैं। ध्यान रखना इनइक्वालिटी जो है वो ये होती है, A M greater than equal to G M greater than equal to H M, ठीक है। अब जितने भी नंबर्स हैं, मान लो आपके पास में दो नंबर्स हैं, तो दो नंबर्स का ए एम होता है दोनों का सम डिवाइडेड बाय टू, जी एम होता है दोनों का मल्टीप्लीकेशन की पावर हाफ, और एच एम होता है two upon one by A one by B, ठीक है। जितने नंबर है वो यहां लिखो और उनके रेसिप्रोकल का सम डिनोमिनेटर में। इसमें ए एम कैसे निकालते हैं, मतलब सिंपल एवरेज है ये तो, और दोनों का मल्टीप्लीकेशन की पावर हाफ, ठीक है। मान लो तीन नंबर होते तो, तो तीन नंबर के लिए ए एम बोलो, तीनों का सम डिवाइडेड बाय थ्री, तीन नंबर्स है तो तीनों को करो मल्टीप्लाई, पावर में वन अपॉन जितने नंबर्स आपने मल्टीप्लाई किए हैं, और उसके बाद में सर जितने नंबर है वो यहां लिखो और इनके रेसिप्रोकल का सम। मेरे ख्याल से मेरी बात समझ में आती है। एक और करके दिखा दूंगा, चार हो तो मेरे ख्याल से संभाल लोगे यार। अब ऐसे क्या लिखते बच्चे की जान लोगे क्या? <laughs> हम्म, तो चारों का sum divided by four is greater than equal to चारों का प्रोडक्ट पावर में जितने नंबर्स को आपने मल्टीप्लाई किया है वन अपॉन वो नंबर लिख दो और फोर अपॉन इन चारों के रेसिप्रोकल का सम। ये ठीक है, ये होता है। इस केस में इक्वालिटी कब होल्ड करेगी? आपने बोला ना कि एएम सबसे बड़ा होगा, उससे छोटा जीएम होगा, उससे छोटा एचएम होगा, बट आप ध्यान से देखो सर आपने तो बराबर का निशान भी लगा रखा है। मैंने कहा यस, तो equality holds when numbers are equal. Jin number पे आप एएम जीएम एचएम लगा रहे हो अगर वो नंबर्स बराबर हो जाए तो इक्वालिटी होल्ड कर जाती है। आ जाइए, If 3a plus 2b plus c बराबर 7 where a b c belongs to R plus, R plus का मतलब है पॉजिटिव रियल नंबर्स, ठीक है। Then find, then find max value of, max value of पहला पार्ट a की power 4 b cube c square, दूसरा part a cube b cube c की पावर 4। ये दो सवाल हैं जी आपके सामने, फटाफट कर डालिए। अब जरा देखना इसको, पहले ये चीज आपको हिंट समझ में आई, सर पॉजिटिव नंबर्स दे रखे हैं रियल आर प्लस और मैक्सिमम वैल्यू की बात कर रहा है, तो जरा देखना करना कैसे होता है। सॉल्यूशन की बात करता हूं पहले वाले की। आपको ए की पावर 4 चाहिए, तो मतलब ए 4 बार मल्टीप्लाई होना चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि आप 4 बार ए ले लो और 3 बार बी ले लो और 2 बार सी ले लो, इन पे एम जी एम लगाओ, क्योंकि ये आपने सही सोचा कि ए की पावर 4 है तो जीएम में ज्योमेट्रिक मतलब पावर कहां बनती है, जहां पे मल्टीप्लीकेशन होता है। मल्टीप्लीकेशन किसमें होता है, ए एम जी एम और एच एम में से, जीएम में होता है। तो ए एम जी एम का हम यूज करेंगे, ये बात तो क्लियर है। परंतु सर सोचने और समझने वाली बात यह है कि अगर आपने इन पे लगा दिया तो ये वाला जो रिजल्ट है ना ये यूज नहीं होगा। एक बार लगा के देखो, अगर मैं इन पे लगाऊं तो, तो ए को 4 बार जोड़ा, बी को 3 बार और सी को 2 बार, 4 3 7 और 2 9, ये लो सर ए की power 4 B cube C square की पावर 1/9 आ जाएगा। इसकी मैक्सिमम वैल्यू पूछिए, बट आपके पास में इसकी वैल्यू तो है ही नहीं। तो अब यहां पर दो बातें आई, ए आपको चाहिए कितनी बार, यहां पावर देखकर डिसाइड होगा, और इस तरीके से आपको करना है कि ये वाला रिजल्ट भी यूज हो। ये जो रिजल्ट दे रखा है ना, ये टाइम पास के लिए नहीं दे रखा है। तो सर ये कैसे होगा भला, तो ये जो थ्री ए वाली टर्म है इसके 4 टुकड़े कर दो बराबर के, 4 टुकड़े कर दो बराबर के, मतलब three A upon four, three A upon four, three A upon four और थ्री ए अपॉन फोर। इसके सर आपने 4 टुकड़े क्यों किए, बिकॉज मुझे ये 4 बार चाहिए, ठीक है। अब ये मल्टीप्लाई होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, साथ में कुछ नंबर्स आएंगे वो एक अलग बात है, बट ए की पावर 4 तो आ जाएगी। हाँ सर, बी आपको चाहिए 3 बार, तो ये जो टू बी वाली टर्म है इसके आप तीन टुकड़े कर दो, तो this is two B upon three, this is two B upon three and this is two B upon three. और वो जो सी वाली टर्म है, this is C by two, this is C by two, ठीक है। हाँ, ये जो टर्म्स आपको दिख रही है बेटा, इन पे लगाइए आप ए एम जी एम। ये जो टर्म्स आपको दिख रही है इन पे आप लगाइए ए एम जी एम। यहां से हमारा मामला जो है वो फुलफिल हो जाएगा। अब जरा देखना, इन सभी टर्म्स पे जब मैं ए एम जी एम लगाऊंगा तो इन सबका सम कितना आ जाएगा, सर that is three ए, है ना। ऑल्दो मैं जब सबको जोड़ूंगा तो चार बार जोड़ोगे थ्री ए अपॉन फोर को तो ये आ जाएगा थ्री ए, सर ये आ जाएगा टू बी और ये आ जाएगा सर सी। और कितनी टर्म्स है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, नौ टर्म्स है। अब बन गई बात सर, क्योंकि three A plus two B plus C की वैल्यू हम सेवन रख सकते हैं। ए एम जो है वो ग्रेटर देन होता है किससे, इन सबका मल्टीप्लीकेशन। तो ये कितना आ गया, थ्री की पावर फोर, ए की पावर फोर अपॉन फोर की पावर फोर। सर ये कितना आ गया, दिस इज टू की पावर थ्री बी क्यूब थ्री की power three C square two square whole power one by nine. Is it fine? Yes sir. अब आप इसकी जगह सेवन रख सकते हो, यही तो मेन लॉजिक था सर। ये आ गया सेवन अपॉन नाइन, देखने वाली बात है, ये और ये यहां पर गया, ये और ये यहां पर गया। सर ये लिखा हुआ है टू की पावर एट, क्या मैं सही बोल रहा हूं? फोर की पावर फोर इज टू की पावर एट, और यहां पर एक टू बच रहा है तो इसको कर दो सेवन। तो बेसिकली सर ये बच रहा है A four B cube C square upon two की पावर सेवन और ये लिखा हुआ है वन बाई नाइन। दोनों तरफ पावर नाइन रेज कर दो तो यहाँ पे आ जाएगा सर सेवन की पावर नाइन, नाइन की पावर नाइन, ये आ जाएगा A cube, sorry A four B cube C square. देखना जरा, A four B cube C square upon two की पावर सेवन, इसको इधर लेके जाओ तो सेवन की पावर नाइन, टू की power seven whole divided by nine की पावर नाइन। सर इसकी मैक्सिमम वैल्यू ये आ गई। क्या बोलती है जनता? हाँ है ना। ये कौन है भाई? जगजीत सिंह जी बोल रहे हैं हॉरर स्टोरी। तो बेटा तेरी स्टोरी सुना दूं क्या? और रात को इस वक्त हॉरर स्टोरी नहीं सुनो भैया, मुझे घर जाना है गाड़ी चलाकर, पंद्रह बीस किलोमीटर है, सुनसान रास्ता है। मैं अगर किसी की कहानी सुना जाऊं, पता चला वही मेरी बैक सीट पर बैठी हो तो हाँ <laughs> के के पी एन सी सी सिचुएशन हो जाएगा ना। हाँ अब तो माहौल ही ऐसा चल रहा है, हनुमान चालीसा चला के जाऊंगा मैं तेज आवाज में, हनुमान जी भी सोचेंगे ये कौन सा भक्त है जो रात को दो बजे या एक बजे जागा है, उनको क्या बताऊं। <laughs> स्टूडियो में सो जाओ ना भैया, स्टूडियो सारे खाली हैं, एक बाहर बेचारा जो इस क्लास को बंद करने के लिए बैठा है वो है सिर्फ। ना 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 नको रे, ठीक है। अब नेक्स्ट वाले में आप बताइए सर, नेक्स्ट वाले में तो बहुत आसान है, इस थ्री ए के तीन टुकड़े करो तो ए ए ए हो जाएँगे, three A by three, three A by three, three A by three. इस टू बी के तीन टुकड़े करो तो टू बी बाई थ्री, और इस सी के चार टुकड़े करो तो this is C upon four, C upon four, C upon four, C upon four. इस पे आप ए एम जी एम लगा दीजिए, बात आपकी बन जाएगी। अबे कहां पर हो गए जी डी बी डी? बहुत जी डी बी डी करते हो भैया तुम, जी डी बी डी बहुत करते हो। टू की पावर थ्री, टू स्क्वायर, थ्री का क्यूब, थ्री की पावर फोर, फोर की पावर फोर। का जी डी बी डी है बेटा, का जी डी बी डी है, का हो गो? एक थ्री रह गया। अच्छा ये तो हम चेक कर रहे थे तुमको, कछु भूल तो ना गो। सर ये थ्री इधर आ जाएगा। अब इसमें आप डिब्बे, हाँ जब मैं इस ये स्टूडियो जब नए नए बने थे ना, पहले हम कहीं और से क्लास लेते थे, ये स्टूडियो जब नए नए बने तो रेगुलरली क्लासें चल रही थी। एक दिन क्लास चल रही थी और मंजिल की ही बातें हैं, पिछले से पिछले से पिछले मंजिल की बात है शायद, या पिछली मंजिल की बात है। तो मैं पढ़ा रहा। अब हाँ सिंपल ऐसे बिल्कुल एकदम सन्नाटा होता है रूम के अंदर, तुम देखते हो किसी और की आवाज़ आती नहीं है, और काफ़ी लेट भी हो गया था, तो मैं पढ़ा रहा। मतलब एक मैं आपको हॉरर इंसिडेंट इंसिडेंट शेयर करता हूँ।
ठीक है। तो क्या हुआ, मैं पढ़ा रहा हूं और ऐसे मतलब एक ऐसी आवाज आ रही है, बहुत बढ़िया सी। वो आवाज एक बार आई, मुझे लगा बाहर कोई होगा यार, है ना, मुझे लगा बाहर कोई होगा, कोई बात। फिर पर सन्नाटा इतना ज्यादा था, बाहर कोई होता तो उसकी आवाज आपके माइक तक नहीं आएगी, मुझे तो कानों तक आई जाएगी। थोड़ी देर बाद में फिर आई, मैं कहा दिस इज गुड। मैं डर गया भैया। अब मैं पढ़ा रहा हूं साथ साथ में, पर साथ में डर भी रहा हूं, क्योंकि तुम लोग बाहर बैठे हो ना, उधर बैठे हो, कुछ हो गया मुझे तो तुम थोड़ी आ पाओगे, तुम सिर्फ देख पाओगे लाइव टेलीकास्ट। <laughs> सर को, सर ऐसे हवा में उड़ रहे हैं, तो वो बातें भी दिमाग में चल रही। मैंने कहा यार ये क्या समस्या है, ये आवाज आ कहाँ से रही है, और ऐसी आवाज आज से पहले कभी नहीं आई। अब मैं कभी इधर होके या फिर बच्चों को सवाल ववाल देके ऐसे साइड में हटकर देखूं कि ये व्यवस्था है क्या, क्या चल रहा है, कौन परेशान कर रहा है। तो भाई साहब मैं तुम्हें इस कमरे के भूत से मिलवाता हूं, ठीक है, तैयार हो आप लोग? इस कमरे में एक भूत रहता है। यस, ये देख रहे हो। अच्छा, स्टूडियो में फोम लगी होती है आवाज को, कि आपकी आवाज जो है वो इको ना करे, इसके लिए साउंड प्रूफ फोम्स लगती है यहाँ पे, ठीक है। तो वो भी काले कलर की है, पूरी दीवारें काली है। जब नए नए स्टूडियो बने थे तो ये नहीं लगे थे। ये क्या है, एयर प्यूरिफायर है। थोड़ी थोड़ी बाद में ये क्या करता है, अपने आप हवा को शुद्ध रखने के लिए अपने आप प्यूरिफाई होता है, मतलब ये कुछ छोड़ता है हवा। जब ये छोड़ता है तो ये आवाज करता है। अच्छा, इसका रंग काला, दो तीन, मतलब जब उस दिन क्लास थी उससे पहले तक कभी नहीं लगे हुए थे, अचानक एक दिन ये सभी स्टूडियोज में लग गए। अब इसका मुझे पता नहीं और ये दिख भी नहीं रहा क्योंकि रंग काला है। तो भाई साहब इसने बहुत डराया है ना, क्योंकि जब चलता है ना एक हल्की सी आवाज करता है फिस करके। मैं कहा भाई साहब <laughs> हाँ, तब समझ में आया। मैं कहा यार बाद में पता चला, मैं कहा अच्छा ये था, ओहो मैं तो पता नहीं क्या क्या सोच रहा था। <laughs> हाँ आ गई लग रहा है, आया ना। <laughs> मैं कहा अब तो लगता है सब सपने धरे रह जाएंगे, आया ना। हाँ बस अब ठीक लगता है। अब वो अलग बात है इसमें किसी दिन और कोई रंग बिरंगी आवाज ना आ जाए, बाकी सब तो ठीक है। <laughs> चलिए ध्यान रखना, ये जो एएमजीएम वाली बात होती है ना, ये आपको तब भी सोचनी चाहिए जब आपके पास में ऐसा कुछ आ जाए, मतलब एक स्ट्रक्चर जब आपको ऐसी दिखाई दे, कि एक फंक्शन है या एक एक्सप्रेशन है, प्लस माइनस प्लस ही होना चाहिए बेसिकली, और साथ में उसका रेसिप्रोकल है। कभी अगर इस प्रकार की चीज आपको दिखाई देती है तो आप ए एम जी एम जरूर सोचें। जैसे कि अब की बार जो आपने हमें सवाल दिया है सर, इसमें यह लिखा हुआ है this is a square tan square theta and this is b square upon tan square theta, है ना। अब जरा देखो, ये वाली चीज यहां पर है और ये यहां पर रेसिप्रोकल भी है, और मैंने आपको बोला था या तो वो पॉजिटिव पॉजिटिव लिख कर देगा या फिर आपको देखते ही समझ में आएगा ये सारी चीजें पॉजिटिव है। क्या आप लोग तैयार हैं? हम्म। सर हम लोग ए एम जी एम लगाएंगे इन्हीं दोनों क्वांटिटीज पे, सामने देखना, हाँ इन दोनों पे हम क्या लगा रहे हैं sir, A M greater than equal to G M लगा रहे हैं। और क्या मैं लगा सकता हूं? तो यस दे आर पॉजिटिव। भाई सच में अब की बार दूसरी आवाज आई है। <laughs> मैं जल्दी खत्म कर रहा हूं। A square tan square theta plus b square upon tan square theta divided by two and this is, ओए इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन कितना आएगा? तो ए एम में सर ये, ये कैंसिल हो जाएगा, this is a square b square की पावर हाफ, ठीक है। तो यहां पे लिखा हुआ है sir this is a square tan square theta plus b square cot square theta, ये वाली टर्म इधर आएगी और यहां पर एक चीज और लिख लेना, ए और बी दोनों पॉजिटिव हैं, क्योंकि फिर तुम बोलोगे कि सर मॉड वॉड लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, तो पॉजिटिव है तो मॉड आएगा सर, यहां पे आ जाएगा टू ए बी। तो what is the minimum value of this? तो minimum value is two A B, है ना, minimum value is two A B, ठीक है। तो चलिए जी, क्या ये आपके पास में है? क्योंकि ये मैं आपको कहीं से दिलवा नहीं सकता, पढ़ा नहीं सकता, समझा नहीं सकता। जो भी टॉपिक्स आपने अब तक पढ़े हैं, इनके साथ साथ Class 12th में, ठीक है, इनके साथ साथ Class 12th में आपको एक चीज की और जरूरत पड़ेगी, that is हार ना मानने वाला एटीट्यूड। समझ में आया? हाँ ना। एक लाइन आप अपनी कॉपी में लिखिए जो कि पूरी क्लास टेंथ ट्वेल्थ में एक पेज पे लिख लीजिए प्लीज, कहीं से भी एक पेज फाड़ लो रफ सा, उसको अपने पास संभाल के रखना और ये इस पे टेप लगाकर अपने सामने चिपका लीजिएगा। लिखो उस पे क्या लिखना है, ठीक है। जो नहीं आता वो सीख लूंगा, जो नहीं आता वो सीख लूंगा, लेकिन हार नहीं मानूंगा। छोटी सी बात से परेशान होकर मैदान छोड़कर नहीं भागूंगा। समझ में आया? हो सकता है कि मैंने यहां पर सारी बातों के साथ साथ 90% चीजें कवर की हो। हो सकता है बहुत सारे बच्चों को Class 12th में मूव करते ही कोई ऐसी एक दो चीजें देखनी पड़ जाएं जिनको नहीं आती और वो क्लास 11 से लिंक्ड हो, ऐसा हो सकता है, ठीक है, हाँ है ना। तो ऐसा नहीं है कि आप क्लास 11th वाली कोई चीज Class 12th में देखो और भैया पेन वैन फेंक दो, बोले मुझे तो नहीं आती, मेरी तो IT बर्बाद। नहीं, आपको इस पर्ची की तरफ, इस जो अभी नोट आप लिख रहे हो उसकी तरफ ध्यान देना है कि भाई साहब नहीं आता तो कोई बात नहीं, सीख लेंगे, एक छोटा टॉपिक ही तो है। एक टॉपिक जैसे मान लो A M G M inequality है, इसको सीखने में कितनी मिनट लगी? 20 मिनट। इसकी प्रैक्टिस करने में आधा घंटा, या मान लो तो 2 घंटे, तो 2.5 घंटे के प्रोग्राम के लिए पुणे तुमने पूरी Class 12th को ही बर्बाद मान लिया। तो क्या लिखेंगे आप? हार ना मानने वाला एटीट्यूड आपको रखना है। कोई चीज अगर नहीं आती तो सीख लूंगा। आपको Arjuna बैच फ्री मिलेगा जब आप Class 12th में आएंगे, तो वो टॉपिक पता करके कि कहां पर पढ़ाया गया है, कौन से लेक्चर कौन से से रिलेटेड है, वहां जाकर सीख लिया एक्स्ट्रा टाइम में, संडे वाले दिन, किसी दिन छुट्टी होगी उस दिन, या फिर रात को जाग कर, बट सीख लूंगा, पर हार नहीं मानूंगा, मैदान छोड़कर नहीं भागूंगा, कायरों वाला एटीट्यूड नहीं रखूंगा, सीखने के हिसाब से एटीट्यूड रखूंगा। और जितनी गलतियां मैं क्लास 11th में कर चुका हूं, जब मैं थोड़ा भोला था, चुलबुल था, अब वो कोई भी गलती Class 12th में नहीं दोहराऊंगा। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप गलतियां मत करो, गलतियां आप कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, बट जो ऑलरेडी कर चुके हो, जिससे तुम्हें ये हेंस प्रूव्ड हो चुका है कि इन गलतियों से कुछ नहीं मिलता, कुछ फायदा नहीं होता, तो कम से कम वो वाली तो मत करो, नहीं करो ना भाई, कोई नई गलतियां करो, कोई दिक्कत नहीं है, that is totally acceptable.
पुरानी तो मत करो कि सर लेक्चर छोड़ दिए थे इसलिए हमारा बैकलॉग हो गया, हम तो पिछड़ गए सर, ऐसे ही सर मन नहीं करता था पढ़ने का, ये सब गलतियां ही तो है। ये वाली चीजें मत करना, कोई नई वैरायटी निकाल के लाओ तो वो चलो उसको देख लेंगे, समझ में आया? तो प्लीज जब भी आपके बैचेस स्टार्ट हो जुट जाइए, ठीक है, हाँ है ना। प्लानिंग और प्लॉटिंग में ज़्यादा टाइम वेस्ट मत कीजिएगा। Class 12th वाले में जितना बच्चा जल्दी स्टार्ट करता है उतना ही उसके लिए बेनिफिशियल होता है, क्योंकि फाइनली उसको खत्म करके Revision भी करनी होती है Class 11th की और अपने बोर्ड्स की Preparation भी करनी होती है। हो सकता है लक्ष्य बैच 1.0 के बाद में 2.0 भी आता है, बट उसमें थोड़ा गैप होता है, तो आप सोचो कि चलो 1.0 में नहीं मैं तो 2.0 में, तो ये सब सोच आपको नहीं रखनी है। आप चाहे आपके स्कूल की छुट्टियां चल रही हो, चाहे आप घूमने जा रहे हो, ये सब प्लान्स कैंसिल कीजिए। अभी सिर्फ एक ही प्लान रखिए, दैट इज आईआईटी कैसे पहुंचना है वो वाला प्लान। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? ठीक है, जल्दी से जल्दी स्टार्ट कीजिएगा। तो बहुत जल्द फिर मुलाकात होगी, हाँ है ना। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। और मैं फिर बोल रहा हूं, दो लाइनें फिर से आपको इस वक्त की नजाकत समझाने के लिए कि वक्त ये भी बीत जाएगा, वक्त ये भी बीत जाएगा, फिर एक नया सवेरा आएगा। तू बस हौसला रखकर करता जा मेहनत, जो जो तूने सोचा है वो वो वैसे वैसे सत्य होता जाएगा। समझ में आया? तो please be in the ground, और जो जो आपने सोचा है वो सारी चीजें आपको मिलेगी, चाहे वो कॉलेज हो, चाहे वो रैंक हो, चाहे वो आपकी कुछ आपने एक ऐसी सुनहरी लाइफ सोची है, सब मिलेगा, ठीक है। और किसी भी बात से परेशान मत होने जी हो, होइएगा, किसी भी बात को अपने सर पे हावी मत होने देना, ठीक है। हाँ, 11th बर्बाद है, कोई बात नहीं सर, बर्बाद है, जब हमने ये एक्सेप्ट कर लिया तो अब इसके साथ साथ इतने ही कूल रहकर ये भी एक्सेप्ट करो कि बर्बाद है, इसको सही भी कर देंगे। टाइम बहुत है, 9 महीने बहुत होते हैं, समझे कि नहीं समझे? ठीक है, चलिए, thank you so much, bye bye, love you all. फिर मुलाकात होगी बहुत जल्द, तब तक अपना ध्यान रखिए और अब सो जाइए, ठीक है, बाय बाय।